लाइब होगे हलो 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 बिटा ओडिविल्टी विसिबिल्टी परफेक्ट तो एक बार दिल से आग लगा दो ओडिविल्टी विसिबिल्टी परफेक्ट है तो एक बार दिल से आग लगा दो देखो देखो फड़ावट से ओडियो दिख रही है करें तो कंटिन्यू करते हैं बस मानके चलो अपना यह ऑनलाइन का अब तक का सबसे बहतरीन तो है जिसमें थियोरी भी लेके चलने वाले हैं और कुश्चिन्स भी लेके लटो और ध्यान से सुनो पूरी बायो आज आपके ब्रेन की लाइबरेरी में सेट होगी हंडिट परसेंट अब आपको तीन दीन जो है संकल्प को देने जैसे आप आज भी सुबह मिरको बच्चे की कॉल आई थी उस बच्चे नहीं यह बोला ता कि सर मैं थोड़ा डर रहा हूँ मेरे मार्क्स तो आये थे पहले भी आये थे अभी भी आ रहे है पर मुझे अब यह समझ नहीं आ रहा है कि माइंड ब्लॉक हो गया है तो यह तीन दिन आपने हमें देने हैं हम आपको रिवाइज भी करेंगे आपका कॉन्विदेंस भी वापसी लाएंगे औ अपनी एक रफ रजिस्टर या नोट्स की कॉपी एक पानी की बॉटल और एक अपना ठंडा दिमाग कूल दिमाग जहां पे आप अपने दिमाग में आप कुछ नहीं सोचेंगे पूरा फोकस करके आप हमारे साथ रहेंगे और हमारी रिस्पॉंसिबिल्टी यहां से आपक और आपके जितने भी प्रोबैबल टाइप के कुश्चन्स हो सकते हैं वो सारे कवर होंगे तो आपको बस बने रहना है बहुत अच्छे से तीन दीन हमें संकल्प चैनल पर देना है आपको और हम यह इंशूर करेंगे कि आपके बहुत सारे नंबर हम बढ़वा दे इन ती कि तीन दिन में वो चीजे जो पेपर में आने वाली है या हमको लगता है कि पेपर में आएंगी उन सभी चीजों को हम लोग डीटेल में पढ़ाएंगे भी और कोश्चन भी कराएंगे डीटेल का मतलब है इस तरह से उसकी समरी देंगे कि आप उसको समझ भी जाओ इविडेंस हो कि अरे यार सर ने ये बात महराथन में तो बताई थी यही तो पेपर में आया है तो कोसिज अपनी यही है तो तीन दिन संकल्प के साथ तीन दिन में हम लोग पूरा बालोजी पूरा कमेश्टी और पूरा फिजिक्स रिवाइस कराएंगे और साथ साथ में इस बात पर सबसे ज़्यादा फोकस रखेंगे कि पेपर में किस चीज का बेटेज है जिस चीज का पेपर में बेटेज होगा वो चीज ज़्यादा पढ़ाएंगे उसके कोश्चन भी ज़्यादा कराएंगे और जो पेपर में आ सकते हैं इस पर भी हमारा बहुत बड़ा रहेगा कि हां यार जो पेपर में आ सकता उसको अच्छे से डिटेल में दे अब आप लोग बायों की क्लास स्टार्ट करें और तीन दिन हम लोग एक दूसरे के साथ रहेंगे दिन और रात तरीका क्या रहेगा हम लोगों का ठीक है सबसे पहले मैं 11 जो लोगा देन 11 बॉटनी तरुनसर लेंगे देन अगें मैं 12 जो लोगा फिर अगें 12 बॉटनी तो जी सलस्रा चलेगा ठीक है और तब तक चलेगा जब तक के अब जो हमारे स्ट्रेड़ी रही है आज की में बता दू मैंने फोर यह की लास्ट एनलिसिस किया है उसके बेस पर हम थियोरी करा रहे हैं और उसके बेस पर ही हम कोश्चन प्रैक्टिस करा रहे हैं क्लियर बलकुल तो स्टार्ट करते हैं कि अ कि कॉंटिनिव करते हैं तो स्टार्टिंग करेंगे बलकुल हम कहां से एनिमल किंग्डम से ठीक है अब पूरा एनिमल किंग्डम आपकी ब्रेन की लाइबरेरी में सेट होगा एप्रोक्सिमेटली आदा घंटा थर्टी मिनिट देंगे इच चैप्टर को अप्रोक्सिमेटली थोड़ा अपन डाउन होगा बट इस थर्टी मिनिट के अंदर हम बहुत प्यारे कंसेप्चुल तरीके से ठीक को आपती ब्रेन की लाइबरी में सेट करने वाले जैसे हम बात करते हैं अगर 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 अग को हम कंपाइल कराएंगे ठीक इसके इसाफसे में कंपाइल कराऊंगा और फिर हम यहां पर थोड़ा सा ठीक है एक टेबलर फॉर्म में पूरे अनिमल के आपके रखेंगे क्लियर विल्कुल तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर वापस आ रहे हैं तो प्लासिफिकेश सब्सक्istor Appreciation अब सब्सक्राइब कर लोगों और कैसई होगी जितने भी Mm होते हैं mostly asymmetrical होते हैं but some so radial symmetry नेक्स आज़ो ठीक है अगर body cavity की बात करता हूं तो यहां action में cavity नहीं बनी थी एसी लो मेट यानि सीलो में यहां पर absent थी ठीक है तो आगे जाकर के प्लैटी hyalmanthys' से triploblastic condition आई थी ठीक है ए इसीलो मेट थे triploblastic acylomet first कौन थे प्लैटी यहलमन्थी देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं फिस pseudo-scalomete skalmanthys देन उसके बाद स्टार्ट होते हैं true silomete clear बल्कुल अब हम बात करते हैं silen'd रेटा तो silen'd रेटा के अंदर tissue level of औरगनाइजेशन था रेडियल सिमेट्री यह भी एसी लो मेट है तीनोफुरा तीनोफुरा में भी टीशू लेविल और इसी लो मेट ठीक है अब फाइनल यह मैं इसके बाद बात करेंगे प्लैटी अलमन्ती तो पहले ट्रिप्लो ब्लास्टिक थे ठीक है पहले ट्रिप्लो ब्लास्टिक थे जिसमें और्गन लेवल ऑफ और्गिनाइजेशन स्टार्ट हो गया था प्लैटी में स्टार्ट हुआ था और्गन हां कुछ मेंबर थे जहां और्गन सिस्टम भी मिलता है इसलिए NCRT और्गन और्गन और गंगा कि अगर अगर में बॉडी निए कूरता हूं ओधिक है विद में वाडी कावट टी यह इनि ए स़ीलो में अपर कृष्टоров प्लक भां自己 की बाद करता हूं को पुछा गया इस juste रिपलो ब्लस्टिक टिखें फर्स ट्रिपलो ब्लस्टिक थे थे झारों ब्लस्टिक थें ओके वागे ठीक के बत करosi में अगर हम सिमिट्री की बात करेंगे तो यहां गशनों सिमिट्रिय को होगी यहां से और्गन सिस्टम टोटली अच्छी तरीके से आ गया था और अगर मैं सीलों की बात करता हूं तो स्केल मन्ती सुदो सीलोमेट थे अब सीडो सीलोम के बाद अब जितने भी यहां पर जो भी आएंगे ऑल आर ट्रू सीलोमेट तिक है एंडिया लेडा से कोड़ेटा आर ट्रू सी लोमेट जिन पर डवलप हो चुकी थी लगबग मोस्ली बाइलेटर से मेटरी सभी के अंदर म क्रिक्र कर रहें कंपाइल करें सबसे भाल रहें सबसे बात करेंगे नियुक्त कि गुद्यल करो कि पर पर आहरा की लोटे के हम परदिए सब्सक्राइब करेंगे था हम रहते हैं कि अमोस्ट है अगर हम बात करते हैं सिलिंट रेटा तो सिलिंट रेटा की किस में भी ध्यान रखना है सिलिंट रेटा की किस में बात करते हैं सिलिंट रेटा मोस्ली मरीन बट सम अलसो प्रेश वाटर ठीक जैसे हम बात करते हैं हाइड्रा तो हाइड्रा फ्रेश वाटर में मिलता है ठीक है सेम सेम कंडिशन इसको एपलाई करते हैं इसी को ठीक है अब टीनो फोरा की बात करते है तो एक्स्क्लिव ली मरीन वोटर एक्स्क्लिव ली मरीन वोटर ठीक है एक्स्क्लिव ली मरीन वोटर अब अब बात करते हैं सिमिट्री अगर मैं सिमिट्री की बात करता हूं तो जर बताओ पौरी फेरा के अंदर mostly asymmetrical होते हैं but some so radial symmetry mostly बस सारे point लिखतो नहीं पाएंगे भाँ हम बोलते जाएंगे mostly कैसे asymmetrical but some so radial symmetry नाइडिरियंस की बात करते हैं तो नाइडिरियंस के अंदर radial symmetry होगी नाइडिरियंस में radial symmetry होगी फॉरा की बात करता हूं तो टेनोफॉरा मैं radial symmetry होगी ठीक है प्लैटल में तील मन्थी की बात करते हैं वाई लेटरल symmetry होगी ऐसके अलम्न्ति इस की बात करते हैं बाय लेटरल as ठीक है देप्लोड्स्टिक है यहां पर भी डइप्लो दिप्लोड्स्टिक यहां बात करते तुपर प्रा थे प्लिप लॉब्र फ़र्पॉर्स्टिक पहले ट्रिप्लो बलाश्टिक ते यह लिखने में के डिली कर रहा है अचै इसकी वेशा से लिए लिए हैं तो फिर्ट टेल बलास्थिक सब्सक्राइब करते हैं अगर हम बॉड़ी कैविटी के बात करते हैं तो ध्यानद ना कैविटी स्टार्टिंग में जो प्योर विभला भुंकूल्मटर्म यूज करते हैं लूते इस बात करें स्पॉण जो हुआ यहां पर इंस दौरों के अंदर गास्टो वैस्कुलर कैविटी का प्रयास्टो वैस्कुलर क bases यहां भी यहां पर भी solar cavity टितणी गैस्ट्रो थे वैस्कुलर कवीटी ठीक हाँ प्लैटी हिलमंती बहुत ही यहाँ च्रब यहां करेंगे ठीक टो यहां पर पर एपसेंटी सीलोम एपसेंट है सीलोम यहां पर भी एपसेंट है हां यहां से फर्स्ट ट्रिप्लो ब्लास्टिक को की सीलोम का फॉर्मेशन किससे होता है मीजोडर्म से तो पहली बार फर्स्ट टाइम मीजोडर्म कहां डवलब हुई थी प्लैटी के अंदर ठीक है तो आप बोलोगे यहा करते हैं pseudo pseudo और इसके बाद जितने भी आंगे ट्रू सीलो में ठीक है अब डाइजेशन की बात कर लेते हैं ठीक है तो अगर हम बात करते हैं पौरी फेरंस तो पौरी फेरंस में यहां एक्स्ट्रा प्लस इंट्रा दोनों मिलेगा यहां पर भी एक्स्ट्रा प्लस इंट्रा दोनों मिलेगा ठीक है अब प्लैटी ऐलमंथी यह दो पैरसाइट थे डाइजिस्टिट फूड को ही एब्सॉर्व करते थे यहां पर ब्लाइंड सेक टाइफ ऑफ डाइजेस्टिफ सिस्ट्म मिलता है तो ब्लाइंड सेक मिलता है बड़ इसके अंदर आप बोल सकते हो को इन डाइजिस्टिट जूस क ब्लाइंड सेक मतलब है इंकमप्ली डाइजिस्टिफ सिस्टम है अब समझ रहे हो ब्लाइंड सेक नीचे से बंदोंको उपर सेओंगें मिलता है तक है तो आप दर मेइंडЧто सकते हो किसके किसमें हम बात कर रहें है है यहां से ही ही इक अधिरिएateursर्व करते मेटेरियल को ठ बोगे तिउनकों फ्रेके तीव विदिंटीव थीव विदिंटीव हाँ तो यहां होगा अब सबके अंदर होगा सबके अंदर इंजाइम निकलना चालो होगे त्यू विदिन दिवादी सिस्टम मिल रहा है एंजाइम रिलीज करेंगे बाहर डाइजेशन होगा डैन डाइजेस्टिट पूड का एब्जॉप्शन होगा टोटली एक्स्ट्रा सेल्वर सभी के अंदर मिलेगा एक्स्ट्रा सेलुलर एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन ठीक है आगे बात करते हैं एक्सक्रीशन भाई पौरी फेरा इनीशल एक्सक्रीटरी प्रोडेक्ट किया था अमोनिया तो जो वाटर में थे लौट आफ वाटर था तो वहां ज़्यादा ज़रूव इस बौडी और सरfेस अच्छा तीन फोरह में बाडी सर्फेस बौडी सर्फेस स्वम्राप्र ह्क आञाओ नेक्स लिकष्ट्रा से के बात करते हैं ड्यंति से сл dado का रौडब हो गए थे से फ्लेम सेल फ्लेम सेल स्टाइम चाहा थे यहां कि अफीं सेल यहां पर अचुके थे तो यहां रखना है गट में तो एनरोबिक रेस्परेशन ही होगा ठिक है तो यह तो करते है तो यह तो औरोबिक करेंगे आगे बड़ते हैं तो कि इस सब्सक्राइब है बडले तो हमसेटल में सेर्कूलीन स्पर्लेश्ट एपसेंट है स्प्लाइब है 101 से और segmentation Metameric segmentation की बात कर रहे है true segmentation की बात कर रहे है जिसमें body external as well as internal दोनों टैक की division मिलती है वह है Metameric segmentation तीनी एक्जांबल ध्यान अखने एनी लिडा और तो पोडा और कोर डेटा एनी लिडा और तो पोडा और कोर डेटा है तो यहां पर भी absent है absent है absent है absent है ठीक है अब nervous system की बात आती है तो first time nervous system कहां the love हुआ था first time simple first time simple type की nerve cell कहां डबलब हुई थी सबसे simple type की nerve cell first time double up हुई थी ध्यान लगाए आपको नई डेरियंस के अंदर एपोलर टाइपस ओफ नियूरोन नाइडेरियन ठीक है फॉस्ट नर्व सेल फॉस्ट नर्व सेल डबलब हो गई थी नाइडेरियन के अंदर आगे बढ़ते हो टीनों पुरा कॉमन चलेगा ठीक है प्लैटियल मंतीज प्लैटियल मंतीज में कोशन मनता है लैडर एक नर्वस सिस्टम का देखने को मिलता है एक ही कोशन मनता है नर्वस सिस्टम की उपर आप लोगे प्लैटियल मंतीज लैडर लाइक लैडर लाइक नर्वस सिस्टम देखने को मिलेगा ठीक है एसकल मंतीज कॉमन ठीक है आगे चलते हैं अचा रिप्रक्शन की बात करते ह कोशन आता है HMB और DU HMB का मतलब हर्मा फ्रोडाइट M का मतलब बाइसेक्श्वल HM मॉनोसियस और बी बाइसेक्श्वल यानि मेल और फीमेल रिप्रोडेक्टिव और या रिप्रोडेक्टिव सेल सिंगल एनिमल के अंदर है तो तर्म यूज करेंगे सेक्श्वल डाइमोर्फिजम जहां मिलेगा वहां डियू होगा तो द्यान रखना है रेप्रडेक्शन की बात करते हैं पौरी फिरा के अंदर क्या मिलेगा है एंडिया स्वास्वल यह कंसेप्ट को समझो सब्सक्राइब करते हैं अच्छा टीनो फॉरा की बात करते हैं तो तीनो फॉरा के अंदर भी एच यह MMT कन्दिशन देखने को मिलती है तो डायो डी समर्फिस्म चुबन का मतलब है मेल और फीमेल अलग अलग होते जैनि डेली सिटी डेली यू इन और डी कंडिशन यहां पर आ चुकी है सेक्षवल डामोर्फिसम मिलती यह और एंक साथ फीमेल अलग होält न या और ऑस्कर एसकी बात करते हैं साइस कम्परेडे फीमेल होता है तर्म्न वाला पार्ट ठीकै उसमें कर्व्ड होता है जिसमें पीनियल सीटे देखने को मिलते हैं मेल में क्लोयका होती है फीमेल में क्लोयका नहीं नहीं bırak और और एपण।र दियान रखना है माउथ और एनस प्रिजेंट होता है क्लोएका नहीं होती तो यह याद रखना है ठीक है अब डवलमेंट की करते तो mostly invertive rate mostly invertive rate development लार्वर स्टेज होगी मतलब डार्वा के थ्रोगा मतलब इंडारेक्ट डवलमेंट की बात करते तो इंडारेक्ट में लार्वा मिलता है सम एक्सेप्टिनल केस तो सभी जगे मिलेंगे तापको ध्यान नहीं होंगे ठीक है पर mostly look as indirect because अब एक यहाँ पर भी इंडारेक्ट मोस्ट लीडारेक्ट होगा ठीक है particular Me बर्बर कि लारवा होते हैं और एस्कल बान्ती में भी लार्वा होता है इन डारेक्ट डवलमेंट क् freakinol पौरिफरा में रिजनरेशन रिपरा में रिजनरेशन में पॉरिफरा के लिए लगा तो नहीं सकते नाइडेरिया के लिए RE-Election term लगाएंगे रिजनरेशन याणि एक पार्ट को कट कर दो तो देर सारे पार्ट बन जाते हैं इसको बहुता हैगे geregnation पॉवर रिपीट हुआ है तो ध्यान रखना यहां पर भी रीजनरेशन सबसे ज़्यादा होगा प्रिजेंट ठीक है एसके अलमेंथी यहां नहीं दो ही एक्जमपल बताएं मैंने तो आपके मैंने पॉरीफरा नाइडेरिया टीनोफोरा प्लैटी अलमेंथी स्के बेसिक सार है किसी की लाइफ में सेक्च्वल और एसेक्च्वल स्टेज या पॉलिप और मैड्यूसा स्टेज अल्टर्निटिव आते हैं तो इसको बोलते हैं अल्टर्नेशन ऑफ जनरेशन बहुत प्यारा एक्जमपल दिया है एंसी आटी में किसका ओबलिया ओबलिया के अंदर ध्य होता है समथ और टैशन रहे हो और छांगी ःक्सटर्ण सक्की यह ओसकति हैं और बिल्कुल यह यह यादर रखनी है कि के अंदर तेनोफोरा एक्साइब ऐाट बायो मलनी सेंज है रात में चमके जैसे जुगंु इस तरीके से चमकते हैं इंको Seratan इनमें कॉम प्लेट होते हैं जो सिलीएट होते हैं जिसकी वैसे यह स्विमिंग कर सकते हैं लोको मोटरी और तरह वर्क करते हैं ठीक है यह specific feature द्यान रखने exclusively marine होते हैं और only or only sexual reproduction करते हैं यह यहां नहीं मिलता प्लैटियल मंधी और एसकल मंधी द्यान अन्डो पैरा साइट है एंडो पैरा साइट हैं बस एक प्लैनेरिया ध्यान अगना जो फ्री लिविंग होता है इसी आटी ने दे रखा है ठीक है तो यह कंपाइल होगे सारे के सारे आगे बढ़ते हैं आगे ताज तो मैं सारे पॉइंट कर दूंगा तरब में पॉइंट को मैं समझे रहें हो तरीके से अब एनिलिटा और्फोडा मॉलस्स और हैमी कोड़िटा की बात कर लेते हैं तिक एनिलिटा और तो पूरा है खुड़िटा ठीक है अगर मैं आपसे पूछ भूच ने इन एनिल्दा में तीन ही तो एक्जामबल दे रखे एार्थवाप नारिस और लीच लीच फ्रेश वाटर अर्थवार्म टैश्टियल और बचा क्या नारिस मरीन वोटर तो तीनों टाइप का प्लस टेरिस्टियल भी एक्जाम्पल होगा और तो पोड़ा सर्व यापी है और सब जगे देखने को मिलते हैं समझ रहे हो वह वाटर में भी है ठीक है वह एयर में भी है सब जगे तो यह सब जगे होंगे ठीक है सभी जगे होंगे मॉलस्का मॉलस्कस ठीक है सेमी टरिस्टियल भी होते हैं लाइक पहला ठीक है और मरीन वाटर में भी होते हैं ठीक है और एक काइनो डर्मेटा की बात करूं एक खाइनो डर्मेटा एक्सक्लियूजिब ली एक्सक्लियूजिब ली fflock Mary water हैमिक औरिडेटवी 50当然 मरीद और समझा स्माज़ें ना मेरी बात एस legacy सिम groot में एक इसे जो पफे मिलतें अच्छांदा सिमेटी बात कर लेते हैं तो ஏंड़ ट्री सिमेटरी एनिलेटा के अंदर बाइलेटरल सिमेटरी समझना बाइलेटरल और तोपड़ा के अंदर बाइलेटरल मॉलस्कस के अंदर बाइलेटरल ठीक है एकाइनो डर्मेटा एकाइनो डर्मेटा में ध्यान नखना है आपको यहां एडल्ट में रेडियल मिलेगी लार्वा म आडल्ट आड के अंदर समीटरी एझे मिलेगी होग वी थिखे हैं व्यच्ञ घ्र कोई जर्मिनल तो पताए ना आपको यह सब कुछ इसं में कुछ नहीं डिच ट्रिपलो बलास्टिक ट्रिपल ब्लास्टिक ट्रिपलो ब्लास्टिक समीडल सभी आप यहां से चोड़ दो कि बात करता हूं तो एनी कि लिडा थे यू सिलाम थी यहांं पर और यू पूप की बदाई दिया हमने साइजो शीलोम या एंटेरो शीलोम सटार्ट होता होती है एकाईनो की बात करते हैं तो यहां पर एंटेरो ऍाइरो टोल एंटेरो सी लो मिले जरें से पहले यह यह साइजो साइजो सीलो मिलेगी एंटेरो सीलो स्ताट फॉम तु को डेटा, समझ नगे नगेबाव Guten डाइजिशन ध्यान 낙क तोटली इक्स्ट्रसेलुलर होगा सब कह अंदर एक्स्ट्रसेलुलर म 12 एक्सट्राip सबकुलर ह Quindi एक्सक्रिशन की बात कर लेते हैं ठीकje तो स्लेह मैं बता ही दिये फ्लीम और रेनिट selv व्लेमम वर यहम आपना ऑघल रहेते प्लाटी अमन्ती थी के अंदर एजί अनिकलित और उलप सेन के लिए तो आपने निआदर एंट इंदर स्क्रिशन अनलए निए ऊप्रीडिया निफ्रीडिया अठीं वह नहें फ्रीडियर ठीक है ओरतो पोड़ा के अंदर और ओर तो पुड़ा में तो बहुत सारी चीज्च उम्माल बिक इन डिवीन नेर मताएं और तुन मट्रों मताया देग रिए ग्रीन ग्रेंट एं त्ल भू सटसर ग्लीडी है खैस पाइड़र के अंदर तो इसमें भी काफी चीज़ें देखने को मिलने वाली है आपको ठीक है माल पेकिन टीब्यूल प्रियूल ठीक है ग्रीन ग्लेंड ग्रीन इट्सक्टरा एट्सक्रा ठीक है आगे बढ़ते मॉलस्का गिल्स का में गिल्स होता है फैदर लाइक गिस जो एक्षीरिशन और रैस्पारेशन होता ही यह पूचा जाता है कि कई डर्मैटा में क्या होता है सिस्टेम होता है है मीwow प्रोबोसिस्ट लेंड औरके से हमे निपर यू लगे हुए प्रोबोस इस इस इंorr तो पर बाखंट टेटीक करते हैं तो अगे बढ़ते हैं तो अब तो रआ अब टो रसि पारेशन के लिए बात करता हूं तो इसमें cutaneous respiration देखने को मिलता है ठीक है अगर मैं और तो पोड़ा की बात करता हूं तो यहां गिल्स एक्वेटिक और तो पोड़े गिल्स होंगे बुक गिल्स भी होंगे यादो आपको बुक गिल्स भी होंगे ठीक है यहां respiration के लिए अंदर इसके अलावा गरम बात करते हैं यहां भुक लंस भी उते हैं तो बहुत सारी देखने के किसके अंदर ऑर्थो करते हैं ब्रैंकिल किरेशन ब्रंक कि रास्परेशन डर्मल सर्फेस से ही ब्रंक रैस्परेशन हो रहा है ठीक है अच्छा आगे बात करते हैं है मी कौर डेटा है में इक सारी पॉइंट लिखने से रहे हैं अब सको समझाते जा रहे हैं आप एक दम रिकॉल करते जाओ में फोकस रिवीजन पर कर OpenОptherby steering system होता है क्लिए अमें आगे बढू और थो पोडाおler टाइप आप सर्किलिटरी सिस्टम मोलेश का मोलेश का मोलेश का कैने अध्या ना सिस्टम सेग mental सेख मेंटेशन सेगभி मेंटेशन सेगमें प्रचेमेंटेशन कढ़ सेगमेंटेशन प्रचेमेंटेशन प्रचेवागत होगCON इनी लिडना मैं और थो पोडा मैं logic सेघां जिसको मैंटा मेरे सेगिमेंटेशन इन जगें याद रखने एनी लीडा और्फोडा एं कॉपक़ टा क्लियर बिल्कुल चलो आगे बढ़ो नर्वस सिस्टम वाई सभी के अंदर नर्वस सिस्टम प्रेजंट होगा बस ध्यान क्या सभी के अंदर होगा अंतर क्या होगा अगर सब की अंदर बात करते हैं नर्व कोडोगी no to cod codate में मिलती है नर्व कोड होगी है जो डबल होगी जो वेंटरल होगी जो डबल होगी वेंटरल होगी आप समझ रहना मेरी बात और solid होगी जबकि कोडेट्स के अंदर सिंगल होती है डॉर्सल होती है याद हो सिंगल डॉर्सल हो उनके अंदर और यहां पर डबल समझ में आ गया reproduction की बात करते हैं तो यह तो देहां समझना वह एनी लीडा एनी लीडा में अर्थ वाम में हम्भी कंडिशन मिलेगी मेल और फीमेल रिप्रोड़क्टिव और प्रिजेंट इन सेम ठीक है जबकि अगर मैं लीज के अंदर बात करता हूं तो वहां भी हम्भी मिलेगी बट नैरिस के अंदर सेक्च्वल डाइप मॉर्फिसम मिलती है नारिस के अंदर सेक्च्वल मिलती है अब यह चीज मिलेगी आगे जाकर के ठीक है सेम ऐसे काइनों टर्मेटा ठीक है और हैमी कोड़ेटा है मेरी बात इस तरीके से आपको ध्यान रखना है स्विक्वेंस आगे बढ़ो डवलमेंट डवलमेंट अभी मोस्टली मोस्टी डवलमेंट इंडारेक्ट ही हो रहा है मीज लार्वा सबके पास है लार्वा सबके पास है ठीक है यहां पर डारेक्ट और इंडारेक्ट दोनों टाइप का होता है और किसी केसमें लार्वा नहीं भी होता कौकरोश के केसमें लार्वा नहीं होता या दो एमेगो एमेगो समझ में आया ना वहीं इमेगो ज to it and hear us के लारवा मिलेगा पर आर्थ्वउम और लीज के अंदर लारवा नहीं होता चलो regeneration रिजन रिजनरेशन यहां रिजन डेखने को नहीं मिलेगा हां यहां प्रेजेंट होगा एक काईनो ड추 मैटा इंटा स्टार फिस्ध यहां रिजन डेखने को मिल जाता है और यहां नहीं होगा तो यह मेन पॉइंट्स थे जो कि कही ना कहीं सारे फाइलम को डिस्टिंगिस करते हैं तो बेसिक कंसेप्ट दिमाग में घूमा होगा आपके 100% आगे चलते हैं अगर मैं कॉड़ेटा की क्यां की बात कर्या है फाइलम कोड़ेटा तो फाइलम कोडिकेशन क्याक है सबसे पहला क्लासिटेटा और यू कोडेटा प्रोटो मतलब oolt टाइब इनको एक्ष्वर में एक रीनियेंटा बोलते हैं एक रीनिय ESTा का मतलब उसमें क्रेम नहीं नहीं होता समझ रहे हो थियोरी विद कोश्चन प्रैक्टिस बस आज सेशन में तुम जोड़े रहो मैं सच कहा रहा हूं पूरा का पूरा बायो एक ब्रेन में सेट होगा ठीक है तो प्रोटो और यू समझना मेरी बात किसके बेस पर क्रिनिम के बेश पर अब प्रोटो कोड़िटा का जो क्लासिफि अगर नॉटो कोड लारवा की टेल में देखने को मिल रही है तो वह यूरो कॉड़ेटा है को यूरो मतलब टेल और कॉड़ेटा यानी नॉटो कोड प्रेजेंट इंटेल ओफ लारवा ओनली और ओनली लार्वल स्टेज एडल्ट में नहीं होती लिग दिया है मैंने इसी पर कुश्चन आगा फाइलम कॉड़ेटा का क्लासिफिकेशन जो हुआ है वो क्रेनियम के बेस पर हुआ है तो सिफैलो कॉड़ेटा से वह मतलब है कॉड़ेटा मलब नौट प्रिजेंट इन इसमें एक एक्जांपल द्यान रखना है इसको इसके लाबा सलपा और डोलियो इलम इस पर भी कॉश्चन आया हुआ है सलपा और डोलियो लम तो द्यान रखना है यूरो कॉड़ेट एक्च्वल में नन कॉड़ेट जैसे थे लगबग सारे फीचर नन कॉड़ेट जैसे हैं पर इनके पास नोटो कॉड थी लार्बा की टेल में थी इसलिए हमने इसको कॉड़ेटा में रखा ठीक है से फैलो में नोटो कॉड में बी होती है यह द्हूंओ सफाइलम है ड्हों सब फाइलम है किसके सफभाइलम इंप्रो टो कॉड़ेटा के सफफायलम है क्लियर है बल् largest strangлю अब आजाएगा वर्टीप्रेटा यानी यहाँ जाना चालो को लिए रोडिलल कॉलम यही वोड़्वार्टीक करता हूं मनता है यह वहलства यह बेटा किया है यह सब 협फ़ईल गन्हां यह सब फाइलम अада में यह ब है, बुच्छा किया है वहटीक सब फाइलम हैتي Σको हम दिवीजन डिवाइड सब फाइल nephew दो जोंग का मतलब क्या होता है जोंगा मतलब होता है न नै था बइक चलासिविकेशन ऑफ जो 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 सहिधन तो के बैशन किया है यह सकता है अघर है था की बात करता हूँ तो अब क्या की तो क्लास चालएक्ट है से क्लास पर मतलब मतलब नहां को इसे स्किय माउंट था जो एक्टो परासइट थे जो शेंू बोरष ते जो फिश की सर्फेस पर चिपक के उनके खून को सत चिया करते थे वह साइक्ल्स डोमेट समझ रहे के बर साइक्लो इस्कुमाइटा थी ये तो यहां साइक्लोचुमेटा की बारे हैं पढ़ांगे लैंप्रे और है फिश एग्जंपल में आ रहा हूं लैंप्रे योग फिश तिह लेंपर बात करता हूं थो यहां डारेक्स में नहीं इंप्ले सुपर क्लास वाल बढ़ा था सुपर क्लस्तों सुपर क्लास बनाए सब्सक्राइज भूल जाते हैं देतें मैं इसको ध्यान देना इस पर कोशन आएगा क्राट पर कोशन आएगा यह वह बात है जहान से अज़र्दो अफ़िछ दे रहें तो आप कोशन आएगा जी सुपर क्लास नेथ तो मेटा है तिश्क पर दिवीजञप हुआ आप बोलोगे यह डिविजञ tid है किसके बेस पर लोको मोटरी औरगन किसके बेस पर लोको मोटरी औरगन किसके बेस पर लोको मोटरी औरगन लोको लोकोमोटरी ओर्गन लोकोमोटरी ओर्गन क्या है इनके तो यहां पर लोकोमोटरी ओर्गन फिंस है यहां पर लोकोमोटरी ओर्गन क्या है फिंस फिश के अंदर और यहां पर लिम्स होते हैं तो लिम्स और फिंस के बेस पर फिंस के बेस पर तो फिंस फिश के अंदर होते ह पढ़ने हैं और बोनी फिस पढ़ने है और wirत्रीक्थिस और भी पढ़नी है इस कंद्रीट्री इन पूर्ब एक यह व हम सक Wish आपको पढ़नी है रहे है इस संब बहुत बढ़िया तो के पास four limbs थे कितने लिम्स थे फोर लिम्स थे सोड़े इंक्लूड इन टेट्रापोडा कंक्लूड कर रहा हूं यहां खटां हो जाए आपका ठीक है कंक्लूड कर रहा हूं सबसे पहले हम फाइलम वर्टीबिटा पढ़ रहे हैं समझ रहो हम को डेटा वही फाइलम क्या क्या ध्यानकना है ठीक है अगर प्रोटो कोडिटा की बात करते हैं तो इसकी अंदर क्या ध्यानकना है आपको इनको फर्दर क्लासिफाइब किया है किसके अंदर यूरो और सिफैलो के अंदर जबकि यू को क्लासिफाइब किया है आगे किसमें आप लोगे और वर्टीवरेटा को अगर हम फर्दर डिवाइड करते हैं तो डिवीजन तो वर्टीवरेटा की कितने डिवीजन है दो डिवीजन है किसके बेस पर नैथा के बेस पर एगने था और नैथो स्टो मेटा एगने था और नैथो स्टो मेटा क्लेर बल्कुल एगने था मैं साइ ब्योग लोकोमोटरी ओर गन तो जिनके पास फिल्स थे उनको रख दिया फिश मे और जिनके पास पैसे नहीं नहीं थे टेटरापोड थे उनको टेट्रापोड में रख दिया तो आपकोटिटामिस के रावा क्या याद रखना है एक्जामपल याद रखने हैं जो हम भूलते हैं एक्जामपल और अगर एक्जामपल की बात करेंगे ठीक है एक्जामपल की बात करेंगे तो सबसे पहले साइक्लोस्टोमेटा में दो ही एक्जामपल होते हैं साइक्लोस्टोमेटा में दो ही एक्जामप आही रहा है क्योंकि लैंप्रे के अंदर एनाड्रोमस टाइप माइग्रेशन देखने को मिलता है क्योंकि लैंप्रे क्या करती है समझना जब ब्रीडिंग का टाइम आता है न तो यह मरीन वोटर से फ्रेश वोटर में जाती है स्पॉनिंग के लिए फ्रेश वोटर में जाकर बापस migrate तो कर को आता है marine water के अंदर आता है इस टाइब के migration को enと思います आपस migration बोलते है जो सिर्फ और सिर्फ में देखने को मिले आपस बाप में hackfish में देखने को नहीं मिलेगा एनाड्रोमस टाइपस migration के लिए याफ्टर का रहता है आप भूग हम वोर्टर में द्यूरिंग ब्रीडिंग सीसन ये माईग्रेट कहा करेगा माईग्रेट करेगा है फ्रेश वोर्टर में किसके लिए स्पॉनिंग के लिए तो और वहां सेडल्ट की आफ्टर कॉपॉलेशन डैथ हो जाएगी क्लियर बिल्कुल क्लियर है एक मिनिट बिटा एक मिनिट आ हाँ कि अच्छा करते हैं कंटीनु करते हैं कि अच्छा च्छा अच्छा तो इसको पोलेंगे अन डुरू मस टाइप्स अफ माइग्रेशन क्लियर हो फूफ blind क्यामर प्लीटा कि ने ऊफिट तो आप से लाए पूछी है कोशनैं काया हुआ था कांसे फ्रेश वर्टर ट्व मरीन वर्टर तो फ्रेश वर्टर के अंदर तो यह तो एक इख़ांपल अब हम बात करते हैं Paises Paisis के मतलब ए फिश जिनके पास क्या होते हैं पींस होते हैं तो इसके अंदर को आपको आपको याद रखने एक तो याद रहने हम हम जूंघ समख मतलब तो ए चेया होख है च्कालियोड टर्फिट को बोलतें अब थे और सभी जानते हैं ग्रेट वाइट श्रक थी ट्राइगन और टॉर पीड़ेज को पहले तो वह कंट सुनने ब़ोग को लगता है ठीक है यहल्य कारिनो को भी तरम सुन mai हो गया इलेक्ट्रिक रे बोलते हैं ट्राइगोन को स्टिंग रे बोलते हैं करती है यह चारी एक्जमबल ध्यान रखने जब कि अगर मैं ऑस्ट्रिक की बात करता हूं तो थ्री फिस्ट तो सभी को जो बच्चे मतलब जो लोग फिश काते हैं उन्हें याद रहता है कौन- अगर फ्रेश वोटर की बात करूंगा तो लेवियो कैटला फ्रेश वोटर का मतलब जो रिवर में मिलते हैं ठीक है मरीन वोटर में दो के और क्लारियस यह तीन याद रखने बच्चों को याद रहते हैं और अगर मैं एक्क्वेरियम की बात करूंगा तो बेटा और पैट्रोफाइलम मैया का ऐसा बेटा जो फाइट करता है सोड़ कॉल फाइटिंग फिश और पैट्रोफाइलम एंजिल फिश के लिए बिल्कूल फ अगर हम बात करते हैं लेवियो लेवियो कैटला और क्लारियस ठीक है यह तीन आपको फ्रेश वोटर में याद रखने एक्क्वेरियम में बेटा जिसको फाइटिंग फिश बोलते हैं और पैट्रोफाइलम एंजिल फिश बस इतना यह एक्जामपल याद रखने हैं आपक एक याद रखना है बुल्清楚,, इसनेकलाय फेस बुल्कु से उस्ञा GUY करते पिरिंटल क нрав होती है आप्षो यह नंबर of ring कम होते है टो कहा से स्टाट होते है रैप्टाइल सविस्पण府 होती है फिश होते हूए हो हिपो केंपस में परिंटल कियर होती है यह तो एक्सक्लूजिबली पॉइंट है ध्यान रखना ठीक है तो तीन एक्जामपल याद हो गए आपको बस एक्जामपल पर फोकस करना कहीं कुछ भी नहीं करना इस पर ठीक है अब रैप्टाइल्स और मेमल्स इनके एक्जामपल ड लिजार्ण गार्डेन लीजार्डे merged इलॉड नहीं में सहां मैं गिरघ्र देखते हो एक्जामपल नहीं है वह एक्जामपल अगे कर दो एक्जामपल्स बिल्कुल चलो एगे बलो इसको बात करते और धिक आपको यहां क Aren है किलोने किलोने एक तो था टर्टिल एक उता टॉट्टॉइस यह टर्टिल है फ्लैपर बने हुए यह तैरता है स्विमिंग करता है टॉट्टॉइस चलता है टॉट्टॉइस चलता है कैराफिस उसका बड़ा होता है इसका कैराफिस छोटा होता है यह उपर का तो यह क्या है किलोनी है किलोनी है ठीक है और जे नाजा नाजा कोब्रा नाजा नाजा इंडिया का मोस्ट पॉइजिनस नाजा नाजा कोब्रा तो इन चार के नाम याद रखने ठीक है अब किलोनी की बात करते हैं तो टर्टिल टर्टिल का डागराम दे रखा है समझ रहे हो हां टैस्ट और तॉइस यह कोशिन कन्फूजन रहता है कैमिलियोन दे रखा है पर कैलोटिस का डाइग्राम नहीं दे रखा पर आप जानते कैलोटिस को क्रोकोडाइल आप जानते हो एलिगेटर आप जानते हो हैमी डेक्टाइल इस वही घर घर में मिलने वाली लिजार्ट ठीक है इसके लाव बंगारस याद रख लो और इसको करेट बोलते हैं और वाइपर याद रख लो वाइपर बस तीन पोजिनबस ने का आप याद रख लो काम हो जाएगा ठीक है अब बात करते हैं रैप्टैल की बात बद्स में भी सारे याद हो जानत अच्छी बात निए चार पेवो पीकोक को बोलते चार याद रखलो तो काम बन जाएगा पैवो पीकोक पैवो पीकॉक सीटा कुला त् ठीक है पॉर्वस कोलंबा पीजन ठीक है यह बज़ा याद हो जाते हैं बच्चो को सीटा कुला मैंने बताई दिया परपड को बोलते हैं ऑस्टिश भी आपको जाद रहें पैबो भी आपको जाद रहें पैंग्वीन पैंग्विन डिसकपरी पर देखेंगो ना पैंग्वि टेंकर्स औरनिदोरीन कंच के प्रोटो Economics प्रोटोहिरिया मैं में प्रो टीली और नितो सूंब्ट डपीपस डजग प्लैीपास मैक्रो पिंगारू में करू ठोभर में तृवाट में Teraz वह मैंने नंबर वन प्रोटेटी रिया नंबर टू मैटा रिया नमईच घर खीर यू singer ुद एवं थैं जिन के पास प्लेसंटा होता है प्लेसंटल मेमल मैं रिया वह जिन और बैलन अप टेरा वेल को बोल रहे हैं all are mammals all are mammals जिसके अंदर हम बात करते हैं ठीक है प्रोटोथीरिया हो गया यहां तक कोई डाउट इतने तो आपको याद करने पड़ेंगे रिमेनिंग याद करो तो चलेगा नहीं करो तो चलेगा कि एक पार्ट हमारा फिनिश हो गया अब कुछ कोशन की डिस्कुर्शन कर लेते हैं और सीट मुझसे पहले रिस्पॉंस देना ठीक है और मेरे साथ चलोगे मैं फोला फंट क देन मुझसे पहले देने मुझसे पहले देनेided žeन देनी की कोशिश करना ठीक है इसे चलेगा पहले थियोरी देन कुश्चन थियोरी फिर कुश्चन सारे पॉइंट टॉइंट कर लेंगे सारे पॉइंट टॉइंट टॉइंट जादा आएं उसको पूर एक्सप्लेंड करेंगे ओके बहतरीन ठीक है बच्चों ने लगा भी दिया और गन सिस्टम लेवल और इंटो नगेश्चन इस नोट फॉण बडिन औरगें सिस्टम कहां नहीं मिलता कह नहीं मिलता एंद मिलता असा में एनी लिटा और तो पड़ा को डेटा थार्ड जो थार्ड लगा रहे हैं बल्कुल सही तीने एक्जाम्पल है सेग्मेंटेशन की आगे बढ़ते हैं kanal फ집नेंट फिर्फ स्पार्ण देखो स्पॉंज प्रोटो जुआ को करते हैं नो पूर्ण्ज सिस्टेम तो प्रोटोजिड़ा कोशीव सेकंड इस करेक्ट स्पॉंजिस है केनाल सिस्टम यस आगे बढ़ो वेनस वीनस फ्लावर बास्केट इस यू प्लक टेला इतने बार पूछा गया पुराने कोश्चिन उठाओगे तो काभी बार रेपीट हुआ है वीनस फ्लावर बास्केट मैरीस के अंदर साधियों में इसको जाग गिफ्ट दिया जाता था आप समद रहें ना मेरी बात इसक प्लक ट्रेख्टर ऑफ स्पोंज क्या नहीं मिलता मल्टी सेलुलर टी है सेल और फंक्षनली इंडिपंडेंट यस डिवीजन ओफ लेवर देखने को मिलता है सेलुलर लेवल ओफ ऑर्गिनाईजेशन ठीक है यस टिशू लेवल ओफ औरगिनाईशन नहीं था यह सीलिंट से स्टार्ट हुआ था इन नाइडेरीन से स्टार्ट हुआ था आगे ब्लगों तो स्टेटमेंट सब्सक्राइब क्या हो गया रॉंग हो गया आगे देखो metamorism is one types of body segment metamorism is a one type of body segment बुलकुल यह प्रिकार के body segments है ठीक है ठीक है metamorism is a one type of body segments yes ठीक है तो first is incorrect but second is correct यह लगा सकते हो second ठीक है second option लगा तो second लगा रहे हैं बुलकुल ठीक भी जो लगा है बीटा बुलकुल second बुलकुल ठीक है आगे बढ़ो पॉर्थगूली जो एक पुर्तगाली लागव पूर्तगाली जो लड़ने के लिए जा रहा है वार करने के लिए जा रहा है ऐसा पुर्त गॉली कहां देखनों को मिलता है ओबलिया फाइसेलिया यूपलेक्टेला या वही फाइसेलिया फाइसेलिया को बोलते हैं पार्टग्यूज मैन ओफ वार क्लियर बिल्कुल तो सेकंड लगाओगे एक्सटर्नल रो औफ सिलियेटिड कॉमपलेट प्रिजेंट इन फाइलम एट कॉमपलेट लोको मोशन में जो हैल्प करती हैं कहां देखनों के मिलेंगे आपको समझ में आ गया होगा टीनो फोरा टीनो फोरा थाट ओप्शन लगाओ टीनो फोर्स टीनो मतलब कॉम लाइक ठी अपने स्पीड को भी कर दो अपने प्रोटोनेफरीडिया या फ्लेम सेल फ्लेटीन फ्लेम सेल और फ्रेश वोटर फ्लेटियलमन्थी स्हल पिन ठेक है कहां पर तक हां पर अपर रज एक्स्कृरीषन एंट ऑस्मो रेगुलेशन ठीक है बात करना यहापर हम प्रोटो बूավज है फ्रीडीया या फ्लींस की बाद कर रहा है ठीक है । फड्रीश। कि फ्रेश वोटर कहां से आатуर ठीक है कोई नहीं को मैं डेलीट कर देता हूँ इतना उफ प्लैटी platy elmanthes platy elmanthes phylum का कौन सा feature नहीं है by bilateral symmetry होती है tube within tube body plane tube within tube body plane यहां नहीं होता tube within tube यहां नहीं होता platy elmanthes बेन होता sqlom 13th से start हुआ था excretory organ flame cell होते है hook and sucker होते है तो क्या नहीं है feature second option second option आगे चलते हैं which of the following statement is not related with a tinea solium कौन सा feature tinea solium से related नहीं है tinea tinea flatworm में आता है tinea flatworm में आता है tinea solium is human gut parasite ये तो है ठीक है it cause the disease like tiniasis and cysticercosis ठीक है excretory organ flame cell होता है ठीक है development is direct no indirect development होता है fourth option आएगा क्योंकि यहां तो many larval stage देखने को मिलती है tinea के अंदर larva देखने को मिलता है clear बलकुल आगे चलते है statement first nido blast are present on foot and the body in nidarians foot foot नीचे नीचे foot foot में foot में नीचे कभी भी नीचे foot पर कभी निडो ब्लास्ट नहीं होता foot पर नहीं होता समझ रहे हो body पर होते हैं statement second देखो nido blast are used for encourage ठीक है defense में भी यूज़ करते हैं यह capture बलकुल सही तीनों में यूज़ करते हैं ncrt की लाइन ठीक है तो statement first wrong है first incorrect but second is correct second second option जो लगा रहे हैं बलकुल सही लगा रहे हैं आगे बढ़ते हैं which of the following statement is incorrect about SK helminthies as kars की बात चल रही है सकल में चल रही है organ system level of organization is absolutely triploblastic बलकुल ठीक है male and female are united means these are hermofrodite no s kars के अंदर sexual dimorphism आ गई थी male अलग था female अलग था दोनों को मैंने explain भी किया हुआ है mouth and ns both are present ठीक है यह ज़्याइज कुछ typing error हो सकती है ठीक है इसको इग्नूर कर देना ठीक है आगे आगे बढ़ते हैं क्या option आएगा इनकरेक्ट थर्ड ऑप्शन आजाएगा है इंननो इसके हुआ वार्त Universe लोको मॉत्री स्क्चर दीका थब्रभायेत आज by दो वह भी बात करते थी तो ठीक की बात करते थे शोड़ दर दूंसर्ट-पक्र करता हूं तो सकर होते हैं और अगर नैर्श की बात करते हैं तो पहरा पोडिया होते हैं क्लियर बिलकुल आगे बढ़ते हैं विच इस करेक्ट फॉर एर्थव़म के लिए करेक्ट है बैसे अर्थवरम कोशन नहीं आएगा पर पाई-चांस कभी-घब अठक जाता है आ जाता option लगाओ फोर्थ option आगे चलो आगे चलो मैच मैच दा फॉलाइंग ठीक है मैच करो मैच करो फटाफट और लेविल ओफ और गनाई जेशन और गन और गन कहां थे फैशियोला फ्लाइटियल मंथी इसके अंदर ठीक है सेलूलर लेविल सेलूलर एग्रिकेशन लेविल ओफ और फोस्तुमा यास इसको मैच कर देते हैं एक का सेकिंड भी है ठीक है और डीका फॉस्ट डीका फॉस्ट अच्छ उल्टा दे रखा है इसको मैच कर लेना मैंने मिला दिया है मैचिंग आप करना ठीक है कौन सा करेक्ट होगा आगे चलते हैं मैच फॉलाइंग प्लाइंग कोलम मैच कर दो अधिक है और सीलो मैट सीलो मैट इसको मुढ़ों के दिए सीलो मेट के नदर तो आपके − होती है तो यहreas्प के इंदर भी और नहीं तो आप सुनो मेरी बास स्क हलमन्थीज सूडो सिलमेट होता है आगे चलो सी लो मेट और तो पोड़ा और तो ī मीज़ाद घॉ Cap अनधाइट जो थार जर्ट लगा रहे हो बुलकुल कर लगा रहे हो तर्ट लागा रहे हैं भुलकुल सेल मार्वा मिलता है एक्स्टर्नल और इंडारेक्ट सेकेंड तपॉलव फीचर प्लॉंग टू विच क्लास बडी इस डिवेज़िवल इन्टो हैड ट्रंक टेल हैड मिल रहा है ठॉंक मिल रहा है एंफीबिया की बात कर रहा है इसके रिखने इसमाइस्ट एंफीबे की बात कर रेस्परेटरी ओ है यह ओंधलिद या सिस अरी बात में किसी हो रही हैं सेथि उप्शन एक जलते हैं इसरी औम युदी के वे अल्धिव लेट动 अल्धिर रंधिवय और और शभे डिशॉरेट यह स्कॉड यड़ वर्टिवया । मैं अल्धिव पॉसेस नॉटोकॉर्ट ड्यूरिंग एंब्रियोनिक पीरियड क्या उसमें एंब्रियोनिक पीरियड में ही नॉटोकॉर्ट होती है अब मेरे पास समझ रहे हो क्या इस भाइं तो तो एंब नीं टूरिंग उझ्रा नियुस में तो होती है वह तुका यह दी तो नहीं लिखा वार्टिव्य पौसेर नौट ॉक ट्रू और होती है दीर्य-दीर्य र Kim gorong कोलम से तो एंब क्या एंब्रोनिक स्टेज में होती है एडल्ट में धीरी धीरी रिपलेश होती है किसे वर्टिवल कॉलम से ठीक है नॉटकॉर्ट डियोरिंग अम्रोनिक पिरियेट बोथ एससे रिजनार ट्रू बाट रीजनार नॉट कर्रेक्ट एक्समेशन ठीक है तो आप यह लगा दो लगा रहे हैं बलकुर्ट यह लगा रहे हैं है ओल मैमल्स विदाउट एनी एक्सेप्शन और करेक्टराइस क्योंकि एंब्रोनिक स्टेज में नॉटकाट होगे धीरे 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 रिपलेस होगी किसे रिप्लेस होगी वर्टिवल कॉलम से तेकि ऑल मैमल्स एक्सेप्शन विदी परस नो एक्ट्रा एबडॉमनल टैस्टी लोग हिट्रोडॉन यह इसमें भी एक्सेप्शन है मस्कुला डाइफ्राम यह मस्कुला डाइफ्राम होता है और में फीचर निसी आटी में दे रखा है फूर्ट ऑप्शन लगा होगी मैमल्स के लिए पू क्रॉप क्रॉप एन गिजार्ड बिदाउट एक्सेप्शन प्रिजेंट इन ओल बड्स ठीक है ओल बड्स आगे विचर्था फॉलिंग स्टेट्मेंट इस इंकरेक्ट अबाउट दा मेंबर ऑफ लास इंकरेक्ट पूच्छा है अंटरलाइन करो क्लास मैमेलिया की बात कर इनकरेक्ट पूच्छा है थीक है वाइब इस डिवाइदें दू हैट ट्रेक ट्रॉंक टेल होता है टा मोस्ट यूनिक मेंवेल क्रेक्टर इस प्रेंस ओफ मिल्क ठीक है एंसी अर्टीकल आइन हो गई होई होई होरी जोंटल नन्मस्कुलर दाफरॉम इस प्रिजें बिद सबसे पहले अगर आप लास्ट फोर ये के कोशन देखोगे तो सबसे हाइवे टो टॉपिक ले लेक्र टोटल फोर म्यूट नपर के लेऄियर म्यूकस जो तो इंटरनली म्यूको म्यूकस से लाइंड होगी म्यूकोसा अच्छा एक ग्लैंड और ध्यान अखनी गैस्ट्रिक ग्लैंड एंसी आटी ने प्रॉसेज ऑफ डाइजेशन में दे रहा है उसके बारे में और लगबग हर साल कोशन आही जाता है गैस्ट्रिक ग्लैंड तो वह समीं कोसा में नर्व नहीं होते हैं और सब मीकोसा मैं नर्व प्रेशन टोते में इस में डिफ्रेंस में कोशले कोशन आता है कि वह पर अगर है पर आगर नर्व की बात की जाती है तो नर्व only present in submukosya यह question आता है ज्यानखना हाँ muscularis external simple है बहर बली वह आप भार चलोगे तो muscularis external external में में two layer होंगे circular or longitudinal तो यह question आएगा कि कौन सी कांँगी Inner circular अंदर की साइट तो circular रहेंगे ठिक है और जो करोंगे तो आगे से तो सर्क्यूलर ही दिखेंगे तो आउटर एक्स्टर्नल एक्स्टर्नल तो कौन से होंगे सर्क्यूलर और समझे इनर सर्क्यूलर और बाहर होंगे लोगी ट्यूडनल यह मैं लिख देता हूं डाइग्राम बना देते हैं यह गोल गोल दिख रहे ना यह तो लॉंगी ट्यूडनल है और लॉंगी ट्यूडनल आउटर और अंदर वाले कौन से होंगे सर्कूलर इनर इनर तो है सर्कूलर और बाहर हैं लॉंगी ट्यूडनल तो आउटर लॉंगी ट्यूडनल ठीक है और इनर सर्कूलर यह कोशन पूछा जाएगा ठीक है इसमें भी नर्व प्रेजेंट होते हैं नर्व यहां पर भी होते हैं नर्व सिर्फ दो लेयर में होंगे एक तो मस्कुलरिस एक्स्टरना और सम्मीपोसा ठीक है लास्ट लेयर ह मीजो थीलियम भी बोलते हैं सी रोख मीजो थीलिधी बोलते हैं समझ रहे हो भाइक कौनकेव होता एंर सिर्कूलर आउटर लॉंघूडॉडरल ठीक है और बी कौनकेव स्मूल सर्कूलर के इन और फिस और के आर्भी सी सर्क्यूलर होते हैं तो दसे हुए ह muita view देखना लिद्वान के बड़वी क्रों कें सर्क्यूलर होतें सिक्के जैसे ठीक है भ फेरोती है मीजोथीलियु तो यह चारों लेर पर कोस्चन बनता है ध्यान अख़ना झान एक को शाटै न्था नदर भी स्टाइब ट्रोस के अंदर एक एक इक शरा लेयर होती है जो अधर मड़ी District में नहें होती वह कौन सी लिए मस्कुलर इस आस टीना तो στο म करते करते हैं तो मस्कुलर इस एस्टर्ना स्थ 스타ल की जगहां छांगी तो लोगी उसके नीचे कि सरकूलर ओगी और सर्कूलर के नीचे एक अडिशनल लेयर ऻोती है एक एडिशनल ओले यह तीन लेएर होते हैं तो सबसे नीचे कौन सी होगी ओलेख में इसे होगी सर्क्यूलर और अउटर कौन से होगी लोगिट्यूट्व अहता है इन केस फिस्टमक यहां पर देखने को मिलते हैं एक अडिशनल लेइर मिलती है बिलो शरक्यूलर के टोले कितना हो मिडिल वाले आप लगाओगे सर्कूलर फिल लगाओगे लॉंगी ट्यूडनल यह कोशन आएगा आगे चलते हैं आएक उच्ञण व्लाई से भी आ जाता है व्लाई उनली प्रेजेंट इनमेंDasं में नहीं होते स्टमक में विलाई नहीं नहीं होते ऑनली प्रेजेंटीं स्मॉल इंटरस्टाइन गोटीक्ष्यशं पनाधे को स्टर एडफ्ट बनाते हैं उसकी को अखोर्ट इंप आइज भी हिए भी होते हैं जो वोटरोफ प्रस्थाने को एभ्जूर करते हैं तो और के बीछ कुछन आता है कि बीच यो क्रॉप्त ओफ भर खून बोलते हैं आحم गंच पिलिब खून की डरार हैं क्रप्ट ओफ लिवर कून निए और उप वह फुम को release करते हैं बिल्कुल बटा रूगे रूगे जो स्टमक में होते हो विलाई नहीं होते ध्यान रखना रूगे का मतलब है इंटरनल लेयर की है कंटीउ घैस्ट्रिक्ट इक सबस्क्राइए रूगे म्यू को सामें मिलने वाले फोल्ट इसको विलाई के मिढ में होते हैं, corrupt of livercune present between willi, ऐसे ही हम रूगे की बात कर रहे हैं, folds की बात कर रहे हैं, जो folds होते हैं, वो gastric gland है, जिसमें different type के cells होते हैं, जैसे neck पर लगे हुए हैं, mucus neck cell, paratal side में लगे हुए हैं, paratal cell, it is also called, और इसे और उचंटिक cell, दिखे रहे हैं यह चीव सैल चीव का मतला मैक्जिम हम इन नंबर समझ रहे हो इद ओल्सों काल जाइमोजन सेल और यह इनक्टिब रोटीन pięgym अगर मैं मुकुस नेक नेक पर लगे होते हैं सोड़ कॉल मुकस नेक पर होते हैं पहली बात दूसरी बात यह रिलीज करते हैं 123 mm thick layer of mucus जो दो चीजों से प्रोटेक्ट करती है यह से और नमबर टू प्रोटेक्ट करती है प्रोटीन डाइजिस्टिव एंजाइम जो इनक्किव फर्म में रिलीज होते हैं बाद डाइजिस्ट कर सकते हैं पर उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए मुकस की लियर होती है अब पराइटल सेल की बात कर लो औहले और यह दो चीजे रिलीज करेंगे एक तो और अगर vitamine B12 की बात करता हो तो वो क्या काम करता है विटामिन B12 आपकी और बी सीक वो नहीं है नहीं है नहीं होगा तो विटामिन B12 एबस्वर्व होगा नहीं होगा और विटेमिन बीट्वल एबसर्फ नहीं होगा तो इमेच्वर आरबीसी में कनवर्ट होगी नहीं होगी मतलब आरबीसी कैसा हो जाएगा बड़ा इस बड़े साइज की आरबीसी जब आपके ब्लेड में फ्लो करेंगे तो स्प्लीन में मिलने वाले मैक्रोफेस पकड़ अरून या यानी आरबीसी नंबर रेडिउज हो जाएगा है और अने मिया हो जाएगा समझ रहो त κάνर कहा है । मैक्रोफ आंको साइस-क्रुफर्ष थिपेंश की वाज़ा से एनिमिया एक बात के लिए अब eCe on करते है एक तो आपके स्टमक प्रोटीन सीट्इक होते हैं उनको एक्टिब भी करता है दूसरा डिफ्रेंट टाइप के जो आप चाट खाते हो ना उसमें मैक्र ऑर्गनिजम होते हैं उनको किल करने का भी काम करता है और इसके अलावा सब्सक्राइम आप जो आरिन खाते होना वह एफी 3 पॉजिटिव स्वाइटे को फेर्रस में सब्सक्राइब करता है सोचो किसी को एक्लोर है्ट्रिया हो गया एक्लोर हाइड्रिया का मतलब है absence ऐसे ले ह利म हो इसले इसल नहीं बने तो क्या संपलोब नहीं बनेगा उसके आरबीश्याइब करेंगे तो धे पर इस बार कारण दूसरा था स्मॉल साइज सोड़ स्कॉल माइक्रोसिटिक एनिमिया तो स्कॉल की डेफिसेंसी से माइक्रोसिटिक एनिमिया इनमें से परनीसियस एनिमिया किसको बोलते हैं मैक्रोसिटिक एनिमिया यह पॉइंट सबसे इंपोटेंट था ठीक है मैंने सी मेंड करा दिया समझा दिया आगे आजाओ प्रोसेश आफ डाइशन की बात करते हैं तो प्रोटीन का डाइशन लिपिड का डाइशन नूक्ली कैसिड का डाइशन यह चार्ट अच्छ जो हैली कंफ्यूजन होते हैं और कॉशन भी आता है प्रोटीन को डाजेस्ट करने वाले जितने भी एंजाइम होते हैं अलवेज ज्याइमोजन की फॉर्म में नीकलते है तो जब भी बात करेंगे तो पहले तो आप ने की घ्रद में करने की बात करता हूं जम जम उञें कि पैप्सी नोजन की फर्म में निकलती है ओजन का मतलब जैमोजन मतलब इनग्टिफ फर्म आगे प्रो लगा दो या लास्ट में उजन लगा दो तो अगर मैं इस्तमक की अंदर बात करता हूंगर लग्र बात करता हूं तो यहां पर pepsinogen होता है और रहेनिन टर्म ने एंस अधी नहीं दे रखा आप pepsinogen को याद रखो इसको कौन करेगा HCl pepsinogen अड़ा दो pepsin pro से परो हड़ा दो रहेनिन एक्टिफ होगी रहेन काम तो सिर्फंट ही होता है क्या इंफेंट के अंदर रहेनिन मिल्की करता है कंड़िंग दूद को दही में कनवड करना जमा देना तो कि प्रोटीन को डाइस करना काम प्रेपसीन करेंगा करना कर लिंग और कुछ भी नहीं है ठीक है तो gastric juice अब acre टोंगे कौन कौन से एंटिए थनका लगाओ या आगे प्रो लगाओ Inactive three form झाँआ है ट्रप्चिन जर्ण हता एंताएगा या भी एक्टिप कर लेगा यहां से प्रोटाएगा आग यहां से और भाई एक्टिव हो गई अब होगा डाइजेशन अभ गाज़ेशन गरातेराइशन ब्रोटीन खाई चंटेंग Big rap माउथ में कुछ होगा नहीं होगा इस तमक में होगा होगा कौन करेगा गैस्ट्रिक जूस में कौन पैपसिन क्या काम करेगा प्रोटीन को तोड़ेगा छोटे-छोटे टुकुडों में प्रोटीन का छोटे-छोटे टुकुडों में ब्रेकडाउन होगा इनको प्रोटियोस तो गास्ट्रिक उस कितने प्रोटीन को तोड़ेगा किसमें तोड़ेगा तो यह आपको स्टमक में मिल जाएंगे से प्रोटीन प्रोटीयोसिस अब यह च्वह कहां जाएंगे डियू डेनम में अब किसकी पारी एंक्रेटिक जूस की पारी इंजाइंग तो प्रोटीन काम करता था वह काम ट्रपसिन करेगा क्या बची रूटीन को फेटम प्रोटियोसिस्य में तोड़े गा PANcreatic Jues की बात चल रही है यहां पीएच 123 ती ता 7.8 तोगी ठीक है चलो प्रबएसी ड़्म कर दिया वचिवी कउडियन को भी प्रटमोप्रोटियोसिस तो बनी अब यह दौनों मिलके क्या काम करेंगे यह दौनों मिलके जितने भी प्रोटियोसिस थे इनको तोड़ेंगे डाई पैप्टाइड और अमाइनो एसिट के अंदर इन सब को तोड़ेंगे डाई पैप्टाइड और my no visit निर ये तो टूटे डाइ-टेट में यह बचे हैं अभी यह बचें उद्मना यह समझो कुछ तूटाइब कुछ बचेंगे जो बचेंगे वह 파 कुर्ट तूटे जो ऑप बचेंगे समझां मेरी बात यह कार्बोक्सि पैपटाइडेज यह क्या काम करेगा इन पैप्ट्न प्रोटियोस इसको क्लिकाइब तोड़ देगा और चोटे तोड़ी सिर्फ दो ही अमाइनोड यह से लोते हैं तो पर साथ में कुछ अमाइनो आशिड भी बचेंगे मिल जाएंगे यहां पर तोड़ चुके अब यह भी तूटेंगे जितने बचेंगे यह भी तूटेंगे पर कुछ रहे जाएं त्वन को ओफचना आगा आना お Safe पैन्क्रिटाइड हूं के किस रेंज dirty तरह काम करता यह पैन्क्रिटीक गूस के कार्टकितना शप्कार्ण करता है यह फिगने प्रोटीविसस को डाइव देंस तोड़ रहा था यह भी थैप्टन प्रोटीवर्ट entrepreneurship जो पहले थे और अब बन गए इन सारे डाइप्टाइड को तोड़ने के लिए डाइप्टाइड अब मिल गया हम है अमाइनो एसेड ठीक है complete digestion of protein complete digestion of protein समझो मेरी बात protein खाई माउथ में कुछ नहीं होगा तरह में क्या होगा कुछ protein टूटेगी pepto no proteuses में कुछ बचेगी जो बचेगी बहुत हैं तो पहले प्रोटिन को तोड़ेगा कौन अंजाइम सा फ्रॉट्प सेमे अब सारे प्रॉट्प को तूटाइगे डाइप एप्टाइड में कुछ बचेंगे जो भुच्छेंगे उस करेगा intestinal juice कौन सा amino peptides बचे हुए प्रोटीस को किस में दोड़ेगा डाइप्टाइड में अब सारे डाइप्टाइड को में कौन दोड़ेगा अगें क्लियर बलकुल आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं अब लिपेट की बात करता हूं तो जतना भी लिपेट होते हैं और ट्राइग्लिस राइट यह पॉलीमर नहीं होते यह लॉंग चैन ऑफ एक्टी एसिड और एल्कोल के एस्ट्रिफिकेशन से बनते हैं यह मत भूल जा ऐसी लेखेल इबते हैं यह साधिए बाइल यूर्पाम ब्लाइफेज लाइगा समझ ना मान भी करता है लिपेज घेस्ट्रिक लाइपेज पर काम नहीं करते क्योंकियोंकि लाइपेज समझ ना मेरी बाग तभी काम करेगा ट्रकोण Import लाइपेज को एक्टिवेट करने के लिए बाइल होता है एंजाइम आर एपसेंट इन बाइल में कोई एंजाइम नहीं होते समझ रहो बाइल तो सिर्फ और सिर्फ इमल्सीफिकेशन कराता है मतता है फैट को और साथ में क्या काम करता है और साथ मैं लाइपेज को एक्टिव हो फिर लाइपेस तोड़ेगा इसमें क्या होते हैं एस्टर बॉंड होते हैं तोड़ेगा एस्टर बॉंड को ठीक है समाझ नहीं कोशिश करना ठीक है तो मैंने एक ट्राइग्लिसराइट का डियागरम बना दिया है जिसमें यह एस्टर बॉंड होते हैं एक एस्टर दो एस सबसे पहले क्या क्या करना है आपको इमलसी फेकेशन बड़े-बड़े-फैट- ग्लॉबिल को मत न है उसमें कौन काम करेंगा बाइल बाइल में कौन काम करेंगा लेसेथिन और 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 इनक सॉल्ट लिज दिन सरफ स्ञ तक हम करता है सर्फिस टेंशन कम कर देगा जिससे ये छोटे-छोटे स्मॉल ड्रॉपलेट में कंवर्ट हो जाएंगे पर रियसेंब्ल भी तो हो जाएंगे तो बापस अगें अगें ग्लोब्यूल ना बना लें तो यह और्गनिक सॉल्ड इनके एराउंड आ करके इनकी रियसेंब्लिंग इनको रोखेंगे जिससे ड्रॉपलेट की फॉर्म में रहे समझ रहे हो शेर एक बड़े जुंड पर अटेक नहीं करता सेर पहले जुंड को छोटे-छोटे जुंडों में तोड़ता है जो कमजोर होते उन पर वो अटेक करता है तो बड़ा फैट ग्लोब्यूल छोटे-छ इसिफिकेशन कम्प्लीट और क्या होगा एक्टिवेशन ओफ लाइपेज अब बारी यह लाइपेज की तो सबसे पहले सबसे पहले क्या काम होगा ठीक है ट्राइड टूतेंगे डाइगलिसराइट के अंदर कुछ मॉन तोड़ेगा पैंक्रेटिक लाइपेज पैंक्रेट करेंक लाइपेज लाइपेज एंटेंतो लायपेज फीह लाइपेज इंटेस्टेनल लाइपेज डाइगलिसराइट को तोड़ेगा मॉनोब मोनों त्मफ बार्मिट समझ में आ गया कम्प्लीट डाइजेशन ओफलिपट अब बातातील इस्टार्च माउट में सलाइवा, स्टार्च का डाइडेशन ध्यान अखना है, माउट से ही स्टार्ट हो जाता है, प्रोटीन का डाइडेशन स्टमक से स्टार्ट होता है, लिपीड का डाइडेशन इंटरस्टाइन से स्टार्ट होता है, ये कोशन आता है, ठीक है, माउट, सलाइवा, 30% स्टार्च कंवर्ट होगा माल्टोज में माउथ सलाइवा के अंदर रेमिनिंग सेविंटी परसेंट ड्यू डे नम के अंदर पैंक्रियाटिक पैंक्रियाटिक जूस के तरो उसमें मिलने वाले समद रहना मेरी बात पैंक्रियाटिक अंतर कितना है पिएच का 6.8 पर और 7.8 पर यह अंतर होता है दोनों ही डाइगलेसराइट नहीं पॉलिसेक्राइट नहीं सारा स्टार्च डाइसेक्राइट में टूप चुका है और जितने भी डाइसेक्राइट होते ना उनको तोड़ने वाले एंजाइम सिर्फ और सिर्फ है अब स्टार्स को तोड़ना है किसमें तोड़ने भी डाइसेक्राइट है तो में की फ्लूकष प्लास ग्लूकॉजाय की साथ साथ आप दो डाइसेक्राइट भी खातें लॉक्ठी ग्लूकॉria स्वीघसे घडुकॉस में की आई मैंने लिख दी आए वाली बात माल्टेज माल्टोस को तोड़ता है सुक्रेज सुक्रोस को ग्लुकोस और तोड़ता है लेक्टेज लेक्टोस को ग्लुकोस और गैलक्टोस में तोड़ता है क्लियर वलकुल कम्प्ली डाइजेशन ऑफ स्टार्च अब बताती है नुकलिक एस पॉलीमर का मतलब है मोतियों की माला को मोतियों में तोडना है माला को मोतियों में तोडना है समझे ने मेरे बात तो सबसे पहले सब्सक्राइब मतलब 3 चीज़ों के मिलने से बनाए कौन-कौन phosphate है और नाइट्रोजिनस बेस है इन तीन चीजों मिलने से सिंगल स्ट्राइट बन जाता या समतरर न मेरी बाग engra вас एक नुकलियोट वह जाता है तो सबसे पहला को क्या सब्से कि सब्से पहला काम कीया आपको सब्से पहला कéf सब्से पहला तोड्रम करने के लिए ताइडेस चाहिए बाइड किसमें तूटेगा नुकलियोसाइड और फॉस्पेट में तूटेगा ठीक है फॉस्पेट अलग हो गया अब साइड को तोड़ने के लिए साइडेज चाहिए तो टाइडेज और साइडेज यह कहां मिलते हैं इंटरस्टेनल जूस के अंदर नुकलियस का मिलता है कम्प्लीट डाइजेशन अब लास्ट में एक इंपोडेंट चीज और इस पर कोशन आता है इस पर कोशन आता है ट्रांस्पोर्ट या एब्जॉप्शन पर ठीक है कोशन आएगा वह कितने टाइक पर अब्जॉप्शन होंगे एक्टिव पैसिव सिंबल डिफ्यूजन ठी आता है ख्लूकोज का ट्रांस्पोर्ट तीनों तरिके से होता है फैसी अमानोस ऐसिवा जूप्र याद का घ्रांस्पोर्ट अब अगर मैं गैलेक्टोस की बात करता हूं गैलेक्टोस की बात करता हूं समझना तो गैलेक्टोस का ट्रांसपोर्ट फैसिलिटेटिड गैलेक्टोस का ट्रांसपोर्ट गैलेक्टोस का ट्रांसपोर्ट अगेन सेकिंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट अगर मैं फ्रक्तोस क ट्रांसब्राइन के रिए पोजिटिव आयन के लिए अधम इस फ्नकविररिगों के लिए ठीक है पर उनके पास वुच्विप ऑ्पर सकते हैं तो इक carn dess न डी एक्टिव और गैलेक्ट्व flush स्ट्राइब अगर मैं पूछ गलेक्टोस का ओनली और अनली सेकिंड रेक्टिव फ्रक्तोस का ओनली और ओनली फैसी लेटेटिड विदाउट एनरजी करियर पोटीन के थो लिपिट का ओनली और ओनली सिंपल डिफ्यूजन वाटर ऑस्मोस के थोगा आइंस की बात करते हैं पॉजिटिव भी हो तें hen again positive फीहोते और निकेट वाइन जितने भी फॉजिटिव अज्ट अफीर प्राइमरी एक्टिब बिना कंफ्यूजन कहीं पर भी कोशन आ जाए जितने भी positive इन होतें always prick देउड फैसल चाहें वहां डायज़िशन पढ़ रहें ठीक है रैस्पेशन पढ़ रहे हो और भी सी की मेंबरेन की बात चल रहे हो कोई पर भी बात चल रहे हो always always ठीक है फ्रक्टोस विदा है लुटी-4 प्रोटीन ग्लुकोस की बढ़ाती है ठीक है जी लुटी-4 प्रोटीन सेकंडरी मेटाबोलाइड लग बग इस टेबिल से हर साल नीट में कोश्चन आ रहा है यह इस पर कोशन आएगा ठीक है डिसॉटर पर कोश्चन दोखो आ रहा है ठीक है डिसॉटर में दोखो जॉन्डिस यह को धान रखना कि बैक्टिल वाल इंफेक्शन गट इंफेक्शन करते हैं इस पर कोश्चन अब तक नहीं आया टेव वॉम राउंड वॉम ठ्रेट वॉम होक वॉम एन पिम वॉ में ब्लू रूबिन ब्लू बढ़ जाएगी जॉन्डिस हो जाएगा कब बढ़ेगी जब ब्रेकडाउन बढ़ जाएगा तब यह बनते हैं ठीक है वामिटिंग मैडूला ओबलॉंगेटा कंट्रोल करता है अपोजिट रिफ्लेक्स इसमेल से भी हो सकते हैं किसी को देखन समाधना दो दो तरीके की होते हैं ठीक है एक डिस कंटिनूस देखन बढ़ेन्टो रूख करके होते हैं वह कॉंस्तिपिशन में होंगे और एकदम फ्रिक्वेंटली फ्रिक्वेंटली बबल मुमेंट पीट में मरोल होना वह डाइरिया में होती है तो यह कूश्चिन पूस नोर्मल फ्रिक्वेंसी लूज मोशन और आती तो है पर आती नहीं आती तो है पर आती नहीं यानि कॉंस्टी पेशन जा रहे हैं लग रहा है थोड़ा थोड़ा हो रहा है पर आती नहीं क्या हो रहा है फ्रिक्वेंसी कैसी है बोबल मुमेंट की फ्रिक्वेंसी इर्रेगूल एंजाइम की बज़े से भी हो सकता है इस पाइसी फूट खाऊगे तो भी इंडाइजेशन हो सकता है इंडाइजेशन का मतलब है डाइजेस्टिव एंजाइम का प्रॉपर रिलीज ना हो ना क्लियर बिलकुल चलो अब कोशिन की बात करेंगे मुझसे पहले रिस्पॉंस देना मुझसे पहले तेजी से इसी बात पर एक बार एक बार दिल से आगे लगा दो बस थोड़ा थोड़ा एनरजी देते रहे ना बीच-वीच में ठीक है काम हो जाएगा करते हैं स्टार्ट तो फॉबन डाइजिस्टिफ सिस्टेम कंसिस्ट ऑफ किस इसके मिलने से बंटा इंसी आठीगाल आइन एलिमेंटरी किनाल थिक है एसोशेसियेटेटिट डागेंट यहस थिक है आंडोक्राइन अंडोक्राइन ग्लैन्ट क्लेंट नेक्स्ट नेक्स्ट हाव मैनी हुमन टीथ एपिए ट्वाइस ड्यूरिंग लाइफ इस्पेन ऑफ एन इंडिबीज्वल ट्वाइस दो बार आते हैं थैंक यू बटा थैंक यू बाज यही आग दिल से चाहिए जो एनेज़ी बूस्ट करने का काम करेगी यस बेटा ठीक है आगे स्टाट एक बच्चा बहुत प्यारी बात लिख रहा है ठीक है गुरू के ऊपर ठीक है पर बहुत तेजी स्क्रॉलिंग हो रही है तो नहीं उसको पूरा पड़ पाया ठीक है कंटिन्यू करते हैं तो हाओ मैनी हुमन टीथ एपिए ट्वाइस डूरिंग दा ला टीथ होते हैं बाद में वो पर्मनेंट टीथ का भी पार्ट बनते हैं तो कितने टीथ होते हैं ट्वाइस इन लाइफ जो बच्चे फोर्ट लगा रहे हैं भुलकुछ सभी मुझते भी तेज नेक्स्ट विच आप दा फॉलिंग लेयर फॉर्म लाइनिंग दा ल्यूमिन और शॉलोमिन लाइनिंग देद किनाल म्यूं को सा जहीं बनाती है मैं बनाती हैं थग है मुकोस से लाइन दो थिए आगेई चलो मैमलिन टीथ और मैमल हम हम हैं मैमल को का आप सो एसवांवी स्वांट होते हैं सब्साइख डाई फायोदान्ट डाइफा आते हैं तो क्या लगा कि आने वाले ओ ठार्ड ऑप्शन लगा कि आने वाले हो आगे चलते हैं मेरट दाँजिस्ति लेंट आप चलते हैं डाचिस्टे अलओ घाखिव that सीस्टम इंप्लोडिंग सालवर्ि गलेड है स्टेओ लायाइस लेट का इस पैंकर्यास इस ब्रॉंण tablets ठी़ केकरऴ डाचिक ट्राइट्स्टेव्ट घ्र्ट एंच Mai को करते हैं ट सबसे बड़ी डाइसहिस्टिप एंक्लूड किया जाता है इसको ठीक है पंक्रेस है पर इंक्लूड को इंक्लूड नहीं किया जा जाता क्योंकि वह एक ल्ट्री करता है नॉनशनों प्र Dutch दिट्रेनम की प्येज़ को मिंटिन करने में हेल्प करते हैं ब्रूनर्स ग्लैंड अनली प्रिजेंट इंड ठीक है तो इसमें आप लगा दो के A B C D E नहीं A B C D E नहीं A B C D लगा दो लगा दो सेकेंड लगाओ टाइप आफ सलाइवरी लेंड फाउंड इन हुमन्स आर परोटिड होती है सब मैक्सिलरी होती है सब लिंग्वल होती है अज़ा सब मैक्सिलरी और सब मेंडिवलर एक ही बात है यह भी ठीक है एबी सीडी कोड् enf Soul कि आगे चलो कि पेपिला प्रेजेंट यह प्रिजेंट ओन पैपिला प्रिजक्षिन यह पैपिले यह तपैपिले यह इस पर कौन लगे होते हैं टेस्ट बड कौन लगे होते हैं टेस्ट बड टेस्ट बडड टेस्ट बड़ समझ में आ घया होगा कि दा पैसेस रेगुलेटिंग स्रक्चर बिंटीवी ईसटो फैयो सें स्टमकिर के क्वर्ड में सम ulti मेयरी बात इस टमक what is the shape of deodenum NCRT के LINE Old NCRT में Old NCRT में U ध्यान रखना है Old NCRT में U SHAPE दे रखी है new ncrt में चेंज कर दिया इसको C SHAPE दिटेनम हैस करेक्टरिस्टिक ब्रूनर्स ग्लाइंड विच सीक्रेट ब्रूनर्स ग्लाइंड अभी बताया क्या रिलीज करती हैं ब्रूनर्स ग्लाइंड कि एनुट्यमेटिक पाइप इंटर्स्टेनल जूस एंजाइमेटिक पॉट्प committees एंटर्स्टेनल जूस यूस जैस तिंड़ायों एल्कारी फ्लिूड जो ड्युडिनम की प्याइच को maintain करने में हेल्प करता है only next इस टायलीन इस को बोलते हैं slagy mlc को टायलीन बोलते हैं ठीक है काहां से निकलता है slagy land से निकलता है तो slagy land दोनों के अंदर दे रखा है आगे बढ़ो and work in kis pH पर काम करता है 6.8 तो क्या लगा दोगे first लगा दोगे which of the falling is not the function of liver liver का क्या काम नहीं है liver का क्या काम नहीं है आप से मत रहना मेरी बात liver का काम क्या नहीं है erythropoiesis क्या liver का काम erythropoiesis है आगे देखो synthesis of plasma protein क्या प्रोटीन को बनाना काम है डाइजेशन ऑफ कार्भो हाइड्रेट क्या लिवर कार्भो हाइड डाइजेशन में पार्टिसिपेट करता है स्टोरेज और वटेमिन लाइक एंड के तो ध्यान रखना है कार्भो हाड़ी डाइशन में कोई रोल नहीं है राइथ्रोपोईस यस राइथ्रोपोईस में पार्टिसिपेट करता है इनिशल फेज में लिवर भी ठीक है आप समझे रहों इनिशल फेज में लिवर के अंदर अर्थ्रोपोईस होती है प्लाजन प्रोटीन बनाता है राइथ्रोपोईस होती है क्या नहीं है नौट पूछा है थार्ड ऑप्शन प्यच ऑफ कंप्लीट डाइजस्टिप जूस कंप्लीट डाइजस्टिप जूस का मतलब है पैंक्रेटिक जूस की बात चल रही है और पैंक्रेटिक जूस की बात चल रही है और पैंक्रेटिक जूस के प्याइच वहीं डियूट पॉइंट एट के आसपास तो यह डेटा आपको मैच करता हुआ मिल रहा है सेविन पॉइंट फाइफ टू एट पॉइंट पॉइंट थ्री फरस्ट ऑप्शन पीएच के जहां रखना माउथ की पीएच शिक्स पॉइंट एट इस्टमक की पीएच वन पॉइंट एट डियूटलम की पीएच सबिन पॉइंट एट ऐसे आप याद रखोगे तो कोशन सारे सॉल्व हो जाएंगे आपकी ठीक है म्प्लीट इन विष पार्ड उइलीमनटरी के नाल डैजेशन इसन की बात चल रही है जुनल न इलियम टुण जीचिइओन इलियम कोलां क Bitb kोलां के अंदर डाइजेशन नहीं होता सिकम इंदर डाइचिओन नहीं होता डुडिनाम जीटन इलियम इन तीनो पार्ट में टीटेशनिती क्ला ऐने दियू डेटेनम क्योंकि दिरन में प्रुमर्स क्लेंट घ्रिशने गिनिये के अंदर पैंक्रियॅट्ट्री जूस भी निकल रहे दियू यूट्यक्न के अंदर टीक है लिवर का बायल भी निकलाघ सब कुछ रएकिंटीयनम में दूर रहा गो Caesar सोनना में होता है ठिक है तो मेक्जिममडायशन कहों गर्डियू डेनम थार्ड आप्शन प्रियन आगे चलो मैक्जिममम्五 femoral कंड मिनराल डेसम हॉज टेक प्लेस जतन मिनराल पाहै legislator स्मॉल इंटरस्टाइन है कैम स्मॉल इंटरस्टाइन में वाटर सबसे ज़्यादा भनाइं लाज इंटरस्टाइन के तो वाटर मुस्टली वाटर उचा वाहे बचा हुआ है विच्टिसीज नॉट रेलेटेड विद पी एएम यह कोशन आ सकता है वैरी इंप्रोटेंट प्रोटीन एनर्जी मालनुट्रिशन तो प्रोटीन एनर्जी मालनुट्रिशन में दो डिसीज आते हैं एक क्वैशर कोर एक मिरासमस क्वैशर कोर डियू टूटब्स तो आप मेरासमस मतलब है सुखर हो क्वाशर को और पेट फूल जाता है ओस्मोलटी बिगडने की वैसे लिम्स पतले हो जाते हैं दोनों के केस में लिम्स थिन होते हैं ब्रेकडाउन ओफ प्रोटीन होता है अपर एक केस में जो इस्टमक वाला पार्ट होता है वो स्वैल्ड हो जाता है दूसरे केस में ऐसा नहीं होता मेरासमस के केस में ठीक है यह पुदहान रखना है तो वन एंट्व नॉट नॉट पुच्चा है नॉट रिलेटेड डाइरिया फैको अप्टिक सेल ऑफ लीबर कफवर सेल कफवर सेल आगे रैनिन एक्ट- आन यह कैसीन को पैरा कैसीन में कर देता है है कैसीन इन्टू पराखैसीन समझ रहे हो एक लास्ट में आ गया है कोई दा लेते हैं कि हई चलो कि वर्मिटिंग सेंटर डोकेटेद इन वर्मिटिंग सेंटर मैदूला अबलॉंग गेता मैदूला अबलॉंग गेता जो ब्रीन का पार्ट है सेरी ब्रम का पार्ट है सेरी ब्रम सेरी ब्रम का पार्ट है समझ ना मैडूला अबलोंगेटा सेरी ब्रम का पार्ट है मो मैडूला अबलोंगेटा यह वॉमिट सेंटर होता है ठीक है मैडूला अबलोंगेटा इंटर स्टैनल विलाय और मेंली कंसर्ण विर एब्जोब्शन बनाई भगवान इसको अब्जोब्शन के लिए सर्फेस अरेंगिस करते हैं इंक्रीश सर्फेस अरिया पॉर एब्जोब्शन इंक्रीश surface area for absorption after absorption after absorption of digested lipid become milky then these lipoprotein droplets we like epithelium chylomicron convert protein chylomicrons chylomicrons question respiratory system अगर respiratory system की बात करते हैं तो एक कोशन तो बनता है वहां पर टाइडल वॉल्यूम और कैपसिटी से मतलब यह confusion भी होता है ड्र Brexit पूरा इंपोडेन्ट है पहली बात संसे लो ठीक है इसमें इसमा पार्टन यह इस डिए सब्सक्राइब hazard प्रॉरे में जैसे वाधिस रेस्परेशन आप जांते हो इस्ट्रॉक्चर जो है वह भी आप जानते को रखती है अब बात आती है मेकैनिजम भी आप जानते हो ठीक है मेकैनिजम है क्या वह एर का फ्लो हमेसा हाइशाल प्रेशर तो लो प्रेशर होता है ठीक है हमारे लंक्स प्रेशर बढ़ जाएगा अंदर की एर बाहर तो बस आप वालियूम को चेंज करोगे तो एयर इन एन आउट होती रहेगी एयर इन एन आउट होती रहेगी आप सब्सक्राइब ना मेरी बात तो मेकैनिजम में इसी पर बेस्ट है और वॉल्यूम को इंक्रीज करने के लिए टू टाइप के मसल्स रिस्पॉंसेबल होते हैं कौन-कौन से मसल्स नंबर वन ठीक है अब इसके बाद आता है पल्मुनरी वॉल्यूम एंड कैपसिटी यहां से कोशन लगबग बनता ही है और कन्फ्यूजन भी रहता है तो इस वाले पार्ट को मैंने ले लिए ठीक है एक रेगुलिशन वाले पार्ट को लिए जो बहुत इंपोडेंट है बच्चों को कन्फ् ना करते हैं और जो उसक्राइब कसिटी को श्काइड मेजर करते हैं और जो ग्राफिकल घरिटिकल रिपर्जेंटेशन कीब अब समझना, अब यहीं याद करना है, तो volume, समझना वो volume जो आप in and out कर रहे हो, during normal breathing, tidal volume, tidal volume, it is a volume of air which inspire and expire during normal breathing, volume of air which inspire and expire during normal breathing, क्या बलते हैं, इसको tidal volume, तो ध्यान से देखोगे बिटा, ध्यान से देखोगे, तो tidal volume आप ले रहे हो, सबसे पहला है ताइडल वॉल्यूम आप समझ रहे हो ना मेरी बास समझ रहे हो ठीक है कोई नहीं डाइल्यूट कर दो इन सब को क्या कर दो डाइल्यूट पूरा मिलेगा आपको छैनल पर आपको लोट्स मिल जाए यह एप पर भी अप्लोड कर आदेंगे शंचार कह रहा हूं अगर आप पूरे तीनों सब्सक्राइब कर लेते हो ना तो अच्छे से कामकिया इसके ऊपर ठीक है सच किय हाँ वो सारे ठूपिक धूंडे है हाई बस ऐसी डालूट कर दिया अगर बस काम हो जाएगा ठीक है चलो ठीक है आप समझ रहे हो ना अब यहां जा टाइडल वाल्यूम इट इस वाल्यूम वाल्यूम फिर विच इन एन आउट इन आउट इन आउट दूरिंग नॉर्मल ब्रीधिंग 500 ml होता है टाइडल वाल्यूम अगर आप सब्सक्री त्यंपायल रूज्ट के पाइड़िंग टाइडल वाल्यूम ग्रीउंग और लगभ्ग 2500 से 3000 ml तक आप लंग्स के अंदर ले जा सकते हो आप समझ रहे हो इसको क्या बहुते हैं इंस्पाइरेटरी रिजर वॉल्यूम अच्छा इसको निकाल दो टैडल को भी निकाल दो टैडल के बाद एडिश्ण बॉल्यूमफ रिप्वेश को रिलीज यह crywater आफतर टैडल वॉल्यूम टैडल यू के बाद आप लेज़र निकाल रहे हो条 उसके बाद समझना तो बचा कितना 1100 से 1200 ऐसे जात रहो वन से 11 11 से 12 तो वन से 11 और 11 से 12 यह और वी हो गया यह और वी एक्सपारिटी रिजर वॉल्यूम तो यह रखना है थीक है तो फाइबल जीरो से 3000 और यह और वन से 1100 और यह जो रह गया वह 11 से 12 रैजी डूवल वॉल्यूम क्यों रह जाता है दिव टू निगेटिव प्रेशर हमारे लंग्स में एक निगेटिव प्रेशर है ज भी जैटिव उसने दयन लेते ही बच्छा चीकता है क्राइक करता है बिटा जिससे उसके लंक्स एकस्पैंड करते हैं वो चैंबर एक्सपैंड करता है वैक्न जनरेट हो पाई एक हिस्पैंड ऑर तो उसकी डेथ बर्थ के बाही है अगर एकबार भी चनरेट निए द्रह तो इसकी डैथ यूट्रस के अंदर ही हो गई है ठीक है बाहर निकलने से पहले ही उसकी डैथ हो चुकी है ठीक है तो इसके बेस पर आपको याद रखने इसके बेस पर आप अपने लंक्स की शमताएं आइडेंटिफाई कर सकते मैं आप से कहूं आपकी इंस्पायरिटरी कितनी है तो पहले टाइडल पर आजाओ सब्सक्राइडल ले सकता हूं और इंस्पायरिटरी कैपसिटी है मैं आप सब्सक्राइडल निकाल सकता हूं और यार्वी निकाल सकता हूं यह आपकी एक्सपायरिटरी कैपसिटी है क्योंकि आर्वी तो आप निकाली नहीं सकते है से रहता है तो जब ही इंस्पारेटरीटी के बात कर रहा हूं तो टैडल प्लस टैडल पलस अर्वी जोड़ दो सिंपल आपको यह तो यह सब आपको याद यह आपकी वाइटल के финis baby is my pc सब्सक्राइब इन जिन्दा रहने के लिए कितना maximum इन और को मीजर कर सकते हो आप करके सर में similar में require स survival यहां तक यह मेरे इन आउट कर सकता हूं टैइडल इयार भी यह में Дन जा novamente कर सकता हूं यह मेरी वायटल कैपसिटी के लिए रिख वायटल कैपसिटी है तो वाइटल कैपसिती में होता है एफ रसी की अंदर कि एफारची क्या होता है कि फंक्शनल रेजिडूइल कैपड़िटी सास लेते रहो भाई लेते रहो लेते रहो निकालते रहो इस पोडिशन के अंदर आप ओантने सब्मसं में कितनी एयर रोख सकते हो अभ्यान से देखना अब टाइडल ले रहे हो ठाटल भी आर्दर ले रहे हो तो आपके लंक्स में हमेशा हुआ है यह नहीं निकाल रहे और वी आपके लंक्स में रहता है इसको कि शमता तो फंक्षनल का मतलब है सांस ले रोकने की एक सिटी मैं अलब है सांस लेते हुए यानि टाइडल ले रहे हो टाइडल लिपार तॉट निकाल रहे हो इसकेस में आप erb और rb दोनों आप लंक्स के अंदर ही रखते हो यह आपकी फंक्शनल रेजिडिवल कैपसिटी एक टोटल लंग चारों जोड़ दो यह आपकी टील सी है टोटल लंग कैपसिटी हो जाएगी यह चारों के मिशिटी के लिए आपकी ठी पल्मोनरी वेंटिलेशन यह लंग्स में जो इयर इन एन आउट हो रही है इन एन आउट हो रही है लंग्स के अंदर ठीक है अंदर इन एन आउट हो रही है पर मिनट उसको पल्मोनरी वेंटिलेशन बोलते हैं ठीक है पल्मोनरी वेंटिलेशन बोलते हैं तो पल्मोनरी वें तो रीड़ ब्रीदिंग पर मिनट किदनी होती है कि शिक्स थाउजन टू एट थाउजन एमल या ऐसे भी कह सकते हो शिक्स टू एट लिटर पर मिनट अब समध रहे हो ऐसे भी कह सकते हो यह कोशन आता है एंसी आर्टी के पैरा में दे रखा है ठीक है स्टार्टिंग में ही इसको जान लखना है आपको चलो एक कोशन तो पक्का होगे हमारा यहां से अब दूसरा कोशन बनता है ऑक्सी हीमोगलोबिन डिसोसियेशन कर्व की उपर तो पहला कोशन बनेगा कि oxy hemoglobin dissociation कर बीच में ड्रॉ किया जाता है आप रोगे hemoglobin के percentage of hemoglobin और partial pressure of oxygen अगर आप partial pressure of oxygen बढ़ाऊगे तो saturation बढ़ेगा जैसे एक hemoglobin से एक hemoglobin से कितने oxygen molecule एक hemoglobin से कितने oxygen molecules जोड़ सकते हैं maximum 4 oxygen जोड़ सकते हैं जैसे मान लो समझना एक oxygen molecule जोड़ा तो यह इमिलोबिन कितना percent saturate हो गया 25% एक और जोड़ा 50% एक और जोड़ा 75% एक और जोड़ा हंड्रेड परसेंट saturation अगर मैं oxygen का partial pressure और बढ़ा दू और increase कर दू तो क्या saturation बढ़ेगा एक बार 100% saturation होने के बाद sigmoid यानि जैसे जैसे partial pressure बढ़ाता जा रहा हूं ने saturation बढ़ता जा रहा है तर एक बार 100% saturation होने के बाद कुछ हो लाकि यानि oxygen के partial pressure का effect पड़ेगा पर कभ तक जब तक की 100% saturation ना हो जाए एक बार 1700 saturation हो जाने के बाद पार्ड़ाइस का कोई फैक्ट नहीं पड़ता तभी तो एस शेप करवाता है इसको सिग्मॉइड कर बोलते हैं किस किस के बीच में परसेंटेस सैचुरेशन ऑफ हीमोगलोबिन एंड पार्शल पैशर ऑफ ऑक्सीजन के बीच में ड्रॉब होता है यह कंसेप्ट समझना समझ रहे ना मेरी बात यस तुवार्स कंप्लीट हो चुके हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे अब ऑक्सीजन हीमोगलोबिन डिसोशेशन करपर कोशन हैगा ठीक है यह करव समझना बीच वाले पाट को यह राइट भी सिफ्ट हो सकता है यह लेफ्ट भी सिफ्ट हो सकता है राइट और लेफ्ट अंतरित ना है घी राइट शिफ्टक्वोत नवार कपर करवा सकता है जब अजब फेवरिबल कंडिशन होती है जब राइट शिफ्ट होगा तो एच वीज़ का डिसोशेशन होगा इन दोनों के भीश में करव हैस ब्रेकल ऊंब हो जाएगा हां अगर हैं यह कर्म लेफ टो गया तो फेवरिबल कंडीशन है समत्र रेना मेरी बात यानी दोनों का पैचव हो जाएगा हर कोई एग्री है कि बाई कर ले कोई दिक्कत नहीन है पर वेवरिफिय अहीं हैं जब सेक्टशन होगा समझ रहना मेरी बात तो लेफ्ट शिप्ट फेबरिबिल राइट शिप्ट अनफेबरिबल लेफ्ट शिप्ट एसोशेशन राइट सिफ्ट डिसोशेशन एकप समझाने वाला हूँ अब समझना पर एक चीज़ समझाऊंगा कि अगर मैं आप से कहूं कि 50% हीमोगलोबिन जिस पार्शल प्रेशर पर सैचूरेट होता है उसको पीफिप्टी वैल्यू बोलते हैं ठीक है तो एक्टिन में पीफिप्टी वैल्यू कितनी आती है 25 mmHg यह वह का पार्शल प्रेशर है जिस पर 50% हीमोगलोबिन क्या हो जाता है सैचूरेटेड इसको पीफिप्टी वैल्यू बोलते हैं तो नॉर्मल केस में पीफिप्टी वैल्यू यहां रही है अगर करण राइट सिप्ट हो गया तो पीफिप्टी वैल्यू यहां आएगी यानि रा हाईट॥ट अनफैब्रीबिल का ही इसमें किसने वारे में बता है तो अनफैब्रीड का मतलब है तो अनफैबरिल पियसकंगा तो अनफैब्रीविल का सी टू उपने बढ़ जाएगे तव प्याशडू अपने मदां यह अनफेबरेबल ऐसी कंडिशन का देखने हों कि नियर टिशू के पास यूटू कंसेंट्रेशन ज्यादा होती है यहां स्यूटू ज्यादा होगा आटोमेटिकली पीएच कम हो जाएगा क्योंकि यह चाइन बढ़ जाएंगे तभी तो जितनी भी वेंस होती है बेटा वें से बहुती है उल्टा कर दो फेबरेबल कंडिशन हो जाएगा पैच अब हो जाएगा हैल्टन इफेक्ट बोलते हैं बढ़ा दो इसको गटा दो समझे ना उल्टा कर दो इसका जस्ट जो लंक्स के पास देखने को मिल जाएगा तो यह हो गया लैफ्ट और यह को गया राइ सेचुरेशन को रिप्रेजेंट करता है समझ में आ गया होगा चलो अब इसका दो लास्ट वाला पार्ट है ना जो हाइली कन फ्यूजिंग है रैगुलेशन तो रैगुलेशन वाला पार्ट ले लिए इसके मैंने जो कन फ्यूजन वाला पार्ट है ठीक है ट्रांस्पोट आउक्सिजन सीओटू में पस एक लाएं लिए रखनी है नाइंटी सेवीन परसेंट लिकिषीन का ट्रांस्पोर्ट किसके ठोहता है और लोगे और बिसमें प्रिजेंट हीमोगलोबिन के फ्रेंट को जों में बास्मा के थरों कितना अग्सिओन ट्रांस्पोर्ट होती है जिसमें 7% dissolve form में, 70% by carminectine की form में, क्यों? क्योंकि इसकी solubility plasma में ज्यादा होती है, समझ में आया, जब कि RBC के तोछ CO2 का transport कम होता है, only 23%, ठीक है, क्यों? क्योंकि इसकी solubility ज्यादा होती है, इसलिए plasma का रस्ता पगड़के शॉटकर से निकल लेती है, समझ में आया या नहीं आया अब बात आती है रेगुलेशन वह कौन सा ब्रेइन का सेंटर है जो आपकी ब्रीधिंग को रेगुलेट करता है कन्फ्यूजिंग है समते मेरी बात इसकी बात करेंगे तो मैंडूला औब लॉबलंग गेटा आई बेटा आपके सेरीब्रम का मैंडूला ओब लॉबलंग गेटा टोटली इनवलम्ट्री रिक्षन को कंट्रूल करता है पर मैं आपसे कहूं कि घहरी सांस लो आप लेना सेरीब्रम उस समय सेरीब्रम का इन्वाल्मेंट होगा जब भी वॉलिंटरी टर्माएगा नहीं तो जब आप बिना सोचे समझे अभी मैं पढ़ा रहा हूं आप ध्यान से सुन रहे हो यह आप सोच समझ करके ब्रीधिंग नहीं कर रहे हैं उस समय मैडूला अबलोंग गेटा काम कर रहा है आप समझ रहे हो हाइपोथलमस का इन्वाल्मेंट नहीं होगा ओनली मैडूला एमो समझे ना मेरी बात तो एक्शन में रेगूलेटिंग सेंटर एमो है इसकी दो पार्ट हो सकते हैं डॉर्सल औ वेंट्रल तो दॉर्सल को मैं लिग दिया डिया डॉर्सल रे out espiritory group पर जब भी वॉलन्टरी ब्रीधिंग की बात आएगी सैरीब्रम यह concept है जब भी वॉलन्टरी ब्रीधिंग की बात आएगी चैरीप्रम यह concept है ध्यान रखना पड़ेगा आपको समझ रहे हो आगे बरते हैं पर डियार जी डॉट्स लूट्स लूट लगे हुए neurons है एमों के उपर वाले neurons है यह actual में हमारा rhythm center है जो unconsciously आप normal breathing कर रहे हो unconsciously normal breathing कर रहे हो यह DRG करवा रहा है inspiratory inspiratory area है inspiratory area है आप समझ रहे हो न यह वो area है जो आपकी air को in कर रहा है inspiratory area है क्यों उसको inspiratory area बोलते हैं क्योंकि यह उन muscles में contraction को control करता है जिसमें contraction होने से सर्व एक ही काम होता है inspiration जैसे यह external intercostal muscles और diaphragm muscles को control करता है और इन दू मसल्स में अगर contraction होगा तो एक ही काम होगा inspiration क्या काम होगा inspiration इंस्पाइरेशन इंस्पाइरेटरी area because यह control करता है contraction in external intercostal muscles और diaphragm muscles ठीक है inspiratory area इसको respiratory rhythm center मोलते हैं रिदिम का मतलब है unconsciously जो आप rhythm लाए maintain किये हुए हो DRG करा रहा है तो इसको कर रहा है नॉर्मल breathing पर नॉर्मल रिटिंग में किसको कर रहा है inspiration expiration only inspiration क्योंकि expiration तो पैसे mechanism है इनको control करना है तो अपने हो जाएगा समद रहे ना मेरी बाल तो यह सारे point एकदम कबर करता है DRG जबकि VRG को एकस्पाइरेट्री एरिया बोलते हैं क्या बोलते हैं क्योंकि यह कॉंकि उन मसल्स में contraction को control करता है जिसमें contraction होने से only and only expiration होता है वो कौन से मसल्स हैं जब बता कौन से मसल्स हैं तो अब ध्यान रखना है तो समझ में आ गया किसको अच्छा गरता है यह कंट्रोल करता है तो फोस्फ फुल ब्रीदिंग को पर गहरी गहरी साइसों लेते हो तो फॉस्फ फुल ब्रीदिंग के लिए आपको ढ सभी आपको ध्यां रखना है normal breathing के लिए आपको the UP को यह द yani आप अब बताओ इसको expired area क्योंकि यह only & only expiration कराता है यह only & only inspiration कराता है एकदम सट हो जाना चाहिए अच्छा इसके अलावा भी एमों के अलावा भी दो सेंटर ऐसे हैं ठीक है निमोटेक्सिक सेंटर और कीमो रेसेटर इन दोन के बारे बताता हूं मैं ठीक है इसको निमोटेक सेंटर बोलते हैं या स्विच ऑफ सेंटर भी बोल सकते हो जो इंस्पाइरेशन को स्टॉप कर देता है ठीक है जैसे आप घहनी सांस ले रहे हो कि मैंने इस्पाइरेशन प्रोपर किया पर अगर मैं दोडर लगाऊंगा तो क्या होगा नहीं इनकरी नहीं पाऊंगा तुन मैं एकस्पाइरेशन कराएगा जैनि जब भी ये एक्ट वोगा तो पर मिनट मेरा रेट बढ़ जायेगा एक मिन इसपाइरेशन क्यों क्यों है नब रिंडिंग के अंदर duration जाधा होता है और फास्ट दिंग के अंदर इंस्पारेशन का डियूरेशन कम होता है इसलिए पर मिनिट नमबर बढ़ जाते हैं इसलिए रेट और बरीदिंग बढ़ जाता है समझ में आया नहीं आया यह से नो फटाब बताव तेजी से यह से नो अर उसके अंदर क्या करते हैं उसके अंदर क्या होता है जैसे ऐसे मानों देखो आप सम्झों मेरी बाद मिली सेकिंड ठीक है तब गरी-गरी सांस ले लो दरवा एक चीज और उती है जो हमारे इसको कंट्रोल करती है एक चीज और उती है जो इसको करती है तो any regulation हो गया जिसमें medulla oblongata और post दोनों participate करते हैं ठीक है अगर मैं chemical regulation की बात करूँ बहुत बढ़िया बास यही आग तो चाहिए यार यही यही सच मैं ठीक है तुम जो आग देते हो तो उसका repression में जरूर होगा मैंने बता ना क्रिया प्रतिक्रिया ठीक है action reaction यह नेचर का concept है ठीक है आपका जैसा action होगा 100% reaction वैसी मिलेगी आपके जैसे thought होंगे आपको उसका effect मिलना automatically चालू हो जागी ताब लास्ट टाइम पर निगेटिव thought मतलाना selection लेना कोई बड़ी बात नहीं है बेटा ठीक बस आपको ncrt थोड़ा प्यार से पढ़नी है लास्ट टाइम पर फोबिया नहीं होना चाहिए डर डर हर चीज को बरवाद कर देता है ठीक है मैं सच करों निडर हो के खिलोगे ना कोई हराने वाला पैदा नहीं हुआ तो डर को निकाल दो जदर क्या हो जाएगा यह दमाग में बढ़ा लो जदर क्या हो जाएगा आउटी तो हो जाएंगे ठीक है यह डर निकाल दिया तो 100% आप तो किस चीज के लिए बनाया हो आपको पता ही नहीं है पर अपना इफट लगाते रहो जो नेचर ने जिस चीज के लिए बनाया है वह आपको चीज मिल जाएगी समय आने पर 100% सही बहुत हो मैं यह बल्कुल मेरा खुद का एक्स्पीरियंस हो मैं तो नहीं लोगों के समय आने पर आपको उसका मिल जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया ठीक है एक्शन रेक्शन 100% होती है अपना एफट 100% लगा ठीक है बस यह सोचो अपना 100% होगा तो बढ़िया है नहीं होगा तो साथ कुछ और सोच रखा है ठीक है वहां बढ़ेंगे ठीक है पर नेगेटिव नहीं होगे जहां आपने अंदर फोबिया डर पैदा किया वहीं आपकी पर्फॉमेंस डान हो जाएगी आता हुआ आप भूलना चालू कर दोगे यार जब डर होता है ना तो सब कुछ आता है आप नेगेटिव हो जाते हो ठीक है और वह इतना मतलब सीधा खिले नीरो ट्र डर को तो निकाल के फैंक दो ठीक है सेलेक्शन होगा तो अच्छी बात है नहीं होगा तो नेचरन साथ कुछ और सोच रखा है जो समय आने पर मालम पड़ेगा क्यों कि हमें कुछ नहीं पता आगे क्या होने वाला है ठीक है रियल बोल रहा हूं मुझे नहीं बताता कि मैं mãh teaching में जाऊंगा मुझे नहीं पतार teaching में कहां से कहां जाओंगा क्या करूंगा अपने वोता जाता है और हम चलते जा रहे हैं पर हमें अपनी उपर confidence होना चीए हम सही चल रहे हैं हम अपना हंड्रिट पर सेंट दे रहे तो आपको 100 मिलेगा गारंटी देख लेने नहीं त तो आप बात करें चैमिकल रेगुलेशन की तो आज आप तो इतना समझ में आ जाएगा कि सिंगल शॉट में अगर पूरी बायलोजी रिवाइस की जा सकती है तो अगर आप खुद बैठ जाओना तो चारों सब्जेक्ट आप भी बहुत अच्छी तरीकिसे रिवाइस कर सकते है सारे पॉइंट टूणा कर दूँगा ठीक जो 4 साल में तोटल अनलीसाहीं है 4 साल की पूरी प्जीजी कर लिए कि कि का से आया है कितना वेटेज हैकं पूरी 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 प्यजी घरीं चार सालों पर ठीक है वही मैं लेके चल रहा हूं वही मैं आपको बता रहा हूं तो बस आपको बुलकुल एकदम वही काम करना है ठीक है लास्ट टाइम पर एक दिन के अंदर सिंगल शॉट के अंदर हम पूरी बायो करा सकते हैं 360 मार्क्स का कबर करा सकते हैं तो आप तो यार कुछी भी कर सकते हो ठीक है समझे मेरी बात ठीक है इसलिए टेंशन लेने की जरूत नहीं है बापस आते हैं तो कीमो रिसेप्टर आप किसके लिए सेंसिटिव होते हैं दो कि यह सीओ बढ़ेगी तो है यह ळ Unity बढ़ जाएंगे और हैं और सियोट्र बढ़ती है तो यह कीमुऊ-रेसेप्टर एक्टिव हो होते हैं कहां कहां लगे होते हैं या कितने पार्ट में डिवाइड किया है परीफील kur subscription Central chemo receptor Central Chemo receptor Central chemo receptor आपके brain spinal cord में उससी से भड़ा हुआ है उसके लिए sensitive होते है Paripy जा रही है इसके उपर लगे होते हैं यह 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 अगर आपर जाएंगे यह सीधा सिगनल इन कीमो रेसेप्टर से M.O. के पास जाएगा M.O. rate of breathing बढ़ा देगा समझ में आई है नहीं आई आई आगई होगी यह हो गया regulation बाला part एकदम complete अब disorder की बात कर लेते हैं तो asthma it is a allergic asthma it is a allergy asthma allergy है बस caution कहाँ पकड़ना, caution कहाँ पहुझेगा अगर upper respiratory tract bronchi, bronchule इसमें inflammation होता है तो asthma है, caution यहां से उठाएगा ठीक है wheezing sound होगी, wheezing sound due to inflammation in bronchi and bronchule अगर bronchi ओ, bronchule में inflammation की बात कर रहा है तो asthma की बात कर रहा है समझना, पकड़ना, caution यहां से उठाएगा वो M.5, SEMA M.5, SEMA पर लगबग हर साल कोशन आ रहा है स्मोकर्स को होने वाली प्राब्लम है जो स्मोकिंग करते हैं, धूवे के चल्ले उड़ाते हैं उनके लंक्स में alveolar के septum digest हो जाते हैं क्योंकि अंदर होते हैं lysosome जिन में trapsin enzyme होता है, जो फटते हैं ना, तो trapsin निकलना चालू हो जाता है स्मोकिंग की वेस होता है इसमें क्या होता है, सर्फेस एरिया घट जाता है बस जिखती, को शिल्ट करक्लिब उसी आते हैं occupational respiratory disorder जो आपके occupation से जुड़ा हुआ है आपके काम कास से जुड़ा हुआ है वो occupational respiratory disorder है ठीक है, अब समन्द occupational respiratory disorder की बात करते हैं जैसे आप coal माइनों में काम करते हो तो coal dust आपके lungs में जा रही है तो coal dust दीरी-दीरी lungs में जाएगी तो lungs के lower part में inflammation करेगी और fibrosis करेगी fibrosis यानि collagen fiber का proliferation कर देगी जिससे आपके lungs tight हो जाएगे उसकी flexibility खितम हो जाएगी और ये death के लिए responsible होते हैं तो जैसे आप silica industry में काम करते हैं तो silikosis हो जाएगी आप cotton industry में काम करते हैं तो बाइस नोंसिस हो जाएगी आप समझ रहे हो ना मेरी बात आप जिस industry में काम करते हैं उनके पार्टिकल से आपका lungs का lower part effect कर रहा है proliferation of collagen fiber हो रहा है फाइब्रोसिस हो रही है तो इसी को बोलते हैं हम क्या और की पेशनल रिस्पाइड डिसोडर से इस पर कोशन आता है proliferation और फाइब्रस टिशू फाइब्रोसिस यहां से कोशन आएगा ठीक है चलो भाई complete हो गया aspiratory सिस्टम भी ठीक है एक बार दिल से आग लगा दो कोशन पर आ रहे हैं ठीक है मुझसे पहले response देना मुझसे पहले response देना दिल से आग चाहिए कि थोड़ा सा गरम पानी अगर हो तो पी लेते हैं ना कि अग्या कि अग्या चलो कोई नहीं हाँ मिटा बस यहीं चाहिए यहीं चाहिए यहीं चाहिए यहीं चाहिए बस थूड़ी सी energy आप continue करते हैं अब मुझसे पहले response दोगे कोशन आपकी स्क्रीन पर है आप लिक फिशर अब यह हम आगे स्टार्टिंग वाला पार्ट ठीक है लंग्स बला पार्ट ठीक है मैं कोशन के संग इस्टार्टिंग वाले पार्ट का रिविजिन कराता जाओंगा ठीक है जैसे और स्टार्ट में सुझे फिशर आपकी सिटीन रॉप अन डोना राइट में मिलता है ठीक है लोप दोनों में गोते हैं ट्रांस्टर फिशर दोनों में होते हैं यह कॉमन फीचर इंपर कोश्चन बनता है ठीक है बोथ ऑबलिक ऑबलिक दोनों में बोथ पोथ राइट और लेफ लंग्स आगे चलते हैं विच अधा फॉलिंग स्टेटमेंट holds true for respiratory tree but not for bronchial tree bronchial tree का मतलब है conducting zone की बात कर रहा है contracting zone के लिए सही नहीं है respiratory zone के लिए सही है जर बताओ cartilaginous rings are present conducting zone which of the following statement holds true for respiratory tree respiratory true के लिए यह तो गलत है आगे चलो gaseous exchange occur यह सही है volume of air which is present in conducting part is called dead space volume ठीक है dead space volume पर यह dead space volume किसके लिए सही है respiratory zone के लिए एक ही आएगा second option क्या लगा रहे हो बहुत बढ़िया सूपर स्टेटमेंट देखो स्टेटमेंट फर्स्ट ऑक्सिजन इस यूटलाइज वाई दा ऑर्गनेजम तो इंडिरेक्टली ब्रेक्डाउन ऑफ सिंपल मॉलेक्यूल बिल्कुल सही यह तो है डेफिनिशन यह इंडिरेक्ट बेक्डाउन ऑफ मैक्रो मॉलेक्यूल दू मैक्रो मॉलेक्यूल यह कॉंपल मॉलेक्यूल इंडिरेक्ट ब्रेक्डाउन ठीक है बुलकुल सही मेटाबलिक पास देखे थरू हो रहा है ऑक्सिन हैस्टो बी कंटिन्यूसली सब प्रोवाइड टू पर्फॉर्फॉर्म वैरिस सब्सक्राइब हो जाती है है ठीक है वह तो स्टेट्मेंट फर्स्टेन सेकेंडर करेक्ट अ बहुत बढ़िया रस्पारेशन थ्रो स्किनल्ट इसकॉल्ट चिउटेंईस रेस्पारेशन अट्रप यूटिन इस रेस्पारेशन होता है फ्रॉक के अंदर क्यूटिनस डॉपारेशन एडल फ्रॉट के अंदर होता है ट्रैकेयों रैस्पारेशन इसक्ता कौक्रूश के अंदर होता है कि अपर चीज़ों से ड्राइब हो सकती है छीरीट फॉलेंग फीचर ठीक है आजाओ इडिज़ा डॉबल लेयर्ड और कर रहे हैं प्लूरा की बात कर रहे हैं तॉढ फॉलेंग फीचर अफॉर की बात कर रहा है तो पैरी पैरिकाडियं के लिए है हर्ट की कभरिंग को पेरी काड़ियम कहते हैं पैरिटोनियम विसरा की बाद चल रही है लंग्स की बात चल रही है तुद घंट थाड़् है है only 3% first option आएगा oxymoglobin ठीक है besides rbc blood plasma blood plasma only 3% 2-3% dissociation curve is associated with dissociation curve किस से associated है मुझसे पहले बताओ मुझसे पहले बताओ ठीक है carbonic anhydrase carbon dioxide CSCL3 oxymoglobin मुझसे पहले मुझसे पहले मुझसे पहले जो बच्चे दी लगा रहे हैं बिल्कुल सही oxymoglobin बतायता ना मैंने सारे concept मैंने इसी revision में सारे concept दे दी हैं और पूरे मैं बायलोजी में सारे concept एड़ी करूँगा असके अंदर आप समझ रहे हो ना oxymoglobin चलो co2 dissociation from carbon amino hemoglobin वें कब dissociation होगा unfavorable condition unfavorable कब है जब oxygen कम हो जाए co2 कम हो जाए ना oxygen कम हो जाए co2 बढ़ जाए यस यह option आएगा थर्ड option आएगा partial pressure of oxygen कम हो जाए पार्शल पैसर आप सियो तो बढ़ जाए तो कर्व कंब हो तो नियर दा लंक्स होगा नियर दा लंक्स पार्शल प्रेशर प्रेशर उक्सीट जादा वोगा co2 कम होगा ठीक है तो पार्शल प्रेशर प्रेशर वाक्सीट नियू तो प्रेश्चन आएगा फॉर्ट आप्सीट यह कह रहा है CO2 dissociate from carbon I know hemoglobin का होगा near near the lungs और near the lungs oxygen का partial pressure क्या होता है partial pressure of oxygen क्या होगा ज्यादा partial pressure of co2 क्या होगा कम तो कहां पर है ज्यादा कम फोर्थ option site of gases exchange of gases in tadpole larva tadpole की बात कर रहा है तो tadpole में गिल्स होते हैं और adult के अंदर lungs या बक्को फेरिंजल और स्किन के थ्रू होता है second option आएगा the breathing center initiate ventilation in response to दोखो एचाइन और सी ओटू ना एर से कोई मतलब नहीं है decrease in oxygen नहीं मतलब है increase co2 concentration yes the rate of gases exchanging थार्ड option आएगा all of the falling factor play role in the regulation of respiratory rhythm center accept respiratory rhythm के लिए पूछ रहा है accept accept सब करते हैं एक नहीं करता कौन नहीं करता oxygen करती है all of the falling factor play role in the regulation of respiratory rhythm accept accept कुछ है जाने आपको accept oxygen यह नहीं करती यह करती है यह करती है यह reason for emphysema emphysema cigarette smoking why do why do human wings have difficulty breathing at high elevation जो आप low altitude so high altitude पर जाते हो ना तो आप कुछ है क्या वहां पर oxygen का percentage कम हो जाता है नो oxygen का percentage नीचे और उपर बराबर होता है हाँ oxygen का partial pressure जरूर कम हो जाता है partial pressure तो partial pressure अलग चीज़े percentage अलग चीज़े mix मत करना दोनों को ठीक है ठीक है oxygen is lower as a partial pressure oxygen दे रखा है फूर्थ option आजाएगा respiratory organ in insect tracheal respiration tracheal third option आजाएगा which of the following disease are occupational respiratory disorder occupational सिल्कोसिस है विल्कुल सिल्का की वैसे फाइबरोसिस ठीक है एसबैस्टोसिस तीनों ही है एन एक फस्ट ही आएगा क्योंकि एमफाइसी मां बताई चुका हूं मैं यह आएगा कि दा partial pressure of co2 in the venus blood is venus blood में co2 का partial pressure हमेशा ज्यादा होता है comparative arterial blood इसलिए venus blood के अंदर hn concentration बड़ी हुई होती है इसलिए वाँंकी pH कम होती है ठीक है तो दा partial pressure of co2 in venus blood is greater than the tissue space tissue space और वेन के अंदर लगवग बराबर होता है lesser than in the tissue space not lesser than in the ah lesser than in the partial pressure of co2 in venus blood is lesser than in the arterial blood arterial blood से तो गेटर नची है the partial pressure of co2 in the venus blood is greater than in the tissue space lesser than the tissue space lesser than in alveoli greater than in the tissue space tissue space से ज्यादा तो नहीं होना चीए क्योंकि tissue space से co2 बाहर जा रही है बाहर जा रही है तो हमेशा हाई से लो की तरह diffusion होगा greater than in the tissue space lesser than in the tissue space lesser लगाओ तो कि gases का movement हमेशा high partial pressure to low partial pressure होता है तिशू से बाहर की तरह movement हो रहा है ठीक है बाहर की तरह कब तक हो जोनों बराबर ना हो जाए ठीक है तो second लगा दो lesser than in the arterial blood co2 arterial blood से तो ज्यादा होगी समझ रहे हो क्या लगा रहे हो बिलकुछ से लगा रहे हो expiratory capacity equal to tidal volume plus ERV tidal volume plus ERV यह expiratory capacity हो गई first option आ जाएगा on an average a healthy human breathe NCRT के लाइन है एक healthy human on an average per minute कितनी breathing करता है 12 to 16 time NCRT के लाइन है दिहाना श्राइब पूशन भी बना हुआ प्लिए match the column first and column second match करो भई अर्थ warm अर्थ warm के अंदर respiratory organ क्या होगा जरा बताओ अर्थ warm के अंदर moist cuticle earth warm cuticle से करता है ठीक है कोक्रोश में trackle system होता है है trackle system lizard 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 रेप्टाइल से लंग्स होंगे भाई इसके पास ठीक है sponges general body surface sponges general body surface dogfish fish dogfish समझ में आ गया dogfish काथे legionous fish gills match कर लोगे match कर लो आर्थ warm first का c दे रखा है first का c दो में है second third का e थर्ड का e first लगा दो trachea divide into right and left primary bronchia act thoracic vertebrate किस थोरासिक वर्टिब्रेट से trachea divide by फर्केट कर जाते हैं fifth thoracic vertebrate तो इसको बोलते हैं t5 reason क्या बोलते हैं इसको t5 reason हाउ ड़सन इंक्रीज़ दा co2 concentration in the blood effect the pH of csf अबर co2 बढ़ाओगे co2 बढ़ाओगे तो h आइन भी बढ़ जाएंगे और h आइन बढ़ जाएंगे तो pH घट जाएगी decrease pH co2 बढ़ाओगे h n बढ़ाओगे h n बढ़ाओगे pH कठेगी acidic medium हो जाएगा a drop in the blood pH cause an increase in heart rate अगर blood pH कम होगी acidic medium हो जाएगा त्रण chemo receptor activate हो जाएंगे ठीक है बल्कुल heart rate आपकी बढ़ जाएगी सही है reason increase heart rate increase the rate increase the rate at which co2 is delivered to lungs where co2 is where co2 is removed drop in ठीक है कम हो जाएगा तो heart rate बढ़ जाएगी जिससे क्या होगा increase the rate ठीक है reason ठीक है a drop in pH pH कम हो रही है because क्योंकि increase heart rate increase the rate at which co2 is delivered to the lungs where co2 is removed drop in the blood pH cause an increase the heart rate ठीक है pH कम होगी इसका let pH कम हो रही है cause an increase in the heart rate with co2 बढ़ेगी तो pH कम होगी pH कम होगी to heartbeat rate बढ़ेगी ठीक है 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 तो दन aur scientist में angSw maker increase the rate at which co2 is delivered to lungs where co2 is removed दौनों सही हैं पर reason समझ्में यार reason नहीं लग रहा इसका क्योंकि यह हो रहा है इसलिए pH बढ़ रही है तो पीएच बढ़ रही है नो दौनों सही हैं बोथ assessment reason are true and reason is not correct explanation समझ रहो बी लगा जदा बेटर है ठीक है बी जदा बेटर सी नहीं होगा भाई सी नहीं होगा सी नहीं होगा भी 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 लगाओ ठीक है क्योंकि यह कहना ना कि समझो reason क्या है इंक्रीज हार्ट रेट इंक्रीज दा रेट एट विच सीओ टू इस डिलैवर टू लंग्स विएर सीओ टू इस रिमूव करने के लिए पिएज कम होती है ना यह का मिसली नहीं होती पर हां अगर पिएज कम हो जाए तो सीओ टू मदब का रिमूवल बढ़ जाता है ठीक है पर उसका कारण नहीं रीजन नहीं है पर दोनों सही है जो आ आगए चलो वाई अब बात करेंगे स्रक्य्व लेटरी सिस्टम शरक्य्व लेटरी सिस्टम ठीक है कर कि अ को सर्क्यु लेटरी सिस्टम ड approねं अगे कर दूए अपर दूं है तो शलाए डावे कि यट को है अब कहाने चालो होगी ब्लड से अब लगा दो इसी बात पर एक बार तो आपका एनिमल किंडम मैंने करा दिया पूरा सारे पॉइंट मैंने कवर कर लिये थे विदा एक्जामपल ठीक है डाइजिस्टिव सिस्टम हो गया लगभग सारे टिपीकल कवर कर दिये रेस्पारी ट्री हमारा हो गया अब बात करते ह तो सर्कूलेशन में जो कोशन सबसे ज़्यादा पूचे गए हम उनके बारें बात करेंगे एक मिनिट अगरे एक मिनिट चाहिए मुझे बस एक मिनिट अगरे करने स्टार्ट कोई नहीं करते हैं स्टार्ट करते हैं स्टार्ट अब बात आती है तो एक कोशन लगबग हर साल आ रहा है मना हर साल लगबगन आ रहा मिना आता है और confusion होता है बच्चों को आप लगाओं कि मिल जाएगा percentage reducing order तो अगर blood मैं formed element की बात करते हैं निए blood corpuscles की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा percentage होती है RBC की तो नमबर भी लगता जा रहा हूं RBC का नमबर क्या होता है ज़रा बताना लगभग लगभग 5.5 million पर mmq 1 mmq में लगभग 5.5 million RBC होते हैं अगर मैं platelets की बात करता हूं platelets केतने होते हैं 1.5 से लेकर के 3 3,000,000 पर mmq WBC की बात करते हैं तो कितने होते हैं WBC तो WBC आप जानते हो लगभग 6,000 से लेकर के 7,000 पर यह है NCRT ने दे रखा है 6 से लेकर के 8 दे रखा है 8,000 पर mmq और अगर WBC में भी हम इनके टाइप्स की बात कर लेते हैं तो न्यूट्रोफिल्स सबसे ज़्यादा होते हैं 60 से लेकर के 65% 60 से लेकर 65% न्यूट्रोफिल्स यह कोशन आएगा लिंफोसाइड की अगर बात करते हैं लिंफोसाइड तो नमबर सेकिंड पर लिंफोसाइड आएंगे अप्रॉक्सीमेटली लिंफोसाइड आएंगे 20 से लेकर के 25% मोनोसाइड की बात कर लेते हैं अप्रॉक्सीमेटली 6 से लेकर के 8% तक यह आ जाते हैं यह सुन फिल्स की अगर बात करेंगे तो यह बैठेंगे लगबग 1% 2-3% sorry 2-3% 6-8% आ गए है मोनोसाइड यह सुन फिल्स बैसफिल्स ठीक है 2-3% यह आ गए है और यह साइद लेस्ट एन वन परसेंट यह परसेंट इस बैठेगी ठीक है ओडियूटी विजिबिल्टी परफेक्ट है नहीं यह बताओ फटाफट पहले तो ओडियूटी विजिबिल्टी परफेक्ट है क्या स्क्रीन कायब कैसे हो रही है एक नहीं टूक न आप लोग की स्क्रीन चली गहीं इसक्रीन नहीं आ रहे है चल तो रहन नहीं अच्छा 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 ठीक है तो मान की चल रहा है लाइव आपका चल रहा है ठीक है यह परसेंट इस थोड़ी दिया नख लेना आप 60 तो 65 परसेंट 22 25 परसेंट बना रीडिजिंग वाटर में बुच्छेगा तो रीडिजिंग वाटर के अंदर समझ में आ गया होगा कुछ तरीके से आएगा रबीसी प्लैटिलेट्स डबली बीसी नीट्रोफेस लिंफोसाइड मोनोसाइड लगभग 68 परसेंट पर्सेंट होगा द्याइए तू तू एट परसेंट होना चीए तू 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 एट परसेंट और लगभग nie आपकी स्क्रीन नहीं आ रही है थो आप चेक कर सकते हो यह झाल झाल इसिस्क्न देखना और के देख् करता है है ठीक है तो बात चल रही थी आपर इनका परसेंटेज्ट थोड़ा सा आप कि एक्कॉर्डिन तो ncrt इसमें नोट कर दो इस पर कोश्चन आने की प्रोबिल्टी रहती है ध्यान रखना बुलकुल ठीक है ठीक है मेरी स्क्रीन एक्टम ब्लैंक हो गई थी ठीक है अब सही है सब कुछ सही है ओके ओके बुलकुल सही सूपर एक्कॉर्डिन टू ncrt याद रखना ncrt में जो डेटा रखा है 5.5 मिलियन 1.5 तु 3 लैक 6 थाइजन टू 8 थाउजन 60 तू 65 22 25 68 तू तू 3 यह सब परसेंटेज है सब परसेंटेज है सब परसेंटेज है ठीक है एक कोशन तो यहां बनेगा अब अगला कोशन कहां बनेगा पर पर आ जाओ गर्ट रोपच ने एक ए नोइंटेज आप कि सपर ब्लिदीजन नहीं होते बसें इसके थे अंगर गरूफ किस होते हैं नहीं होते मानों आर्बीजी शर्फैस पर अगर A Antigen है तो blood group क्या होगा A, B है तो blood group क्या होगा B, दोनो antigen है तो A B और कोई भी antigen नहीं है तो blood group 0, ओ, clear एबलकुल, है ना, तो यह धियान अखना है आपको antigen के base पर, और nature ने, natural antibody भी बनाएं, ठीक है, समझना, अगर antigen A है तो plasma antibody क्या होंगे, बनता है कैसे बनता है कि अंदर हमेशा देते हैं देने वाले का हमेशा एंटीजन देखते हैं और लेने वाली की हम हम एंटीजन करते हैं यह मैश कर गए तो ब्लड कोईगूलेशन हो जाएगा डैथ हो जाएगी कभी भी मैच नहीं होने चीए मिसमैच होने चीए फिर से बोड़ रहा हूं मैं डॉनर का हमेशा हम एंटीजन देखते हैं और रिसीपेंट की हमेशा एंटीबोडी इनकी क्रॉस मैचिंग करते हैं डियूरिंग ब्लड ट्रांसफ्यूजन अगर सेम एंटीजन एंटीबोडी मिल जाते हैं तो यह ब्लड कोईगूलेशन क्लोटिंग को इंड्यूस करते हैं तो जब भी हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं तो सेम एंटीजन और एंटीबोडी मैच नही यह मैचिंग नहीं होनी चाहिए तब नेचर ना क्या किया जिसके पास जो एंटीजन उसके प्लाजमा में अपोजिट एंटीबोडी बनाए सेम एंटीबोडी नहीं होंगे तो डैथ हो जाएगी कोईगूलेशन हो जाएगा ठीक है अब डिरेक्ली ब्लड ग्रूप पर कॉश donor पूप किसको दिया जासकता है पूइए ब्लड ग्रूप उसको दिया जासकता है जिसके अंदर A एंटीबॉडी ना सब्सकाइब पर है तो एको दिया जा सकता को कि यहां आटीड पर यहां पर भी डिया सकता है यहां नहीं है यहां भी यहां भी भी नहीं है। यहां भी है यह भी यहीए नहीं दिया जा सकता है। अगर मैंक है को बिटा किलेजर मैं और है mu blood three K ha ho ho है तो आथ देने वाला इजिसके पास एक भी एंटीजन नहीं है तो आखें बन करके ओशक 우istical देदो और ऐसको भी डेदो इसको भी देदो और जो इस लिपन क्या बोलते हैं eki एक ऐसा डॉनर जिसके पास एक भी एंटीजन नहीं है तोटीजन लेने वाले वाले के एंटीजन लेने वाले के antibody यहां इसके यहां यह तो यह concept तो ध्यान रखना है इसके भेस पर आप कर पाओगे समझ में आ गया होगा आगे वड़ते हैं तो ही में ब्लड ग्रूप में दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा मैच किया आते हैं एंटीजन भी प्रिजेंट एंगे अपसेंट है तो हीमन पॉपलेशन में 80 लोग आरेश पॉजिटिव होते हैं और 20 लोग आरेश निगेटिव होते हैं आप समझ दो ना मेरी बात ना मेरी प्लिग दिया एंपको इस पर एक ही कोश्चन बनता है एर्यथ्रो ब्लास्टोसिश फिटैलेश वाला एनि अगर कंडिश्यन एक है मदर आरेच निगेटिव है फीटस आरेच पॉजिटेव है निए पॉजिटिव है समझना वहां प्रविबिल्टी आएगी तो पहला बेबी तो नॉर्मल हो जाएगा बट अधर के केस में एराथ्रो ब्लास्टोस फिटैलिस हो जाएगी जिसके केस में रबीसी ब्रेकडावन होता है जॉंडेस और एनेमिया हो जाता है इसी को बोलते है इराथ्रो ब्लास्टोस इन फीटरस फर्स्ट बेभी नॉर्मल होगा बट अधर सो एराथ्रो ब्लास्टोस फिटैलिस यह द्यान आखना है आपको एंसी आटी के लाइन है पर शर्थ है उस फीमेल को प्रीविएस येर में कभी जैसे किसी का निगेटिव है गलती से आपने पॉजिटिव को मतलब है मेरी बॉड़ी के लिए आरेच अंटीजन तो अन्नून हुए ना तो उसके अंगेश्ट मेरी बॉड़ी क्या बना लेगी मैं मूरी इसलों इंटीजन बना लेगी क्लियर बलकुल जो पहले नहीं थे आप बन गए अब गलती से अगर दुबारा मे बलती से उसको आरेच पॉजिटिव ब्लड गुरुप चढ़ा दिया तो उसके अंदर आरेच अंटीबोडी बन गए और साधी के बाद उसमें पहला बेभी कंसीब किया जो आरेच पॉजिटिव था पहले बेभी केस में हो जाएगी पर नॉर्मल केस में ऐसा नहीं होता न प्रप्याट एंटीबोडी आते हैं तो यह प्रॉलम नहीं होती ठीक है चलो एक तो कंसेफ्ट यहां से कोर्शन बनता है अच्छा अब यह दो यह तो बलडवाले पार्ट से बनते हैं अब कोर्शन आता है हर्ट से से काडिक साइकल पर कॉशन लगमा बन रहा है ठीक है एक एक एलेक्ट्रो काडियो ग्रैम पर कोश्चन बन रहा है इसी जी पर और हर्ट डिसोडर पर कोश्चन बन रहा है यह कंफ्यूजिंग पॉइंट भी है और समझने वाले भी है अगर मैं काडिक साइकल की बात करता हूं तो काडिक साइकल है क्या वहीं कहीं से चले बापस गु कउट्रेक्शन ब्लद बार रिलेक्श क्या है ब्लद बापस अंदर तो किसी भी चैंबर का complete contraction relaxation जिसका डिवरेशन पॉइंट एड सेकंड होता है एक कॉइंट सेकिंट होता थी के लाता है ठीक है तो महीं लघ दिया इडिकशन अकोंप्लीट कॉइंटoterक्शन या सेक्ट होता है यानि एक काड़िक साइकल का टाइम प्रएड08 सिक्न होता है समझना मेरी बाग पॉंट8 सेक्ण होता है यह ऐसे भी कह सकते हैं ऐसे भी कह सकते हैं जैसे एक्ट दिया टे कन ना बैटर है صिड्ट रा ऊंतर यह्क तो आख्शोटू सफटiera क्साइब में इससे बी चारों चम्बर का का कॉंट्रेक्शन रिश्टेशन पीरिड भी मालम पड़ गया हो काडिक साइकल का मतलब भी समझ में आ गया इसको इस फॉर्म में भी देख सकते हो पॉइंटहेर को मैं से लिख तुँँ चले गा-पॉइंट-4 इधर अगर मैं आपसे गूई और ग्रीन कलर का सुषण गारिंक कर रहा है और जो पिंग कलर यह को बैंटर्न के तरे अगर मैं आपसे कूँ बेटा के आट्रियल स्टॉल जाए है ठास था पॉइंट 1 सब्सक्राइब फिर पॉइंट-7 में रिलेक्स कर रहा है एक सेकल पूरी अब वेंट्रिक्ल की बात कर रहा हूं पॉइंट-3 में वेंट्रिक्ल से स्टॉल कर रहा है तो मैंने ऐ्राल का भी zijn ब्राइं आपसे कहाँ कि बंदर ट्रेमिन में क्या हो रहा है सिटोव बहुत है वूब दॉनों ही दाइस्टोव कर रहे है इसको जॉन्ट दाइस्टोव बोलते है Hé एक चीज तो समझ में यह आनी चाहिए आपको कि पॉइंट एट के अंदर क्या क्या इवेंट हो रहे हैं पॉइंट एट के अंदर पॉइंट वन में एट्रिया से स्टोल कर रहा है पर वेंट्रिकल से स्टोल कर रहा है पॉइंट फॉर के अंदर दौनों डाय स्टोल कर रहे हैं तो पॉइंट एट सेकिंड के अंदर क्या क्या घटनाएं घटे तो रही है या कौन-कौन से इवेंट यह पता होना चीवह हमाझ में आगया चलू अब बात करेंगे अब असली काडेक कर आ रहा है देखो यह पॉइंट यह को मैंने यहां पर क्या होगा यहां पर आगया अब क्या होगा यह से semi-lunar wall बंदोंगे तो यहापर क्या होगा सेकंड हट साउंड आगी वेंट्रकुलर डाइस्टोल की वैसे क्लोजिंग और semi-lunar wall की वैसे तो फॉस्ट साउंड और सेकंड साउंड के बीच का टाइम पिरेट कितना होगा अब यहां से क्या चालो रहा है जॉइंट डाइस्टोल पॉइंट फॉर में क्या रहा है जॉइंट डाइस्टोल जॉइंट डाइस्टोल के मतलब है एक्ट्रिया भी फैल रहा है वेंट्रिकल भी फैल रहा है दोनों फैल रहे हैं यानि ब्लड सीधा एक्ट्रिया से वेंट् करने से भर जाते हैं यानि NCRT लिखती है at the end of joint diastole 70% का मतलब है two-third two-third ventricle fill by blood 0.4 second तो 0.4 second में कितना percent ventricle भर जाता है 70% ventricle fill हो जाता है 0.4 second में यह active filling है passive totally passive filling है क्योंकि इस के fill होने में कोई energy contraction नहीं हो रहा ठीक है it is also called passive filling time period पूछेगा 0.4 second ते अब जैसी ventricle यहां भर जाते हैं 70% अब atria के contract करने की बारी यही जैसी और्ट्रिया contract करता है तो बच्चा हुआ 30% blood भी atria से ventricle में जाता है पर इस बार 30% blood आ रहा है ना 0.1 second के अंदर at the end of atrial systole atrial systole के end तक आते आते remaining बचा हुआ 30% वन थर्ड वेंट्रिकल फिल वाए ब्लड पर इस बार जो filling और एक्टिव फिलिंग हो रही है इस बार जो फिलिंग हो रही है वह पैसे फिलिंग नहीं हो रही है वह एक्टिव फिलिंग हो रही है due to contraction of atria due to contraction of atria यह काडिक साइगे जितने भी कोश्चन बन सकते था आपके सामने तो एडिशनल जो समझना 30% वेंट्रिकल फिल हो रहे हैं एक्टिवली 70% वेंट्रिकल फिलो रहे हैं पैसिबली डियूरिंग जॉइंड डाय स्टोल ठीक है 30% यह वन थर्ड वेंट्रिकल फिल एक्टिवली एक्टिवली एड़ एंड ऑस एक्ट्रियल स्टोल समझ में आ गया होगा सारे पाइंड होते हैं यह पूरा NCRT वाला पार्ट कवर होता है अप NCRT ने कुछ टर्म दे रखें जैसे एडिवी दे रखा है इस भी दे रखा एडिवी क्या होता है एडिवी मानों डूला आपके आतमे कि यह इंड़ को दवाया कुछ वाटर भार आएगा वेंट्रिकल को मेंदक करते हैं तो बलड फ्लोग करता है ऊपर बहार निकलता है ठीक है जब वेंट्रिकल फ्लोग करते हैं कॉंता है तो सबसे पहले बताँगा मैं आपको EDB and diastolic volume of ventricle जब वेंटर कल पूरा डाइस्टोल कर जाता है तब उसके अंदर कितना ब्लड आएगा इच वेंटर्कल पूरा डाइड कर जाएगा तो तो इसके अंदर फिल इन इच वेंटर्कल एड डाइस्टोल 120 ml होता है तो यह सोच 120 mls के अंदर ठीक है सीची के अंदर अगर मैं इसको कॉंट्रेक कराता हूं कॉंट्रेक कर आया तो कुछ ब्लड बाहार आया जो बाहार आया वो स्ट्रॉग वाल्यूम है कितना मारा 70 ml कितना रहे गया वह एस इस बीया है एंड शिस्टोलिक वॉल्म वेंटरिकल शिस्टॉर होने के बाद बचा हुआ ब्लड वो 50 ml होता है ठीक है तो इस बीकी बात करना एंड शिर वाल्यूम वह ब्लड विश रिमेंस इंच वैंटरिकल एड द आंड तरिसे इस टोल उसके सिस्टोल रहे गया वह और S1SV is encystolic volume of ventricle. इसके समझना वालिम बढ़ राया En diastolic volume of ventricle En diastolic volume of ventricle 120 ml Single contraction कराया कुछ blood बहार आया जो बहार आया वो stroke volume है stroke की वैसे बहार निकला Each ventricle का हम दोनों की बात कभी नहीं करें कि किसी भी चीज की आधर Each ventricle का जो रहागया जो 50 ml होता है यह फिक्स रहता है किसी कगर EDB 120 से ज्यादा हो गया 180 हो गया तो जितना EDB बढ़ेगा उतना force of contraction भी बढ़ेगा यह इस ट्रॉक वालिम भी उतना ही बढ़ेगा पर ESV हमेशा constant रहेगा फिक्स रहेगा उसमें चेंज कभी नहीं आएगा तो द्यानकना EDB बढ़ेगा तो ESV बढ़ेगा इसलिए कह सकते हो EDB directly proportional होता है जिसका ज्यादा बढ़ा उसका EDB ज्यादा इस एथलीट का होता है तिक है यह ज्यादा बढ़ा होगा उसमें फिलिंग टाइम भी ज्यादा लगेगा तो directly proportional होता है समझना ठीक है और मैं ESV की बात करता हूं तो volume of blood which remain in each ventricle at the end of their system तो किसी का ESV निकालना हो तो कैसे निकालोगे EDB मैं से stroke volume निकाल दो इसको निकाल दो बच्चा हुआ यह जगा इस पर question आयो है यह इस बिखल टू एडीव मैनस इस भी 50 mm होता है दो वालिम समझ में आगए अब इसके बेस पर आप जो नीट में पूच्छा जा रहा है स्ट्रॉप वॉल्यूउ में इतए था वॉझम प्रिक इच बिल्ड विज पंप ऐच बलाद में से जो बल्ड बहार आ रहा रहा है इसे कोapping V sill बाइध वॉल्यूम यज़ बाद ऊट्ल्सु बेश्का कि या ल वी। आया हुआ है कई बारी धीट हुआ कार्डेक आउटपूट क्या झालोड तानए तबने आउटपूंगे काड़ मुट gerek कॉल्म और ऋब रीड़िव लेश पंप से departed dépर पर मिन रखना इस घर्कार मिनत आपन है के तो काड़ेक आउटपून के दिवाड आप तो एक मिनिट में कितने बाड हट धड़कता है बातर बार एक बार में कितना ब्लड भार निकलता है इस पर कोशन आता है कि मैं यह में पॉइंट सारे मैंने कवर करा दिये अब इसके बाद दो-3 चीज़ें और बस्ती है वह बता देता हूं मैं जैसे डिसोड़र पर कोशन आता है और एशीजी पर कोशन आता है पर यह समझ में आगा जब इसोडर पता हो ठीक है डिसोडर में पहला इसोडर एंसी क्वाइटीर निहें दे रखा है हाई ब्लड प्रेशर से हाइब लग प्रेशर क्या होता अगर आपकी फ्रेशर तो पता है इसको ब्लड pressure बोलते हैं एक hybrid pressure होता है 120 mmHg और लोड प्रेश्व होता है 80 mmHg तो हाइ और लो का difference होता है उसको pulse pressure बोलते हैं यह आपको पता होगा ठीक है तो blood pressure को normal blood pressure को हम कैसे लखते हैं लखते हैं 120 upon 80 ऐसे लखते हैं यह यह हाइ हाइ का मदलाym systolic blood pressure रहें जब आपने वैसल को कॉंट्रेक करा दिया तो प्रेशर बढ़ जाएगा रिलेक्स करा दिया प्रेशर कर जाएगा तो हाई और लो का डिफरेंस प्रेशर काउंट कर सकते हो और जब भी किसी का ब्लेट प्रेशर बढ़ता है तो इससे जो मारे वाइटल ऑर्गन होते हैं उन पर सीध असर पड़ सकता है यह मारे ब्रेन के अंदर जो वेंस होते हों फट सकते हैं डेंजरस कंडिशन आ सकती है तो पूछा भी जाता है ठीक ह भी मानो जो लोग कॉलिस्ट्रोल बहुत जगाते हैं तो दीरे दीरे वह कोलिस्ट्रोल आपकी ब्लड वैसल में डिपोजिज्ट होना सबाता है और कोरुणरी आर्टरी होती है जो हेल्ट की वाल में ब्लड सपलाई कर रही है उसमें सोचों अगर कोलिस्ट्रोल का साथ fibers ठीक है इसमें calcium ठीक है आप समझ रहे हो इसमें डिपोजिशन ऑफ calcium fat cholesterol fiber इन सब्सक्राइब से पहाड बन जाते हैं इन पहाड को एथरोमा बोलते हैं क्या बोलते हैं एथरोमा छोटे मोटे एथरोमा कोई दिक्कत नहीं है पर यह अगर बड़ा हो जाए more than 55% 55% या उससे ज्यादा का एथरोमा बन जाता है तो यह हर्ट disease को lead करता है C.A.D. कोरोनली artery disease को lead करता है इसकी बजह से ischemia हो सकता है इसकी वज़ेसे heart failure हो सकता है इसकी वज़ेसे mayocardial infarction हो सकता है ingina या cardiac arrest यह सब चीज़े इसकी बज़े कैसे जैसे पहाड बढ़ता जाएगा बलड का कम पहुचेगा ट्रांसपोर्ट कम होगा जब काडीक मसल्स में बलड की सप्लाइब gotoo जह दो बिचारी काडीक मसल्स प्रॉपर वर्क नहीं कर पाते तो रिड्यूस अप्लाई ओफ ऑफ ऑक्सिएन टू काडिक मसल्स इसको बोलते हैं मायो काडियल इस्ची मिया समझना मेरी बात ठीक है इस्टेब इस्टेब बढ़ रहा हूं मैं आगे ठीक है तो सीडी कुरूलरी आर्टरी डिसीज इसम अगर काडिक मसल्स में ऑक्सिजिन सप्लाई कम हो रही है इस एथरोमा की बज़े से इसको इस्टेब बोलते हैं मिया मतलब इस्टेमिया लो सप्लाई रिडियू सप्लाई ऑक्सिजिन टू काडिक मसल्स जब काडिक मसल्स में ब्लट की सप्लाई या ऑक्सिन सप्लाई कम हो करने में वह हो रहा है तो किसी को हिसी किसको गाइन यह यहीड करेगा हाट को change its proper work छितना करना चाही हो तो नहीं कर पार हा हूं करने में वह रहा है Wellness ने उसको काल स्वेजशिब हो रहा है Wellness हो और बिद्धिल का स्वाद और में सकता है इसको हट फैलियोर बोलते हैं जब हट फैलियोर होगा किसी का जितना सब्पंप करना चीओ कंप नहीं कर पा रहा समझना मेरी बात तो oxygen deficiency की बज़े से कभी-कभी severe chest pain हो सकता है severe chest pain due to inadequate supply of oxygen to cardiac muscles अच्छानक से cardiac muscles में बहुत लंबे समय से ischemia हो रखा था उसको हट प्रॉपर काम नहीं कर रहा था तो oxygen जो लाइसोसोम्स होते हैं उनको कमजूर कर देती है deficiency of oxygen तो फट जाते हैं उसमें digestive enzyme निकलते हैं यह digestive enzyme क्यांटिक膜 को डेमेज कर देते हैं और उनमें और चेस्ट पेन नहीं है मतलब हंट मसल नहीं नहीं हो तो डरना नहीं सांस लेने में चुब रहा है यहां पर वह बदलाव की वज़े से धर्द होता है तो सी जरूत नहीं है ठीक है तो सीवियर चैस्ट पेन हुआ लाइसरों फटे एंजाइम निकले उन्होंने हर्ट की मसर्स को डैमेज किया डैथ ऑफ पार्ट ऑफ कार्डिक मसर्स का कुछ पार्ट डैमेज होता है उनकी डैथ हो जाती है लिजन दोता नहीं तो उसको कहते हैं हर्ट अटाक मायोकाडियल इन फ है मायोकार्डियल इंफाक्षन होने वाला है हुआट पढ़ने वाला है छोटा सा हाट अठेक ता कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ऐसे ही हर टैक दो चरवार पढ़ सकते हैं इस इन फाक्षन दो चरवार हो सकता है क्योंकि छोटी छोटी आटरी केंदर blockage की वज़ेस हो रहा है れて my name Party haha काडिक समस्ते हो इस समस्ते हो हो जीरो काड चाटbau 20 जीरो काड़ आउटबॉट जीरो जीरो काड़ लुक चनल रहा हाथ बीट स्टॉप और न्हींस बोलती है जब आपी और बीब देती हुए स्ट्रेट गाती है और खेल खतम अक्सर कर में बता है पूरानी दिखाया जाता है पुरानी मुवीज में क्या होता है कैसे बताते हैं ठीक है नई मुवी में तो हमें पता है कि E S G आ गया है तो पराणी मुवीज में तो नहीं था क्या तो क्या देखा देती दिया जलाते ता याद हो मैंने बताए बीडावार में धी जलादे थे एक छोटे से चैंबर के अंदर आले के अंदर ठक हे रों स्फिल में नहीं होता था था सब्सक्राइब में घषाओ और अचानक से हीप्षे पर सकते तेजर पुराने जमाने का जो ईसीजी था वो क्या था दिया जारे लूए मोवी में देखते हो आज के करेंड इसीजी चल रहा है तो इसी चल रहा है तो खोए और सर पढगती है उसके इसके हाट पर अचनक से उसका हाट फिर चालू हो जाता है और तुरंत यह उद और निकल जाएंगे मानो उसके प्रहनव दिये के अन्दर हो कोई मूभी देखना पराणी वह दोलके जाएगी बीमार पड़ा हुआ दोड़ की जाएगी बीदिये को भुझने से बचाएगी क्योंकि दिया भुझ गया तो उसके प्रान चले जाएगे नहीं आया क्या तो पुरानी मुवी में दिखाते थे भाई कि पेशेंट जो हीरो था उसके प्रान उस दिये में है समझ में आया इडा रिप्रेजंटेशन तो पुरानी मुवी recommended को कार्डियो मैं सैट कोलब करारे में नहीं एक्ट नेधर करण हो रहा है पंद रहा है और प्रेथ्रोमा का साइज बढ़ता जा रहा है तो आगे जाकर करके काडिक मुसल्स में रिड्यूस अप्लाई ऑफ ऑक्सिजन इस्चीमिया हो जाएगा इस्चीमिया किसको लीड करेगा हर्ट फैलियोर को मतलब काडिक आउट्पुट कम हो जाएगा अगर काडिक आउट्पु अटेक को बोलते हैं इनफाक्षण इनफाक्षण का मतलब दैथ ओफ ऑफ पार्ट ओफ का डिक मसल्स और अरेस्ट का मतलब है कम्प्लीट डैथ ओफ और काडिक मसल्स काडिक आउट्पुट जीलो और पिप यृप स्टेट लाइन ऍशेट लाइन या फूज गया आई लोगे नहीं सारी डिसौर्टर ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं सारी अब मैं अब ECG की बात करते हैं इलेक्ट्रो कार्डियोग्रम हमेशा डिशॉल्टर के बाद पढ़ने चाहिए बच्चे पहले पढ़ लेते हैं तो पल्ले नहीं पढ़ता ठीक है अगर मैं ECG की बात करता हूं तो ध्यान रखना है यहां पर कुछ लीड यूज करते हैं कुछ लीड यूज करते हैं यह पर तीन तो लिंफ लीड होते हैं और रिमेनिंग छेट चैस्ट लीड होते हैं पर NCRT में सिर्फ लीड की बात किये चैस्ट लीड की बात नहीं की ठीक है जैस्ट लीड बहुत मतलब पढ़ों के एंट वेन की बूक है बहुत खतरनाग वाली लिंफ लीड तीन होते हैं लेफ्ट रिस्ट राइट रिस्ट और लेफ्ट एंकल तो दाना है लेफ्ट एंकल लेफ्ट राइट और लेफ्ट एंकल हाट लेफ्ट साइड समझना तो एंकल भी लेफ्ट वाला यूज करेंगे आपर तो लेफ्ट और राइट लिस्ट पुक्ति और बोलते हैं कै यहां पर ध्यौन दॉससरी कहीं संझाय है इनको लिम्फ विलते हैं इनको लिंफ लीड बोलते हैं लिम फ्लेट ए ठीक है अब ज्यान रखना है यहां पर जो मशीन होती है मशीन जो मशीन है उसको ऐलक्ट्रोकाडियोग्राव बोलें और जो ग्राफ में उसको अप्र कोड्र Hag 공 VII बोलें फोलता होता है ते कहेंँ अब आजतेता नाम की बात मेरी बात मक法 तैंक यह यह जानते हो ता आपर पापर राइट कॉर्नर ऑफ राइट त्रिश्य लूर सीसा और coral left corner of right attrium सबसे पहले क्या होगा pace maker के अंदर action potential generate होगा action potential generate होगा pace maker में कौन represent करता है ये P wave generate होगी action potential in pace maker action potential in pace maker pace maker में action potential generate हो रहा है यानि depolarization of attria ऐसे बुल सकते हो depolarization of attria P wave क्या बता रही है depolarization of attria depolarization of attria clear बलकुल attria में depolarization हो रहा है P wave हो गया depolarization अब signal सीधा पूरा attrial मसलस में जाएगा ये signal पूरा यहां से पूरी attrial के मसलस में जाएगा signal ये गया यहां पर भी गया और पूरे में गया अब चाहोगा attrial contraction start और attrial systole point one second में होता है यानि यहां पर क्या हो रहा है P Q interval हो रहा है यहां से यहां तक का पूरा पार्ट ये generate होगा ये ये पूरा पार्ट जो दिख रहा है ये action potential से लेकर के पूरा ये को हो रहा है contraction systole of attria अब क्या होगा qrs complex qrs complex जब ये qrs complex की बात करते हैं qrs complex की बात करते हैं ये क्या बताएगा ये signal कहां पहुंचेगा यहां पहुंचेगा अब इसकी बारी यानि पेस्मेकर के बाद पेस्टर की बारी अब पेस्टर में action potential जंन्रेड होगा तो पेस्टर में जो अक्शन प्टेशल जन्रेड होता न तो पहले निगेटिव जाना उपर positive है तो नीचे निगेटिव जब भी निगेटिव आते है तो ये contraction नहीं कराते इसक्यू क्यों के बाद लिखती है वेंट्रिकुलर डी पॉलराइजेशन बच्चा पूच रहा है सर जो जैल यूज करते हैं वह कब यूज में आता है कि जो जैल यूज करते हैं न वो चिपकाने के लिए नहीं होता जो इलेक्ट्रोड होते हैं और आपकी स्किन होती है इनके बढ़ाने के लिए होता है ठीक है क्योंकि हम एलेक्ट्रोड क्यों लगाते हैं जो लीड लगा रहे हैं वह एलेक्ट्रोड हैं तो उसको इंपलस है है वो पूरे बाड़ी के ट्रांसमीट क रहे हैं तौह एंपलस को मैं यूंद करूने के लिए हो लगाते हो जो इसको रिसीब करने के लिए यह जैल लगाते हैं जैल आपके बाड्य फ्ल्यूड जैस Wars या SHKन और इलेक्ट्रोड समझे आ गया जाओ तो पी वेप क्या बता रही है पी वेप डी पोलराज़शन ओफ एट्रिया बता रही है यहाँ पर action potential जनेट हुआ सिगनल चला गया और सिगनल गया ति दिरमें contraction of एट्रिया सिस्टोल ओफ एट्रिया हो गया अब qrs complex क्या बता रहा है qrs complex de-polarization in av node, av node में de-polarization हो गया अब de-polarization के बाद समझ ना यह पूरिक-बूरे वेंट्रिकल सिस्टोल कर रहे है सिस्टोल यह तक नहीं चलेगा सिस्टोल यह तक चलेगा at the end of T-wave तो qt interval qt interval है यह से बताता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल वेंट्रिकुलर तो क्यूटी इंटरवल फिर पूरा यहां था क्यूट टीवेप के अंड तक टीवेप के एंड तक वेंटर्ल रिस्तोर हुता है चलो समझ में आगा यह और क्यो रस कॉंपलेक्स क्या बताता है क्यू hopes क्या बताता है वैंट्रीक्ड़जिशन डी-attrial deepolarization था!! यह क्या बताएगा वैंट्रीक्ड़ डी प्रेडि Impact नवां ट्रिकियुलर को बता रहा है है यह एंट्रिकुलर सिस्टोल को बता रहा है यह पूर एंट्रेचुलर सिस्टोट को बता रहा है इंक्लोडिंग डी पोलाईजसेशन समधरें यानि वेंट्रिकुलर सिस्टोल तब तक होता है एट दा एंड ओफ टी वेप एंसी आइट की लाइन पढ़ लो एट दा एंड ओफ टी वेप क्या बता रही है टी वेप बता रही है कि जब तक वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है तब तक तैयारी चल रही है वेंट्रिकुल t-lip alarm कि बता रहा है वंड्रिकुलर री को बता रहा है कि अ वन्ट्रेकुलर do अगण डैसल कि समझना यह अगली पीवैट यहां से यहहां तक ह zrobić कश वह रहा यह वेंट्रीकुलर यहां तक यह हूँ रहा है यह हो रहा है यह वहर है वेंट्रीकुलर इस टो Monkey वंड में गांष पूरा एक्ट्रीक्व ऑन्हल में कर रहे हैं तक फिर यहां से यह वेंट्रिक्वल रीपों राएशन यह बता रहा है कि गियन yagin normal stage में आ रहे हैं sided stage से और यहां से यहां तक जाओगा वेंट्रिकुलर डाइस्टोल होगा रिलाक्स करेगा वेंट्रिकुल कब तक जखते कि अगली पी वेब जेनरेट ना हो जाए तो सारे पॉइंट्स मैंने बता दिए ठीक है तो इसके बाद सिगनल सीधे नीचे आएगा और यहां से सिगनल पूरे के वोरे वेंट्रिकुल में क्योंता है कि एक मिनिट के अंदर वो क्या बताता है ती के बाद क्यू के बाद वंट्रिकुलर डन की मिनिटिट के अंदर ह हो धी blijके फि ll a gsom's के ऊपर पर आज आजाओ कूसें आग लगा दो कोश्चन की उपर आ जाओ फ़र आफर कोश्चन प्रैक्टिस करते हैं फिर अगला चैप्टर टेंशन मत करो छोड़ेंगे कुछ नहीं ठीक है अभी तक जितने भी मेरथन आये ठीकर में ठीओरी का जिक्र नहीं हुआ पुराने टाइम की बाद कर रहा हूं कि हिम्मत नहीं बढ़ती लोगों की ख्यार ठीओरी और सारे कोश्चन्स दम निकल जाएगी पूरी ठीक है ठीक है पटेंशन मत करो ठीक है आप अगर तयार हो तो हम भी तयार है ठीक है कोई चिंता की बात नहीं है पूर अकल की दखो ठीओरी एक ऐसा पार्ट होता है जिसमें कंटीनियू चीखना पड़ता है तो लोर एब्डॉमल केविटी की नसा पूरी खिच जाती है ठीक है प तो दो नहीं हो सकता अपना 10% नेंगे 100% नेंगे निकटिव नहीं होंगे ठीक है ठीक है क्योंकि अब जो टाइम इनस में मस्ट बिंदास रीविजन कर सकते हो यार ठीक है बिंदास तरी मताब बढ़ रहा होगा अगर मैं थिओरी मैं जो भी में थियोरी है जिस पर confusion आता ह और कोशन दोना करा रहा हूं तो अगर आप बैठ जाओ तो एक दिन के अंदर आप नहीं कर पाओंगे आप मुझसे ज़्यादा फास्ट कर लोगे बेटा ठीक है तो अपना आप गया सकती है तो कगई बहुत है मैं सच कर रहा हूँ चाहो तो पूरे और सकते हो और और सकते हो सबस्क्राइब इस अगर आपने सोच लिया डर गए तो नहीं हो रिस्पॉंस और रेगुलेट बाए कौन है जो एलर्जिक रिस्पॉंस को रेगुलेट करता है NCRT में बहुत बैथरी लाइन दे रखी है बहुत अच्छा कोशन आता है क्या लगाओगे ईयोसिनोफिस नीट्रोफिस बैसोफिस और मोनोसाइड बच्चे अलर्जी के नाम सु बनाए गया है लगे बचाने ली बना गया गया पर बैसोफिस को अलर्जी से एसोसेटेट नहीं है वह इंफ्लामीशन से एसोसी अगला ठीक है लीकोसाइट डिस्ट्रॉय फॉरिन और्गेनिजम और गेनिजम एंटरिंग दा बॉडी कि समझ रहो यानि इन में से कौन से लीकोसाइट है जो फैगोसाइटोसिस करना काम करते हैं फैगोसाइटोसिस पकड़ के खा लेना फैगोसिटिक नीचर कौन-कौन से होते हैं न्यू क्रेगोसिपनिट्रेश ट्रेशन कौना प्लेकोस इनंके फ्रैग क्रेगेमेंट्स को फ्लेएट के में से अंगे बड़ हो बलैड ग्रॉपिंग विची और वाइडली यूज्ड अलईवर बर्ड अभी लमयज्ड ग्रुम्ड यूस मरसे करते हैं थार्ड ऑप्शन आएगा थार्ड ऑप्शन नेक्स्ट डॉनर एक्स एंड रिसेपियंट बाइ बलॉंग टू था सेम ब्लॉड ग्रूप ट्रांस्फिजन है लीड तो आर्बीसी अगलुटिनेशन अच्छा आर्बीसी अगलुटिनेशन फिर भी लीड हो जाता है व वकाओ देने वाले का देने वाले का एंटी जन लेने वाले के एंटी बटी से मैच न और न एककी ओप्शन सकता है तभी तुक है किलंपिंग डूर के हैं तो डूरिंब्लड को ऐगुलेशन कि वेटेमिन के लिबड के अंदर cose कोगुलेशन में पाटिसिपेट करने वाले एक फ्रोटीन अपन सर्फीन करती है तो फॉर्मेशन और प्रोथोंबिन का काम होता विटेमिन के का यह लिंफ कंसिस्ट अफ लिंफ क्या है वह ब्लड में से ब्लड में से सेस काल दो ब्लड में तो क्या बसता है, plasma, समझ रहे हो, blood मैं से cells निकाल दो plasma, समझ रहे हो लग देता हूं यह वालिय बाद, याद रखना, त्रीन कोशचन आते हैं, blood minus cells plasma, ठीक है, अच्छा, blood minus cells plasma, ऐसी पूछे का, क्या होता है सीरम क्या होगा सीरम देखो प्लाजमा माइनस प्लाजमा माइनस ट्लॉटिंग फेक्टर क्लॉटिंग फेक्टर शीरम ऐसे कोश्चन आएगा सीरम अगर प्लाजमा अगर क्लोटिंग फ्रेक्ट ने काल लोग सीरम होगा लिंफ क्या होगा ब्लाड माइनस आर बीसी प्लैटिलेट्स और ब्लैटि मेंतीन निकाल दोगे तो इसको लिंफ बोलते हैं अब देखो लिंफ फियाट्स फ्रेश से लगे या एशर प्लाजमा ब्लाजमा प्रोटिंग ठीक है, प्लाजमा प्रोटीन यह गलत हो जाएगा, ठीक है, अगर सुर्थ लगाओ डाबलू बी सी एंड सीरंब क्या होता है सीरं पूरा प्लाज्म नहीं होते ठीक है डाबलू बीसी नहीं होते प्रोटीन उसमाद ना मेरी बस सम्प्रोटीन तो सीरम के प्रोटीन तो होते ही थे नंढ बल Monsieur बन बन जाएगा स्यरिम के नहीं नहीं होगे सिरम के अंदर संग ना मेरी बात और सीरम के अंदर और पिछ भी नहीं होती है तो आप क्या लगा दो के डी डी जलता बैटा रहे बैटा रही दी या ओता rbc and some plasma protein plus platylates platylates भिटो न्कालने पड़ेंगे आपको थीक है तो समझ लगा दो वबी सेड पोर्ट लगा तो टी कुछ दी लगा रहे हैं कुछ दी लगा रहे हैं के अब दी लगा रहे हैं ठीक है ठीक है सर सीरम हैज प्रोटीन ठीक है दो प्रोटीन का मतलब यहां मैक्रो प्रोटीन की बात कर रहे हैं मायक्रो प्रोटीन दोखो लिंस के अंदर प्रोटीन होते हैं कौन से प्रोटीन मैक्रो प्रोटीन मैक्रो प्रोटीन नहीं होते Marco protein नहीं होते छोटे वाले protein lymph के अंदर होते हैं तभी lymph के अंदर protein की percentage 4% होते हैं समझना blood के अंदर protein 7% होती है यहीm protein होती है समझ रे हो percentage का अंतर होता है समझे आगे बढ़ जाएं हाँ आज वतने पूरी टीम साथ है ठीक है आप लोगों के सांग पूरी टीम लगी बढ़ी है तीन दिन सारे के सारे एक साथ रहेंगे दिन और रात समझ रहे हो पूरा थेओरी बिद कंसेप्ट पूरी टीम एक साथ तीन दिन सब साथ लगे हुए है रात और दिन सब सारे सार लोग साथ रहेंगे करो बढ़िया से तीन दिन के अंदर सर पूरे एकदम पर्फेटली डिविजन कुछ नहीं छोड़ रहे हैं के लिए कुछ भी नहीं जोड़ रहे हैं के बढ़िया सारे टीचर्थ हैं फिजिक्स हो चाहिए चारों सब्जेक्ट में आप इंजॉय करने वाले हो पूरे एक ए करते हैं तो हर्मोन एराथ्रोपोईटिन इस सिंथेसाइज बाए एराथ्रोपोईटिन कौन बनाता है जली से तेजी से एराथ्रोपोईटिन इराथ्रोपोईटिन जो एरफ वॉसिस कराती है यादो किडिन में मिलने वाले जजेजी सेल जगिसेल आफ किड़िनी के जजी सेल की लिए ठिक है खोर्ट ओप्शन है सिंथेसेज बाए है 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 लिए Congressman यादो एह पारिं हिस्टामिन सिरोटोनिन ये नो कहा होते हैं है परिन हिस्टाइबन सेरो तोनिन बैसो फिल्स बैसो फिल्स लाइक मास्ट सेल आगे चलो डिक्रीज नंबर औब बलट प्लाटिलेट इस कॉल्ड अगर प्लाटिलेट का नंबर कम हो रहा है एंसी एक लाइन दे रखी है पीनिया लगा दो किसी भी चीज का नंबर कम हो रहा है तो पीनिया तीनिया मतलब रिड्ययू जोना इत्लय रथ्रो साइटो पीनिया लिउको साइटो पीनिया समझ और थो थों बोसाय्टोपिए थोंबोसाइटोपिनिया साउंट कानों रए तो इस डिया करिए उड़ेलिड़ूसाइटोफिनिया के अंदर क्या होगा डिक रीज क आवूडी और यह defect un टुना ल्यूको साइकोसिस इंक्रीज ड़्टीड सी काउंट दुरिंग इनफेक्शन और अलय को मियंगो इंक्रीज ड़्रीवेशी काउंट दूरिं। समझ रहे हो एक इपन्थाय साथ्रों साइटोपी मिया समझ रहो तो आर्वीजिकांड कमोना ठीक है पॉली साइथी मिया आर्वीजिकांट बढ़ जाना जब पाड़ों पर जाते हो जाता है एनी मिया आर्वीजिकांट कमो ना डीटू ब्रेकडाउन ऊपटाई दिये तम्प्लीच डवल क्प्लीच डवल में, दुटी डवल स्पिलीच होता है इस छो कंप्लीच डवल स्पाय। ऐस स्थे रिखशंद वॉलक है स्पूड टर कांग होते हैं ट्राइं किस्प्लवर्स ने हाल लेट साइड होगा bycuspit वॉल इसको मिटरल ऑफ भी वह होते हैं राइट साइट उनगे ट्राइक सिर्षाड वाए चैयर इदारील यह इदाया छी option cyanoatrial node is a patch of nodal tissue present in SA node SA node upper right corner upper right corner of right atrium upper right corner of right atrium together right upper corner of right atrium samjhe purkinje fiber along with right and left bundle are bundle of haze bundle of haze samaj reho na bundle of haze yada ga hooga purkinje fiber along with left and right bundle it is a bundle of haze the bundle of purkinje fiber the vessels that carry blood from intestine to liver is called what vessels blood co carry karthi hai intestine say intestine say ka par intestine say see the blood jata hai liver ke paas see the blood jata liver ke paas kaon lege jata hai hepatic portal hepatic portal vein hepatic portal vein third option which enzyme is responsible for conversion of inactive fibrinogen to fibrin fibrinogen ko fibrin ke anndar thromin prothomin thromin thromin responsible hooga port hoota hai thromin fibrin fibrinogen ko fibrin me convert karta hai jis se soft clod bantai joe air ke contact me ane par hard clod me convert ho jata hai next read the following statement and find out the incorrect statement incorrect dhundho bhai incorrect the contraction of ventricle start immediately after the q wave and marks the beginning of the diastole thik hai marks the beginning of the diastole pahla hi alat ho gaya incorrect toh pahla hi ho gaya beginning of the systole hooga diastole nahi hooga thik hai adrenal medulla hormone r can also increase the cardiac output yes high blood pressure lead to the heart disease and also affect the vital organ yes ventricular systole increase the ventricular pressure cause the closure of tricuspid bulg kulsai absolutely right first option na jayega beginning of systole hae ga nhaa par thik hai thik hai recording of the heart activity is taking by the machine machine ko kya bholta hai electrocardiograph or jo graph bantai kya bholta hai nis to electrocardiogram samadhi rio na electrocardiograph reading recording of the heart activity is taken by the machine machine ko to electrocardiograph of currently again yeah all veins have deoxygenated blood except pulmonary veins universal acceptor is having following antibody universal acceptor tonota universal acceptor जो किसी से भी ले लेता है किसी से भी blood ले सकता है किसी से भी blood ले सकता है मतला उसके अंदर एक भी antibody नहीं होगी तबी तो किसी से भी blood ले पा रहा है तो कि एक भी antibody नहीं है यह नो एंटी बॉडी इस फोट आप्शन अच्छा अब चालो होगा एक्सक्रिटरी सिस्टम एक्सट्री सिस्टम में सबसे इंपोर्टेंट चीज है काउंटर करेंट रेगुलेशन और रेगुलेशन यह दोश्की हर्ट लब जान है ठीक है तो काउंटर करेंट पढ़ाने स झाल जब जब पांद स्मीट का प्रेक देते हैं जब दस मिट बात मिलते हैं ठीक है ठीक है जब जब से पंदर मिट कर देते हैं अच्छा है जब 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 साफ पहुँद आज़ साथ है कि 7-15 से श्टार्ट करते हैं एक्स्क्रेटरी सिस्टम बहुत बहतरीन है यहां आप काउंटर करेंट डिसकस करने वाले हैं पूरा हॉर्मन रेगुलेशन डिसकस करने वाले हैं और भी चीजें ऐसी हैं जो बाट कोशन ज़स्ट पर पूछ तक है वह सारे से डिसकस करने वाले हैं एक्स्क्रेटरी सिस्टम के नहीं ठीक है फिर आगे कंटिन्यू करते हैं मिलते हैं आफ्टर 15 मिनिट्स तुम भी यहार चाहिए भी लो अच्च्बस तुम नहीं झैए video finanREE कोशनод бाट यहार थुमी को भी लो प्यून हो खिरीव लो थुमीटईच्छ यहार यहार विभिए वीक दून जहने कीजे लो जहाद मैंन harms यहीज़ Healthy खिक्ए ई वे ऊज़makersлом Vी 3 झाल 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 ये यहlar यहRO तीनों समझ में आ गए है तो बताओ बस तीन ही रागुलेशन थे ठीक है में चीज थी जो मैंने करा दी जो highly confusing थी बच्चे इसको नहीं याद रख पाते ठीक है ओके समझ में आ गया तो आग लगाओ और तेजी से कोशन पर आजाओ यस बहुत बढ़िया चिंता मत करो ठारे घंटे भी बढ़ा देंगे मतला हमारा घंटे से मतलब नहीं कि हमारा प्रोसेश है कि हम थापिक को बहुत अच्छी तरीके से कर आएगा। க कोई तक द्रहिए आपकी रिकॉर्ड तोड़ने से होता है सेलेक्श्ण आप रिकॉर्ड तोड़ने से होगा जो नहीं सबस्क्रेंद या धिक समझो आप अके लमस समझना आपके साथ हैं पूरी टीम ठीक है और मैं भी घरर नहीं जा रहा नहीं बैठूंगा तीन दिन तक पूरा टेंशन मत करो ठीक है पर आप मोटीवेटिड रहना आप डिप्रेस्ट मत करना आप टेंशन मत लेना बस इतना समझना कि अगर ऐसा कर सकत लीक्ते हैं तो आप उससे बहुत बहतर कर सकते हो ठीक है समझ गे न और यह तो बस समझदर एक पढ़ा है ठीक है लाइफ में आकर चिक है जो आपको भी नहीं पता इसलिए जो करो अपना हंडिशन नहीं हो मैं और कुछ निए कम बने लेना बस यह करना यह कहुंगा तो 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 सारे की सारे कोशन दे रहे हैं मुझे लग बच्छों ने रिस्पांस दे दिया एक्स पानी बहुत था वह अमोनिया को अमोनिया की फॉर्म में निकाल लेते थे क्योंकि प्राइमरी प्राइमरी नाइट्रोजनस बेस्ट जो इनीशल फॉर्म में बनता है फिर पानी से एनिमल का गए टेरिश्टिल कंडिशन पर उन्होंने अमोनिया को यूरिया में कंवर्ड किया को निकालने के लिए कंपरिटेव लैस अमाउंट और की जरूत पड़ती है फिर जब एनिमल वाटर कंजर्वेशन पर काम करने लगे बर्ट्स और रेप्टाइल्स के अंदर तो उन्होंने उस उसको भी यूरिक एसेट में कंवर्ड कर लिया ठीक है तो वाटर कंजर्वेशन और वाडी वाटर नेक्स्ट इन हुमन एक्सक्रेटरी सिस्टम कंसिस्ट अफ पेर अफ किड्नी यस वन पेर अफ यूरिटर यस सिंगल उरिनियर ब्लाटर यस यूरिटर एक होती है यस सभी कुछ है फर्स्ट ही आ जाएगा हाँ तरस्टेल एंख यस आपर इन्मरी फिश आर है ये यूरियो टेलिक होती है तेरिश्टिल एंख फ्रोम फिश यूरियो इस Even आई है यूरियो टेलिक मैं एक बार फिर रिबीट कर देता हूं मैं ठीक है जितने भी आक्वाटिक एनीमल्स होते हैं यह थे are अगर बोनी फिश ऐ खाषण फिश की बात की जाती है तो बोनी फिश तह कहें अमोनी को पर काटीलिगन अपोर को पहली बात ठीक है फिस के अलावव आगे बड़ते हैं एम फिटी यह वह मों होता है एक वह तो होता है थिक है तो यह फिर एप्टाइस और बच कि बात करते है वह यूरी को टहले को थे हैं और मैंमस यूरीड शाले को निकलते हैं किडिनी डू नोट प्ले एनी सिग्निफिकेंट डॉल इन रिलीज ऑफ अमोनियम आइन ठीक है गिल्स और स्किन की सर्फेस से एनिमस में डिफ्यूज हो जाते हैं पर किडिनी का कोई रोल नहीं है अमोनियम आइन को रिलीज करने के लिए अमोनिया इस प्राइमर रिफ़ित के मैंडूला वाले पार्ट में मिलते हैं सिंग्टिब सेटे में डॉलह होते हैं कि एक किडिनी चिए के डामेंशन एक है थीकने तो 10 12 सेंटिमेटर । ťीजrем सेंटीमीटर ठीक है सेकंड वाला है लेंथ किदनी की कितनी होती है 10 से 12 सेंटीमीटर विल कितनी होती है 5 से 7 सेंटीमीटर और ठीकनेस 2 तो 3 सेंटीमीटर NCRT की लाएन है थोड़ा आपको ध्यार रखना होगा ठीक है इस पर कोशन आ जाता है आगे चलो रिअप्जोप्शन ऑफ लॉराइन फोर्म ग्लोमेरोल फिल्टरेड इस कितनी इस तुबलर अकर भाय रिअप्जोप्शन ऑख क्लोराइन इस अधिफूजन ओस्मोसिस अक्टिब ट्रांसपोड या वो मैंस मैं धिफूजन क्लोराइन निगेटिव आएन हमेशा पैसिव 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 सिम्पर दिफ्यूजन कहीं पर भी निगेटिव आएंगे तो पैसिव ऑस्मॉटिक ग्रेडियंट बिडिविन दो कॉटेक्स और मेडॉला इस क्रेटिड बाय बैने बता यूरी और अमोनिया दोनों ही ऑस्मॉ क्रेटिक ग्रेडियंट बिडिविन दो कॉटेक्स और मेडॉला इस क्रेटिड वाय इसमें यूरीय पार्टिपेट करता है इसमें सोडियम पार्ट पार्टिपेट का एंसी फोट लगा दो अभी बताए भी था रहने एक्सक्रेशन ओफ डालीट यूरीन इस द्यू टू एक्सक्रेशन ओफ डालीट यूरीन इस द्यू टू यूरीन डालीट कब होगी डाय यूरेसिस कब होगी मोर्स इक्रेशन ओफ एल्डोस्ट्रॉन यह उल्टा यह तो कंसंट्रेट करेगा यूरीन को ठीक है यह तो यू कोई मतलब नहीं है वैसोप्रेसिन को हम एडियाइच भी बोलते हैं एंटी डायूरोटिक होर्मोन अगर का सीक्रेशन कम हो जाए तो डायाबिटीज इनसे पेड़स हो जाती है डायाबिटीज इनसे पेड़स पेल इस आए तो डायाबिटी जाती है आए डहा वस्टीज गोल्वां को फेलने अपेलिटीज आए तो डौ आटीन शेक्रेशन के खाता है अगयों च्री dolun přो ठीक्रेशन match कर लो फट आ फट फट पी सीट प्रोग्सिमल कॉन विला दो 72 NCRT के लाइं ठीक है selective secretion of H-I-N and potassium ion secretion DCT DCT district descending limb descending limb collecting limb collecting limb allow passes for stick क्या है आ जाओ ascending limb selective secretion of H-I-N operation of mine permeable of water water के लिए permeable कौन होता है descending limbs permeable for salt ascending limbs अब क्या बच गया DCT selective secretion of H-I-N and potassium ion and match कर लो यार एक का सेकिंट एक का सेकिंड दोनों में हैं दी का फर्स्ट भी कौमन है थी पर आज़ा जाओ सी का फूर्थ है फी का फूर्थ है फीका फूर्थ ही ए है कि या जाएगा है कि एक किडिनी उस्टोन इस फॉर्म बाइट किडिनी स्टोन कि लिए एंसे आटी के लाइन किया है एंसे अब साफ सा बोलती है स्टोन हमें सा ओक्जेलेट सोते हैं oxalates sodium oxalate potassium oxalate calcium oxalate कहीं पर भी ऑजलेट आजाएगा यह किडिनी स्टोन बनाने काम करते हैं किडिनी स्टोन का मतलब भी ऑजलेट्स है कि your informed by the Neffron इस aoux है करेट त्व अ était टू टु दा यूट्योटरी ब्लेडर विए इट स्टोर भी था सिबन सेंट्रल नवर्स सिस्ट्म के पास जाता है शोमझ रहो स्विश्डा नेफ़रो saput CHf7 करेगा तब सिगनल से जोलोगल होँगे जो इस ट्रिस रीचला के पास जाएगे ई सेंट्रल नवर्स सिंट्म है है cns पॉस्ट ऑप्शन अगर्ण्स ओफ एक्सिस यूरिया इन ब्लड ड्यू टू किडिनी फैलियूर अगर किसी किडिनी काम करना बंद कर दे तो अकरेंस ओफ एक्सिस यूरिया इन ब्लड ब्लड में यूरिया का लेवल बढ़ जागा तो क्या बोलते है इसको यूरी मिया मुझे पहले रिस्पॉंज को डाई यूरेसिस जादा यूरियन का निकलना डाई sazja यूरीन यूरीन हार निकल रही है श्लीशन ओफ वाल्मこう और इंक्रीज कि एक्स कोशन ओफ यूरूरियन व्ल्म को एक्सक्रीशन ओप और यूरीन बढ़ रहा है फॉस्ट है फस्ट करें अयोति पूच्छन होती है क्योक्न होतई उसमें चाइन बहुत ज्यादा होते जैड़ा होते जो forms को ऐसे डिक बनाते हैं तो एक्सेशिप्लाजर प्रोटीन ना पोरोश्यम और उसल ना है अधिवली सीक्रेटेट इन फिल्ट्रेट थर्ड ऑप्शन हुँआ देख्खो फटा फट दी डी कोटक्स दी कोटक्स ठीक आव्टर पार्ट ऑफ किट्नी एंड दू नॉट कंटेन अनी पार्ट और नेफरोन गलत गलत हो गया आगे देखो ए अड्रिनलेंड ए अड्रिनलेंड ठीक है लोकेट अधा एंटियर पाट ऑफ पिटीव्टरी सीख्रेटं घैक नाय्यक्री विस्ञेट विस्ञे टोलीट ग्लाइकोजन ब्रेक्डाउण ठीक है ठीक है बीडिखे घ्लूप भीस ठीक है पैल्विस you यह भी ठीके ब्रॉट फनल शेप से स्पेस इनर तू हाइलम डिर्कली कनेक्ट टू आलू लूप फैनले गलत लूप फैनले से कनेक्ट नहीं होता इनर जोन और किड्नी एंड कंटेन कंप्लीट नेफरों गलत एक ही आएगा सेकेंड वाला अफॉल इन गलोमेरलर फिल्ट्रेशन रेट अगर गिर जाए तो कौन एक्टीवीट हो जैगा जक्स्टा गलोमेरलर सेल टू रिलीज रेनिन एपसलूट राइट नहीं अडरी नोडली अल्डॉस्ट्रों ना फस्ट आजागा रैनिन की बजहाई से अल्डॉस्ट्रों लेका जाने नफस्ट आएगा अगर चलो अब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं हम लोग मूव्मेंट एंड लोको मोशन जो कोशन आता है कि जब मसल्स कॉंट्रेट करती है तो किस बेंड पर क्या एफेक्ट पढ़ता है इस पर कॉश्चन सबस्द्रा देखने को मि कुले एक मदें करा श्रक्टर की बात करते हैं तो मिसर्श के जो मसमाप्रीशन कहसे वह किस से होता है fundle Of Facicle ऐक एक Mueller तौलीजन फाइबर का बोलते है इसको Also लो एक फैसिकल को भाज निकालो से सिकल एड़ी चाइबंडल आच टौनल ऑफ मसल फाइबर फैसिकल क्या होता है बंडल आफ मसल फाइबर फैसिकल जो होता है उसके बंडल से मसल बनती है मसल इस बंडल फैसिकल फैसिकल बंडल आफ मसल फाइबर मसल फाइबर के अंदर क्या होता है मसल फाइबर जानक ना है जो नींन्य होते हैं उनके नाखलिक रुटा सार को लास उसको कवर करने कर लिए हो सार्को लहम उसके मैं क्या पड़े होते मायोवाइब्रिल और थी चुछ तर्फाह थनों मैयोवाइब्रिल फटील के मिलने से बनते हैं लगबग एक म che難 ai त्टिर यजार एक्तिन और तुरम सार मींदें ब को क्या गया है का राचे बीच क्या ओंब्रो आहिं से कौन्षी ब्रोटीन होती है थिन फिलामेंट एक्तिन से कौन माय उस 난 mix फिला में ठीक हैं जब भी contraction होता है जैड लाइन पास आती है और एक Rebecca माय उस Siemen कि उपर करते मायसन कभी स्लाइड करते स्लाइड नहीं करते स्लाइड श्लाइड तिंग एक्टेम्ष मेकैणिजन फियुरूरी में खेल स्लाइडूब मायोसिन एक्टिन मायोसिन को पर स्लाइड करते हैं ओल्वेज क्लियर एक्टिन मायोसिन को पर स्लाइड करते हैं ध्यान अखना एक्टिन स्लाइड ओन मायोसिन कोई डाउट जब एक्टिन मायोसिन को पर स्लाइड करते हैं तो किस बेंड पर क्या एफेक्ट आता है ठीक है एक तो आई बेंड होता है आई मतलब आइसो ट्रॉपिक जो लाइट है लाइट ही रहेगा कॉंट्रेक्शन के टाइम पर जो एक्टिन फ्लामेंट के मिलने से बन करते हैं मतलब ओवेंड ओबर लिपिंग वाला पार्ट ओवेंड और जो बीच का मायोसिन का मिडल पार्ट जो जिसमें ओवर लेपिंग नहीं होती ऑनली मायोसिन मिलती है वह है एच जून हैंसन जोन तो जब मसल्स कॉंट्रेट करती है तो एच जोन पर क्याफेक्ट आता है आई बेंड परड़ेएफट आता है ओवेंडर पर एकफेक्ट आता है यह कोश्ट बनता है और कॉच्छन आएगा द्यूरिंग कोंप्लीट कोंट्रेक्शन और मसर्ष Сच तक सिव ऐसे कोशन आयुगा कंप्लीके ऑपर लेंद ओप सारको मेर्ट क्या होगी कम होगी कि जब मसल स्कॉंट्रेक करती है जेड़ लाइन पास आते है तो सार को मियर की लेंथ कम हो जाती है लेंथ ओफ आई-बेंड जाधा थी कि अब आई बैंड के लेंथ कम हो गई आई-बेंड का मतलब है ठीक है समझ में आ गया हो लेंथ और कंप्लीट कॉंट्रेक्शन कर जाएगा तो एच वाली जोन गायबी हो जाएगी डिसैप्पियर हो जाएगी एम लाइन जो मिडल में लाइन दिखरी इसको एम लाइन बोलते हैं नीचे आगी गायब हो जाएगी कंप्लीट कॉंट्रेक्शन पर लेंथ और कभी भी कोई भी एफेक्ट नहीं आता एंट का मतला है लेंथ ओफ लैंथ ओफ मायोसिन ऑल वेस फिक्शन होती है को मायोसिन कॉंट्रेक्शन तो करी नहीं रहे हैं यहां यस या नू यह स्किन फिर वाइट हो गई कोई नहीं ठीक है मान के चल रहा हूं मैं तुम समझ पा रहे होगे मान के चल रहा हूं क्योंकि स्किन वाइट हो गई फिर से पता नहीं चल रहा कुछ भी ठीक है तो समझ में आया ना तो ध्यान रखना है एच जोन रिडियूस दो कि सब कुछ कम होगा सिर्फ एक बैंड जो बढ़ेगा ओवेंड और एक जो ने जिस पर कोई फेक्ट नहीं आएगा ए बैंड आइसो ट्रॉपिक पर एन आइसो ट्रॉपिक जो समान नहीं है ज्याद अब अगला कोश्चन बनेगा मसल्स में यह है ठीक है फिर मेकैनिजम और कॉंट्रेक्शन है चाहों में बता देता हूं कोश्चन ऐसे तो डारेक्ली आता नहीं उसकी उपर जैसे नियूरो मस्कूलर जंक्शन में ऑनली मोटर नीरोन होते हैं यह पता होना चीए सिगनल कहा सब्सक्राइब कर जाए हैं जब causes सिंगनल जाएगा तो अधाल क्याशिम चैनल को जाएं डेंगे चार्यशं चिर्णि लगायि यह सीधेल टीजिटी टी पूल से उता हुआ कहां जाएगा सारकवप्लाज्मर्ट के वर कैल्शियम छे लगे और में निकल जाएगा जब कान YOUR के Susie सारकवप्लास्मर को ट्रॉपोमें शादेगा कैल्शियम किसे बन करेगा कैलिश्यम planning इंक ट्रोपोनिन से बाइन करेगा टीपीची से बाइन करते ही प्रोपोमयोसिन अपनी जगे से हटेगा और एक्टिन की एक्टिव साइड से जुड़ जाएगा क्रॉस ब्रिज बन जाएगा एके टीप यूटलाइज होगी और कॉंट्रक्षन स्टार्ट डेलाक्स कराने के लिए रिलीज होगे क्या अगेन केल्शियम पंप एक्टिबेट होका सारे केल्सियम को रिलीज है उन को ब्रेक करना होगा यानी तोड़ने वाला स्ट्रेज सारे और ब्रेंद को ब्रेक करत frothy कि यह कॉंट्रक्शन मेकानिजम थी क्लियर बिल्कुल मसल्स कॉंट्रक्शन के लिए मेगनेश्यमाइन की रिक्वार्मेंट होती है क्योंकि एटीपी की रिक्वार्मेंट होती है और कैल्शियमाइन तीन चीचे यह तरह मसल्स कॉंट्रक्शन होता है ठीक है यह रिमेनिंग पर भी कुश्चन आ जाता है तो बेसिक नमबर बोन सारह पता होना चीए अप सुमनों मेरी बाद हमने पूरे स्केल्टर सिस्टम को लगवस में पूरा खतम हो जाका इस चार्ट में पूरा स्केल्टर सिस्टम हो खतम है हाथ और पार और दोनों गिड़िए आपेंडिकूलर तो हमारे एक्जियल सिस्टम में 80 हैं है ठीक है एकग्जियल के अंदर थार्टी है इसी पैरों में 30 30 पैरों में बी 120 आपर गिडल में 4 और लूर गिडल में 2 तो 126 इसक्र इस क्लिटर्ि सिस्टम में 206 बॉलाइबाले कितनी 206 अ जिसको उंधों डिवाइड कर रहे हैं समर्डन मेरी बास जिसको डिवाइड कर रहे हैं अपने ऊलर सिस्टम के keywords went 126 tunato ठीक है गेडल में कितनी होगी गेडल में 6 होगी लिब्स में कितनी होगी 3 into 4 30 into 4 30 into 4 मतलब 120 वोन होगे 6 में से पैल्विक गेडल में कितनी होगे पैक्टरल में कितनी होगे पैक्टरल में 4 वोन होते हैं पैलवक नीचे वाला होता है अस्वे लां अलर पहले नाम हो ठीक है अब एकज्बिन स्टम्न में कजतना होते हैं अब 80 को डिवाइट कर सकते हो हैड़ वाले रिजन में 29 जा ही बाले रिंडिंट वन होती है वर्टी ऑले तमिल May 26 होती है 26 रिफ्ष और स्टर्णम मिलाकर करे वह 24 प्लस एग 25 जो तो टोल वो नागी काउंट कर लो प्लस वन प्लस वन सब्सक्राइब किसको जोड़ दिया योड पहले नहीं थी है अब पैंसी आटी बोलती है हाइओड और इंक्लूदेट इन स्कल्प क्रेणिय में कितने वोन होते हैं आठ फेशल कितने होते हैं 14 हाइओड हाइओड बोन में कितनी होगी एक टोटल काउंट कर लो 22 प्लस बन हो जाएंगे यह रॉसिकल कितने होते हैं 3 प्लस 3 टोटल सिक्स यह उसिकल हो गए अब सारी हैं जोड़ लो इसकल में पूछे का 22 प्लस 123 आठ चौदा एक काउंट कर लो हैड वाली दिन वर्टिल को लूम 26 26 को कैसे जाद रखोगे ऐसे हैं C7 शर्वाइकल में साथ हड़ी आँ होती है कर फिरेसिक में 12 होती है लंबर पांच होती है सेक्रम पांच के फ्यूज होने से एक हड़ी होती है तोटल 26 वर्टिल कोलंब होते हैं यह सारी हड़ी आपके सामने आ गई यह आपको याद रखना है पूरा का पूरा है कम्प्लीट फिर से बोल रहा हूं यह एक्जियल सिस्टम असी हड़्डियां एटी हो गए एटी में करेनियम के अंदर कितनी हो गई आठ फेशिल कितनी हो गई चौदा हायोड सिंग टीक है तीन यह और तोटल लोगे टॉंटीनाइन वोन टॉटल टॉंटीन वोन यहां पर टीक है वर्टीवल कोलम की बात करते हैं 26 इस टरना में को गया बारह और बारह रिप्स चौबिस टोटल एटी बोन हो गए अपर गडिल में दो लूए अपर गडिल में चार दो और टोटल 2 sean 30 थर्टी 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 1 26 ठोटल दौसटे ढटिया होकि है कि अब बताओ याद हुए नहीं वही और यह भी याद रखना है कि सर यह तो गई नाम भी बताता रहा हूं यह होगी हमारी हुमरस यह रेडियस नीचे वाली अलना कारपल कितने होते हैं आठ मैंटा कारपल फैलिंजी 14 ऐसी थाइबोन होती है थाइबोन थाइबोन इसको बोलते हैं क्या फीमर फीमर एक होती है फिर आगे पटेला बोन फिर जो फिट वाल में किक लगाते हैं आगे वाली होती है तीबिया पीछे वाली होती है फीबूला फिर यहां कारपल थे तो नीचे टार्सल होंगे पर एक कम होगा तो की पटेला बढ़गी ना एक कम होगा साथ पिर मैटा टार्सल और फैलिंजी कंप immovable joint कैसे joint immovable joint जो मूव नहीं करते फाइब्रस जॉइंट डियू टू डिपोजिश्य ऑफ कोलीजन फाइबर जैसे हमारे सुचर्स हमारे स्कल्ड बंज होते हैं और के बीच में कर रहे हैं कौन सी काटिलेज यहां पर फाइब्रस काटिलेज स्ट्रॉंगे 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 स्ट अब हम बात करते हैं मुवविल जॉइंट साइनोवियल जॉइंट मुविल जॉइंट कोशन जॉइंट से मिल जाएगा तो मुविल जॉइंट में बॉल आपके बाउलन इन जोएंट के लिए वल्कुल ऐसे ही किसे हिप जाइंट भी बाउलन तो बाउलन सोकेट जाइंट थो है इस वेश्ड़ेंट और जोएंट अब आजब कॉन डायलोड जोएंट कॉन डायलोड इसकल गुम रही है ना ют atlas के उपर इसकल और एट्बस की बीच में अपर कोंडाल ज्ञेंट है को यह पीछ दूख में यहांपर है नियुज यहां पर कारपल कर्फल में कर। में पर ना कॉंडाइलॉिट जॉईंट बिट्विन इसकल एन एटलस मेटकरपल एन फैलिंजी कॉंडाइलोड जॉइंट हिंज हिंज मतलब कप जा एक ड्रक्शन मुवमेंट और दुसरे रंच लग गया मुवमेंट लग गया तो एल्बो और नी जॉइंट एल्बो नी एंकल ठीक है एंकल नी एल्बो और बिट्व सब्सक्राइब हो जॉइंट हो गया कि शैटल एक एक्जम्पल है शेटल कार्पल एन मैंटा कर्फ़ ऌफ थंप कारपल एंटा कंटाता अटार व्ल फिंगर लगई वे कारपल मेंटा थांटंब लगया इंटा करने वाले ज्याइंट होते हैं तो रिस्ट और एंकल ग्लाइ यह रेडियस्स तो पिल्लना की उपर के यहां पर यहां पर में ठाव मेर तुम देख रहा ना यहां पर फाइबोट जॉइन्ट है यहां नहीं में यहां पर फाइबोड जॉइन्ट न कम या जुए definite के फिर सेनों यह समझे मेरी बात मैं पूरे यह सचर्स हो गए K कि मुह कर रहा है का कॉन्डालेलोड जॉइंट सिंट सिंट दॉ फाईवोड जॉइंट ठीक थी व कॉल के बीच में कॉनसे जॉइंट आ गया है घ्यार आसी आप समझना है बॉलेंच एऄ जोइन्ट जोएन्ट को आप समस्कली जोएन्ट हिंज जो ओधे यहां पर पॉर्ड जोईन्ट है ग्लाइद इंग जोईन्ट इन कि श्यडल जोईंट जोएन्ट हिंजजुए इस यह नीचे 20 में ते सारे एक और ज्यक्ट و को कि जोइन कंप्लीट है समझ में आया तो बताओ नहीं आया तो सारे जोइन कंप्लिट कर दिए यहां आकर कर के सिस्टम फैनेश डिसॉडर में और फो जैस्टु आन्पो इतिस्त मतलब इंफलामेशं हो तो नुए का मतलब हो ना बोन को खाना चालू बढ़ देता है भूर मों पर टूट पड़ते है ऑस्टियोकरacakt भूक्रंट तरहें को collaborեसे ठिके फीमेल नहीं स्विधा mayo नहीं सपैस्प्रम अगर नहीं अगर गौट की बात करता हूं की बात करता हूं तो ओत किसमें ध्यान अखना है आपको तो अगर गाउट की किसमें बात करते हैं तो मैंने एक बात बहुत है अगर यूरिक एसेट क्रिस्टल यूरिक एसेट क्रिस्टल जॉइंट के बीच में आ जाएंगे तो इंफ्लामेशन हो जाएगा इसको गाउटी अर्थराइटिस बोलते हैं तब यूरिक एसेट क्रिस्टल की बात करते हैं तो ज्यादा हो गया पानी कम पिया तो उससे प्रॉब्लम आगी क्या प्रॉब्लम आने वाली इससे इससे गाउटी अर्थराइटिस होने की प्रॉबैबिलेटी बढ़ जाएगी क्लियर है टीनों डिसोडर के लिए रहे हैं एक दों ब्रेन में सैट होने चीए खाता हम सई चल चाला है सब कुछ पानी प्लिए सथ प्र देखो बच्चो आपको जी जान लगा के सारी बाते करनी है खुब पढ़ाई करनी है खुब पढ़ाई करनी है सर नौन इस्टॉप ले रहे ना पूरा नौन इस्टॉप चलेगा ब्रेक आएगा ही नहीं जलोजी जलोजी के बाद बाटनी चालू हो जाएगी बाटनी के ब फिर बॉटनी चालू हो जाएगी नौन स्टॉप चलेगा बिल्कुल भी जड़ा सा भी ब्रेक नहीं आने देंगे मगर यह ध्यान लखना इस महनत को आपको भी आंगे बढ़ाना है आपको भी इसी तरह का डेडिकेशन दिखाना इसी तरह की महनत दिखानी है इसी तरह के सब बिटा अभी आ रहा हूं है टेंशन नहीं कोई जाना नहीं भाई कोई ब्रेक नहीं है दो बजे स्टाट ओगी बॉटनी की दुआधर क्लास और सुनो यह सारे की सारे जितने हो ना कल दिख जाना यह रेस्ट नहीं करने लगना कि वायो पढ़ दिया सर हमारा तो अब 360 का का बाई 720 का काम करना है कल देख लेन भी वी बता रहों जरू कि रहा हूं लाइन करा लिए को खिसका यह सब करा देंगे हम दोनों लोग सब कराइंगे और और क्या होता है कि बहुत हवा हवा हुआ पने से कुछ होगा नहीं से तो फटाफ़ कोश्टन्स पर आते हैं फटावर थे ठीक है फिकली रिसपांस देना ठीक है क्विकली रिस्पांस देना इन और निक और निक दोनों सरा आपसे और निक और निक दोनों आपकी लाइन टू लाइन हो जाएंगी ठीक है और फिजिकल लगेगा ख़रनाग वाला ठीक है तो कंटिन्यू करते हैं कोशन नमर वन आपके सामने अमीवाडल मूवमेंट इन मैक्रोफेज और डवलीवी सी आर एफेक्टिड बाय अमीवाडल मूव सुड़ो पोडिया क्योंकि सुड़ो पोडिया अमीवाडल मूवमेंट के लिए रिस्पॉंसिबल होते हैं ओके बैतरीन सुपर सुपर वेटा आगे नेक्स्ट कॉशन है हाव मैनी ओधा फॉलिंग फीचर ब्लांग टू स्केलेटल मसल्स बैस कटल मसल्स ट्राइप मसल्स ह है वॉलींटरी नाइचर के होते हैं वॉल की नेचर वॉलाइंटरी नेचर अपनी इच्छाप है काम करते हैं नौट अंडर आगे चलो which one of the following is correct regarding to troponin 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 tpt tpc tpi याद आगया troponin produce sliding moment of microdubules no contain globular head troponin globular head नहीं होता bind to calcium and produce skeletal muscles relaxation relaxation नहीं रिलाक्षेशन नहीं होता contraction होता है cover the active side और विल्कुल साइड यह troponin क्या होते हैं जैसे मानों यह एक्टिन था यह एक्टिन का active side था यह यादो आपको actin actin से कौन जोड़ा हुआ था एक्टिन से जोड़ा हुआ था ट्रोपो मायोसिन और ट्रोपो मायोसिन से कौन जोड़ा था ट्रोपोन की तीन यूट नहीं बतायती थी मैंने ठीक है कि टीपी सी याद आगया हो और टीपी आई टीपी आई एक्टिन की active side को बाइंड करके रखता है ठीक है तो कवर था active side of actin याद आगया होगा यह था टीपी टीपी आई है आगे अच्छा लिखते दूँ कौन सा था फूर्थ ऑप्शन मुसल्स contraction is initiated by the signal send by मुसल्स contraction is initiated by the signal send by कौन से सिगनल स्टार्ट होते हैं central nervous system first option next which one yield ATP required for muscles contraction कौन देता है ATP याद हो creatinine phosphate क्रिटे 9 नहीं क्रिटेन फॉस्पेट ज्यानक ना सेकिंड यह एक्सराइज करते हो तो यह समझे एटीपी प्रोवाइडर इसको प्रोवाइड कराता है मैं जिम में भी लोग ऐसे पाउडर लेते हैं जिसके नदर क्रिटेन phosphate होता है तो उसको लेने सब्सक्राइब कुछ पल के लिए सब्सक्राइब को बढ़ाने के लिए विच एलिमेंट और इन्वाल्विन मसल्स कॉंट्रेक्शन कैल्शियम आइन मैंगनीशियम एडीप कैल्शियम मैं लगा दो ही दिए रखे ना कि नंबर ऑप बोन in क्रेनियम फेस हायोड मिडल यूर आ रिस्पेक्ट्वली क्रेनियम में 8 होती हैं फेशेल में 14 होती हैं हायोड एक होती है मिडल यूर के अंदर तीन वन होती हैं आइन अझ चौदा एक यंद टीन 8 14 13 13 मिल गया the space of the bone present at the base of buccal cavities shape sorry shape of the bone by joe buccal cavity के नीचे बन होती है एक बन होती है यूशेप हायोड बोन यूशेप हायोड बोन second option the shape of the bone अच्छा है डबल को गया कोई नी कोई नी कोई नी अच्छेप होगा है यहां पर आश एस होगा ठीक है कोई नी इसमें second option आजाएगा कि यह प्रेंटी मिश्टेक होई जाती है नमबर ओव वर्टीवरे इन हीमन स्केलेटन एज हीमन स्केलेटन में वर्टीवरे 26 अभी बताया था मैंने जितना करा दी यह सारे question solve हो जाएंगे यह पक्की बात है इस्टेटमेंट दे को थाइ मसल्स थाइ मसल्स थाइ मसल्स कैन गेट टाइड बट नोट दा मसल्स और वेंट्रिकल ओफ हर्ट ठीक है क्योंकि हर्ट के मसल्स होते हैं ठीक है काडिक मसल्स में फटी कंडिशन नहीं आती थाइ मसल्स में आ जाएगी आप समद रहे ना मेरी बात हाँ क्यों स्टेट्मेंट सेक्ड मसल्स of Thigh are voluntary whereas of the heart is involuntary मसल्स कैंड यह सही है स्टेट्मेंट सेकड मिसी है पर इसका यह सही कारण नहीं इंस्टेट्मेंट दोनों सही है फास्ट में फ्सकेंड और merchant अच्छा अधर सटनी इंधी ऐख संसे निजन उता तो सेकेंड आता पर स्टेट्मेट फेसे तो फस्कुर्ट फस्ट आएगा यह और यह यह बहुत बढ़ीक कि अ first muscles cell are also called myofibril myofibril नहीं मसल सेल मसल सेल ठीक है myofibril नहीं होते हैं ठीक है आग गया जाओ मसल सेल आर वेरी ठीक ठीक नहीं होते हैं ठीक एन इलोंगेट इडिवी दलती है ठीक नहीं होते हैं होते हैं statement first and statement second are incorrect poop option था जाएका की ली टीवरे अहलुख रटे में कोल डिस्क यूंक्टेड टूदा पैल्विक गिडल इस दा आता डही भी जोल फियू خ долel मेंक भोनौन होते हैं ट्रेंगुलर सैख्रम सच्रम से ज्ड़े होते हैं सACK्रम से से को से कра लिपा उसे पहले उसे पहले टिक है सुचर्स प्रेजंट विड्विन वर्यस बोन फिसकल आर कैसे जोंट होते हैं सुचर्स फाइब जोंट इम्मुवेबल फाइबर जोंट विगले जोंट नुमthon राइब खरोई जोंट इमदेब जोंट अउनिसा चार्ण साईरान के तिक लाइबर जोंट जोंट कंदम और वर आर फ्लोंट उन विक रिर्दल यू जे जोंट अ फिमरो जोंटुच अ outright जोंट यूमरोस फैल्विक वाललें डियुट मैंदलाएग वालें सोकेट जाइंट हिंज जाइंट कहा होगा हिंज जाइंट आर सथानी। हाँ साइन्मेब जाइंट है हिंज जाइंट permit movement in one direction, yes. कभजा बोलते हैं इसको आर फॉर्म दिन नी यस नी अल्बो एंकिल की जोगे मिल लगा अल आप फॉर्ट ऑप्षिन मुझसे पहले जॉइंट फाउंट बिट्विन दा स्टर्नम एंड रिप्स इन हुबन स्टर्नम और रिप्स के भीच में एंड्यल जोएंड एंडवी जोएंड ऑ कर्टि लेजनर स्टर्फिण शॉइंड हैं लिश्यंद इर्ट वियर वी एडगे जनेर्शन वी घेली घेली तो ली यूश्यल दिस इनुटम्से लेटिशन आई वंच्ट्ट्रोफी या अगया हो तिट्यू इनुटम्स्ट्रोफी the sensation of fatigue in the muscles after prolonged strenus physical work is caused by due to deposition of lactic acid activation of lactic acid chronic chronic autoimmune disorder autoimmune disorder neuromuscular junction में autoimmune एक है मास्थी निया ग्राविस मास्थी निया ग्राविस सेकंड ऑप्शन आएगा muscular dystrophy और इन तौन में चीज़ें एक होती है बट इद ऑट आटो मियून इद दिस्वार्ड इस इन्हारेटिड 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 एक जनरेशन से दूसरी इन्हारेटि जनरेशन में ट्रांस्वर हो सकता है वो जेन्टिकल डिस्वार्डर होगा जेन्टिकल कौन सा है यहाप पर muscular dystrophy तो भाई आप चालू करेंगे brain human brain मैं लिख देता हूं मैं नर्वस सिस्टम अब चालू करेंगे नर्वस सिस्टम तो नर्वस सिस्टम के अंदर जो सबसे चीज है बच्चों के लिए वह ब्रेन और रिफ्लैक्स अक्षन स्टार्टिंग में दे रखा है नर्वस सिस्टम में स्ट्रक्चर ऑफ नियूरॉन वह टैंशन लेनी की जरूत नहीं है सेकिंड रखा है कंडेक्शन ऑफ नर्व बच्चा बहुत सिंपल है कर लेता है अब समस्य कहाती है ब्रेन और रिफ्लैक्स अक्षन में समझाने वाला उसके अंदर जो थोड़ा सब yük your screwdriver is a का भर कान दिया है है डिसल्टर अक तरफ कर दिये सारे होर्मोन और उनके function एक जगा कर दी समझना मेरी बात जिससे क्या को तुरंद मेंणर हो जाए सारे disorder एक साथ होर्मोन ओंग फंक्शनम साथ ठीक है ग्लैंट होर्मोन फंक्षन झैसाżej यहीं याद करा दो तो एक पूरा रिवीजन करा दूगा कॉक्रोष पूरा ही इंपोरे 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 इंप इतने के अंदर हमारा 11 एकदम ब्रेन परफेक्ट सेट होगा ठीक है साथ मैं होर्मून बहुत प्यारी स्ट्रेटीजी से लेकर किया हैं मैं कंपाइल करता हुआ ठीक है तो लेकि चलने वाले तो यह हमारा 11 का एंड करतेंगे 9 सवानों तक हाड़े ली ठीक है फिर बॉट्टिनी चालू करेंगे अल्टिमेट लेबल पर आज बस खाओ पियो करेंगे यह इंड आईज एर आईज में क्या रिविजन करोगे कोशन करांगो ना इसके मैं करा दूंगा इसका रिविजन करांगो टेंशन मत करो ठीक है ब्राट कास्टेटर रिविजन करांगा जो तुम कहोगे पूरा 11 कराकर कि छोड़ूंगा अभी तो मैंने उन टॉपिक को उठाय जिन पर कोशन ज्यादा आए लास्ट येर में जिन पर कोशन ज्यादा आए और जो हाइली कंफ्यूजिंग है उनको पकड़ा है ठीक है सिंगल स्वाट में यही में चीज पकड़ी आती है और कोशन प्रेक्टिस तुम कराई रहे हैं ठीक है कि अब इस्टार्ट होगा शाले 97 से स्टार्ट करतेंगे उसको कि अब बस साथ देना सारे नौ तक साले नौ सा बाटनी चालू करेंगे फिर बाटनी खतम होगी तो 11 कंप्लीट हो जाएगा फिर चालू करतेंगे ट्वेल्थ वाला आपकी वालो कंप्लीट तो आज साथ रहना है थीक है बिंदास तरीके से और साथ रहना तभी मजाएगा ठीक है लाइब में मजाएगा रिकॉर्डिट में दम नहीं किसी करने की टाइम यह तना ठीक है जो एनरजी जोश आमने सामने आ रहा है ना वो जोशी अलग है करा था इसनि है को खुरूश में बहुता आ चुको वहाइस यह खरा दूंगा एक रहां तो निर्वस करने कर रहें नर्वस स्टर्वाश से स्टाथ कर रहा हूं ठीक है कांडक्शन अब नर्व इंपल सिंपल होता है कंडक्शन अब इंपल्स में दखो योरोन के डेंड्रोन के ऊपर पढ़ा दिशन अब करने वाले यह सोडियम अंदर के potential को जो माइनस 70 था थोड़ा चेंज कर देंगे माइनस 60 पर लियाएंगे जिससे क्या होगा इससे जो एक्जॉन की उपर sodium चलनस लगे थे न वह खुल जाएंगे खुलते ही सोडियम भर भर के अंदर आएंगे जब सोडियम आएंगे जिस रीजन के अंदर वहां पर डी पोलराइशन हो जाएगा और यह डी पोलराइजेशन आगे के सोडियम के लिए थ्रिश्वोल्ड वैल्यू क्रियेट करेगा ठीक है तो जैसी एक्शन प्रेंशन जन्रेट होगा यहां पर यानि प्लस थर्टी मिली बोल्ट तुरन सोडियम चैनल बंद आगे के सोडियम चैनल ओपन तो पीछे कॉन ओपन हो जाएगा पीछे पोटेश्य प्लस थर्टी बिल्कुल सही प्लस थर्टी अब आप स्टार्ट करते हैं समझो मेरी बात समझो मेरी बात थीक है तो अब क्या होगा जब एक्शन प्रेंशल जन्रेट हो जाएगा तो यहां तुरन सोडियम चैनल बंद ओंगे प्रेंशन जनल खुल जाएंगे और आगे सोडियम微bereich राप हो अगे तो पीछ़े क्या होगा प्लेटराशन फिर आगे जब डी पोल्राशन हो जायत तो यह सोडियम चैनल फिर बंद ओंद जाएंगे ईव प्रेंशन खुल जाएंगे सेम यह मेगरेंश्यम आगे बढ़ती जाहेंगी और जीरेंडर्ट कंड़क्शन प्लस टू माइनस डिरेक्शन में होगा प्लस टू माइनस ए टू बी बी टू सी अंदर बाहर उल्टा कर दो बी टू ए सी टू भी टैरे बलकुल तो यह दिहा नक ना है आपको यह तक डाउट शाउट नहीं होना चीएह हाँ वह सिंपल है और कंड़ेक्शन ऑफ नर्मपस निउरोन के बीच में जो होता है वह सनाप्स के थो होता है सनाप्स टूटाप के होते हैं इलेक्ट्रिकल भी होते हैं इलेक्ट्रिकल सनाप्स की एक बात की जाए तो वह हमारे कार्डिक में देखने को बिलते हैं कैमिकल सनाप्स नियूरोन के बीच में देखने को मिलते हैं कैमिकल सनाप्स नियूरोन के बीच क्लेशियम हो गटेयों को कराएगा यह री नेरो ट्रांसमिटर की डोसी कराईगा है ऑ पर कर Good सेनेप्टिक क्लफ्ट में कराएगा कहां पर कराएगा सेनेप्टिक क्लफ्ट में कराएगा जैसी नियू ट्रांस्मिटर सनेप्ट में रिलीज होंगे तुरंत क्या होगा कि सोडियम चैनल से बाइंड करेंगे सोडियम चैनल खुल जाएंगे अगें दूसरे नियूरोन के अंदर डी पोलराइशन हो जाएगा इसको बोलते हैं एकसाइटेटरी पोसनेप्टिक प्रेंशियल क्लियर बिल्कुल अगर समों मालो एकितल कोलीन की जगह कोई इनीबीटर तो क्लोराइड चैनल खुलते ठीक है और क्लोरी ने अंदर चले जाते और हाइपर पोलराइशन हो जाता जिससे कंडक्शन रुक जाता क्लियर बल्कुल यहां था कोई डाउट यहां था कोई डाउट प्र पर भी मिल जाएगी और पीडियव आपको क्या नाम है उसको अप पर भी मिल जाएगी कि टेंशन मत करो ठीक है चलो आगी बढ़ते हैं तो यह वाला पार्ट क्लियर हमारा यहां तक कोई डिक्कत नहीं होनी चीए अब समझने वाला पार्ट हो ब्रेन का है तो ब्रेन कराता हूं मैं प्रेन के सारे कोशन हो जाएंगे जो कोशन आने की फर सारे पंट में ले लोंगा सबसे पहला बात ब्रेन को तीरी तीन पार्टा में डिवाइड गिया फोर ब्रेन मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन पोर-brain, mid-brain, hind-brain 4-brain का जो origin है prosencephalon से हुआ mid-brain का origin mesencephalon से and hind-brain का origin phoronencephalon, mesencephalon, phoronencephalon clear बलकुल यह ज्यान रखना है आपको number one number two prosencephalon से दो चीज़े बनती है tillencephalon, dynencephalon tillencephalon, tilla उपर dynencephalon tillencephalon से हमने 4 चीज़े बता ही थी तीलिन सिफिलों से ओल्फेक्टरी लोग बनते है तीलेटल सो छीजिशंतर पनता है तीलिन सेफिलोन से जाल्फेक्टरी लोगदेला है यह चारों कि लिए हैं टील्य सिफलोन से तो तैल के उपर नीचे थाला थाला को ऐपिथेलमस के नीचे हाइपोथेलमस यह तीनों बनते हैं डाइनसेफलों से एक तो सबसे लार्जेस पार्ट ऑब बनेंगी यहां पर होते हैं नोज में बताए भी थे मैंने और हिपोकेंपस और एक डेला दाइनसेफलों से तीम चीज़ें थैला के ऊपर थैला के नीचे तेला थैलमस एपिधालमस हाइपोथालमस फिनिश है मिड बरेन की अंतर बात की है तो मिड़ेन में सिर्ट द्याना है आपको और पुरा को ओड्री को अपर दो निचे कउप पूरा को ड्री मतलब 4 कौर्पोरा क्वाड्री जैमिना होते हैं कौर्पोरा क्वाड्री जैमिना होते हैं कि हमेट आप देखो मेरा में परपस है कि ncrt के वो हर टॉपिक को जो लास्ट फॉर इयर में यह सार जो भी करा रहा हूं फोर इयर की complete analysis बहुत मैंनेद किया इसकी ऊपर ठीक है चार सालों का जो ट्रेंड है जो में लिटेस चेंज हुआ है उसके बेस पर सारी थियोरी उसके बेस पर सारे कोश्चन ठीक है जिससे की मैंगिसमम कोश्चन और थियोरी आप टश कर जाओ जो नीट में आने वाली है यह मेरा मोटेव रहा है समझ रहे हो की चार सालों के ट्रेंड में देखो के एक कोश्चन और तक के और उसको मैं ले ली है अशेजिए उसके साब से रिफ्लेक्स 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 से कोश्चन बना था तो बहुत पूरा तरीके से पुरी क्योंगी मुझे पताया कि समय टाइम की वेल्यों क्या है आपकी ठीक है आजाओ अब बाइब बाद चलते हैं मिड़ बेरीन में कॉर्परा क्वाड्री जैमना चार लोग होते हैं तू सूपिर्य कॉली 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 फॉर विज्वल रिफ्लैक्स इन्फिर्य कॉली कॉली फॉर और अडिटेडी फ्लैक्स रिफ्लैक्स के मतलब मुव्मेंट आफ मसल फॉर विजन और मुवमेंट आफ मसल्स फॉर ऑडिटेडी सुनने के लिए ठीक है मैंने बहुत पहरा अंदेरी गलियों वाला याद हो आपको रूटिन क्लास के अंदर ठीक है तो विज्वल और और अडिटेडी रिफ्लैक्स यापको याद रखने इसको मत भूल जाना कि अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो और क्या होता है पैडल बाले अंकल कॉर्पोरा ठीक है कोडिट जमना के लाबा सेरीब्रल पडंकल सेरीब्रल पडंकल ठीक है तो यह धान रखने आपको इस अथिक बंडल आफ निउरॉन जो फोर ब्रेन को हाइंड ब्रेन से कने भी करते हैं तो तो इंफिरे कोलिकुली यह था रखना यह ठीक है पूछा हुआ कोश्चन है इनकी पूजिशन क्या होती है पूजिशन दॉर्सल होती है तो विज्वल और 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 रिफ्लेक्स में यही कुश्चन है हाइंड ब्रेन में दो पार्ट होते हैं मालिन सिफलोन माइलन सिफ्लोन से M.O. बनता हैं और मैटिंसिफ्लों पॉन्स और सैरी बैलं बनते हैं अगर मैं कि हाइनी में की बात करता हूं रोमिन से बनाता है इसके दो पार्ट होते हैं ठीक है माइलीन शीट याद रखो मायलिन शीट मतलब मैट मालिन से क्या बनेगा बनेगा और सारी बैलंड डबलं वह फिर क्वेज़ सी चीज़ें जिन से मिलकर के लिंबिक सिस्टम आपका एमोशनल ब्रेन बनता है तो लिंबिक सिस्टम इमोशनल की जभी बात आएगी तो आपको ध्यान लिए इसके अंदर है अधा ओफ हिपो हिपो की है फिर से बोच रहाएं तो हैट ऑफ हिपो हिपो की हैट हैट ऑफ हिपो लिम्बिक सिस्टम मतलब हैट ऑफ हैट ऑफ हैट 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 ऑफ हैट की हैट हैट ऑफ हैट की बात करेंगे तो हैपो कैमपस एमेग डेला थैलेमस और हैपो थैलेमस इन चारों के मिलने से आपका लिम्बिक सिस्टम बन जाता है इमोशनल ब्रेन हैट फिपो फिर से लिख दिरा हो में ट्रिक हैट ओफ एच एटी हैट अच अच एटी हैट ओफ यह एपो थैलेमस अमेग्दला थैलेमस और हिपो केंपस है टो से पो यह लिम्मिक सिस्टम बनाने की रिस्पॉंसिबल होता है यह हो गया कंप्लीट ब्रेन एकदम आपकी मुठी मे एंसी आटी चाप लेना पूरा एंसी आटी कवर करती है मैंने एंसी आटी लाइन टू लाइन डॉर्स पोजिशन मिल दिया एंसी आटी विदे रखा है और कोश्चन आया हुआ भी है अब बताओ जानता कोई डाउट यास हैट ओफ बिल्कुल सही हिपो की हैट और अगर प अनिमर टिशू होगा भाई टिश्यू में कराऊंगा पूरा टिश्यू कराऊंगा एप तिस यहाँ यहिं आद गरा दूगा ठीक है रहा ठीक है और कर दूँगा मैं था पूरा दूघीक्जे चाहरे कर दूँगा ठीक है पस्क्त पॉइंशन तोड़ा स्प्रम पर शुपर सुपर सुपर अब थोड़ा से मैं अंदर जा रहा हूं कुछ कोशन पुराने में देखे थे इसलिए मैं थोड़ा पॉर्शन अंदर एंटर कर गया पहले मैं बात करूंँ गो सेरीब्रम की मिड़ी पूरा तरही है इससे यादर नहीं पढ़ना हैं तो यहां सेरीब्रम और सेरीब्रम इन दो के बारे में पढ़ना है और एंसी आटी कि में मिली न्सी इंसी आटी बता क्या रही एँ ऐननीर्टर की मता दें निकाल निकाल ले रहाँ है एंसी आटी नेने दो मता दुमें हिंट में निकाल करके और पस के और को सब्सक्रूख करों एकनी बंडेलों है जोगी के दोनों Hemisphere को आपस में जोडता भी है और इनके बीच में Coordination भी करता है इन दोनों यह आदा Hemisphere और आदा Hemisphere इनको कनेक्ट भी करता है और इनके बीच में Coordination भी कर रहा है आप समझना मेरी सब्सक्राइब बात कॉर्पस केलोसम इस अथिक बंडल ऑफ निरॉन विश कनेक्ट एंड कोडिनेट बिडिविन बोथ हैमिस प्यार ओनली प्रेजेंट इन मैमेलियन ब्रेन हर किसी के पास नहीं होता मैं मसकंदर ही होता है बस इस्ट्रक्चर भी दिखा दिया है आगे का पा सब्सक्राइब यह नंटनल प्रेटल टेम्पॉरल और शिबिटल इन चारों के फंक्षन पता होने हैं अगर मैं फ्रेंटल पार्ट की बात करता हूं तो फ्रेंटल पार्ट एक्चल में आपके ब्रेंड का मेन पार्ट है जिसको आपको डवलब करना है मैमॉरी निकल रहा है और इससमय आपका पर पर और वह सुन रहे हो मेरी बात ठीक है आप मेरी बास सुन रहे हो तो इसको बहुंत तो यह बहुत रहा हूं तो अगर बोल रहा हूं बखवास कर रहा हूं थिक तो ब्रोकास एरिया ऐसे आप याद रहाँगा आपको यही तरीखका है भूंकत बोलना मतला मोंटर speech area फ्रदलों मोटर स्मिच एरिया ब्रोकास एरिया ऐसे बूलोगों के आप ठीक है ग्रॉकास एरिया होता सब्सक्राइब दो ग्रूपों के बीच में जीडी गुरूप डिसक्रशन चल रहा हो तो इन दौनों के यह एक्टिवेटेट रहते हैं तो इसके लावा और क्या काम करता है यह यह एरिंग और आलत्र फैक्ट्री तौनों के लिए तक हां होता है और ये पीछ्छे बाद शीडल्ड लोग उनली फॉर विजुवल एरिया जैक्परेटल लोग की बात करता हूं तोली संसरी है तच होट कोल्ड पेन तच हाट कोल्ड पें सेंसरी तच होट भी हो सकता है है तो टच होट कोल पेंट यह सब किसब क्या है सेंसरी पार्टे पराइटल फॉर सेंसरी या दो गए होंगे सारे के सारे है अब मैं ncrt की लाइन उठाता हूं यह ncrt का पूरा का पूरा मैं ऐसेरी परम उठा लिया आप सिर्इवराम के अंदर एंच्य अदे जिए फंक्शनल अएरिया होते हैं इनको न्यूक्लिए बोलते हैं समझना सबसे मैं मिलनेवाला एडिया है ये क्या करता यह पूरा management यह करता है यह थो फॉन से बड़ा है एस्ट वे इंपॉट एंड कम्यूनिकेशन और डिरेक्ट लिए वाला मैक्जिमम एरिया होते हैं नमबर वन नमबर टू ठीक है मैमोरी के लिए स्पॉंसिबल है सैंसरी और मोटर इंपूट को कि एसोशेशन बिटमिन सैंसरी इंपूट्स और कम्यूनिकेशन कराता है आपकी इंटेलिएंसी लर्निंग उन सब के बीच में यही इनवाल है ठीक है एसोशेशन एरिया इसके ल अगरशन एरिया से एसो सेट होते हैं हैह एक घम रही है तो कहीना कई मेमोरी बनी होगी तब की तो बोल रही है मुझे पता है धंडा है चौकि मेरी मेमोरी 005 मेरे इंतीन फिजों करते हैं इसके ठीक नीच भी है नीची अरा सैट खिक हैन्伊ा-टीर्ड शॉरम के मिलने से बनता है यह पूरा का पूरा क्या है वारा डाइन सेफलोन हमारे ब्रेन में कोई भी सेंसरी इंपल्स जाता है ना ऐसे जाएगा तो इसको अंदर लेना है काम थेलेमस करेगा और थेलेमस ही सेंसरी के पास बेचेगा और फाइनली जो मोटर सिंगनल जाते हैं बहार उसके सब्सक्राइब सेंसरी और मोटर सिंगनल के लिए रिले सेंटर का काम करता है थेलेमस एकड़ा आता है तो एक अब यह अभी बढ़ाने वाला हूं और हमारे जितने भी सोते हुंको कंड्रोल भी करता है यह थर्मोरेगूलेटर भी यह और फ्रस्ट सेंटर हंगर चैंठ्ब का भी काम करता है यह बहुत important पार्ट है मढ़कर समझ में आ गया होगा कि इसमें पाइवी था सेरिवलम सेम और सेरीब्रम की तरह ही होता है उसमें दो सैब्ल हैमीस्फ्यर होते कॉर्पस केलोसम की तरह बीच में बर्मिस होती है उसमें भी कोटेक्स और मेंडूला होते हैं उसकी कोटेक्स भी हाइख्ड होती है सेरी अधिक की तरं हो हमारे बाड़ी के जितने भी वॉलिंटरे एक्षन तो पार्ट है तो बड़ी के लिए समसेंबल होता है अ हमार बाड़े सब ter है रइफ्टरैक्स टोल-शोल रेफ्ट्रैक्षों क्या होते हैं जितने भी स्पॉंटेनियुस अच्छानक से होने वाले एक्षण समझ साइभात इस मेरी आस और स्थीन आपिद इनवरी एक्षन और इनवॉलंटरी हमारे हमारे वह में होते हैं ढ़्य को किसे कर सकते हो किसके बेश पर सर्फ्तन को क्लासिटाइब कर सकते हो होनन दा बेसिस ओफ औन दा बैसिस ऑफ कन्ट्रोलुं औरगन जैसे जैसे कों चैना को राएं जैसे के अगर मैं बात करूं ग्रीशं करना संकू कर रहा है। तो अंगर सम्सक्रेंट स्थदू रिफ्लुंक जैसे اس सलाइवेशन दूरिंध थॉट यारे द्यान में आ रहा है कास गोलकपपे मिल रहे होते बड़े बड़े गोलकपपे ठीक है जिसके पानी भरा हुआ है चटनी पड़ी हुए तीकी वाली ठीक है बस खिलाते जा रहो खाते जाने खटे मीठे समझ रहो तीक और गोलकपपे खा क्रेनियम समझ रहो थॉट्स या आपने खाने को देखा दूर से गोलकपपे खाते हो लोग देखे सलाइवाना चालू हो गई क्रेनियल रिफ्लेक्स किसी ने पिंच बोई जटके से हाथ पीछे किया समझ रहो इसा स्पाइनल रिफ्लेक्स विड्रोल बोडी पार्ट डूर इस ने चुआ पार्ट आपने पीछे किया यह सारे सारे स्पाइनल रिफ्लेक्स होते हैं जो ब्रेन से कंट्रोल नहीं होते हैं जितने भी जर्क रिफ्लेक्स होते हैं या वाडी विड्रॉल रिफ्लेक्स होते हैं किसी ने चुआ काटा आपने पीछे किया यह सारे सारे यह चुन और न करते हैं डिटान होते हैं तो यह हो गई भाखन द्या ना दूसरा एक्सेड इया सब्सक्र जैसे यह यह कहूं यह डवलब किया है उसने experience से समझ रहे हो लर्निंग लर्निंग के बेस्ट पर experience के बेस्ट पर डवलब किया है इस अधिशनल रिफ्लैक्स डवलब किये टेस्ट खाने के संग तो सलाइवशन हो गई ना हिककापिंग स्नेजिंग और नेचुरल कंडिशनल जैसे पैबलो एक्सपेरिमेंट था घंटी वजा के कुट्ट्य को खाना देता था वो याद आया हो आपको ठीक है पैबलो एक्सपेरिमेंट याद आया तो इस टाइप के पैबलो एक्सपेरिमेंट टाइपिंग स्विमिंग एट सेक्टर आती है ना ठेक है तो कंडिशनल रिफ्लैक्स को डवल ये समझना और रिफ्लैक्स आर्क की यह ऑती है आर्क मतलब इत पाथ रास्ता वो रास्ता जिससे रेफ्लैक्स अक्षन गुजरता है उसको रिफ्लै रास्ता जिससे रिफ्लेक्स अक्षन गुजरता है उसको रिफ्लेक्स आर्क बोलते हैं जैसे रिसेटर को टच्क आपनें रिसेटर से sensory neuron cns के पास motor neuron effector तो यह reflex arc है फिर रिसेप्टर को यहां गिया दूसरा motor neuron दूसरी जगह गया जिर रिफ्लेक्स आर्क है समझ रहे हो तो रिफ्लेक्स आर्क क्या मतलब है इस पाथ विस फॉलॉड वाई इंपल्स डूरिंग रिफ्लेक्स एक्शन रिसेप्टर सेंस्टरी cns motor effector यह द्यान रखना है आपको तो रिफ्लेक्स आर्क भी दो टाइप की हो सकती है अच्छा पहले समझानी कुशिश किए ncrt का डाइग्राम है यहां थोड़ा बजाया sensory signal सीदे cns के पास आते हैं और कहीं-कही sensory neuron motor से डिरेक्ली जुड़े हुए है यह मसलस के पास गया effector के पास पर कहीं-कही sensory inter neuron की help से इंटर neuron की help से motor से जुड़े हुए है समझ रहे हो अगर inter neuron आ रहा है तो एक से ज़्यादा से नेपस बनते हैं वह polysynetric reflex आर्क होते हैं जिनमें एक ही सेनेपस बनता है वह monosynetric reflex आर्क होगा तो inter neuron present होगा अगर monosynetric reflex आरक है तो inter neuron नहीं होगा अगर आप रास्ते में जा रहे हो और एक से ज्यादा light पढ़ रहे हैं तो आपकी speed slow होगी अगर आप जा रहे हो और एक भी red light नहीं पढ़ रही तो आपकी speed fast होगी समझना तो जितने भी जर्क reflex होते हैं जटके लगते हैं जटके करेंट बहुत तेजी से वह monosynetric होते हैं और जितने भी विड्रॉल रिफ्लेक्स होते हैं वह polysynaptic होते हैं यह जहां रखना है आपको ठीक है इसमें पूछिए नंबर ओफ रिफ्लेक्स आर्क कितने हैं इसके अंदर तो आप बलो कि जितने जितनी मंजिल उतने रास्ते तो एक तो सेंसरी है पर मोटर दो हैं तो एक यह है और यह है तो रिफ्लेक्स आर्क दो होंगे जितने मोटर उतने रिफ्लेक्स आर्क जितने मोटर उतने रिफ्लेक्स आर्क जितने मोटर उतने रिफ्लेक्स आर्क तो इसके बेस पर भी आप डिवाइड करते हैं तो मोनो सनेप्टिक अगर सेंसरी और मोटर वह सब्सक्राइब गरवचा में औलगा यह एकलन करता हूं जड़ा टाइम निह लगेगा मैं अगर मैं आइस की बात करता हूं थो आइस के तीनुक्ते है आउटर, मिडल, इनर जो आउटर लेयर है उसको स्क्लेरा बोलते हैं जो आगे जाकर के कॉर्णिया में मोडिफाई हो जाती है बीच वाली लेयर को कॉरॉइड बोलते हैं और सबसे अंदर की लेयर होती है उसको रेटीना बोलते हैं इसक्लेरा टोटली एवैस्कुलर होती है कोराइड पिग्मेंटिड लेयर होती है और सबसे अंदर की लेयर फोटो सेंसरी होती है जो रॉड और कौन के मिलने से बनती है इसमें आउटर लेयर यानि कॉर्णिया और लैंस यह यह एवैस्कुलर होते हैं लैंस और कॉर्णिया के बीच के स्पेस को अच्वास चैम्बर बोलते हैं यह एक्वास यूमर होता है और लैंस और रेटीना के बीच के स्पेस को विट्रस चैम्बर जिसमें विट्रस यूमर एक जैल होता है जो आई के शेप को मैंटेन रखता है अगर मैं बात करूँ जो मिडल लेयर है वह pigmented होती है जो पीछे तो फिन होती चुछरी तर आगे one third पार्ट ठिक होता है जो सिलीरी बॉड़ी सिलीरी बॉड़ी और आईरिस में modified होता है यह जो सिलीरी बॉड़ी आयरिस पीछे का qori यह तीनों pigmented होते से इस नाइन लाट रहा अलग सटर्ट ब सूर्ट अगर सानशनदिवाले पार्ट की बात करता रिटिना की बात करता हो तो एक टीक पीछे यालो स्पाट बोलते हैं यलो स्वास एंसिया एक यलो स्पाट यकों स्पाड ओसके धया यलो spot में rod and cones दोनों होते हैं पर सेंटर में पिट होती है ग्रूप इसको फोबिया centralis बोलते हैं जिसमें only और only cones होते हैं rod नहीं होती यानि इसकी visual equity resolution power सबसे ज़्यादा होती है फोबिया centralis की क्लियर बिल्कुल जब जो blind spot होता है ना वहां artery vein और neurons पास हो रहे होते हैं वहां rod and cones नहीं होते हैं इसलिए इसको blind spot बोलते हैं यह NCRT का पूरा आइस का diagram complete होता है इसमें retina मैं layers पूछी जाती inner to outer तो सबसे पहले रेटिना की तीन layer होती है सबसे पहले गैंगलियोनिक cell नमबर टू गैंगलियोनिक ठीक बात जो आएगी ठीक है bipolar neuron और सब से बाहर की तरफ अंदर से बाहर चलोगे न तो फोटो sensory layer आएगी ठीक है जो rod और कोंस के मिलने से बनती है rod और कोंस के मिलने से बनती है clear बलकुल गैंगलियोनिक cell bipolar और photoreceptor cell जो photon को receive करते हैं rod and cones तीन layer होती है inner to outer clear बलकुल अगर rod and cones की बात की जाए तो rod रात में जल रही है dim light के लिए responsible होती है कौन्स bright light के लिए rod की अगर बात की जाए तो rod की presence मैं only black and white image बनती है कौन्स की अगर बात की जाए तो कौन्स की presence के अंदर ज्यान रखना है को कौन्स ठीक है आपको color vision देखने को मिलता है रौड के अंदर बात की जाए तो रौड की जो होती है ठीक है पर रौड की रिजीलूशन पावर न इस न तरह होती है को न स्थे हैं हाइट में एक्टिव होती है पर रीजीलूशन पावर तगड़ी होती है रोड में rhod friction pigment होता है कॉंज में ॉइट transition pigment होता है है तो आपसिन प्रोटीन मिलने से बनता है और रेटिनलra intersection deployment की बात की जाय तो अ में एंजगर की जाय तो ध्यान रखना इस यह प्रोटीन होते हैं तो तीन कॉंबिनेशन बनते हैं इनके रंगीन दुनिया दिखाने के लिए स्ट्रेक्टर क्लियर कर दिया अब विजन की बात आती है जब लाइट जैसे इसको टॉपिक विजन ले लो ठीक है जब राय लाइट आपके रोड पर पढ़ती है तो रॉडॉपसिन पिग्मेंट जिसमें रेटिनल और उपसिन प्रोटीन होते हैं अलग अलग हो जाते हैं कि बाइपूलर बाइपूलर से गैंगलोनिक सेल और ब्रेन के अंदर और जब ब्राइट लाइट डालोगें की उपर तो हाइपर पोलराशन हो जाएगा और बापस मिल जाएंगे इसका मेकैनिजम विजन हो गया ऐसे यह की अगर बात की जाए तो यह के दो पार्ट होते हैं यह होते हैं हमारे स्टाट्व अकोस्टिक और चल्के सर्फ से लिए से ब्लstar अगरेंसे कमुम्सतिक मदलब स्वर्य बैलेंसिंग मतलब सुन्ना जो काम करते है क्या इसके अधर आप पुला होता है जिसमं क्रिस्टा हैं के लिए और नीचे कोक्लिया लगाओ उता है साथ होती हैं क्याँ से निचे में कार टाम होती है औो विंडव विन्डो होती हैं अदर साउंड वेप ठीक है और यह साउंड वेप सीधे पेरी लिंफ से होते हुए होते हुए होते हुए नीचे आते हैं और बेसरल मेंब्रेन में बाइब्रेशन क्रेड करते हैं जिससे जो और विंडू से जुड़ी होती है मैलस टिम्पेनम से जुड़ी होती है राउंड विंडू अगर बहुत ज़्यादा बाइब्रेशन कुछ अलग टाइप की होते हैं तो राउंड विंडू से बाहर आ जाते हैं यह पर एफेक्ट नहीं पढ़ता इसलिए राउंड विंडू होती है ठीक है अगर मैं यह की बात करूं तो इंटर्न एक हीर का 2 पार्ट हो गएंड के एंडू कोखें होग ब्աूंका इंग उस्पारेट जो स्टैटिक अग्लिबरियम और लीनियर एं एसेलारेशन का काम करते का लिये हैं ऐं और रोग यह चल रहे हो तो आपको बैलेंसिंग कराने के लिए रिस्पॉंसिवल है तो पहली सेमी स्ट्रकूल है यह इनकी सीरीज होती है फिनिश कंप्लीट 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 हो गया गाशन कर दिये पूरा रिबीजन करा दिया पूरा अगर नोट्स उठाके देखो बात नहीं कर रहा हूं, efferent signal लाते हैं, CNS के पास, efferent ले करके जाते हैं, तो आप receptor to CNS वोलोगे, receptor to CNS, first, sorry, second, junction of the action potential at the nodes of ranvir is known as, saltatory conduction, jumping, jumping, saltatory conduction, jumping करता हूँ, saltatory conduction, release of chemical messenger from synaptic vesicles is triggered by calcium ion, calcium ion ही तो एक्जो साथ से सकराते हैं, निरो ट्रांस्मिटर की, and extremely rapid change in membrane potential from negative to positive, then back to negative again, is best, क्या वो लेंगे इसको, an action position, fourth option आजाएगा, during conduction of nerve impulse, when stimulus is applied, during conduction of nerve impulse, when stimulus is applied, sodium channels open हो जाएगे, sodium move outward, sodium move into exoplast, in a nerve sodium pump is blocked, sodium pump काम करना बंद कर दिया, which of the falling, जब sodium, sodium pump करता क्या है, अंदर से, 3 sodium को बाहर बेजता है, बाहर से, दो पतेशियमा इनको अंदर बेजता है, अगर ब्लॉक हो जाएगा, तो अंदर sodium बढ़ जाएगे, भाहर potassium बढ़ जाएगे, टिक है, तो sodium outside the nerve will increase, no, sodium inside the nerve will increase, third option आजाएगा, in resting condition, the concentration gradient is maintained by, in resting condition, concentration gradient is maintained by, sodium potassium pump, active transport of ions, utilization of ATP energy, na sodium potassium pump, resting condition में, ठीक है, gradient maintain करने के लिए, sodium potassium pump responsible होता है, active transport of ions, हाँ, एक्टिव ट्रांस्पोर्ट आई नहीं है, ठीक है, जिसमें ATP, हाँ, all of the ions लगा दो, fourth option आजाएगा, एक ही बात है, sodium potassium pump बोलो, जो active transport ions का करारा है, जिसमें energy utilize हो रही है, नहीं all of the ions, neurons, protect and support the neuroglia cell, support the neuroglia cell नहीं होता, neuroglia cell support the neurons, wrong, neuroglia cell make up, 90%, 90% नहीं है, more than 50%, दो नहीं रहुंग है, उस्थे पहले लगाँ भाई, मुझसे पहले, मुझसे पहले, fast, मुझसे पहले, fast और मुझसे पहले, दोना बाद धाना, a typical value of resting membrane potential, resting membrane potential, minus 70 millivolt, resting membrane potential, मुझसे पहले, seri bellum is concerned with seri bellum, bellum coordination of muscles movement, first option, cavity in spinal cord is called, spinal cord के अंदर cavity होती है, neuro seal बोलते हैं, मैंटा सको neuro seal, fourth option, association area, association area, association area, sensory in function motor, neither clearly sensory nor motor, anxiety लाने ध्यान रखना, cord option, hearing is controlled by, hearing is controlled by, hearing सुनने कि ली, temporal lobe, temporal lobe, tympanence याद रखना, which part of the brain is responsible for, thermoregulation, यह कई बार रिपीट हुआ, thermoregulation की उपर, hypothalemus, जड़ा बताओ, following option, correctly, पूछा है नो ने, ठीक है, अज़ो, A, richness membrane, A, richness membrane, नहीं है, B, richness membrane है, A, scale media, हाँ, A, scale media है, समाता मेरी बात, यह तो होती है, richness membrane, यह होती है, basilar membrane, और उपर होती है, tectoral membrane, यह scala media होता है, यह scala, इस scala vestibula है, scala media, scala timpana है, नीच वाला scala timpana है, लिखा हुआ भी scala timpana है, तो scala vestibula है, यह organ of corti होते हैं, जो basilar membrane पर लगई होते हैं, यह neurons होते हैं, चलो, scala vestibula है, दे रखा है, tectoral membrane, ठीक है, second option आ जाएगा, root of reflex arc, reflex arc, पहले receptor से चालो होगी, effector नी, receptor, sensory fiber, gray matter में जाएगी, फिर motor fiber, फिर effector, receptor, sensory fiber, gray matter, motor fiber and effector, यह आ गया, third one option, absolutely right, receptor, sensory fiber, gray matter, motor fiber and effector, बुल कुछ लेएगी, ciliary body, itself, continue, forward to form a pigmented, and opaque structure, इसको आइरिस बोलते हैं, उस ciliary body के modification सी दुबन थी, pigmented layer, the order of three layer of cells, in retina of human eyes, बताया तना अभी मैंने, पहले आएंगे, ganglionic cell, फिर आएंगे bipolar, और फिर आएंगे, photoreceptor, ganglionic, bipolar, photoreceptor, third वाल option आएगा, अभी बताया तना, अभी मैंने, ज़स्टाप को, the space present in cochlea is called, cochlea, the space present within cochlea, is called the, इसके बेस्टी बोलाएं, इसके लाटेंपना, इसके लाटेंपना, इसके लाटेंपना, मीडिया, इसके लाटेंपना, मीडिया होगा, कोपना के अंदर का, इसके लाटेंपना, निरोगलियल सेल, प्रोटेक्ट दा सब, अच्छा, इसके लाटेंपना, अच्छा, निरोगलियल सेल, प्रोटेक्ट एंड, सपोर्ड दा निरोन्स, हाँ सही है, protect and support the neuron when neurons is when neurons is suitable stimulus and electrical distribution sorry disturbance is generated which travel along its cytoplasm no exoplasm treatment first is correct but second is incorrect जीक्त सपट लाइब फार्टम एक्जुप्लाजम नर्व को धर रिंग कोचलिय कोचलिय कोणी ऑदरी हिर नौ नर्व इंपल्स for hearing originate in the ear drum में इंपल्स ने नहीं होते ओडरी नर्व होगी कोख्लिया ओडरी नर्व which of the falling ossicles is adhered to tympanic membrane of middle ear tympanic membrane of middle ear malice tympanic membrane से को जोड़ेगा malice और oval window से कौन जोड़ेगा stapes ठीक है oval window से stapes match rod and cones photoreceptor cells absence of photoreceptor cells blind spot phobia centralis cone are densely packed phobia centralis iris visible color portion match कर लेना chemical coordination and integration अब चालू करते हैं human physio का last chapter chemical coordination integration इसमें मैंने ट्रिकली काम किया है क्या काम किया है होर्मोन मुझा ट्रिकली पूरे चाप्टर एक साथ रिवाइज हो जाएगा ठीक है ठीक है ठीक है इस पर होर्मोन उनके मुलाब किस ग्लैंट से कौन से होर्मोन निकलते हैं उनको compile कर दिया है और डिसॉर्टर जो रखें उनको अंबाल कर दिया है वह इमेंट पूछे जाते हैं ठीक है चलो एक मिनिट पस एक मिनिट खत्म करते हैं चैप्टर को बस सादे नौपर एंड हो जाएगा कि अ कि अ कि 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 अ कि कि अ करने स्टार्ट सुपर यार यह एनर्जी तुमारी काम आ जाती है कोई नहीं बहुत बढ़िया सुपर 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 अब यह एनर्जी चाहिए हो जाया काम और रही कहते कहते हैं और गई थोड़ी रही अब रही किनारे आए ठीक है जानी जब लास्ट टाइम आता है तो इसने में धहरी नहीं खोना चाहिए हमारा जोश और बढ़ जाना चाहिए ठीक है तो यह नीट का भी लास्टाइम आ गया है ठीक है आप तो जोंग डालो पूरी जान ठीक है तो चैमिकल कॉडिनेशन एंड इंडिग्रेशन ट्रिकली करना थोड़ा सा ठीक है इसमें कुछ चीज़ है समझाओंगा मैं सबसे पहले मैंने आपको केमिकल कॉडिनेशन और डिक्रेशन में हाइपोथलमस पिटी उट्री कर आए ता यादो पिटी उट्री मास्टर क्लेंड है उसको कंट्रोल करने के लिए हाइपोथलमस इस पिटी उट्री को कंट्रोल करता है और इनिबाटिंग होर्मस के था हाइप миध हैं आप हैंगाँ है मिन हाइप हेद गूल जाओ पिटी उट्री के दो लोब होते यदॉल से और पाइस, TUMIDK हर्मोन निकलते हैं, PTAOKIA कीEN-TRE-EA-Lope से GONNALYODROPHIN, जैनि LH और FSH निकलते हैं, PTAOKIA की EN-TRE-EA-Lope से EDINOCOTYCO-TROPHIC हर्मोन निकलते हैं और PROLACTIN हर्मोन निकलता है, यह सारे हर्मोन आपको याद होने चीहें, PTAOKIA की EN-TRE-EA-Lope में सारे होर्मोन बनते भी हैं और रिलीज भी होते हैं formation and secretion दोनों होता है formation and secretion समझना formation and secretion formation and secretion यहां only and only release हो रहे है formation hypothalemus में होगा समझना मेरी बाद सारे होर्मोन अब इनके अब ग्रोथ होर्मोन है अब ग्रोथ होर्मोन क्या काम करता है मैं बोलता है जारा हूँ ग्रोथ होर्मोन ग्रोथ regulating factor के secretion को induce करता है जो cartilage, bone, body tissue की growth को control करते हैं साथ-साथ में growth होर्मोन blood glucose label को भी maintain करते हैं और fat protein carbohydrate के metabolism वो control करते हैं thyroid stimulating hormone, thyroid को stimulate करते हैं thyroxine के secretion के लिए LH, luteinizing hormone जो male के अंदर testis की lidic cell को induce करते हैं testosterone को release करने के लिए याद आ गया female में LH hormone evolution कराता है और corpus luteum को maintain करता है FSH की बात कर लेते हैं male में FSH nurse cell या sustenticular cell या subtly cell को induce करता है sperm maturation factor को release करने के लिए याद आ गया ठीक है इसके अलाबा इनिविन होर्मोन भी इसी से release होता है ठीक है और FSH की अगर बात की जाए तो FSH female के अंदर follicle के development को induce करता है और estrogen के secretion को induce करता है adrenocorticotrophic hormone ये adrenal cortex को induce करता है cortisol को release करने के लिए और PRL prolactin hormone prolactin hormone घ्यान अखना है आपको ये lactogenic hormone है memory gland के अंदर milk के generation के लिए responsible है ठीक है और during pregnancy ये memory gland के development को induce करता है अगर मैं हाइपोथेलमस की बात करता हूं तो hypothalamus releasing और inhibiting hormone release करता है releasing and inhibiting hormone and releasing hormone अगर मैं releasing hormone की बात करता हूं तो hypothalamus का release करता है ये release करता है growth hormone releasing hormone ये release करता है थारा इस्टुमेटिंग हर्मोन releasing hormone ये release करता है GNRH गनेट्रोफिंग releasing hormone ये release करता है CRH कॉर्टिकोट्रोफिक releasing hormone CRH ये release करता है पॉर्लेक्टिंग releasing hormone ये release करते हैं ये इन दौनों को induce करता है ये इसको induce करता है ये इसको induce करता है याद आ गया इनिवीटिंग hormone की अगर मैं बात करूँ तो एक तो आता ये इन इनिवीट करता है और दूसरा को ध्यान रहन नहीं आपर अगर dopamine करता है तो निवीटिंग और रिलीजिंग होर्मोन कहां से निकलते हैं हाइपोथलेमस से जो पिटियूट्री के इन होर्मोन को कंट्रोल करते हैं कि इन सबके फंक्शन मैंने बताया दिये इससे डिस्वाटर आपको ध्यानक ने एक तो हाइपो सीक्रेशन की वैसे पिटियूट्री डॉफिजम हो जाएगा अगर ग्रोथ होर्मोन का सीक्रेशन बच्चों में कम हो जाए तो बच्चे डॉफ के डॉफ रह जाते हैं इसको पिटियूट्री डॉफिजम बोलते हैं पिटियूट्री डॉफिजम में बच्चे फिजिकली डॉफ होते हैं पर और सेक्चुली नॉर्मल होते हैं अगर ग्रोथ ओर्मन का सिक्रेशन बढ़ जाए है बच्पन में तो एकदम हाइट अनक्ट्रोल जाती है इसको गाइगेंटिस दम बोलते हैं और अगर एडल्ट के अंदर है यह जाती है यह बाहर निकल जाता है यह तीन डिसोर्टर आपको में बैसोप्रेशन और ऑक्सिटोशन बैसोप्रेशन की बात करते हैं तो मैं पूरा डिटेल एक्स्क्रीटर सिस्टम में बता चुक्त हूं एडियस के बारे में ठीक है बस ध्यान यहां रखना है कि एडियस का अगर हाइपो सीक्रेशन हो जाए तो यूरिन डाइल्यूट ह करते है सको डाइबिटिस इन से पैदर मिलाइट स्थ नहीं बहुते हैं और और पूरा पास कम्प्लीट करती है कुछ भी दहीं छोड़ा है आप देख लो अगो हो नोट स्ट participants में भी आ जाएंगे low sound sir, low sound कैसे हो जाएगी low sound, low sound तर ये chapter कितरे marks का है अरे एक chapter नहीं, यहाँ human phygeo का हर chapter 2-3 question का weight is रखता है हर chapter, ठीक है, मैं पूरा 11 करा रहा हूँ खाली एक chapter नहीं करा रहा हूँ, अभी पूरा 11 करा रहा हूँ फिर बॉटनी पूरी लेविंद की होगी फिर मैं 12 कराऊंगा चाहें रात के दो बज़े थीन बज़े ठीक है समझके ना मेरी बात पूरी बायो खतम कराकर के ही चीजें बंदोगी यह पूरा सेशन कंप्लीट बायो के एंड के बाद बंदोगा एनरजी चाहिए इसके लिए तगड़ी वाली ठीक है विल्कुल पूरा एंड होगा सेशन यह ठीक है आगे अब सारी ग्लैंड को मैंने एक साथ कंपाइल किया है जो आपको करना था आपका काम को करकिया है मैंने सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं पी की स्लीव वॉक साइकल को मेंटिन करता है याद आया हो स्लीव वॉक साइकल बायलोजिकल क्लॉक ठीक है आपकी डायूरनल साइकल को मेंटिन करता है आपकी सरकेडियन साइकल को कंट्रोल करता है उसको मिलेटोनिन होर्मोन बोलते हैं क्लियर है विल्कुल यह आद रखना है थाइरोइड की बात करता हूं तो थाइरोड से दो हर्मोन निकलते हैं एक तो थाइरोक्सिन निकलता है और पैरा फॉलीकुलर से थाइरोकेल्सी टोनिन निकलता है कि समझना मेरी बात थाइरोकेल्सी टोनिन ब्लड कैल्शियम लेविल को कम करने का काम करता है है समझ स्वारी जबकि थाइरोक्सिन और्मुनtx ऊर्मूनिंब्ल काम करटा है ति 3 याद आगे आगा यह पूल करने का काम करता फंक्षिन बता päत की जाए यह यह कि न हाइपो करता है या एक्ट्रा कैसियम को बोन के मैक्रिक से जोड़ के काम करता है जब कि अगर पेरत होर्मन की बात करता हूं यह हाइपर कैसिमिक होर्मन है अगर थायरोक्सिन का लेबिल कम हो जाए थायरोक्सिन का लेबिल कम हो जाए थायरोक्सिन बात करता हूं तो हाइपो सिक्रेशन की वेister से सिंपल ग्वैटर हो जाता है तो अगर थाइरोक्षिन का लेविल कम हो जाए तो ग्लैंड अपना साइज बढ़ाती है इसको सिंपल ग्वैटर बोलते हैं अगर मदर प्रिगनेंट है यूटरस में बेबी है और हैपो सिक्रेशन हो जाए तो बेबी एड़ल्ट के अंदर हैपो सिक्रेशन हो जाए तो इर्रेगुलर मेंसुरल साइकल हो जाती है सारे फंक्षन कवर कर दिया है डिके मैंने अगर इसका सिक्रेशन बढ़ जाए तो एक्जॉप्थायल में गॉयटर हो जाता है जिसको हम ग्रेव डिसीज भी बोलते हैं एक्जॉ तो बरक जाए फंट प्रेट नहीं हो जाती तहीं तुट की व्लड कैस्टम लेविल कम हो जाएगा सु अधिकिन और अगर बढ़ जाए फ्रयें फिरे तो चीर बन को बढ़ा देता है जिससे ऑस्टियो पॉरसेशर हो जाती है ऑस्टीव उसे जलो फिक है तो अब ताइमस की बात कर लेते हैं ताइमस निकलता है जो हाइमोरल इम्मिनिटी और सेल मीडिन दोनों को कंट्रूल करने का काम करता है अगर मैं पैंठ्रेस की बात करता हूं तो आलफा भीटा और डेल्टा सेलe है एल्फा से ग्ल्यू कई यह हाईपर हाईपरफ़ ग्लाईसेमिक होर्मोन है इनसुलेन जो ग्लाईसेमिक होर्मोन है डायबेटीमीलायटस के लिए होता है वسمैटोस्टैटिन दौण के सीक्रेफिशन को इनिhouबिट करता है जहां पर भी सुमेटोस्टेटिन होगा दोनों का सीक्रेशन इनिविट हो जाएगा अब टैस्टीस की बात कर लेते हैं उससे एक ही और निकलता है एंड्रोजन कौनसा एंड्रोजन टैस्टोस्ट्रॉण जो स्पर्मेटोजनेस को भी कंट्रोल करता है और मेल के उसेंड's को मेंडेन करने का गाम करता है यह अगया आते आपकी स्वेटिंग बढ़ जाएगी समधर्य आपका बीपी हाई हो जाएगा रेट प्रस्प्रेशन बढ़ जाएगा तो रट्टा माने की जरूद नहीं है ठीक है है को कर टीसोल आपि मिनठी को डाउन करता है तीक है इसलिए इसका भी वह प्लांटी"- करता है आज कि यह में लिजे इक catalan पर यूस्ट कर लेते हैं या किस इक को इन्फ्लामेंशन ओते तो यूस्य पर लेते हैं किसी को एस्थमा हो जाए तो यूज कर लेते हैं जहां पर भी इमिलटी की जुरुद पड़ेगी कॉटीसोल इमर्जनी पूर्मोन भी बोलते हैं इसको और जोना रेटिकुलर से जिसेक्ष होर्मोन और एडी क्या नाम है यह दिएचिए डाइड्रोपी एंडोस्रॉन मेल सेक्स वर्मोन एंडोजन ठीक है यहां तक कोई डाउट इंसे लेटेड डिसॉडर भी एंसी आटी ने दे रखें जैसे एडिसंस डिसीज वैरी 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 इंपोर्डेंट एडिसंस डिसीज डियू टू हाइपो सीक्रेश से होते हैं अगर मिनरिलो कॉटी कोटी काड़ अगर राते हैं तो मून जैसे फेस कूंत्रों बोलते हैं और लेवल वर जाता है तो कुछी सिंट्रों पर जाता है ठीक है सम यहां तक एकदम मुझे लगता है कि यहां पार्ट आपका फिनिश है जह हम अकसर भूलते है है एंड पर चल रहे हैं हम लोग, ठीक है अब प्टावरटर रिस्पांस दो हेटरो क्राइंड ग्लेंड आर्दा ग्लेंड विच वर्क एक्जपर एंड़ोर से अंडर ग्लेंड जो फॉर बिरिन का पार्ट है थार्ड ऑप्शन आ जाएगा इसे पोजिशन समझ में आई या को सही पोजिशन क्या है इन सब की एंटीर लोब से क्या क्या निकलता है रहा ह Geschäft अर्मों ऑप्शियोंच ट्रॉट छे sagen च्ट्रॉट्माम retired इस शेड़ा त्रॉर्मों ऑन से कने त्रॉट्रें डिसाँच व स्थून हन् निकलता है कि पोड़र सबस्यूर् में आइक त्व एबंच निकलता है which of the following hormone regulate the growth of the memory gland and formation of milk pro-lactin pro-lactin दे रखा है फिर्स्ट मुझसे पहले रिस्पॉंस तो मुझसे पहले source of somatostatin is same as that of somatostatin insulin and glucagon vasopressin and oxytocin thyroxin and calcitonin source of somatostatin is same as that of na vasopressin oxytocin का source क्या है somatostatin and prolactin thyroxin and calcitonin na vasopressin oxytocin posterior pituitary जबकि somatostatin तो हाँ somatostatin कहां से निकलता है source क्या है somatostatin का hypothalamus hypothalamus समझना मेरी बात और vasopressin और oxytocin का source क्या है hypothalamus बहुत बढ़ी कोशे नहीं दोनों का source एक ही है hypothalamus second option हाईगा hormone melatonin is secreted by melatonin phenyl gland fourth मुझसे पहले मुझसे पहले दो बड़ा थेजी से फास्ट small amount of iodine is added as common salt as to odima na goiter prevention goiter prevention में आप iodine यूज़ करते हो third option आ जाएगा parathormone deficiency produce muscles claim titanine as a result of lower blood calcium level अगर blood calcium level कम हो जाएगा तब titanine होती है a option thymocin is responsible for thymocin thymocin differentiation of t lymphocidius maturation and differentiation of t lymphocyte adrenal medulla secret two hormone called adrenaline or epinephrine and noradrin ठीक है these are commonly called catecholamine इनको हीं catecholamine बोलते है catecholamine NCRT में साफ तब दे रखा है which hormone cause dilation of blood vessels dilation of blood vessels increase oxygen consumption and glucogenesis adrenaline dilation of blood vessels ठीक है करता है oxygen consumption adrenaline बढ़ाता है ठीक है यह लगाओगे फूर्थ ऑप्शन और फूर्ट आप्शन hormone adenyl cortex के hormone adenyl cortex नहीं insulin नहीं adenyl नहीं नहीं अगा ठीक है cussing disease अभी मताया था है hyper secretion of hyper activity of thymus insulin cortisol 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 को सरी cortisol को सिंडरों को सिंडरों के hyper secretion के वेर से फोर्थ ऑप्शन melatonin melatonin hormone which is the function incorrect पूछा है नहीं यह दो correct है melatonin sleepwalk cycle को में पे FSH growth of ovarine follicle distributed diagonal activity adenyl in increase the concentration of glucose in blood ठीक है और उस्टिरों इस्टिरों ग्रोथ एं activity of female secondary sexual character गलार्थ पूर्थ ओप्शन deficiency of hormone caused increase of potassium and decrease of sodium in blood secreted by deficiency of hormone की deficiency हो जाए किसे उल्टा हो जाएगा potassium ion बढ़ जाएंगे और sodium ion कम हो जाएंगे कौन सा hormone होगा वो जड़ा बताओ टेजी से डी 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 जो ना ना जो ना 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 आइनिक balance के लिए Glomerulosa Glomerulosa ऐसे जातर को Glomerulosa नहीं Glomerulosa की बात चल रही है ठीक है चलो आगे बढ़ो पड़ा आगे बढ़ो एंड पर आने वाले हैं विच आफ दा फॉलिंग होर्मोन अर प्रैडियूज अन्ली tornado of strut हरु भर्मोन सेक्स हरमोन और आवर म्यक में स्टेरोइड हर्मोन होते ना hold ना सक्स हर्मोन और एडेनल कोटक्स से निकलने वाले सारे हर्मोन स्टेरोइड और हर्मोन होते हैं टिक है एनाएफ इसी क्रेटिट बाय काहा से निकलता है एक्ट्रिल वाल फॉर्ट परस्ट ऑप्षिन एक्ट्रिट्री स्टम में कराया था मैंने खोली सिस्टो काइन इसी क्रेशन ऑफ दू देनम खोली मतलब बायल सिस्टे ब्लेटर कामिलर रिली सोना थिक है दिटनम एट कॉस्ट्रक्शन ऑगाल ब्लेटर यस दिटनम एट कोषट गॉल ब्लेटर फास्ट गोबलेट सेल लिवर्स नमा गलत which of the falling is the second secondary messenger for hormone action ATP नहीं है, cyclic MP है, GTP नहीं है, cyclic MP secondary messenger for hormonal action, cyclic MP presence of which of the falling condition in urine are indicative of diabetes mellitus ketone urea, glucose urea diabetes mellitus, दोना indication होते हैं अगर आपकी urine में ketone bodies मिल रहे हैं और ketone bodies कम मिलते हैं urine के अंदर जब incomplete breakdown of fat होता है और glucose urea, urine में glucose मिलना चलो हो जाता है second option आजाएगा, diabetes mellitus के case में insulin, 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 diabetes mellitus thyroxine, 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 goiter simple gotta do hyposecretion of thyroxine corticoids, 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 addissance disease growth hormone, growth hormone, growth hormone, growth hormone growth hormone, acromigaly, diabetes inseparable stress का option नियास के अंदर मैंज कर लेना कि फर्स्ट का फोर्थ है कोई फर्स्ट का परिफिप्थ फर्स्ट का फिप्थ दो जगे हैं वी का दो को बी का फोर्थ भी का फोर्थ है फिया जाएगा पर को अब लास्ट बच्चा है टिशू टिशू मैं एपिधिले टिशू मुझे कराना है और एंड हो जाएगा आज हमारा 11 का पूरा अब देखो एपी थीलियम तो चार्ट टिशू में एपी टिशू कनेक्ट टिशू मस्कुलर टिशू और साथ में आते हैं आपके नर्वस टिशू अगर मैं एपी थीलिय टिशू की बात करता हूं तो जानक ना है आपको एपी मतलब अपॉन थीलियम मतलब गूर्थ ऐसे टिशू जो दूसरे टिशू की सरफेस पर ग्रोथ करते हैं उसको एपी थीलियल टिशू बोलते हैं पहली बात ठीक है इन में यह वैस्कुलर होते हैं इनकी रिजनेशन पावर सबसे ज्यादा हाइए होती है एवस्कुलर होते हैं क्य ग्लेंट होती हैं कहां मिलते हैं जितने भी और गन्स होते हैं उनकी कवरिंग के अंदर जितने भी हॉलो स्पेस एट्रैक होते हैं उसकी इंटरनल लाइनिंग मिनी के मिलने से बनती है इसके अलावा बात करते हैं और कहां होते हैं बॉड़ी की जितनी भी ग्लैंड्स होती तेखें, में अगर आगर मैं टाइप सूफ इपी थिले टिशू की बात करता हूं तो दोघ्ट में डिवाइड किया सिंपल और सिंपल की बात कर लेते हैं सिंपल का मतलब है सिंगल लेयर इनको डिवाइड कर सकते हो भाई फ्लाटिन सिंगल लेयर सिंपल क्या में क्या है सिंपल क्या में का मइं कम क्या है जहां पर भी डिफ्यूजन और फिल्ट्रेशन होगा सिंपलск क्लीर बलकूल्कुल तुक्त है तो डिफ्यूजोण फिल्ट्रेशन सिंपल स्केमर्वंद इनको पेव मेंट आपी थीलियल टिशू इनको टाइल जैसे होते हैं इन को टैसिलेटिड बोलते हैं को कि न में वेवी एपीरेंस होती है फेव्मेंट एन वेवी एपीरेंस थिक है चलो समझ में आ अच्छा मिलती है मीजो में ओधीलियम और एंडू एंडू तीलियम बॉड़ी की जतनी भी समया पिंद है उनकी इंसरे निक को तो कोशन दो इन से मिल जाएगा, Diffusion of Filtration कोण करता है, Simple Scammer, Diffusion of Filtration, Secretion absorption, Keybell, Secretion absorption, Koluminar, उनके फंक्शन है, कहां मिलते हैं, जहां से Diffusion of Filtration होगा, कहां से होगा, बताण जरा, ठीक है, मैं आप से पूछू कि बेटा, Respiratory system में कहां पर Diffusion of Filtration हो रहा है, EDBOOK KEP Concept अगर मैं की बात करता हूँllä की बात करता हूँ बॉरिजिया है नॉर्मल कुँबर बुरू काहँ होते हैं नॉर्मल कुटल कहा होते हैं घ्यान रखना है तेस्टी वरी की इंटर जर्मनर्म कोंगे मिलने से बाती ठीक है इसके लाबा टीविलर पार्ट आफ नेफरों मैक्सिमम टीविलर पार्ट में नौप नॉर्मल क्यूबडल होते हैं ठीक है डिसेंडिंग लूप लेके अंदर सिंपल थिन वाला लूप ले उसमें स्क्यमस होते हैं गया है जन्रल जर्मनल अब इस बताई दिया है मैंने स्मॉल डक्ट जतनी चोटी डक्त होती है वहां बडी डक्त होती हैं वहां मल्टी लियर क्यूद्र होते हैं यह ठीक है ब्रस्ट बोड़र कांगे अभी बताया पीसीटी आफ नेफरों नेफरों के पीसीट में ब्रस्ट यह एक्जाम्पल फॉर एब्जॉब्शन ठीक है ऑफॉर अब्जॉब्शन दीचा अगे जॉप्षिन ओफूड है अब तीसरा क्या रखना है आपको इसके अंदर काइन उसी लेटिट सिप दो एक्जामपल याद रहो अपर रेस्परिटी ट्रैक में काइन उसे लेटिट है और फैलोपें ट्यू में काइन उसलेटिट है इस्टीडियो की तीन यह एक्जामपल है ए इफिडाइमिस और वासडी फ्रैंज बस तीन सफी सेंट है ठीक है और ग्लेंडूलर एपी लेंगी तीन अपिडिल फिर सब्सक्राइब कर रहा हूं ठीक है सिंपल अस काम क्या होता है सिंपल बस्केमर्स का कडिक्यों फिल्ट्रेशन तो क्या बोलते हैं को टेसिलेटिट ह कि यह फ्लाटन टाइल जैसे आप समझना मेरी बात सिंपल इसकी बात कर रहा हूं डिफीजन इन फिल्ट्रेशन से रहें तो कहां पर मिलेंगे जहां डिफीजन फिल्ट्रेशन होगा इनको पेविमेंट एक एसी लेटर बोल सकते हो तो डिफीजन फिल्ट्रेशन रेस्पीर्ट्रेशन सिस्टेम में कहां और एलवलाय एक्स्क्रीट्री में कहां होगा वुमेंस कैप्सूल डिसेंडिंग लूप अफ हैलिया थिन लूप अफ हैलिया से याद रखो टेकर सर्कु पार्ट नॉर्मल को बडल के मिलने से बनता है बस PCT को छोड़ दो मां ब्रस्ट बॉर्डर को बडल होंगे क्लेर अवलकुल जर्मनल एपी थी लिमॉप टेस्टी जान ओबरी ठीक है अब कॉलिमनार भाई जो हमारे जी आईटी गट कॉलिमनार की बात ध्यानक नाए कॉलि प्रस्ट बॉर्डट कॉलिमनार गट के ट्रैक में होते हैं ठीक है और काइन ओसी लेटिल कॉलिमनार फैलोपियंट यूप और एक एक्जांपल बताए मैंने क्योंकि फैलोपियंट क्वाग टरने के लिए और अपर रेस्परीडियों मुकस के मुववन्ट के लिए स्टीरियो सिलेटेट के तीनी एक्जामबल बताएं इंटरनल यर एपिडाइमेस और वास डिफरेंट्स फिनिश ओके अब ग्लैंडूलर एपिधिलियम ग्लैंड सिर्फ और सिर्फ क्यूबर्डल और कॉल्यूमनार से ही बनते हैं स्कुरमस ग्लैंड को बनाने में लेना आप कौन कौन से एक्जामपल याद रखनें दो के अंदर पहला एक्जामपल याद रखना है इसके अंदर पैने सेल और दूसरा गोबलेट सेल बात बखी को ओल आर मल्टी सेलगर दिमागी नहीं मारना है हाँ डक्ट की प्रजैंस और एफसेंस के बेस पर भी क्लास आप हैंगे हैट्रो जो एक्जोर यंडो दोनों है पैंक्रियास टैस्टी रेमेनिंग और एक्जोक्राइं टियर्स मिल्क स्वैड समाध लेना में मूकस एट्सेक्रा डाइजिस्टिफिटिब गिलाइन और हैट्रो और एक्जोक्राइन तो सिंपल तरीकी से आपको याद अंद्धा एगा लिए विलकुल चलो अगर मैं जंक्शन की बात करूं का सर कंपाउंड रहें गेंगे उरिनरी सिस्टम में इस यूरो थीलियम यह पाल्वेस यूरियुरिनरी ब्लैडर और प्रोक्जिमल यूरेथ्रा जबकि जो नॉन स्ट्रेशिवल होते हैं उनको स्ट् क्तिफाइब कर सकते हैं इनको डिवाइड कर सकते ओ इस्टैटिफाइड हैए निय elaborate कहा ओंड न‍ Wait ठीक है और इस्ट फैगास और एनल कैनाल फिर मिड़ वाले पार्ट में सिंगल लियर वाले आ जाएंगे एब्जॉप्शन होना है फूड का फीमेल की किसमें वजायना और इंग्लूड कर दो बस समझ रहो यह स्ट्रेटी फाइड है और स्क्रेमस हैं नोन क्रेटी नाइस हैं जब यह अगर मैं की बात करता हूं जितने भी बड़ी डख्ट होती है क्योंकि छोटी डख्ट के अंदर सिंपल को बड़ा थे बड़ी रक्रकें अंदर मल्टी लियर स्ट्रेटीफाइड को बड़ा लोंगे भी लाइक पैन्क्रेटिक डाक्त लाइक मैय मेरी ग्लेंड की समझे ना मेरी बाद और कॉली मुनार कॉली मुनार में एक्जांबल लेदा रों कंजेक्टिव आइस बास सिंपा खतम हो गए आपके कंपाउंड के बाद अगरम बात करते हैं जंक्षन क्या होते हैं जंक्षन जो कई काम करते हैं उनके बीशाय करते हैं समझ रहे हो तो mostly junction एपीधिले टिश्यू में ही मिलते हैं पर नर्वस टिश्यू में जो चैनल स्थे वो जंक्षन नहीं तो है आइन के ट्रांस्पोर्ट के लिए आप स्कूलर टिशू में भी गैप जंक्षन होते हैं पर यह तरां करते हैं तो टीजनक्षन जो जोड़ने के लिए बांधने के लिए और यह जंक्शन दो सैल के प्रोटॉपलाज्म और इंटरकनेक्ट करते हैं फर रैपड मुम्मेंट ऑफ आइंस थे कह 쯤 है एड़रिंग जंक्शन को हम डैस्मोजोंप भी बोलते हैं कि फिनिश सैल जंक्शन यह में पार्ट हो गया टिशू का ठीक है एपिधिल टिशू से कोश्चन आ रहा है लगातार कोई कनेक्टिब टिशू में तो बस आपको तना याद रखना है ठीक है कनेक्टिब टिशू को लूज अन्दर से एडूजरी अब पार्ट में वाइस कर से लूजज डैंस और सपेस लाइस में ए रेडीपोष लाते हैं घुल टिशू जो बॉडी के एरुला को विल करना का काम करते हैं एडीपोष के अगर बात करते हैं तो फैटस्टोरिंग कनेक्टिब टिशू होगे है pen prix अंदर डेन्स रेघुलर देंस इरीगूलर रोते हैं डेन्स रेगूलर के अंदर है गामेंट गए टेंडन वाइट कोजिण फाइबर के मिलने से बनते यह लगामेंट यहलो लोग लास्टिन फाइबर पर साथ में फ्यू कॉलिजन फाइबर भी होते हैं ठीक है क्लियर है बलकुल और डेंस इरेगुलर बॉड़ी के जितने भी ओर्गन होते हैं उनकी कवरिंग के अंदर होते हैं फैनिश है एक्जांपल मैंने आपको कुछ याद कराये थे याद हो आपको ऐसेप्टम ओफ नोस हाइलीन कार्टिले लेगो एकपिक लॉट है आगे बढ़ो शीशेप ट्रैक कि हम शीशेप पाइलीन है इस तरणाम और इसको जोड़ने के लिए हाइलीन कार्टिले में टिप आफ नो strongest tartilles होते हैं pubic symphysis और inter vertebral दो यह एक्जम्पल मैं ने कराये थे हैं अब कोशन आपके सामने फटाफट जो और बता दो 11 हमारा end हो जाएगा correct statement about abothelial tissue tissue has free surface ठीक है either body fluid ठीक है बलकुर ठीक environment contact में होते हैं provide covering ठीक है प्रफ्ट ऑप्शन आजाएगा अब बलड कैपिलरी एंड लिंप कैपिलरी आज absent in epithelial tissue क्यों क्यों इंटर सेलोर सबस्टेंस ना क्या बारा होता है वैली लिटल इंटर सेलोर सबस्टेंस अभी बताया था मैंने इस लिए इन मैं कोई चीजह होती ही नहीं stereo cilia कहां प्रेजेंट होते हैं epidiamis vast difference फॉस्ट लगा लो सेमनल बेसाइकल मनी होते हैं gap junction gap junction gap junction help to stop substance from no gap junction perform cementing no provide no facilitate the cell to communicate with each other by the connecting the cytoplasm of adjacent cell दो सेल के cytoplasm को interconnect अरने के लिए responsible होते हैं finish ncrt के लाइन जड़ा बताओ चारण टिशू को भाज़ो नो फटा फटा फट एबी cd मैच कर दो इनको एग क्या है एए बी दे रहा है बी ठीक है देखो बी glandular epithelia में यस इंटस्टाइन में मिलती है यस सी क्रेशन फंक्शन यस फर्स्टी मिल गया मैं फर्स्ट हमारा राइट है ठीक है फिर भी चेक कर सकते हो सी कॉलीजन फाइबर है ठीक है काडिलेज में होते हैं ठीक है अटेज क्रेक्टाइल टिशू प्रिजेंट अल्ली इन हर्ट ठीक है बुल को सही एप्सुल्ट राइट काडिक मुस्ट्रस कॉंट्रेक्ट एज यूनिट और प्रोवाइड रिदिमिक कॉंट्रेक्शन बोद स्टेट्मेंट और करेक्ट फॉस्ट लगा दो आगे बढ़ो कि मुझसे पहले फासट तेजी से एजब्लेट मैच करो एग्जब्लेंड लाइज डफेस यहां से याँ जाओ सी करेट म्यूकस सलाइवा इयर वैक्स ऑइल मेक डाजेस्टिव एंजैम अधर सेल प्रूडक्ट एंडोक्राइन ग्लैंड होर्मून रिलीजिंग लिएंड होती है ठीक है अगर टाइट जंक्शन की बात करते हैं बलकुत ठीक है और एड़रिंग जंक्शन की बात करते हैं मैच कर दो स्टॉप सबस्टेंस एडरिंग जंक्शन स्टॉप नहीं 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 यह टाइट जंक्शन हो गया एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट टाइट जंक्शन स्टॉप सबस्टेंस और एडरिंग जंक्शन दे परफॉर्म सीमेंटिंग मैच कर दो फटाफट मैच आप कर of simple cubital epithelium is क्या function है simple cubital secretion and absorption दोनों function है बताया था ना in CRT के लाइन secretion and absorption cubital which of the falling pair of gland is an example of unicellular unicellular के दो example लिखाए मैंने penicelle और goblet cell penicelle और goblet cell मुझसे पहले fast होना चाहिए speed fast मुझसे पहले तेज बेटा इन all connective tissue except the cell secret fibers except blood blood में fiber नहीं होते जान रखना ठीक है clearable first option आ जाएगा secret fibers structural protein collagen बिलकुल से elastin blood में नहीं होते हैं identify the fiber ठीक है made up of most abundant protein collagen fiber होते हैं यह तो ठीक है वे ठीक है इनलास्टिक tough होते हैं collagen fiber की बात करने tough होते हैं ठीक है most evident होते हैं थाट हो जाएगा collagen fiber आगे चलो तेजी से तेजी से फास्ट लिगामेंट इस एंग्जाम्पल ओफ लिगामेंट लिगामेंट भाई टेंडन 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 टफ होते हैं ligament flexible होते हैं ठीक है यलो फाइब्रस dense regular yes yellow fibrous dense regular second option आजाएगा process of bone formation is called ossification ossified होना की चीज़ का बोन का बनना ossification मुझते पहले फास्ट in cockroach east segment exocertan has hardened plate called inco sclerides बोलते है sclerides ठीक है draw ली ऊपर की साट क्या होता है targai और नीची की साट इस तरणाइट तीन आहीं मैस कर रहे है फर्स्ट ऑप्शन आजाएगा इंक में ऊपर की साट क्या होगा टरगा और इस तर्नाइट्स त्क है मैस कर लोगे आगे चलो आडेंटिफाई तर रॉंग स्टेटमेंट रॉंग धूंडो भाई रॉंग जली देखो फटाफट रॉंग मेंस बियर आप एर आफ शॉर्ट त्रैट लाइक स्ट्ट्चर अनल स्टाइल यह सोते हैं मेल के पास मेल हैब दानल स्टाइल विच आर एपसेंट इन फ हो फ्ट है तقط ऑप्शन आजाएगा एडल स्टाइल अनली प्रिज्ट मेल अन सेग्मेंट यह ते हैं सेगमेंट रोता है नाए फ्सेंट पर लगए होते हैं ठीक है जब्कि फD só 7 wr होते हैं दोनों सेक्स के अंदर होते हैं to the Hemolymph Help removal of excretory product क्योंकि Hemolymphp clearance होता है क्योंकि supplementsrant tip नहीं क्योंकि TRAGunden respiration होता है इसके पास फर्स्ट अप्शन को कि श्पारिकल्स प्रेजेट ऑन οπο mash voluntarily लेटरेल साइड लेटरokol सफेंटेंट्रल सइडेल साइड में लेटरल साइड सपारिकल्स कहा होते हैं लेटरल साइड में अनटीन आफ काक्रोज फ़ंक्शन लौनीटरματα पर TEKTILE TENKURCE PARTर मोनीटराइस पूरेशं नवारवमेंट को मोनीटर करनेके लिए NCRT boy कौन को से रेसेटर होते हैं टेक्टाइल ओल्फेक्टरी थर्मल गस्टेटरी और टेक्टर प्रेसेटर प्रेजेंट होते हैं फॉर मॉनिटरिंग दा इन्वार्मेंट क्लियर बिलकुल फाइंड आउट दा इन्करेक्ट पेर विध रिस्पेक्ट टू कॉक्रोच अप पेर अफ टेस्टी इस पोर टू सिक्स एपसलीट ली राइट ठीक है मश्रूम ग्लैंड शिक्स टू सेविन सेग्मेंट बुलकुल सही टाइटी लेटर सुडो पोडिया सुडो पैने सौरी ग फिर मिडल लेयर इजैक्यूलेटी डखके थुरू बनती है और फालिक या कौन गोबलेट लेंड सबसे आउटर लेयर बनाते हैं तो थार्ड आजाएगा टाइटी लेटर सूडो पैनिस गलत है को लेटरल ग्लेंड ऑफ कोक्रोच हैल्पिन क्या बनाते को लेटरल ग्लेंड कोकून जिसके अंदर एग और स्पम आके फटलाइज होते हैं कोखून फॉर्मेशन ऑफ कोखून सेकेंड हाट है कि तो के थेंगक यू यहाँ पर हमारा 11 वाला पार्ट एंड होता है ठीक है और अब हमारे सर बॉतनी स्टार्ट करेंगे खतरनाग लेवल की कि ठीक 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 करते हैं बिटा ब्रेक देते हैं बॉटनी स्टार्ट करते हैं हाना सर को एक बार थेंक्यू बोलतो थोड़ा आग वाग लगाओ यार मजा नहीं आ रहा है और आज त्यार हो बॉटनी ओटनी शुरू करें खाना ना खालो हाँ जुलोजी 11 की खतब हो गई है आग लगाओ जल्दी जल से आग लगाओ फटाफट जुलोजी पूरा 11 एंड हो गया है अब बस बॉटनी में आग लगानी है खतरना लेविल की हाँ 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 फ्रॉग नहीं करना बिटा फ्रॉग छोड़ दो भी हाँ अभी छोड़ दो कॉक्रोच कोई पकड़कर रखो वास ठीक है तो डिनर टाइम देते हैं आपको टाइम हो रहा हमारे पास 21-57 ठीक है दस बच के 20 मिनिट पर स्टार्ट कर रहे हैं कि खाना खाने के लिए खाना हो ना खालो ठीक है उसके बाद एक दम जोरदार तरीके से बॉटनी इस इस थी कर आजाएं चलिये तो मैं या पर टाइम लिख रहा हूं आपके लिये कि टाइम में लिख देता हूं स्टार्ट कर रहे हैं कर दनुम ऐंके यह में तो कि अ कि यह थे थिक्क है लुट्ट है दस बचके 20 मिनेट पर मिलते हैं थर्टी मिनट नहीं तस बचके 20 मिनट बहुत है खाना खालो और कि कितना खाऊगे कि हम आना 10-20 मिलते हैं आज पूरी बायों का दी एंड करेंगे आपको मैं तारीक को दिखाऊंगा कि इसमें से पूछा गया है विल्कुल सही जब नीट का एक्जाम आएगा तब हम आपको बताएंगे कि बॉटनी जलोजी में से कितने कुश्चन आएं से ठीक है तो इसलिए मान के चलो कि आपको प काभी बड़ी फाइल है 30 मिनेट नहीं बाई 20 मिनेट खाना खालो यार यहाँ चैटे ही करते रहोगे रुख जाओ बस करें पेपर लीक नहीं बाई पेपर लीक थोड़ी हुआ है 20 मिनेट 10 बच के 20 मिनेट पे सभी मिलें वापसी आए पुरे जोस के साथ 20 बचन locais 20 मैं बीड़ी 20 poking 20adel है झाल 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 चक्रो भई वह जा रही है है हमिशिंट चेक्रों औ्डियो वीडियो क्लियर यह यह पर करें पानी की बॉटल रख लो उसके साथ तकिया में तरखना भाई ठीक है पानी की बॉटल रखने अपने पास NCRT रख लो तीक है और साथ में एक रफ सी कॉपी रख़ लो चीज़े जल्दी लिखेंगे भी करें स्टार्ट जल्दी जल्दी वाइस लो नहीं यह ठीक है बड़ीया मस्त आ रही है हाँ अवाज ठीक आ रही है भाई चलिए स्टार्ट करते है जल्दी जल्दी फास्ट हाँ हाँ चलिए स्टार्ट करेंगे बिटा बॉटमी में सबसे पहला टॉपिक जो हम लोगों ने लिया है वह 11 की बॉटमी पढ़ रहे हैं हम लोग और सबसे पहले हम लोग plant physiology को start करेंगे उसके concept पढ़ेंगे और साथ-के-साथ-सारी questions करेंगे तो साथ-के-साथ विट आपने पढ़ना है और सारी चीजे revise करेंगे और questions भी करेंगे ठीक है तो चलो start करेंगे पड़ाइब से तो सबसे पहले हम plant growth development से start कर रहे हैं फिर repeat कर रहा हूं fast रहेंगे अपनी NCRT transport की खोल के रखेंगे साथ में notes रखलो जो आपने बना रखे हैं और साथ के साथ हम लोग चीजों को करते वे चलेंगे ठीक है बिटा आजएए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं transport in plant की सबसे पहले हम इसकी basic theory पर जा रहे है आप में से कितने बच्चों को याद है कि हमारे पास जो transport होता है उसमें हमारे पास देखो क्या क्या चीज का ट्रांस्पोर्ट होता है पानी का होगा मिनरल का होगा food का होगा hormone का होगा हाण ठीक है और हम यहां पे क्या करते हैं कि जो पानी का transport है वो हमेशा xylem से होता है और food का transport phloem से होता है जल्दी fast रहेंगे और जो mineral है वो xylem और phloem दोनों से transport होता है same hormone जो है xylem और phloem दोनों से transport होता है ट्रांसपोर्ट दो तरीके का होगा एक बार theory basic कर लेते हैं short distance long distance short distance transport कम दूरी का ट्रांसपोर्ट होता है फटा-फट से सुने ध्यान से बिटा ट्रांसपोर्ट हमारे पास कम दूरी का होता है short distance और long distance short distance के चार थरीके हमारे पास diffusion facility diffusion active transport cytoplasmic streaming long distance transport के लिए क्या word use करते हैं कौन बताएगा sir long distance के लिए word use करते हैं translocation short distance का मतलब होता है हमारे पास किसी चीज के अंदर cell के अंदर entry करना है cell से exit करना within cell moment और cell to cell moment इसे हम क्या बोलते हैं short distance transport कहते हैं ठीक है long distance transport के लिए word use करते हैं translocation और वो xylem और phloem दोनों से होता है सहीए sir आगे की बात बताओ अब हमारे पास जड़ा इनको compare कर लेते हैं जो आपको questions आ सकते हैं सबसे पहले हमारे पास diffusion है फिर facility diffusion है फिर active transport है ठीक है diffusion हमारे पास random होता है ठीक है उसके बाद क्या होगा विटा high concentration से low होता है depend करता है किस पे concentration gradient पे डिपेंड करता है उसके लावा किस पे डिपेंड करता है size पे dependent करता है ठीक है और किस पे dependent करता है concentration gradient पे size पे pressure पे डिपेंड करता है ठीक है और कि क्या इसमें ATP लगता है नहीं है passive process होता है solid का diffusion नहीं होता solid में diffusion होता याद आ रहा है सारा जल्दी बोला बैटा इसके notes कहां मिलेंगे इसी PDF को आपको telegram channel पर देंगे next राजाओ फटाफट से next राजाओ diffusion जो है बिटा हम mainly किसका पढ़ते है gases का मैं आपसे गर पूछूं कि किसका diffusion आप पढ़ते हो तो gases का diffusion होता है plant में इसके अलावा diffusion कहा होता है जान से दुनेंगे इसके अलावा हमारे पास diffusion ज होती है facility diffusion में gradient already present होता है और यह भी बेटा high concentration से low होता है अब मैं यहाँ पर clearly आपको समझा रहा हूं low होता है जैसे यह membrane है मेरे पास यह channel है channel से मेरे पास वो चीज़ पार करती है जो hydrophilic होती है क्या पार करेगी hydrophilic channel की कुछ property होती है अगर आपको यादो SSI saturation सेलेक्टिविटी इनिवीशन saturation channel सेचुरेट हो सकते हैं चैनल सेलेक्टिव होते हैं और channel क्या होते हैं इनिविट हो सकते हैं समझ में आ रहा है channel क्या हो सकते हैं इनिविट होते हैं किसके बच्चे को याद है कि channel को इनिविट करने के लिए कहां बाइंड करते हैं वो भी हमारे पास क्या होगा, passive होता है, उसमें energy नहीं लगती, clear है, saturation, selectivity, inhibition, पानी का जो channel होता, उसमें कितने aqua pourins होते हैं, बताएंगे जल्दी से, पानी के channel में 8 aqua pourins होते हैं, याद आया कि नहीं, और इसके अलावा आप याद करो, एक बड़े size के channel होते हैं, जिन्हें हम pourins कहते हैं, वो कहां present होते हैं, mitochondria और plastic की outer wall में, और उसके अलावा कुछ bacteria में, अगर हम pump की बात करते हैं, active transport pump के through होता है, pump भी saturation, selectivity, saturation, selectivity, inhibition, follow करता है, पर pump हमारे पास कैसा होता है, अपहिल होता है, low concentration से high concentration की तरफ होता है, क्या यहां तक बात समझ में आ रही है, low concentration से high concentration की तरफ होता है, यहां तक कोई doubt है, ठीक है, pump हमारे पास अपहिल होता है, cytoplasmic streaming क्या होती है, किस-किस बच्चे को याद है, cytoplasmic streaming होती है, कि हमारे पास cytoplasm इस तरीके से ऐसे rotate करता है, क्या cytoplasmic streaming passes process है, नहीं, यह process active है, clear है, अब हम बात करेंगे बेटा, आगे के topics की, सबसे पहले मैं बात करूँगा water potential की, मैं आपसे जानना चाहरा हूँ, water potential क्या है, water potential free energy है, पानी के molecule की, water potential की unit क्या होती है, पासकल होती है, water potential को siw से लिखते है, और water potential क्या है, किस पे depend करता है बेटा, number of water molecule पे, तो जितना जादा water का molecule होगा, उतना जादा क्या होगा water potential, क्योंकि वो water की random moment, kinetic energy पे depend करती है, तो water potential क्या होता है, repeat करूँगा, unit क्या है, पासकल, water potential को siw से लिखते हैं, water potential जो होता है, वो पानी की random motion की वज़े से हम measure करते हैं, clear है कि नहीं बताओ, clear है कि नहीं, याद करना है साथ के साथ, मैं सारे points बोलूँगा, solute potential जेखो, water potential में मेरे पास solute plus pressure potential होता है, solute potential हमेशा negative होगा, हमेशा क्या होगा, negative होगा, जितना जादा solute डालोगे, उतना हमारे पास low, ध्यान से तुने की बिटा, जितना जादा solute डालोगे, उतना low क्या होगा, solute potential होगा, इसका मतलब मैं repeat कर रहा हो, हम यहाँ पर लिखते हैं amount, amount of solute, जितना जादा डालोगे, उतना negative जाएगा, inversely proportional होता है, solute potential के, यहाँ बच्चे गलत करेंगे, मतलब for example, अगर solute potential minus 10 है, और solute potential minus 15 है, इसमें low कौन सा है, सर यह low है, तो जितना जादा solute डालोगे, उतना negative में जाएगा, और solute potential हमेशा negative होता है, अब बात करते हैं बेटा, pressure potential की, जल्द यल्दी से करें बेटा, यह कह रहा सर कुछ नए तरीके से पढ़ाओ, नए तरीके से क्या, कानी सुना दू, ठीक है, चलो जल्द यल्दी से सुनो, pressure potential की बात करते हैं बेटा, ध्यान से सुनेंगे, मेरे पास माल लो कोई कोई हमने यह इस तरीके से सिस्टम बना रखा है, अगर मैं यहां से push लगाता हूँ, तो वो positive pressure है, और अगर मैं यहां से pull लगाता हूँ, वो negative pressure है, मेरे पास क्या होता है, किसी open beaker में पानी पर लगने वाला pressure क्या होता, atmospheric pressure, तो हम यहां पर क्या देखेंगे? Pressure potential अगर atmospheric pressure है, तो उसे zero लेते हैं, pressure potential more than, अगर more than हमारे पास क्या है? atmospheric pressure है, तो उसे हम लेते है positive, pressure potential less than atmospheric pressure है, तो उसे हम क्या लेते है negative, तो क्या-क्या याद करोगे? Water potential क्या होता है बिटा? water की movement की वज़े से जो उसमें energy है उसे water potential कहते हैं उसको हम किसमें measure करते है पासकल में solute potential हमेशा negative होता है पानी move करता है high water potential to low water potential pressure potential जो होता है बिटा वो positive zero negative तीनों हो सकता है zero कब होगा जब वो open भी कर में atmospheric pressure के बराबर होगा clear है के नहीं अब मैं यहाँ पर कुछ चीजें आपसे clear बोल देता हूँ जैसे हम बात करते हैं osmosis की तो osmosis क्या होता है मेरे पास बिटा मालो मेरे पास यह दो system है यहाँ पर मैंने semi permeable membrane लगा दी है यहाँ पर मेरे पास जादा solute है जहाँ जादा solute होता है उसे हम कहते है hypertonic और जहाँ पर कम solute होता है उसे कहते है hypo तो पानी हमेशा hypo से hyper जा रहा है तो अगर पानी हमारा hypo से hyper की तरफ जा रहा है उसे हम osmosis कहते हैं हम क्या बोलते उसे हम क्या बोलते है ऑस्मोस बोलते हैं क्लियर है क्या नहीं अब अपसे जानना चा रहा हूं जरह मुझे चैट में बताओ कि ब्टाओ क्य और स्थन की याद करो KNews के लिए कि दो करता है किसके एक्रोस मूफ करता है सेमी पर्मियबल मेंब्रेन के एक्रोस किसके एक्रोस सेमी एंसे इसके अंदर बेटा सॉल्यूट ले लिया है प्योर वाटर ले रखा इसलिए वाटर पोटेंशल जीरो है क्या यह समझ में आ रहा है अब हम क्या कर रहें बिटा पानी यहां A से B की तरफ जा रहा है इसे ऑस्मोसिस कह रहे है अब मैंने अगर पिस्टन से प्रेशर लगा दिया तो पानी की एंट्री रोग दी तो मैंने क पानी की एंट्री को रोग दिया रिपीट कर रहा हूं मैं रिपीट कर रहा हूं फिर से सुनो मेरे पास यह फनल है यह सेमी जाल करके लाई गहीए इसके अंदर मैंने सुक्रोस ओलूशन लिया हुआ पानी इसमें एंटर कर रहा है जिसे हम ऑस्मोसिस कह रहे हैं तो शुरुवात में मेरे पास क्या होगी ऑस्मोसिस होगी अब मैं क्या करूंगा पिस्टन से प्रेशर लगाऊंगा अगर मैंने पिस्टन से प्रेशर लगा दिया तो पानी की एंट्री को रोक दिया तो ध्यान स सुनो मैंने क्या लगा एक positive pressure लगाया तो इस positive pressure को हम क्या बोलते हैं osmotic pressure और यह जो चीज है जो negative value के साथ है इसे solute या osmotic potential बोलते हैं आपको यहाँ पर यह बात ध्यान रखनी है कि अगर किसी solute potential minus 15 दे रखा है तो उसका osmotic pressure plus 15 होगा तो osmotic pressure और solute potential की value से होती है direction reverse होती है क्या यह चीज़ समझ में आ रहा है direction reverse होती है बिलकुल clear है कि नहीं बोलो जल्दी से बिटा तो इसका मतलब सबसे पहले मैंने क्या किया पानी एंटर करना था osmosis फिर piston से pressure लगाया तो osmotic pressure क्या था जो पानी की entry को रोक रहा था clear है कि नहीं बताओ जो पानी के entry को रोक रहा था clear है और शो नो करूँ जल्दी बता दो बिटा जल्दी बोलो slow पढ़ाओ अ अरे slow पढ़ा दूं और अ नहीं ठीक है, जल्दी बताओ, और स्लो पढ़ाओ, ठीक है, चल रहा है, हाँ, फिर रिपीट कर रहा हूं, सुन दे जान से, इस एक्सपेरिमेंट को कहते हैं, थिसल फनल एक्सपेरिमेंट, इसमें शुरुआत में पानी एंटर कर रहा था, जब मैंने पिस्टन से, मेरी बात होता है, किस पे सुल्यूट के, अगर किसी का सुल्यूट पोटेंशल माइनस पंदरा है, तो उसका उसमोटिक प्रेशर क्या है, प्लस पंदरा आएगा, क्या ये समझ में आ रहा है, और अगर मैं प्रेशर और जादा लगा दू, उसमोटिक प्रेशर से भी जादा लगा द इस क्या होता है सुन लो ध्यान से यहां पर आपको दो तिन टर्म याद करनी पड़ेगी हम यहां पर यह समझेंगे अगर मैं किसी सेल को प्लांट सेल को आइसोटोनी कंदीशन में रखता हूं तो उसमें क्या होता यह बीकर है इसमें पानी एंटर करता और बाहर जाता है ऐस ऐसे सेल को मैं फ्लैसिड कहता हूं ऐसे सेल को मैं क्या बोलता हूं फ्लैसिड कहता हूं लेकिन अगर मैं किसी प्लांट सेल को मैं ऐसे solution में रखूँ जो hypertonic है तो पानी मेरा बहार आता है अगर पानी बहार आता है तो मेरे पास क्या होगी plasma membrane मेरे पास ये मालनो cell wall है और ये मेरे पास plasma membrane है तो plasma membrane और उसके अंदर का सब कुछ तिकुड़ेगा उसे हम plasmosis कहते है तो plasmosis कब होती है जब solution क्या हो hypertonic हो क्या-क्या point याद करोगे plasmosis कब होती है जब solution क्या हो hypertonic हो उसमें क्या होगा plasma membrane और vacuole दोनों सिकुड जाएंगे उसे कहते है shrinkage of protoplast clear है NCIT ने पूछा है कि cell wall और plasma membrane के बीच में क्या आएगा तो cell wall और plasma membrane इनके बीच में beaker का पानी आएगा clear है के नहीं तो ये वाला cell क्या है plasma lies cell है ठीक है और अगर मैं इसको ऐसे solution में रखता हूँ जो hypotonic है तो hypotonic में क्या होगा ध्यान से सुनेंगे पानी इसमें enter करता है उस cell को हम क्या बोलते है तर्जिड बोलते है तो आपने तीन पॉइंट याद करने पहला आईसो टोनिक में flaccid cell होगा hypertonic में plasmolyzed cell होगा ठीक है plasmolyzed cell होगा और मेरे पास hypotonic में target turgid cell होगा पानी enter करेगा और जो pressure लगता है जो दिवार पर पानी enter करके पे कौन सा जेल plasmolyzed cell plasmolyzed cell कैसे बनेगा cell wall अपनी जगा पे रहेगी plasma membrane और vacuole दोनों श्रिंक होगे clear है पहले पानी plas cell के cytoplas से बाहर जाएगा फिर plasma membrane से clear है और turgid कब होगा जब hypotonic होगा clear है कि नहीं बताओ यह point याद कर सकते हैं यह याद करना है what is plasmolyzed shrinkage of protoplast plasmolyzed हमेशा living cell में होती है मुझे एक cell बताओ जिसमें plasmolyzed नहीं होती है जल्दी बताओ बटा मुझे एक cell बताओ जिसमें plasmolyzed नहीं होती है जल्दी जल्दी fast मुझे एक cell बताओ जिसमें plasmolysis नहीं होती है, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, सर dead cell, dead cell में plasmolysis नहीं होगी, या animal cell में plasmolysis नहीं होगी, अच्छा, सर imbibition क्या होता है, सुनो, imbibition में सबसे पहला point लिखा है, type of diffusion है, ये एक तरह का diffusion होता है, सही है सर बढ़िया है, इसमें क्य होता है, imbibition में, मेरे पास कोई solid, देखो NCID क्या लिखती है, solid या colloid, क्या करता है, पानी absorb करता है, पानी absorb करके उसका volume increase होता है, तो ये बात याद रखेंगे, solid और colloid, ठीक है, imbibition का example क्या है seed imbibition का example क्या है seed seed जब पानी एब्जॉब करता है तो फूल जाता है seed को तुटसकी फट जाती है और क्या example है rainy season में आपके पास जो दर्वाजे होते हैं लकडी के वो फूल जाते है अगर उस पे paint नहीं किया गया है वो फूल जाते है इसके अलावा क्या है पुराने टाइम में imbibition की वज़े से बड़े बड़े rock boulders जो थे उनको तोड़ा जाता था तो ये imbibition का example है अब मुझे कौन बच्चा बताएगा कि imbibition के लिए कौन सी दो condition चाहिए बताओ imbibition के लिए पहली condition है कि gradient होना चाहिए high concentration से low gradient मतलब high water potential कहा होना चाहिए पानी में seed में low water potential दूसरी condition है affinity seed और पानी के बीच में attraction होना चाहिए याद आ रहा है अरे बोलो ठीक है तो हमने क्या क्या पढ़ लिए आप जरहां revise कर रहे है सबसे पहले water potential water potential can be zero positive negative यूनिट पास्कल वाटर पोटेंशल को वाट सोल्यूट पोटेंशल प्रेशर पोटेंशल दोनों को एड़ करके हम लिखते हैं सोल्यूट पोटेंशल हमेशा negative होता है किसी open वीकर में pure water में water potential zero होगा क्यों zero होगा क्योंकि solute नहीं है pressure zero लेंगे प्रेशर पोटेंशल कब zero होता है open वीकर में ठीक है प्रेशर पोटेंशल positive कब होता है जब push लगाते है negative कब होता है जब pull लगाते है transpiration pull उसके बाद हम बात कर सकते हैं बिटा हमने बात की osmosis osmosis हमेशा semi permeable membrane के आरपार होती है पानी मूब करता है hypo से hyper हम reverse कब करा सकते हैं जब osmotic pressure से ज़्यादा pressure लगा दें ठीक है reverse osmosis करा सकते हैं osmotic pressure solute potential एक ही बात है बस direction opposite है solute potential और osmotic potential एक ही चीज होती है plasmolysis कब होती है बिटा plasmolysis होती है shrinkage of protoplast प्रोटो प्लास्ट अंदर की तरफ shrink कर जाए protoplast क्या होता है cell minus cell wall clear है कि नहीं बताओ सही है वाई इस बटा मेरी बास समझ में आ रही है ठीक है पानी एंटर करके जो दिवार पर प्रैशर लगता उसे तरगर प्रैशर कहते हैं इंबाइबीशन बता दिए अब आ जाओ जरा लॉंग डिस्टेंस ट्रांस्पोर्ट की बात करते हैं मेरी बात बाद्धांस जुनना NCIT ने क्या पढ़ा है बिटा NCIT ने कहा है कि देखो भाई लॉंग डिस्टेंस ट्रांस्पोर्ट का जो प्रिंसिपल है उसे हम बल्क फ्लो मास फ्लो कहते हैं क्या बोलते हैं भीया बल्क फ्लो और मास फ्लो कहते हैं जल्दी यल्दी से करेंगे बिटा बल्क फ्लो मास फ्लो कहते हैं यह है क्या सुनना द्यान से यह कहता है bulk flow mass flow कहता है कि चाहे पानी हो चाहे solution हो चाहे suspension हो सभी same pace से सारी चीज को ले जाएगा for example मान लो मेरे पास यह इसको analogy analogy मतलब similarity reverse से है bulk flow mass flow कहता है कि पानी जब high pressure से low pressure की तरफ flow करता है तो अपने साथ सारे solute और solution सबको same pace से ले जाएगा यह long distance ट्रांसपोर्ट का क्या है principle है इसका नाम है bulk flow mass flow bulk flow mass flow कहता है कि जायलम flowem के अंदर पानी फ्लो करता है वो अपने साथ खाना और mineral दोनों को high pressure से low pressure की तरफ ले जाएगा अब आपको यह समझना पड़ेगा कि move कौन कर रहा है पानी तो पानी जब move कर रहा है तो दो तरह की फोर्स लगती है push जिसे positive pressure कहते हैं और लग सकती है पुल जिसे हम क्या बोलते है negative pressure कहते है क्या यहां पर कोई doubt है किसी को ठीक है उसके अलावा NCRT ने बोला है कि short distance transport काफी जाधिया slow है कितना slow है 50 micrometer move करता है 2.5 second में तो इससे पानी नहीं transport हो सकता उसके लिए मुझे क्या चाहिए bulk flow और mass flow चाहिए और इसके लिए force कहां से आएगी या तो पानी को push करेंगे या pull करेंगे pull का example है transpiration pull और push का example है मेरे पास root pressure root pressure एक तरीके का push होता है और transpiration pull मेरे पास क्या होता है एक तरह का pull होता है ठीक है अब हम बात करेंगे बिटा पानी के absorption होना जो मैं point बोलूँगा उसको सुनना सबसे पहले सबसे पहले mineral absorb होता है mineral absorb होता है किसके अंदर root air के अंदर फिर पानी absorb होता है और पानी हमेशा passive absorb होगा याद हो जाएगी बात क्या क्या point याद करना है सुनेंगे सब हम यह कह रहे हैं कि पानी कैसे एब्जॉब होगा root के अंदर सबसे पहले देखो, अगर मुझे transport और water करना है, तो मुझे 3 step करने है, पहला पानी कैसे एंटर करेगा, दूसरा पानी कैसे transport होगा, तीसरा transpiration, पानी की entry कैसे होती है, 100% passively, question directly आएगा, NCRT ने लिखा है कि millions of root हेर होते, पानी हमारा pass होता है कैसे एब्ज़ूब होगा एक भादवब हो जाता है तो फिर किसमें जाता है रूट में जासा अब दीको उसका पैठ्ध वे क्या है ढ़ная मेरे पास यह रूट हेर में अब्ज़ूब हो गया कोर्टेक्स में वो कैसे मोव करता है इपोप्लस्ट तो आपको एपोफ्लस्ट वो S follower सभद समझना पड़ेगा उसके बाद देखो पानी क्या हुआ सबसे पहले वो रूट göz में अब्जॉब हुआ उसके बाद कॉर्टेक्स में वो जा रहा है और कॉर्टेक्स में कैसे जा रहा है यह पैसिवली जा रहा है ठीक है मतलब पानी कैसे जा रहा है अब क्या है यह वाली लेर क्या रहा है यह सुविरिन लगा हुआ है फिर यहां से इधर जाकर इस साई निकल गया अगर आप से पूछा जाए कि endodermis में कौन सा ट्रांसपोर्ट होता है उसे सिंप्लास्ट कहते हैं. सिंप्लास्ट में क्या नहीं होती? मेंबरेन क्रोस नहीं होती. तो यहाँ पर पानी के एब्जॉप्शन में आपको दो-तीन चीज़े याद रखना है. पहला याद रखना है कि पानी हमेशा passively absorb होता है, पानी cortex में एपोप्लास्ट मूव करेगा, एंडोडर्मीस में सुबिरिन उसे force करती है कि वो membrane पार करे और साइटोप्लास्ट से मूव करे, सुबिरिन बनाती है Casperian strip, किसमें होती है एंडोडर्मीस में, फिर pericycle में वो free है एपोप्लास्ट मूव करने के लिए, किस बच्चे को ये line याद है, कि यंग root में पानी directly xylem में एंटर करता है, ये line लिखे है NCRT में, याद आ रहा है, ये चीज़ समझ में आ रही है, डिरेक्ली एंटर करती है, दूसरा, पाइनस का सीड बिना माइकोरीजा के जर्मिनेट नहीं कर पाता, obligatory association है, क्योंकि उसको पानी absorb करके देता है, सही है, सही है, अरे थोड़ा slow पढ़ाऊंगा तो 5000 साल में होंगा ये, slow ही पढ़ा रहा हूँ, हाँ, हाँ, जल्दी, fast, आ जाओ, आ जाओ, हाँ, सही है ना, ये लाइन याद है कि नहीं, अब तुझे यहाँ से space से क्या क्या कुशन आएगा, पहला statement based question, पानी 100% passive way absorb होता है, दूसरा, पहले mineral absorb होता है, फिर पानी absorb होता है, endodermis में क्या होती है, simplast होती है, cortex में क्या होती है, epoplast होती है, क्या ये लाइन याद है, simplast में membrane cross होगी, मानते हैं membrane cross होगी, अब आजाओ, अगर पानी को उपर चड़ाना है, तो उसे हम कहते हैं, ascent of sap, सुनना ध्यान से, पानी एक बर जायलम में आ गया, तो पानी अब उपर जाएगा, पानी उपर जाने के लिए, हमारे पास दो थियोरी है, एक है root pressure थियोरी, और दूसरी है, cohesion, tension, transpiration, pull थियोरी, scientist का नाम चाहो तो कर लो, जरूत नहीं है, root pressure थियोरी क्या है, ध्यान से जुनेंगे, root pressure थियोरी, ये explain नहीं कर पाई, कि पानी कैसे उपर जाएगा, पर ये explain कर पाती है, कि छोटे plants में, gutation कैसे होगी, हना gutation कैसे होगी, ये चीज, clear है, ये चीज समझ में आ रही है, ठीक है जरू, तो हम यहाँ पर क्या पोड़ रहे है, सुने ध्यान से, हमने पानी को enter करा लिया है, पानी यहाँ पर पोर्स फुली आता है, और उपर की तरफ क्या लगता है, पुश, तो सबसे पहली लाइन, आपने कोश्चन के लिए याद रखनी है, कि पानी, सुरी, मिनरल जाइलम में एक्टिवली इकठे होंगे, फिर पानी आके पुश लगाएगा, अब सुनो ध्यान से, रूट प्रेशर के बारे में क्या-क्या पॉइंट याद रखेंगे, पहला, रूट प्रेशर कब लगता है, जब मिनरल एक्टिवली एब्जॉब होता है, उससे वाटर पोटेंशल दिक्रीज होगा, और वाटर एंटर करेगा, रूट प्रेशर कैसा प्रेशर है, पॉजटिव, और क्या है, पुश है, और इसका मेगनिटूट कम होता है, मेगनिटूट क्या होता है, कम होता है, यह एफेक्टिव है सिर्फ हर्बेशियस प्लांट में, Herbaceous का मतलब छोटे plant में effective होता है अब इसकी वज़े से क्या होता है? Exceduation Exceduation कोई guttation कहते है Exceduation क्या होता है? Early morning और late evening में जब transpiration pull कम होता है तो leaf margin से पानी जो है H2O liquid की form में loss होता है Leaf margin से, यहां से कम होता है? जब बाहर humidity ज़ादा हो Transpiration कम हो रही हो Late evening, early morning में ऐसा होता है तो plants के अंदर एक positive pressure होता है उसे root pressure कहते है दूसरा क्या होता है? जब transpiration pull ज़ादा हो तो दोपहर के समय water column तूट जाता है उसे replace करने के लिए replace करने के लिए द्यांस उने बिटा replace करने के लिए दुबारा से उस column को जोडने के लिए root pressure काम करता है तो root pressure से क्या क्या काम है? question आएगा पहला, root pressure लगता कैसे है दूसरा, root pressure, positive pressure, yes root pressure क्या काम कराता है? छोटे plants में effective है काम क्या कराता? gutation gutation कोई exaggeration कहते हैं उसका मतलब है पानी का liquid की form में स्टोमेटा से loss नहीं होता है margin से loss होता है सर हमारे टीचर ने हाइडर थोर्ट्स लेकवाए था मैंने भी पहले लेकवाए था अब नहीं आएगा clear है हाइडर थोर्ट्स अब नहीं आएगे दूसरा ये क्या करता है regeneration of water column करता है clear है root pressure को measure कर सकते है strong pull कैसे लगेगा देख बेटा ध्यान से सुन plant में strong pull ऐसे लगता है कि पानी gas की form में leaf के अंदर convert हो जाता है और पानी के vapor यहाँ बाहर भी होते हैं तो जैसे ही ध्यान से सुने जैसे ये vapor हटते हैं अंदर के vapor बाहर आते हैं और ये पानी का जो column है convert होता है leaf के अंदर तो जो gas की form में convert होगा ये बाहर आएगा इस water column पे खिचाओ बनता इसे transpiration pull कहते हैं clear है बोलो बटा हाँ गटेशन में पानी के साथ mineral भी होता है बिल्कुल सही है तो strong pull कैसे लगा ये हमने देख लिया दूसरा क्या है ये जो water कॉलम है ये तूटता क्यों नहीं है इसके लिए तीन फोर्क्स की बात करती है अंसियाटी कोहेशन अडेहशन और सर्फेस टेंशन इसकी वजह से water column नहीं तूटता तो मैं आपसे सवाल पूचता हूँ पानी सुने धान से पानी चड़ाने के लिए ट्रांस्परेशन पुल काम करेगा और कैपिलरी एक्शन दूसरा water column क्यों नहीं तूटेगा कोहेशन टेंशन सर्फेस टेंशन की वजह से clear है कि नहीं सही है याद आ रहा है अरे पी-पी टाइप के बच्चो याद आ रहा है आ रहा है ठीक है अब जुनो ध्यान से ध्यान से जुनना ट्रांस्परेशन क्या होता है याद करो ट्रांस्परेशन होता है loss of water किसकी form में वेपर की form में लीफ प्लांट के सर्फेस से मैंने सर्फेस क्यों लिखा है क्योंकि स्टैम से भी हो सकता है इसकी वज़े से cooling effect होता है 10 से 15 degree Celsius temperature कम हो सकता है transport होता है किसका पानी का और mineral का आपको याद होगा कि C3 plant में C3 plant में क्या होता है सुनो जब हमारे पास पानी बहर जाता है तो CO2 अंदर आता है C3 plant में जादा पानी का loss होता है किसके exchange में CO2 के exchange में याद आया कि नहीं हाँ सर आग याद आ गया दूसरी चीज क्या है बिटा ट्रांस्परेशन आपको पता होना चीए कि प्लांट के सरफेस पे गैस की फॉर्म में पानी के loss होने को ट्रांस्परेशन कहते हैं इसमें आपको याद रखना है कि C3 plant कम efficient है as compared to C4 plant दूसरा कौन से factors हैं जो ट्रांस्परेशन अफेक्ट करते हैं कैनोपी कैनोपी मतलब ट्री का कवर लीफ का साइज स्टो मेटा कितने खुलेवें कौन सा टेस्ट है ट्रांस्परेशन के लिए कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट ठीक है कौन से factors है external humidity बाहर जादा होगी ट्रांस्परेशन कम temperature बाहर जादा होगा ट्रांस्परेशन बढ़ेगा light दे टाइम में ट्रांस्परेशन जादा होता है inside leaf co2 यह आंसर करो कि अगर लीफ के अंदर co2 की concentration जादा है तो ट्रांस्परेशन घटेगा बढ़ेगा जल्दी से आंसर करो जल्दी से आंसर करो अगर लीफ के अंदर अरे जल्दी करो ना भाई चाहिए इंक्रीज नहीं होगा डिक्रीज होगा सबस आजाओ अब आजाओ जड़ा ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा का मेकेनिजम देखते हैं इसमें आप क्या भूल सकते हो सुन लो आप यह भूल सकते हो कि जो इनर वॉल है वो क्या है ठिक और एलास्टिक है और यह रेडियली अरेंज सेलूलोस के माइक्रो फिब्रिल है कैसे लगे है रेडियली अब क्या होता है सुन लो ज्यान से सबसे पहले वाटर पोटेंशल गार्ड सेल में डिक्रीज होता है यहां पर यहां पर वाटर पोटेंशल डिक्रीज होगा सबसीडरी से पानी एंटर करता ह सब्सीडरी से पानी एंटर करता है उससे क्या होगा मिरे पास यह एसा हो जाता है देखो स्टोमेटा ऐसे इसको टरजीड के दिया तो इसमें यह Bulge out होगी बोह समझ में आता यह कॉशन आ सकता है और स्टोमेटा ओपन हो गया इसके लिए कुंसा मिनरल चाहिए चाहिए स्टोमंेटा खोलने के लिए बताओ के पलस आयंड चाहिए के पलस आयंड क्रीसे तो आपको यह यह पॉइंट करने गए पहले इनर वाल सरकपयद थिक्ष कर एलास्टिक ऑट एलास्टिक ऑउटर वाल थिन है ठीक है उसके बाद के वाद मत चीज या चीज तो यहां पर गाड़ सेल कैसा है तर्जिड है तो क्या-क्या पॉइंट याद किये तर्जिड याद कर लिया के प्लस याद कर लिया बल्ज और क्रीशंट याद कर लिया ठीक और एलास्टिक याद कर लिया कर लिया अरे हां कर लिया के नहीं अब कोश्चन में पूछो यह कोई सवाल हुआ है जल्दी बोलो ठीके सर आगे आ जाओ जल्दी जल्दी सर अच्छा मिनरल ट्रांस्पोर्ट में क्या क्या पॉइंट से सबसे पहले सुनों मैं आप से पहला सवाल पूछता हूं मिनरल एब्जॉब होता है एक्टिव और पैसिव दोनों होता है जादा क क्या होगा सर जादा एक्टिव होगा एक बर मिनरल एब्जॉब हो जाता है तो ट्रांस्परेशन स्ट्रीम पानी के साथ वह उपर जाता है एंडोडर्मिस कंट्रोल करती है एंडोडर्मिस कंट्रोल करती है कि टाइप कौन से टाइप का और कितने एमाउंट में साइलम जो होता है वेता और इन औरनिक दोनों के लिए होता है सेम चीज फ्लूयम के लिए होगा वह वो भी औरगेनिक औरगेनिक दोनों के लिए होती हैं अगने मैं सबसे पहले फ्लोएम का ट्रांसपोर्ट जो है सोर्स और सिंग कॉनसेप्ट से होता है सोर्स वो होता है जहां से सुक्रोज मूव करता है सिंक वो होता है जहां पे खाना पहुंसता है मेरे पास नॉर्मल मीजोफिल सेल सोर्स की तरह काम करेंगे अब नॉर्मल टाइम पे सोर्स और सिंक बदल सकते हैं रूट सोर्स भी हो सकती है अब जर देखो मीजोफिल से खाना एक्टिवली एक्टिवली ये पॉइंट भूल जाओगे एक्टिवली एनरजी खर्च करके companion cell में आगे ये पहला step हो गया दूसरे step में एक्टिवली वो खाना किस में आगे यहाँ पर दूसरा step यहाँ आगे तीसरे step में जाइलम से पानी इधर आएगा फिर repeat कर रहा हूं मीजोफिलसल से खाना यहां आ गया यहां से खाना यहां चला गया दोनों actively है पानी यहां आ गया यहां से क्या हुआ एक pressure develop हुआ उससे खाना और पानी यहां move कर गया यह 4 step है फिर खाने को हमने क्या करा यह सिंक है सिंख में मैंने फूड को भेज़ दिया यह मेरा फिफ्थ स्ट्व हो गया पानी वापती चला गया जायिलम में इस सिक्स्ट क्या तो सबसे पहला कोशन क्या आएगा पहला कोशन यह आएगा तो यहां पर क्या है पुश और प्ल फॲल है सर पुश है पॉस्टिव प्रेशर है तीसरा सवाल हां जो यह लोडिंग और अन्लोडिंग क्या है सर एक्टिव है लोडिंग और अन्लोडिंग क्या है दोनों एक्टिव है तीसरा सवाल जल्दी बोलो हाँ सब ठीक है तो ये मेरे पास वो concept है जो आपने ध्यान रखना है ठीक है आगे चलेंगे बिटा आगे चलेंगे गड्लिंग गड्लिंग एक्सपरिमेंट में हम क्या करते हैं सबसे पहली चीज याद रखो फ्लोयम बहार होता है जायलम अंदर की तरफ होता है गड्लिंग एक्सपरिमेंट में फ्लोयम काट देते हैं फ्लोयम का काम क्या होता है फूड को उपर से नीचे की तरफ लाते हैं तो यहां खा मरेगी क्योंकि रूट को खाना नहीं मिलेगा उसके बाद क्या मरेगी शूट मरेगी क्या ये बात समझ में आ गई क्लियर है कि डन है तो मैंने क्या-क्या पॉइंट आपको रिपीट कर देते हैं फटा-फट से गर्डिंग क्या काटते हैं सर फ्लोयम काटते हैं खाना उपर से नीचे की तरह मूफ कर रहा होता है अगर यह दुबारा से पार्ट नहीं रीजनरेट हुआ तो कौन मरेगा पहले सर रूट मरेगा क्लियर है जल्दी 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 फास्ट ठीक है सर बढ़िया है आजो वह सवालों के जवाब दोंगे आप पहला कोशन करो पहला सवाल इस संसें डिजॉलफ इन प्योर वॉर्ट यह तुमारे पास बीकर है इसमें तुमने एल्दी अपर ओपन पी कर रहों मेरे पास प्योर स्वस्पीर शॉल्वी इन क्योर वाटडर कांसें टेरेशन ओफ और डिक्रीज है वह संट्रेशन ओऊ डिक्रीज हो गई है दियर रिज़ेल्ट इनक्रीज इन वातर पॉटेंश्यल इंक्रीज नहीं होगा बतो डिक्रीज होगा रिड्यूसिंग स्वाटर पॉटेंश्यल यह ठीक लग रहा है यह गलत लगर देट है अगर आप सुलीट add करोगे तो माल लो water potential 0 था water potential माल लेते हैं minus 10 हो गया तो water potential decrease हो गया तो answer first का क्या आ गया भाई B आ गया सही है चलिए बढ़िया है solute add करने से water potential गटता है concept यह which of the following is apoplastic moment देख भाई apoplastic moment कौन साइन में से it occur through cytoplasm it occur through plasmo decimata it involves crossing the membrane तीनों को बोल सकते हूँ अपोप्लास्ट है करेक्ट फोर अपोप्लास्ट ओहो cytoplasm crossing the membrane none of these आएगा यह answer आएगा नन क्योंकि यह सारे simplast है यह सारे क्या है बिटा simplast है तो यह question जो है अपोप्लास simplast की बात कर रहा है आगे चलेंगे आगे चलेंगे the magnitude of lowering of water सुने जान से बिटा the magnitude of lowering of water potential due to dissolution of solute अगर आप solute add कर रहें कितना कम होगा उसे क्या बोलेंगे बताओ मालो water potential जो है वो जीरो है हना मैंने solute add किया या मालो solute potential zero है मैंने solute add किया अब solute potential minus 5 हो गया तो यह जो difference आया है ना इसे हम क्या बोलते हैं बिटा solute potential third का a आएगा third का क्या आएगा a आएगा अभी कैसे आजाएगा pressure कैसे लगा देगा solute add कर रहा है ठीक है सब आगे देख लेते हैं वेल्यू आफ सॉल्यूट potential जल्दी फास्ट वेल्यू आफ वोड्यू पोटेंशल जल्दी फास्ट वेल्यू आफ सॉल्यूट न्यूटेंट्स और plant growth regulator ठीक है अब सबसे ज़्यादा चीजे इसमें दे रखें यह चारों चीजे मूव करते हैं फ्लारिंग प्लांट में चारों इसमें क्या नहीं है मिनरल नहीं है इसमें हॉर्मोन नहीं लिखा हुआ तो मेरे पास स्विफ्ट का क्या आएगा भी आएगा ठीक है और कोशन करा हो six over small distance हाँ बरी small distance transport सब्स्टेंज बूव बाई diffusion only पिटा देखो, साइटो प्लास्मिक ये only वाला काड़ दो, ठीक है, diffusion and by साइटो प्लास्मिक स््क्रीमिंग without supplemented by, हमेशा याद रखो बिटा, diffusion, साइटो प्लास्मिक स्क्रीमिंग और active transport ये तीनों short distance है, नहीं यह तीनों क्या है। short distance B कैसे आएगा। स्मॉल डिस्टेंस विटा एक्टिव ट्रांस्पोर्ट भी स्मॉल डिस्टेंस ही होता है हना एक्टिव ट्रांस्पोर्ट स्मॉल डिस्टेंस होता है एस तोड़ी है हाँ एक्टिव ड्रांस्पोर्ट भी स्मॉल डिस्टेंस होगा आ गया जो यह वाला बताओ जराई इसमें कहां गलत है हाँ भी बताओ जल्दी इसमें से बताओ जल्दी से सेवन सेवन अरे सेवन जल्दी करो अगर किसी कोश्चन के आपको डाउट है तो उसको हम अभी सेवन लॉंगी ट्यूडनल सेलूलोज यह रहा इसमें लॉंगी ट्यूडनल होते हैं सही है गार्ड सेली फोटो सिंथेटिक डाइकॉट यह ठीक है हाँ यह वाली जो स्टेटमेंट है यह कब होगी जब गार्ड सेल अभी पढ़ा हमने तरजिड होगा सही है सर फोर्थ अच्छा यह देखना फ्लैसिड गार्ड सेल हैव इनर क्रीसेंट शेप वह भी वैसे भी आउटर होने वाला था डी आएगा डी भी गार्ड सेल फोटो सिंथेटिक क्लोनोप्लास्ट होता है उसमें आगे आ जाओ हाँ पर सिंपल डिफ्यूजन में सैचुरेशन होगी नही होता है एक्टिव ट्रांस्पोर्ट में चैनल यह भी गलत है साइटो प्लास्मिक स्ट्रीमिंग एक्टिव प्रोसेस है एट का फूर आएगा एट का फूर आएगा देख ले पिटा द्यांसे अगला कोश्चन ले नाइन प्लांट लैक सर्कुलेटरी सिस्टम सही है जाइल से यूनि डिरेक्शनल होता सही है यह गलत है अगर मिनरल फ्लोम से जाएगा तो क्या यूनि डिरेक्शनल होगा नहीं होगा इन फ्लोरिंग प्लांट देरीजा कॉंप्लेक्स बट ओडर्ड ट्राफिक मॉलिक्यूल्स हाना हमें इनकरेक्ट पूछा गया मिनरल ऑल्वेज ओल्वेज नहीं होगा विटा थीक है तो नाइंट का मेरे पास थर्ड आ गया क्योंकि फ्लोम से भी जा सकता है नाइंट का थर्ड आ गया जल्दी देखो विटा जल्दी फास्ट कोश्चन थोड़ा जल्दी पड़ो टेंथ आ जाओ विच और फाउनरल लोकेशन हां बही म प्लाजमोलिस यह करते है अकर वेंस प्लेज इन हाइपर टोनिक सोलूशन यह तो ठीक लग रहा है सोल्यूट पोटेंशल और साइटो प्लाजमी साओं देन इद्धा यःँ पर पानी इसके प्लाजमोलिस की तो मेरे पास माइनश 10 है तो पानी बाहर आना चाहिए यहां परدة इसनके लिए मैरे low होना चाहिए तभी पानी बाहर आएगा तो solute potential of cytoplasm is higher than the solute potential external ये भी सही लग रहा है बिटा water from बाहर move करेगा osmotic pressure water from cytoplasm move into external solution then from vacuole, cytoplasm का higher होगा than external solution osmotic pressure decrease करेगा ये भी सही है, not true पूछाए न water from इसमें से पहले किसमें move करेगा move into external solution and then from ये सारी सही लग रहे है solute potential of cytoplasm मालनों कहां गया एक मड़ोग भाई ये साइटोप्लास्म में बिटा है, इधर द्यान से सुन cytoplasm का solute potential क्योंकि बाहर solution क्या रखना, hypertonic तो सारी सही है इसमें, actual में स्टेट्मेंट बिटा लगबग सारी ठीक है देखो मेरी बात सुनो ज्यान से osmotic pressure क्यों घटेगा, पानी निकलने से pressure घटता है, सुरी, बढ़ेगा decrease होगा, increase होगा बच्चे D आएगा, सुनो, सुनो, सुनो देखो, मेरी बात सुनना ये तीनों ठीक है osmotic pressure क्या होता है जब पानी बाहर निकलेगा तो मुझे बताओ, अंदर concentrated solution होगा जब concentrated solution होगा तो osmotic pressure क्या होगा, increase होगा क्या होगा, increase होगा ये समझ में आ रहा है, नहीं मेटा, भी ठीक है solute potential, देख मेरी बात समझ ध्यान से अगर मेरे पास ये देख, ये cell है और ये cytoplasm है ये hypertonic है hypertonic में मतलब जादा solute है, अगर जादा solute है, तो उसका solute potential low होगा के नहीं, हाँ समझ इस बात को, ये ठीक है clear है, हाँ ठीक है, D क्या होगा, जब पानी बहार निकलेगा ना, तो और concentrated होगा, osmotic pressure बढ़ना चाहिए, ठीक है, थोड़ा मुश्किल है कोशन ये, हाँ भी, guttation कब होती है pressure positive होगा जाइलम में, guttation में क्या नहीं होता, ये 3rd 13 का 3rd, चीक है देख लो, 13 का 3rd आएगा negative pressure नहीं होता सही है, आगया आजो which of the following is not epoplast crossing the cell membrane, tracheids, cell wall ये dead है सब स्टो मेटल कैविटी का मतलब leaf में, यहाँ पर पानी है cells के बीच में, ये भी क्या epoplast है तो ये क्या है, ये simplast है 14 का 1st, बेटा आप confuse ना होना उस question में osmotic pressure वाले में, 14 का 1st आएगा आपको ये समझ में आ रहा है, जादा कर question, epoplast, simplast, gattation के round आएंगे, हाँ भी nitrogen किस फर्म में transport होती है, हाँ भी देख लो, NCRT चक करो, तुम्हें first answer मिलेगा, किसी ने check करनी है, NCRT, NCRT चक करो जड़ा है इसकी, इसकी NCRT चक करो जल्दी, इसकी NCRT चक करो, हाँ, इसकी NCRT चक करो, हाँ, हाँ, NCRT चक करो, ये आएगा, ज्यादा और्गेनिक देन इन और्गेनिक, NCRT चक करो, मिल जाएगा, कहाँ पर, मिनरल ट्रांसपोर्ट में, हाँ, ओपनिंग ओफ, क्लोजिंग में, क्या होता है, ओपनिंग कर आ रहे है, आउटर वाल ओफ, गाड़ सेल, बल्ज आउट, ठीक है, इनर वाल, क्रीसन शेप, क्या नहीं होगा, 16 का फोर्थ, हाँ, 16 का फोर्थ, 15 चेक कर लो, NCRT से, फिर बाद में बोला नहीं आ गया था, क्योशन, ठीक है, यह तो हो गया, क्योशन, 17 से में, हभी नॉर्मल टाइम में, ध्यान सुनेंगे, नॉर्मल टाइम में, यह लीफ है, यह सोर्स होगी, और रूट क्या होगी, सिंक होगा, सोर्स ओफ फूड, हभी खुद से देख लो, तो मेच्योर लीफ, नॉर्मल टाइम में, क्या होती है, सोर्स होती है, यहां से खाना मूव करता है, खुद से देखो, भीटा, खुद से देखो, हाँ, सही आ गया आ जो, विचोर दो फॉलिंग इस नॉट करेक्ट अबाउट ट्रांसपोर्ट थू फ्लोयम, हभी फ्लोयम का ट्रांसपोर्ट पॉस्टी प्रेशर है, हाँ सर, बल्क फ्लो मास फ्लो फॉलो करता है, हाँ, अब यहां पर एक बच्चे को समझना पड़ेगा, कि फ्लोयम जो था ना उसमें लोडिंग और अलोडिंग एक्टिव था, पर यह वाला ट्रांसपोर्ट जो है, यह पैसिव है, तो आपको समझना पड़ेगा कि लॉंग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट कभी एक्टिव नहीं हो सकता, लॉंग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट कभी एक्टिव नहीं हो सक सब्सक्ता लोडिंग अलोडिंग एक्टिव है हाँ सठीक है बढ़िया है और बताओ एस्प्रिन वगरे नहीं करनी है आपने विचो दो फॉलिंग इंक्रीज वॉल्यूम ओफ कोलोड बताओ वहिए टॉंटीवन बताओ टॉंटीवन बताओ बच्चे मैं आंसर चेक नहीं कर पाऊंगा लाइव में कि अगर कोई एक आत गलत होगा तो उसका मैं सही आंसर आपको अलग से टेलिग्राम पर दे दूँगा ठीक है पर अगर अगर आप ध्य इंबाइबीशन हाँ ठीक है अना इंबाइबीशन नेक्स्ट है हाई ऑस्मोटिक प्रेशर किसमें होता भाई रूट में हाइस रूस्मोटिक प्रेशर सुनों ध्यान से बिटा ध्यान सुनों रूट जो है मेरे पास ध्यान सुनेंगे रूट में जो होगा इस रूस्मोटि पानी है पानी के आसपा सॉल्यूट जादा होता है यहां पर तो रूट में भी काफी सारा सॉल्यूट रखना पड़ेगा तभी पानी खीच पाएंगे मतलब ऐसी कंडिशन जहां पर पानी बहुत कम होता है रूट को अपना ऑस्मोटिक प्रेशर जादा रखना पड़ता है की खिचने के लिए वैसे ऐसा कोशन आएगा नहीं आपके पास कभी भी अच्छा यह वाला कर सकते हो विच ओ धौलिंग प्लांड सेल हैं है फी स्मोटिक परेशर इस नहीं प्लस में यह सारे आस्मोंटिक प्रेशर दे रखे ठीक है इसका हाइस ऑस्मोटिक पटेंचल बताना है बताओ बढ़ी जल्दी से नीद आरही है इसोजा वाई जाके हां बढ़ी जल्दी बता सर इनमें सम्में माइनस कर दो तो यह माइनस 20 हो गया क्या यह आंसर होगा नहीं यह माइनस 2 हो गया तो मैं आपसे पूछ रहा हूं माइनस 2 बड़ा है कि माइनस 20 बड़ा है सर माइनस 2 बड़ा है तो यह यह आंसर आएगा कि जिसका Osmotic Pressure low है देको यह low Osmotic Pressure है यह high Osmotic Pressure है तो जिसका Osmotic Pressure low है उसका Osmotic potential क्या होगा High D answer आएगा हाँ डी आएगा ठीक है जर्णा देखें कुछ previous year के question है देखें आपको कितने आ रहे दप्रोसेस डिस्पॉंसिबल कर लोगे यह वाला कर लोगे जल्दी बताओ जल्दी करो पीवाई क्यों आगए फास्ट पास्ट फास्ट जल्दी बेटा फास्टAl स्ट पीजु आगे जल्दी करो गर की क्यों गाये हाँ सरय तो एक्दम असान है में रूट प्रेसर टनμ अ आप देख लो वाटर मिंदल और गैनिक ठीक है ओनली अटा दो है ओनली वाले नहीं आएंगे वाटर मिंदल सॉल्ट और गैनिक नाइट्रोजन एन हॉर्मोन अना चारों चीजे ट्रांस्पोर्ट करता है कि यह वाला देखो और देखो जैन से खाना नीचे से ऊपर उपर से नीचे किसी भी डिरेक्शन में जा सकता है तो नॉन मल्टी गलत हो गया अपर डाउन्वर्ड नहीं लगा सकते हैं बाइ डिरेक्शनल लगा सकते हैं क्योंकि फ्लोयम में खाना बिटा आप खुद से देखो अगर लीफ से से उपर भी जा सकता है तो हम क्या लगा सकते हैं और दिखाओ ऐसे कोशन आएंगे तो एकदम उनको देखो स्टोमेटल मुव्मेंट इस नौट अफेक्टेड बाई हमने टेंपरेचर पढ़ाता लाइट पढ़ाता सियोटू पढ़ाता तो क्या आएगा सर सी आजाएगा यह यह था ओपनिंग ऑफ क्या है देखो कॉंट्रेक्शन ऑफ आउटर वाल डिक्रीज इंटर्जिटिटी डिक्रीज नहीं होता ओपनिंग के लिए रेडियल माइक्रो फिब्रिल हाँ रेडियल से फर्क पढ़ता आप पढ़ता है लॉंगिट्यूडनल किसमें है वो में नहीं है कॉंट्रेक्शन ऑफ आउटर वाल ऑफ गार्ड से लिए नहीं रेडियल इससे फर्क पढ़ेगा 28 का सी है कि नहीं है ना सही है सर तो पीवाई क्यू में ज्यादा कर कोश्चन आपके गटेशन के आएंगे अगला चैप्टर ले लेते ठीक है मैं जो जो रिवा के वहाँपिल आपके जल्दी फास्टा कि वॉं सैक्क ने किस एर में हइड्रोपोनिक्स दित्कवर किया था जल्दी जल्दी फास्ट झाजाओ हाँ अबभी कॉइंट वाह जलेंगे सबसे पहला सबसे पहले वों सैक 1860 हैड्रोपोनिक्स स्वैलेस कल्चर कहते हैं इसमें deficiency role amount measure करने के लिए सही है, ठीक है, दूसरी चीज, किसी को याद है कौन से plant का commercial culture करते हैं, सर टोमेटो और क्या था, लेट्यूस याद है, टोमेटो लेट्यूस, इनके बारे में सीडलेस कुकुम्बर का commercial culture करते हैं, अब आता है topic criteria of essentiality, NCRT कहती है कि 105 type के mineral हमारे पास present होते हैं, plant उसमें से 60 type के ले सकता है, कुछ radioactive mineral भी मिल जाते हैं, क्या सारे essential हैं, सारे essential नहीं है, सारे mineral essential नहीं है, तो mineral वो essential होते हैं, जिनको replace नहीं कर सकते हैं किसी दूसरे से, दूसरा उनका direct role होना चाहिए metabolism में, और वो life cycle में involved होने चाहिए मैं repeat कर रहा हूँ, direct role metabolism, directly involved होना चाहिए किस में, किस में involved होना चाहिए metabolism में, life cycle उसके बिना पूरी नहीं हो, और किसी दूसरे mineral से उसे replace ना कर सके, clear है कि नहीं, सही है सर, अब हमने क्या बोला है, हमने amount के हिसाब से macro और micro करा है, more than 10 million more per kg dry weight याद रखना, हमेशा याद रख है, कि अगर मैं leaf का 1 kg dry weight लिखूं, लू, उसमें से 10 million more हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, macro nutrient बोलेंगे, carbon hydrogen oxygen nutrient नहीं है, carbon hydrogen oxygen, sorry mineral नहीं है, वो nutrient है, वो directly soil से नहीं मिलते, चोन PSK calcium mg, ये 9 macro हैं, फीकू, नीमो, बीकल, MNZN, ये 7 micro हैं, दोनों को add करके 17 मेरे पास essential हो गए, ये वाले beneficial हैं, कोबाल्ट, सोडियम, सिलीनियम, सिलिकॉन, ये higher plant में चाहिए, ये किस में चाहिए, higher plant में, क्या मैंने macro, micro याद कर लिए, चोन PSK, सी का mg, ठीक है, सोरी, calcium mg, फीकू, नीमो, बीकल, MNZN, ये beneficial element है, जो higher plant में चाहिए, कोई doubt है, यहां तक, अरे कोई doubt है, यहां तक, macro, micro के direct question आ जाएगा, कि इन में से कोन से macro है, कोन से micro है, एक previous error का question है, वो गलत है, ध्यान रखना, आगे आज़ो बेटा, अब हमारे पास role की direct बात कर लेते हैं, हमने minerals के role को चार ग्रूप में divide किया था, पहला structural element, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, ये structural element होते हैं, फॉस्फोरस सलफर, औस्मोटिक potential मैं कोन बेंटेन करता है, पोटेशियम, energy के लिए, energy के लिए, हमारे पास क्या होगा, magnesium होता है, chlorophyll में, chlorophyll समझ में आता है, chlorophyll में हम बात कर सकते हैं, या फॉस्फोरस होता है, उसके अलावा activator of enzymes होते हैं, ये चार ग्रूप थे, अब हमने role की बात कर ली, nitrogen कहां होता है, प्रोटीन में, amino acid, nucleic acid में, phosphorus, DNA, RNA, nucleotide, sulfur बहुत important है, याद करके जाना, sulfur containing amino acid बताओ, methionine, cysteine, cysteine, repeat कर रहाँ, methionine, cysteine, cysteine, उसके अलावा विटामीन होता है, thiamine, acetyl, coenzyme, इनके अंदर क्या present होता है, याद करो, इनके अंदर क्या present होता है, इनके अंदर क्या present होता है, sulfur होता है, repeat करेंगे, ये सब्सक्राइब, इनके अंदर sulfur होता है, potassium कहां काम आएगा, पहला, opening, closing of stomata, plant की shoot tip, root tip, protein synthesis में, रोल होता है, सर, आप पहले से लिखके लायो, मुझे याद भी है, बिटा, tension ना ले, सर को याद है, ये सर ने खुद लिखे, तुमारी class से पहले, 8 गंटे, slide बनाईए, सर ने, 8 गंटे, कोई tension की बात नहीं है, ठीक है, आगया जाओ, calcium कहां कहां होगा, सबसे पहले, middle lamella में, दूसरा, mitotic spindle बनाएगा, तीसरा, याद करो, second messenger, calcium, याद है, calcium, IP3, और cyclic AMP, 3 second messenger होते हैं, हाँ सर, ठीक है, याद कर लेंगे calcium को, तो calcium कहां का याद होगा, याद होगा, दू magnesium, assembly of ribosome, rubisco, और papcase को चाहिए, chemistry में एक बर question आ गया था, alkaline earth metal, जो photosynthesis और respiration में चाहिए, उसके अलावा, उसके अलावा magnesium कहां चाहिए, मेरे पास, chlorophyll में, center में होता है, कहां होता है, chlorophyll के center में होता है, ठीक है, तो magnesium कब चाहिए, magnesium कहां कहां चाहिए, ribosome की assembly में चाहिए, याद कर लो के हांसर कर सकते हैं, दूसरा कहां चाहिए magnesium, rubisco और papcase को चाहिए, और कहां चाहिए, और कहां चाहिए, बिटा मेरे पास chlorophyll में चाहिए, iron किसके लिए चाहिए, catalase peroxidase, मुझे बताओ, magnesium के अलावा कौन सा ऐसा mineral है, जो मुझे chlorophyll के लिए चाहिए, जल्दी ब लो, iron, साबास, एकता, सही, iron, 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 सही है, उसके अलावा iron, catalase और peroxidase को चाहिए, nitrogenase, chlorophyll के लिए चाहिए, और ETS में साइटो क्रोम की फॉर्म में होता है, कहां होता है, साइटो क्रोम की फॉर्म में, ठीक है, copper क्या है बिटा, काफी सारे enzyme की activity के लिए चाहिए, काफे सार nitrogenase के लिए मुझे क्या चाहिए, molybdenum चाहिए, boron क्या-क्या याद रखो के सुनो, boron pollen germination, दूसरा boron की वजए से क्या होता है, calcium absorb होता है, तीसरा याद रखो, boron cell membrane की stability के लिए भी चाहिए, उसके अलावा बिटा, boron क्या करता है, आपका carbohydrate को translocate कराता है, boron बहुत important है, उसके अलावा बिटा, CL और MN बस याद रखो, photolysis के लिए, और zinc alcohol, dehydrogenase और oxyn की biosenses, oxyn की biosenses, तो board पे लिखाओ, एक बार नजर मारेंगे सारे, अवाई, board पे लिखीवी बात, एक बार नजर मारो जल्दी से, fast, जल्दी, जल्दी, fast, board पे लिखीवी बात, एक बार नजर मा आज़ेगा, तो जैसे random पूछ रहा हूं दिर से, टिप पर कौन सा चाहिए, potassium चाहिए, opening, closing के लिए potassium चाहिए, spindle fiber के लिए calcium चाहिए, ribosome के assembly के लिए magnesium चाहिए, सही है, आगे चलते है, आगे आजा, deficiency, chlorophyll, chlorosis, कैसे किया था, याद याद दे किदर, चोन, PSK, calcium, mg, आपने क क्या करना, यह triangle बना लेना, इसका, यह macro nutrient chlorosis कराते हैं, yellow wing of leaf, फिर हमने याद किया था, फीकू, नीमो, बीकल, यह micro है, MN, ZN, तो पहला दो छोड़के, यह, यह दो छोड़के, आखरी दोनो, यह, यह कराते है, chlorosis, necrosis हमने कहा था, कुका, mg, k, और delay in flowering में हमने बोला था, मौन्स्क, और यहां मौन्स्क, इसको चेक कर लेना भाई, एक बर, यह इसमें है, ठीक है, necrosis होता है, death of tissue, chlorosis होता है, leaf का yellow होना, critical concentration क्या होती है, जरब मैं आप से सवाल पूस्ता है, what is critical concentration, इतनी concentration, जिससे कम में deficiency symptom आए, या growth कम हो जाए, macro और micro की वो concentration, जिससे below, क्या आज concentration बोलेंगे, toxicity वाले topic पे आपने क्या याद रखना है, तुम्हारे यहां NCIT में MN की toxicity दे रखी है, उसमें मेरे पास दे रखा है, brown, देखो, brown spot yellow chlorotic leaf, यह symptom दे रखा है, और NCIT कहती है कि MN की toxicity, इसकी वज़े से Mg, Fe और Calcium, इसकी क्या होती है, deficiency हो जाती है, MN क्या करता है, Mg के साथ compete करता है enzyme binding के लिए, याद करो, compete करता है Mg के साथ enzyme binding के लिए, FP और Mg के absorption को रोकता है MN, और Calcium के translocation को रोकता है, हो जाएगा कि नहीं, अरे हो जाएगा, Delay Inflaring Mons है, ठीक है, कोई दिख करते हैं, हाँ हाँ, सही है, clear है, हाँ, सही है, तो आपको ये deficiency याद रखनी है, मैं repeat कर रहा हूँ, toxicity और deficiency में क्या पता लगाना मुश्किल है, toxicity, MN की toxicity, इनकी deficiency कराता है, Calcium के translocation को रोकता है, Mg, Fe के absorption को रोकता है, और Mg के साथ compete करता है, enzyme binding के लिए, आगे चलते हैं मिटक, आ जाते है nitrogen cycle में, ध्यान से जुनेंगे, nitrogen cycle में सबसे पहले हमारे पास याद रखें कि जो atmospheric nitrogen होती है, वो UV और lightning की वज़े से nitrogen के oxide बनाती है, UV और lightning की वज़े से, और वो nitrogen के oxide, acid rain की form में नीचे आ जाते हैं, acid rain की form में, सबसे पहले तो यह हो गया, फिर मारे पास industrial होता है, जिसे Haber process कहते हैं, उससे हम ammonia बनाते हैं और urea बनाते हैं, लगबग सबसे ज़्यादा 60% के आसपास biological होता है, जो bacteria और sino bacteria करता है, तो आपको क्या याद रखना है, question आ सकता है neat में, कि आपके पास acid rain, industrial और biological, इन तीनों में से सबसे ज़्यादा nitrogen किस form में fix होती है, किस form में fix होती है, आप कहोगे सर, biological form में, ठीक है, biological form में nitrogen क्या बनाती है, सर, ammonia बनाती है, उसमें से कुछ nitrogen volatile होती है, सही है सर, इस ammonia, जिसे हम ammonium कहते हैं, इसको अगर, ammonium लिख दिया मैंने, इसको अगर NO2- और NO3- में convert करे, इसे nitrification कहते हैं, फिर repeat कर रहा हूँ, इस ammonium को NO2 और NO3- में convert करे, उसे nitrification कहते हैं, इसके लिए, जो पहला step है यह वाला, यहां से nitrite वाला, इसके लिए दो सोमनस, नाइट्रो कोकस, याद हो जाएगा, एस्सी याद कर लेना, और यहां पर है nitrobacter, यह बैक्टिरिया कीमो- और टो ट्रॉफ भी है, तो नाइट्रीफिकेशन में oxidation हो रही होती है, यह बैक्टिरिया कीमो- और ट्रॉफ है, याद करेंगे, नाइट्रिफिकेशन का मतल जब NH4 plus से NO2 minus, फिर NO3 minus, यह NO3 minus प्लांट में आ जाता है, प्लांट में इसका ट्रांसपोर्ट हो गया, उपर चला गया, फिर यह वापसी इसमें और इसमें convert होता है, यहाँ पर एक enzyme होता है, nitrate reductase, और यहाँ होता है nitrite reductase, इस ammonium से amino acid बनाते हैं, यह plant है, इसको animal खा लेग गया, animal dead हो गया, dead animal से protein और protein से amino acid बनते हैं, अगर मैं amino acid से वापसी NH4 plus बनाओ, इसे कहते हैं ammonification, क्या बोलते हैं ammonification, तो आपको यह समझना पड़ेगा, bacteria कौन कौन से process कराता है, पहला, यह वाला, पहला biological nitrogen fixation, दूसरा nitrification, तीसरा ammonification, और fourth है NO3 minus से यह बनाना, इसे के denitrification, इसके bacteria का नाम thaiobacillus, और क्या है, pseudomonas है, क्या नाम है, pseudomonas, यह दो bacteria है, अब मेरे साथ फटा-फट से answer करो, what is ammonification, amino acid से ammonia बनाना, ठीक है, what is biological nitrogen fixation, N2 से NH4 plus यह ammonia बनाना, what is nitrification, NH4 plus से NH4 plus से वापसी यह बनाना, क्या है, NH4 plus से NO3 minus बनाना, denitrification के bacteria, pseudomonas, thaiobacillus, इसके bacteria, nitrosomonas, nitrococcus, clear है, याद हो गया, अरे बोलो, याद हो गया, याद हो गया, हाँ सर, याद हो गया, ठीक है, आजो जल्दी से, अब जरा यह वाला, एक बार चार्ट देखें के, फटा-फट से, मैं आपसे जानना चारह हूं, कि biological fixation दो लोग क इन में से बताओ, कौन से एन एरोबिक है, सर, ये वाला एन एरोबिक है, और ये वाला एरोबिक है, फ्री लिविंग एरोबिक है, ठीक है सर, ये वाला कैसा है, एन एरोबिक है, तो ये हमने कौन से बैक्टिरिया लिखें, फ्री लिविंग लिखें, अजो टो बैक्टर ब करता है एलनस में फ्रेंकिया किसमें फिक्स करता है force monidae do एक बेक्सेशन ke la Collectionvious bacteria करता है दूसरा साइनो बैक्तीरिया is साइनो बैक्तीरिया में नंसटो नवे एक तो वे करते हैं कोडैलाइड रूट में उसके अलाव़ा अजोला की लीफ में अजोला की लीफ में एना बीना होता है जिसे बायो फटलाइजर कहते हैं यहां तक समझ में आ रही है तुम्हारे इस लेबस में राइजोबियम राइजोबियम जो है उसकी सिम बायोटिक एंटू फिक्सेशन दे रखी है उसको आपने क्या याद करना है यह मेरे पास बैक्टीरिया होता है राइजोबियम वो रूट हेर के पास आके इसमें एंटर करता है और क्या बनाता इन्फेक्शन थ्रेड ठीक है इन्फेक्शन थ्रेड अंदर जाता है और कौन से पार्ट को अटैक करेगा याद करो इन्फेक्शन थ्रेड ज्यान सुनें उन root के cells में division कराएगा और convert हो जाएगा एक ऐसे cell में जो divide नहीं करता है, non dividing है, उसको हम क्या बोलेंगे bacteroids, तो क्या-क्या point याद रखना है, bacteria free living होता है, root के पास आके symbiotic हो जाएगा, वो enter करेगा infection thread बनाएगा, inner cortex और pericycle को attack करेगा, उनके cells को multiply करेगा, उसके अंदर enter करके non dividing bacteroid बनाएगा, और अपने around membrane पर leg hemoglobin release करेगा, plant के साथ मिलके, जो oxygen scavenger है, oxygen को remove करता है वहाँ से, अगर आप से पूछा जाए कि कितने ATP लगेंगे, तो आपको balance equation याद करनी है, क्या balance equation है, N2, ठीक है, उसके साथ 8H+, उसके साथ 16 ADP, और साथ में 16 PI, इसके साथ बन साथ में 16 ATP, तो आपको समझना पड़ेगा, कि 2 ammonia के लिए 16 एट सरी, उल्टा लिग दिया एक्षिन ना, या 16 ATP लिग देते हैं, खर्च करने हैं, हाँ, उल्टा लिए 16 ADP, ठीक है, तो मेरे पास बिटा ammonia बनाने के लिए, मेरे पास क्या लगेंगे, 16 ATP का खर्चा आएगा, को वटीज बैक्टिरोइड, नॉन डिवाइडिंग बैक्टिरिया, कौन से सेल्स को अटेक करेगा, इनर्स को अर्टेक्स और पैरिसाइकल को, उसके अलावा, कितने ATP लगेंगे, 16, यह याद रहेगा, दूसरा, लेग हेमोगलोबीन क्या करता, ऑक्सिजन स्केवेंजर, प्रोटोनेटिड हो जाता है, हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस अमोनियम को किसके साथ जोड़ते हैं, अलफा कीटो ग्लूटरेट पांच कारबन का है, और सबसे पहला अमीनो एसिड बनाते हैं, जिसे ग्लूटामेट कहते हैं, क्या इसमें अने डीपीएज खर्च होता है हाँ अगर NADPH खर्च होगा तो यह जो है यह oxidation हो रही है इसका मतलब यह क्या हो रही है reduction तो पहला step है reductive emination मतलब क्या हुआ reductive emination में 5 carbon का keto acid क्या बना रहा है glutamic acid बना रहा है enzyme का नाम glutamate dehydrogenase क्या नाम है glutamate dehydrogenase आ गया समझे है हाँ सर आ गया trans amination आ जाओ भाई ट्रांस aminase क्या है ट्रांस aminase क्या होता है सुनो द्यान से हम हमेशा पहला amino acid बनाते है glutamate तो glutamate क्या करता है वह अपना amino group किसी दूसरे keto acid को दे देता है किसको दे देता है keto acid को वट इस keto acid जो amino group ले लेता है तो रूल यह है कि आप सबसे पहला amino acid बनाते हो glutamate enzyme का नाम glutamate dehydrogenase आप यह भूल जाओगे ध्यान रखना यह यूज होता है दूसरा क्या होता है glutamate अपना NH2 group इसको दे देता है और वो खुद बन जाता है क्या alpha ketoglutarate और साथ में मेरे पास amino acid बन जाता है enzyme का नाम transaminase क्या नाम है transaminase तो दो enzyme बताओ जो amino acid बनाते पहला glutamate dehydrogenase दूसरा transaminase अब मेरी बात फूरा focus करके सुनना NCRT कहती है कि जो soya bean है वो ureide की form में nitrogen का transport करता है जिसमें nitrogen upon carbon की ratio high होती है किसकी ratio हाई होती है nitrogen upon carbon की ratio सबसे जाधा होती है ureides में फिर होती है amides में और फिर होती है amino acid में यह amides कैसे बनते हैं जब amino acid बनता है उस पे फिर से NH4 प्लस जोडने से मतलब क्या हुआ amino acid पर फिर से NH4 जोडने से amide बनता है तो सबसे जाधा nitrogen ureides में होती है फिर amides में होती है फिर amino acid में और soya bean में किस form में ट्रांस्पोर्ट करते यूरियाइड की फॉर्म में कोई डाउट है यहाँ पर जल्दी बताओ बेटा जल्दी जल्दी फास्ट अरे सही है नाइट्रोजन अपॉन कार्बन रेशियो किसकी ज्यादा है यूरियाइड की फिर अमाइड की सर सवाल करा दो आ जो भई अगला इंगल बनाया तो यहां पर क्या सलफर है हां है उसके लावा पॉटेशियम है पॉटेशियम भी है उसके लाव फॉस्फुरस नहीं यह अंसर आ गया कर लोगे है कर लोगे बताओ अ हाँ जल्दी जल्दी फास्ट और देख बिटा विच मिनरा डेफिशिंसी इन्वाल्वि नेक्रोसिस नेक्रोसिस में क्या था कुका एंजी के कोन सा इसमें जल्दी पता कुका एंजी के कहा है कुका का एरा 30 का टू ऐसे करेगा डिरेक्ट कोशन मनेंगे तेरे सिलिकोन इस रिकोरवावए इस अ lighting बेनिफिशन तो सारे प्लांट को नहीं चीँ है गलट हो गया यह सई हो गया अध्या अ नो 3 माइनस, नो 2 माइनस, नह 4 प्लास, यह 3 फॉर्म है, उसमें से सबसे ज़्यादा इस फॉर्म में अब्सॉर्म होता है, यह रहा, नाइट्रेट, अमीनो एसिड की फॉर्म में कभी अब्सॉर्म नहीं हो सकता, यह पॉसिबल है, तो मेरे पास 32 का क्या आगया, फस्ट, toxicity of MN, can prevent absorption of iron और calcium, calcium था, के magnesium था, याद करो, toxicity of any mineral can decrease the dry weight by 10%, हाँ, यह ठीक है, decrease कर सकता है, dry weight को 10%, यह ठीक है, तब उसे toxic कहते है, यह ठीक है, यह गलत लग रहा है मुझे, तो only B आएगा, 33 चेक करो भाई, अंसर बताओ, 33, 33, अगला, which of the falling is not micro nutrient, micro नहीं है, मतलब macro है, इन में से कौन सा macro भई, iron micro है, copper micro है, CL micro है, calcium, हाँ भी, 34, third, direct आएंगे ऐसे question, हाना, 34, और देखो, अभी रिवाइस की हमने ताजा ताजा, फोटो लिससे में कौन-कौन बताया थे सर, MN, C, L, MN और C, L, पोर्थ लेंगे इसको, 36, अलकोहल, डियाइडरोजिनेस, यह बताओ वही जल्दी से, 36, जल्दी बताओ, 36, अरे जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी फास्ट, 36, 36 बताओ, 36 बताओ, जिंक, अलकोहल, डियाइडरोजिनेस का अक्टिवेटर है, हाँ सर, याद हो गया में, यह बाइलोजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, अकर भाई, लाइटनिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बाइलोजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन सिर्फ प्रोकेरियोट्स करते हैं, बैक्टीरिया और साइनो बैक्टीरिया, दो लोग करते हैं, दो नो ठीक है, भी कर सकते हैं भी कर सकते हैं फंजाई तो करी नहीं सकती नाइट्रोजन फिक्स Ś Suzanne तो एब्जार्ब करती है मैको रीजा कि तरह काम करती है १ हथ intricat earlyuin का थ सो औरफ उन्हें थाइंट का का भसट आएगा लिए Herman भेnsे थे फिन री नहीं करते हो ist में बताओ वैं यह तो free living दा यह symbiote के पर यह साइनो बेक्टीरिया फ्रेंक्या ले लेंगे हाँ प्रेंक्या लिखा करो 39 ग बतारोह पॉट्टी कीमो संथेटिक नाइट्रिफिकेशन वाले है तो यह भी नहीं हो गाइभी नहीं होगा यह भी नहीं होगा नाइट्रो dis produced which of the following responsible for formation of ammonia into amino acid ammonia अमोनिया अमीनो एसिट से अमोनिया क्या प्रोसेस है बताओ क्या प्रोसेस है फॉर्टी बताओ अरे फॉर्टी बताओ जल्दी फॉर्टी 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 क्यों एसे कर लेंगे वाला नंबर ओफ एटीपी हाँ भी अभी हमने दो अमोनिया के लिए सोला लिखे दे चार अमोनिया लिखा है बत्तिस कर दे अच्छा यां थ्री कर देते हैं अना सही है अरे आ रहे की नहीं आ रहे कोश्चन आंसर आ रहे ताजय लग रहे कि दम विच सबस utan आ पालिए नैटरोजन हिस्मस्ति नैТरोजन इन वी स्टैटाने रिच मितले उखंछ औए छलुटा और तर्टे नाइट रिच अन्हें छी व्रचैने शनिट रिच रिच गोंने व्ती क्वेक्र लखे निए औरगे रिच कौन है से सबसे दिश्य ल्य नोगे लोग पिछ ओद फॉलिंग नोट प्रेजेंट इन बैक्टीरिया विच हेल्प इन नाइट्रोजन फिक्स कर रहे हैं उसमें क्या नहीं होता नाइट्रोजीनेज होगा होगा न्यूक्लाइड होगा बैक्टीरिया राइबोजोम भी होगा 70S वाला हो सकता है यार होगा सर पता नहीं बैक्टीरिया है पाप लगेगा तुझे अगर नहीं पता तो और पिटाई हो रहोगी है ना नींद आ रही है बहुत पिटाई करूंए धर्जान दुखो सोनेगा नहीं है कोशन करो मज़ा आएगा बहुत कुछ आज हाँ हाँ बुक्के नहीं है वाई है सारे कभी हमने किससे से बनेगा रेडक्टीव अमिने शन मुने से यह है इसको कभी ट्रांस इमिनेशन से नहीं बनाएंगा चीड कि लगई बढ़िया, if deficiency of iron is fulfilled by manganese, तो iron is non-essential, सही बात है भाई, अगर iron की deficiency किसी दूसरे से fill कर ले, तो iron non-essential है, potential involved in opening and closing of stomata सही है, भाई अगर मैं कहा रहा हूँ, iron की deficiency MN से fulfill कर देंगे, तो iron क्या हो जाएगा, non-essential हो जाएगा, सही बात तो है, और देखो, which of the falling mineral is activator of nitrogenase, nitrogenase का activator क्या होगा, M.O. और F.E. क्या दे रखा इसमें, M.O. दे रखा, यह रहा सर, 47 का 4th, F.E. M.O. nitrogenase के activator होते हैं, if potassium have critical concentration 5 mmol per kg, then nitrogen have critical concentration हो सकता है, nitrogen जादा माउट में चिये, below potassium यह भी हो सकता, दोनों macro है, F.E. have critical concentration यह नहीं हो सकता, क्योंकि F.E. micro है, ऐसा कोशन आएगा नहीं, यह मुश्किल कोशन है, F.E. micro है, micro कभी भी macro से जादा नहीं हो सकती, बिस logic ही है, sulfur and calcium बार immobile भाई, यह ठीक कर लो, हमेशा याद रखना, दोनों immobile है, immobile mineral कौन सा होता है, जो old से young में ना जाए, जो old से young में ना जाए, तो इसके symptom किसमें आता है, यंग में आते है, immobile के symptom, first appearing sunny sun, यह गलत हो गया, appearing young leaf में आएगा, mobile mineral हैं सही है, यंग leaf में आते है symptom immobile के, तो मेरे पास 49 का क्या आगया, second आगया, देख लो ज्यांसे, हाँ, symptom जो होंगे, immobile के किसमें आएंगे, हाँ, आगया जाओ, pseudo-minus or denitrification सही है, याद हो गया यह, mo is activator of nitrogenase और यह nitrate reductors दोनों ठीक है, चेक कर लो NCRT, हाना, अरे हाँ, सही है, हाँ, आगये, और है, कुछ पीवाई क्यों ले लेते हैं, chemo autotroph, not लिखा है, यह यह और यह तीनों chemo autotroph है, यह तो denitrification करा रहा है, यह कैसे हो सकता है, 51 का 3, सर इतने सारे question मज़ा आ गया, एकदम जमाजम चल रहा है question, आ जाओ, यह देखो कुछ previous question देख लो, the product catalyzed by nitrogenase, हाँ पर nitrogenase क्या करता है, nitrogenase क्या करता है, ammonia oxygen, याद है, final reaction में hydrogen थी, याद आया नहीं आया, अरे याद आया नहीं आया, final reaction में हमने अभी reaction जो लिखी थी, उसमें hydrogen थी, याद आया, hydrogen है, हाँ सर, hydrogen है, हाँ बैंटेनिंग, ribosome, अभी पड़ा आमने, कितनी बार करेंगे, सर, magnesium, पेपर ऐसे ही आयेगा, हाँ सर, थायो बैसिलस, क्या कराएगा, अभी पड़ा, सर, denitrification, नहीं, बहुत बढ़िया, आगे, in which of the falling form, iron is absorbed, iron किस फ़र्म में अब्जॉब होता, जड़ा, ncrt, चक्क़रो, ferric, ferric फ़र्म में, ncrt, ने फेरीक लिखा है, उस साल बड़ा doubt, डिवेट था, इस पे, फेरीक, फेररस, दोनों पर ncrt, ने फेरीक लिखा और copper के लिए, क्योपरिक लिखा है, तो याद रखेंगे, फेरीक, फेरीक, ncrt, बताती है, इस लेक्ट दा क्या पूछ रहा है मिस बैच गलत पूछ रहा है फ्रेंक की एलनस सही है एना भी ना नेट्रोजन फिक्सेशन है राइस दो भी है मलफा अलफा यह लेग्यूम है यह भी सही है रोडोस्पिरिलम बैक्टीरिया है और यह फंजाई है ऐसा कुछ नहीं होता बी Do a Seminaid Noel'd a specific की नेवड़क विख्वेल में रिंग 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 भाफ क्लोरोक्命 क्या प्रेशेंट होता है रिंग ग्लॉरक फिल्म में रिंग ऑफ क्लोरोफिल में रिंग ऑफ क्लोरोफिल में सर मेगनीशियम 57 का सी मेगनीशियम सेंटर में होता है चार नाइट्रोजन ऐसे होती है और यह पायरोल रिंग बनाते हैं और ले लो बिटा और कोशन लो विच ओद फॉलिए असोशियेशन विद फ्रेंकिया फ्रेंकिया के साथ क्या है भाई 58 सर एंस्याटी से आता है देख लो हाँ बेट अप एंस्याटी जाता 58 58 58 बहुत बढ़िया एलनस लेले 58 का सी चलो बिटा आगे चलते हैं आजो भाई फोटो सिंस पढ़ रहे हैं प्रकास संसलेशन इन पादप चले स्टाट करें रिवाइस फोटो सिंस हाँ चलो आजाओ सर सबसे पहले आजो भई फोटो सिंस के लिए पूरा इधर आँख खोल के पानी मार लो चीटे आओ जल्दी हाँ जल्दी जल्दी फास्ट जल्दी जल्दी फास्ट आजाओ फोटो सिंस की बात करते हैं ठीक है सबसे पहले फोटो सिंस एनपोलिक प्रोसेस है हाँ इसमें बायो सिंस हो रही है फिजिको केमिकल प्रोसेस से रिडक्शन होती है दे किदर बिटा सियोटू को रिड्यूस करते हैं C6H12O6 में यह रिडक्शन होती है अब यहाँ पर जो साइंटिस से रिलेटिड चीज़े आपको याद रखनी है याद करो इसमें आपने क्या पढ़ाता है कि एक लीफ है उसको आधा कवर कर देंगे ब्लैक पेपर से उससे क्या होगा इस फले पार्ट में स्टाप्स तो लिस्टो बनता है यह एक्सपेरिमेंट रहगरे कोई राव किवर क्या करेंगा कभा पर यह यह फोटोसंस के लिए यह वोटूसंस CO2 CO2 क्या कर लेगा CO2 एबजॉब कर लेता है तीसरा प्रिसली का जार वाले एक्सपरिमेंट जहां पर यहां पर केंडल है और साथ में माईस है फिर आमने क्या किया है केंडल माईस और कौन सा प्लांट रखा था मिंट आपको इनके inference याद करने, inference मतलब final result तो final result इसका क्या आया था याद करो, इसका final result आया था इस वाले का, कि जो mint है, वो air quality restore करता है, air quality क्या करेगा, restore करेगा सही है, उसके बाद, Prisley का experiment 1770 के आसपस था, Ingen House ने क्या किया, repeat किया एक बार day में और एक बार night में जो bright light डालेंगे, bright light किस पे डाली उन्होंने, aquatic plant पे, तो जब bright light डाली aquatic plant पे, तो वहाँ पर क्या बने, oxygen के bubble, ये काम किस ने किया है, Ingen House ने, ठीक है तो इन्होंने बोला कि mint plant air quality restore कर सकता है इन्होंने bright light डाली, वहाँ पे oxygen के bubble बने, one sec ने बोला कि जो plant है, green plant में glucose बनेगा और वो जो glucose है, वो starch की form में store होगा और इन्होंने chlorophyll और chloroplast की बात की one sec ने TW Engelman ने क्या कि, बिटा देखे, एक ही पेज पे, एक ही पेज पे सारे scientists लिखे, उसको याद करने की कोशिश कर TW Engelman ने क्या बनाया पहला action spectrum, उसने कौन सी algae ली थी, याद करो उसने algae ली थी, cladophora इस cladophora पे light डाली थी और ये देखा था कि aerobic bacteria, aerobic मतलब वो bacteria जो oxygen की तरफ जाते है aerobic bacteria blue और red light पे ज़्यादा absorb हो रहे है तो पहला action spectrum बनाया था किसने TW Engelman ने Van Neil ने क्या किया था 774 में oxygen discover करी थी यह ओएगा तूझे आएगा कि 1770 में series experiment किया थे Van Neil microbiologist था इसने क्या की थी, इक्वेशन करेक्ट करी इसने क्या करी 여기서 एक्वेशन करेक्ट करी थी,riosन करेक्ट करके उसने क्या किया था 12周 है था दूसरा इसने क्या बताया था कि मेरे पास जो होता है वो पानी जो है पानी है डोनर अक्सीजन आरे हाइड्रोजन का यहां तक समझ में आ रही है और जो उक सीजन है वो पानी से इसके लिए इसने रेडियो आइसोटोप टेक्नीक यूज करी थी तो फिर से रिपीट करेंगे हाफ लीफ वाला पार्ट ब्लेक पेपर से कवर किया स्टार्च बनेगा ग्रीन में के वह सीओ टू एब्जॉब कर लेता है बेल जार में यह इंफ्रेंस से कि मिंट क्या करता एर ग्रीन फ्लांट गरो करता है तो उसके बाद एक्षन स्पट्रम पहला किसने दिया टी डगल में ने उसने कौन सी यूज करी थी क्लेडोफोरा यूज करी थी बहुत बढ़िया बिटा क्लैडोफोरा क्लैडोफोरा पर उसने देखा कि erobic बैक्टिरिया ब्लू और रेड्रीजन सुन दियान से ब्लू और रेड रेडरीजन पर ज़ाद़ जडिब्ला अक्सिजन की तन तहें ठीक है उसके बाद वैन नीन microbiologist थे वो bacteria का nutrition study कर रहे थे उन्होंने equation ठीक करी photosynthesis वाली वहाँ पर 12-2 वो कर दिया starting में क्लियर है ठीक है क्लियर है सही है आगे चलो आगे आजो बई अब बात करते है location of photosynthesis की ध्यान दे सबसे पहले photosynthesis होती है MEISOPHIL CELL में ये MEISOPHIL CELL है PLANT में DICOT LIFE में ये PALLICOD SPGY होता है MONOCOT LEAF में क्या होता है मेरे बर्डे नहीं है मोनो कोट में क्या होता है MESOPHIL CELL वह पर वह क्लोरोप्लस होता है Chloroplast में Membrane System होता और स्ट्रोमा होता जिसे जिसे हम division of labor कहते है, membrane पर क्या होता है, light reaction होता है, और stroma में क्या होता है, dark reaction होता है, इस बात में कोई doubt है, किसी को नहीं सर्थ, यहाँ पर clear cut division of labor होता है, यह मेरे पास क्या है, stroma है, यहाँ पर मेरे पास enzyme में rubisco, और यहाँ पर dark reaction हो रहा है, यह membrane है, यह क्या है, granul thylakoid है, ग्रेनल थाइलाकॉइड है यह स्ट्रोमल लेमिली है इस पर PS1 होता है इस पर PS1 के साथ साथ PS2 भी होता है ग्रेनल थाइलाकॉइड में इतनी बात याद हो गई ठीक है सर अब याद करो NCIT ने एक लाइन बोली है कि आफ्टर नून में जब लाइट सीधी आती है तो क्लोरोप है तो यहां से हमने क्लोरोप्लास में डिवीजन ओफ लेवर होता है मेंब्रेन सिस्टम और स्ट्रोमा प्रेजेंट होता है स्ट्रोमा में रूबिस्को एंजाइम होगा उसके अलावा उसमें और सारे क्लोरोप्लास और कही सरत की चीज़ी होती है आगे चलेंगे बिटा आ आपके पास pigment के blue green color chlorophyll A का है green yellow chlorophyll B का है yellow मेरे पास किसका है Xanthofil का है yellow orange जो है मेरे पास keratin का है कर लेंगे याद color सबसे पहले color याद कर लेंगे color याद कर लेंगे इससे कितने number आते हैं सारा revise कर रहा है अब कैसे होगा सुन ध्यान से आ आगे सबसे पहले याद कर pigment क्या बहाता है pigment वो chemical compound होता है जिसपे light पड़ती है और Here wes compound होता है जब उस पे light पड़ती है वो अपने electron करता है जब वो electron वापसी आते हैं तो energy release होती है जो decrease हो जाती है और decrease हुई वी energy की lambda बढ़ जाती है तो आपनी याद करना है कि plant के अंदर जो मेंने चार pigment लिखे यह दो तरीके से काम करेंगे पहला यह अपनी किसी दूसरे pigment को दे देंगे दूसरा इनके पास एंजाइम लगा होगा जैसे कि chlorophyll A reaction center होता है क्लियर है कि अरे क्लियर है कि नहीं बताओ ठीक है तो सही है अरे सही है ना तो चीक है क्लियर तो pigment क्या होते हैं बिटा भी धर आजो दलती से तो pigment देखो always transfer higher wavelength वाले को मतलब 400 वाला 450 वाले को अपनी energy दे सकता है और कुछ pigment पे हमारे पास enzyme होता है अब देखो क्या मैं लिख रहा हूं मेरे पास यह मैंने लिखा है light harvesting complex light harvesting complex में एक reaction center होता है जो हमेशा chlorophyll होता है बाकी के pigment को antina कहते है जो chlorophyll भी होता है केरोटिनोइड होता है और zentophyll होता है यह समझ में आ रहा है तो मेरे पास reaction center हमेशा क्या होगा chlorophyll यह वह pigment होता है जिसके पास enzyme लगे होते हैं antina क्या करते हैं अपने से जादा की wavelength वाले pigment को energy दे देते हैं जैसे 500 वाला 520 को देगा फिर ऐसे करते करते हैं ट्रांसफर करेंगे यह 600 वाले को देदेगा 620 को ऐसे करके तो इसका मतलब यह pigment जो है यह वाले इन्हें हम antina कहते हैं वह chlorophyll भी केरोटिनोइड जेंतोफिल हो सकते हैं antina हमेशा light absorb करके दूसरे pigment को देते हैं reaction center chlorophyll A होता है जो highest wavelength पर काम करेगा जैसे 680 पर काम कर रहा है तो chlorophyll A क्या होता है reaction center होता है reaction center और antina को मिला कर light harvesting complex कहते हैं कोई doubt अरे कोई doubt है नहीं आजाओ आगे आजाओ अब देखो जरा हमारे पास pigment जो है दो तरीके से लगे रहते हैं बिटा एक होता है ps1 और एक होता है ps2 ps1 पहले discover हुआ था और यह बाद में डिसकावर हुआ था ps2 ps1 में chlorophyll A reaction center है जो 700 nanometer पे काम करता है इसका नाम p700 रखते है इसका chlorophyll A 680 पे काम करता है इसलिए इसको p680 कहते है इसकी location क्या है जैसे मैं chloroplast बनाऊंगा तो यहाँ पर यह granul thylakoid पे ps2 होता है और देखो जराए यहाँ पर ps1 होता है तो ps1 कहां होगा ग्रेनल पर भी होगा देखो यहाँ है इसके अलावा स्क्रोमल लेमिली पर भी ps1 प्रेजेंट होगा क्या यहां तक की बात समझ में आ रही है ps2 ps1 क्लिर है ps2 ps1 समझ में आ गया सर बढ़िया है आ गया जाओ अब आओ जड़ा फटा फट से लाइट रिएक्शन रिवाइज कर लेते हैं सारी चीज़ें देखो ध्यान्स जुन्ना यह ps2 है यह पर यह फियो फाइटिन है प्राइमरी एसेप्टर है ps2 का प्लास्टो किनोन साइटोक्रोम B6F प्लास्टो साइनिन क्लिर है अब देखो क्या होगा जब लाइट आएगी लेस देन 680 तो लेस देन 680 में दोनों फोटो सिस्टम ps2 और ps1 एक्साइट होंगे इसका प्राइमरी एसेप्टर FES है फिर FD होता है फिर NADP प्लस को इलेक्ट्रॉन मिलते है त प्लास्टो किनोन साइटोक्रोम B6F यह बीच में इसको इलेक्ट्रोन ट्रांस्पोर्ट चेन कहते है फिर फोटोलिसिस कौन करता है पानी कौन तोड़ता है ps2 तो फोटोलिसिस करता है ps2 उसके लिए मुझे क्या चाहिए MN और CL माइनस चाहिए जान जूनों ps2-1 दोनों के इलेक्ट्रोन एक्साइट होते है ps2 का इलेक्ट्रोन ps1 पर जाता है कैसे याद करोगे pqcp एक्जाम में आद रखना प्लास्टो किनोन साइटोक्रोम B6F उसके बाद इसका प्रोड़क्ट क्या क्या है बताओ जल्दी इसका प्रोड़क्ट क्या क्या है oxygen है ATP है और NADPH है इ इसलिए इसको Z scheme कहते है सीक्वेंस याद कर लोगे pqcp एंजाइम fnr क्या होगा जो NADPH बनाएगा NADPH बनाने वाले इंजाइम का नाम यहां होगा fnr पैरोडेक्सिन NADP Reductase तो मेरे साथ रिवाइज करेंगे जल्दी से मेरे साथ रिवाइज करेंगे ps2 का primary acceptor कौन है सर्फ फियोफाइटिल ps2 और ps1 के बीच में electron carrier pqcp इसमें से कौन सा hydrogen carrier प्लास्टो क्यून है ठीक है उसके बाद आपने याद करना पीएस वन का इलेक्स प्राइमरी एसेप्टर कौन है एफपीएस है एफ और एंजाइम किसके पास होता है पीएस वन के पास होता है फोटो लिसिस कौन करता है पीएस टू फोटो लिसिस के लिए कौन-कौन से मिनरल चाहिए कौन-कौन से मिनरल चाहिए फोटो लिसिस के लिए फोटो लिसिस के लिए कौन-कौन से मिनरल चाहिए टेंशन आलो बिटा जो करवा रहे हैं मुझे पता हाँ ना ठीक है जब नहीं डरें अब क्या डरेंगे पढ़ाएंगे कोई टेंसर नहीं राद बर जम के राद बर थोड़ी जब होगे आप जगलोगे ज़रू ठीक है आज इदर आजो कोई दिक्कत नहीं बिटा हम किसी से वो नहीं आज ओ इदर आजो हाँ अब दर देखो पटा एंजाइम का नाम FNR है साइकलिक के FQCP FQCP देख सुनो द्यान से अब क्या होता है मेरी बात सुनो जब लाइट लेस देन कैसे याद करोगे साइकलिक फ्लो कैसे होता सुने द्यान से साइकलिक फ्लो में में मेरे पास क्या क्या होगा साइकलिक साइक्लिक में सिर्फ ATP बनता है साइक्लिक कब होता है ग्रेनल पे जब लाइट मोर देन 680 आए और स्ट्रोमल लेमिली पर होता है अब देखो ATP कैसे बनती है सुनना ध्यान से ATP बनने के लिए कैमियो ऑस्मोटिक हाइपोतिसिस है और वो दो और्गनल में बनती है याद रखें बिटा ATP हमारे पास दो और्गनल में बनती है कैमियो ऑस्मोटिक हाइपोतिसिस से इसका मतलब क्या देखो आउटर और इनर मेंब्रेन के बीच में प्रोटोन बढ़ जाता है यहां और यहां थायलाकॉइड के लियूमन में प्रोटोन बढ़ता है इस प्रोटोन मेंब्रेन चाहिए तीसरा F0 F1 पार्टिकल चाहिए चौथा मिरको क्या चाहिए प्रोटोन का प्रोटोन को पंप करना पड़ेगा NCRT ने बताया है कि किस तरीके से यहां H plus की concentration बढ़ाते हैं पहला पानी को यहां तोड़ते हैं यह PS2 है ना पानी को जब यहां तोड़ोगे तो यहां प्रोटोन बढ़ेंगे दूसरा आप NADPS जब यहां बनाओगे तो यहां प्रोटोन घटेंगे यहां प्रोटोन डिक्र कि प्रोटोन कैसे बढ़ाते हैं लियूमन में पहला पानी को तोड़ते हैं लियूमिनल साइड तो क्या oxygen भी यहीं बनेगी नीट का कोशन है दूसरा FNR इस साइड होता है तो NADPH इस साइड बनाते है तीसरा प्लास्टोकिनोन बाहर से अंदर की तरफ प्लास्टोकिनोन क् से प्रोटोन अंदर लाता है तो याद हो गया कोशन क्या क्या आएगा कैमियो ऑस्मोटिक हाइपोथिसिस कौन सी और्गनल में होती है माइटो कॉंडियर क्लॉरॉप्लास थाइलाकॉइड में ध्यान सुनेंगे बिटा थाइलाकॉइड में किस तरीके से प्रोटोन क्लान से देके मिटा डार्क एक्ष्ण को हम बायो सिंथरिक फोटोसंस दिनख रहीगा किस ने डिस्कवर किया डार्क एक्षिन केल्विन ने पता चला कि तीन कार्बन का भी प्रोड़क्ट होता है चार कार्बन का भी प्रोड़क्ट होता है प्राइमरी सीओ टू असेप्टर बहुत साल तक हम खोशते रहे दो कार्बन का बाद में पता चला आर यू बीपी है पांच कार्बन का तो क्या-क्या पॉइंट आएगा बाय पहला, उसने पहला प्रोड़क्ट बताया था कि वो PGA होता है, दूसरा, उन्होंने क्या बताया था, कि जो हमारे पास पूरी साइकिल को उन्होंने मतलब पूरा प्रोसेस पूरा डिस्कवर किया, फिर हमने देखा कि कुछ प्लांट में पहला प्रोड़क्ट क्या है OA है, चार कार्बन का, तो ने C4 प्लांट बोला, फिर हमारे पास क्या होता है बेटा, कैल्विन साइकिल के तीन सेफ होते हैं, पहला कार्बॉक्सिलेशन, RUBP के साथ CO2 कमबाइन होती है, RUBP और CO2 ये 5 कार प्लाबॉक्सिलेशन, इसको कराने वाले एंजाइम का नाम है, RUBESCO, क्या नाम है, RUBESCO, दूसरा स्टेप है, PGA, पहले कोशन क्या आयए था, नीट बे, मुझे बताओ, PGA शुगर है, जल्दी बताओ, PGA शुगर है, अरे जल्दी बताओ, PGA शुगर है की ऐसे ड़े, जल् पढ़ है, पढ़े थे, आसेड़ है, पिठाई कर दूँगा एकता, PGA शुगर बनता है, असेड़ की रिडेक्शन से क्या बने का शुगर बनेगा, तो इस एसड़ की जब रिडेक्शन करेंगे, तो ट्रायोस फॉस्वेट शुगर बनेगा, और रिडेक्शन में दो एन्न और दो एटीपी खर्चोंगे और यहां पर रीजनरेशन में एक एटीपी खर्चोंगा तो यह तीन स्टेप हैं कार्बॉक्सिलेशन रिडेक्शन और रीजनरेशन ठीक है क्लियर है तो हमें यह ध्यान रखना है कि C3 साइकिल में एक स्योटू फिक्स करने में तीन एटीपी दो रिडेक्शन में एक यहां पर और दो एने डीपेच लगेंगे सही है दो एने डीपेच लगें कांगे वह बड़े वाले खो गए क्यों खो गए क्योंकि तुम अंसर कर रहे हो समझे हां पड़ाई पर दान दो एक ग्लूकोज के लिए अठारा एटीपी और बारा ने डीपेच आपने सिंपल क्या करना इसको सबको छे से मटिप्लाई कर रहे ना सबको सबको सिक्से मटिप्लाई कर दो के सीधा यह आ जाएगा ठीक है क्लिर है हां कहां गया तेस और य शे कार्बन नीचे आगे ग्लूकोज में शे कार्बन यह नीचे आ जाएगी यह ट्रायोस फट्री कितना हो गया 36 हो गया उसमें से शे कार्बन नीचे आगी तीस वापसी चलेगे ठीक है ज़र आगे चलो आगे आ जाओ हाँ फोटोर एस्प्रेशन क्या होता है हमारे पास मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन कौन सी है रुबिस्को अर्थ पे रुबिस्को का पूरा नाम क्या है रुबिस्को में क्या है बेटा सी सी है कार्बॉक्सिलेज और ओ है ऑक्सिजनेज कोई डाउट है इस बात में सी है कार्बॉक्सिलेज ओ है ऑक्सिजनेज ज्यान से सुन करें तो दो कार्बन का फॉस्फो ग्लाइकोलेट बनता है याद होगा के नहीं फॉस्फो ग्लाइकोलेट बनता है जो दो कार्बन का है और तीन कार्बन का एक पीजिये बनता है नुकसान क्या हुआ सुनो द्यान से नुकसान यह हुआ कि जब यह co2 के साथ कंबाइन करता है तो दो molecule बनते हैं PGA के, जब oxygen के साथ combine करता तो एक molecule बनता, यह waste product है PG, तो आपको यह समझना पड़ेगा, कि Rubisco most abundant enzyme है, Rubisco क्या है, as a oxygenase भी काम कर सकता, यह देख लो द्यान से, जब वो as a oxygenase काम करेगा, तो वो क्या करेगा, वो phosphoglycolate बनाएगा, phosphoglycolate cycle में घूमता है, और वापसी PGA बनाता है, उसे C2 cycle कहते हैं, क्या बोलते हैं C2 cycle, क्या हमें cycle याद करनी हैं नहीं, तुम्हें और्गनल याद करनी है, CPM, chloroplast paroxysome mitochondria, रिपीट कर रहा हूँ, chloroplast paroxysome mitochondria, और्गनल याद करनी है, यह cycle याद नहीं करनी, किन condition में, Rubisco as a oxygenase काम करता है, जब light intensity high हो, जब temperature high हो, जब CO2 low हो, जब oxygen high हो, इन condition में, Rubisco act as a oxygenase, सही है, ATP बनाएगा नहीं, ATP यूज़ करेगा, yes, तो what is photorespiration, tropical condition में equator के पास Rubisco acting as a oxygenase, वो एक waste product बनता है, PG, जो एक C2 cycle में घूमके वापसी PGA बना देता है, पर CO2 का loss हो जाता है, ठीक है, तो respiration क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि CO2 निकल रहा है, और कौन सी और्गनल, chloroplast paroxysome mitochondria में CO2 निकलता है, ठीक है, high light intensity, high temperature, low CO2, high O2 में होगा, clear है, सहिए सर, आगे चलेंगे, अगर मुझे Rubisco को as a oxygenase की तरह काम नहीं कराना, तो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मेरे पास एक plant होते हैं, C4 plant, उसमें इस cell को कहते हैं, मीजोफिल सेल, इस cell को कहते हैं, bundle sheet cell, इसमें हमने chloroplast के अंदर, Rubisco को रखा होता है, ऐसे, Rubisco को ऐसे chloroplast में रखा रहता है, जहां पर impervious wall होते हैं, मैं repeat कर रहा हूं, मेरे पास क्या होता है बिटा, C3 cycle होती है, सिर्फ मेजोफिल सेल में, C4 cycle जो होती है, मेजोफिल और bundle sheet दोनों में मिला कर होती है, मीजोफिल सेल में क्या करते हूं, initial CO2 fixation करते हैं, हम क्या कर रहे हैं, सुनो ध्यान से, हमने क्या किया है, क्या किए कि रुबिस्को को हम ऐस झेक काम नहीं करने देंगे उसके लिए हमने क्या किया बंडल शीट्ल सेल में रुबिस्को को रख दिया उस़की वॉल को इं परवियस ना दिया मीजोफिल सेल जो है वहाँ पर CO2 आती है और एक 3 कार्बन के कमपाउंंड P.P. से कमबाइन होती है और O.A. बनाती है 4 कार्बन का ये पहला प्रोडक्ट है पहला प्रोडक्ट 4 कार्बन का ये है वो कन्वर्ट होता है मैलिक एसिड में मैलिक एसिड वापसी कनवर्ट होता है OMA जो चार कार्बन का है फिर यहां से CO2 मिलता है रुभिस्को को, यह रुभिस्को है इसको CO2 मिलता है इसकी वाल इंपर्विये से यहां कोई ऑक्सिजन नहीं आती सीधरी एसिड जिसे पाइरुविक एसिड कहते है वो वापसी जाता है और उससे मैं वापसी PEP बना लेता हूँ तो PEP primary acceptor है जिसे पीछे क्या था? primary acceptor क्या था बेटा? पीछे primary acceptor RUVP था यहां PEP है यहां जो एंजाइम लगेगा उसका नाम PEPCASE है क्या है? PEPCASE है याद हो गया? तो PEPCASE ने CO2 और इसको combine करके पहला product बनाया फिर यह convert हुआ Malic Acid में Malic Acid इसमें फिर C3 Acid का transport और यहां 2 ATP लगा इसका मतलब यह हुआ कि एक CO2 को fix करने में यहां C3 cycle हो रही है किसकी वज़े से? रूबिसको की वज़े से तीन ATP तो वहां लग रहे है और दो ATP यहां है टोटल मेरे पास 5 ATP लगेंगे और NADPH उतने ही लगेंगे 2 क्या यह समझ में आ रहा है? NADPH उतने ही लगेंगे ठीक है? तो क्या-क्या point आपको याद करने है स्टेप देखो सबसे पहले कार्बॉक्सिलेशन PEP के साथ क्या जोड दिया? CO2 फिर ट्रांस्पोर्ट हमने मैलिक एसिड को कहा ले गए? मीजोफिल से बंडल शीट सेल में ले गए फिर हमने D-कार्बॉक्सिलेशन OMA से क्या निकाल दी? C3 एसिड बना दिया यहां कितने ATP लगते हैं? 2 ATP यह C4 साइकल के स्टेप है C3 साइकल में क्या था? कार्बॉक्सिलेशन, रिडक्शन और रिजनरेशन यहां कोई रिडक्शन है नहीं ठीक है ATP कितने लगेंगे? 2 यहां लगेंगे और 3 यहां लगेंगे तो ATP उतने ही लगेंगे XCO2 fix करने में ठीक है कि नहीं बताओ? अरे सही है? जल्दी बोलो सर बढ़िया एकदम आगे चलो अब जरा मुझे यह बताना यह यह चीजे बताना मीजोफिल सेल क्या उसमें गैस मूव करती है? यस इंटर सलूलर स्पेस होगा? यस बंडल सीट सेल में इंटर सलूलर स्पेस नहीं होता मीजोफिल सेल में लाइट रियक्शन होता है लाइट रियक्शन होने से उसमें क्लोरोप्लास लेस होंगे इसमें डार्क रियक्शन होता है क्लोरोप्लास जादा होते है, रुबिस्को मीजोफिल सेल में है, नहीं, बंडल शीद सेल में यस, पैपकेज मीजोफिल सेल में यस, बंडल शीद सेल में पैपकेज नहीं है, पर्वियस मीजोफिल सेल में गैस मूव कर सकती है, यस, इसमें बंडल शीद सेल में इम पर्विय अब मुझे बताओ C4 plant में रूबिसको कहां present है रूबिसको मेरे पास है bundle sheat cell में, C3 plant में कहा है wezophil cell में होता है primary co 2 acceptors इसमें पेप है इसमें क्या है pep C3 plant में क्या होता हैああ u buy पहला प्रोड़क्ट इसमें क्या है पी ओए है चार कार्बन का इसमें क्या है पी जी ये तीन कारबन का इसका ऑप्टिमम टेंपरेचर सी-फोर का 35 से 40 डिग्री सेल्सियस इसका मालो 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास है C4 plant के तीनी example याद करने मेज, सौरगम और सुगर के इन तीन example याद करने उल्टे सीधे मत याद करने लगना इसमें तो बहुत सारे tomato आपके आसपास के सारे plant जो होते हैं नीम, mango ये सारे मेरे पास C3 ही होते है देखो, photorespiration low light में C4 में होगी नहीं होती है, C3 में भी नहीं होती है हाई light में C4 में नहीं होगी, C3 में होगी तो हमेशा याद रखो C3 और C4 में low light intensity में कोई फरक नहीं होता लेकिन जब light intensity जादा होती है तो C3 और C4 में फरक होता है clear है? सही है कि नहीं बताओ? क्या यह पॉइंट्स लिखे पे समझ में आ रहे हैं जल्दी बताओ जल्दी यल्दी फास्ट सही है आगे आजओ आगे आओ अब आजओ factors affecting photo senses हमारे पास क्या है बिटा internal factors जो होते हैं उनमें से leaf, area, age, orientation, number of stomata हमेशा याद रखो कि internal factor genes पर depend करते हैं तो असकता है से नीट में कि internal factor internal factor किस चीज़ पर डिपेंड करते हैं तो internal factor किस चीज़ पर डिपेंड करते हैं genetic predisposition पे external factor आप ध्यान से तुने उसके लिए एक law है जिसे हम कहते है law of limiting factor जो किस ने दिया था नाम बता भाई ff blackman ने दिया था 1905 में law of limiting factor कहता है कि जब एक से ज़्यादा factor किसी process को चंट्रोल करते हैं तो rate वह determine करता है जो most limiting step होता है मतलब जो वह factor जो है वह factor जो सबसे कम है वह factor जो सबसे कम है वही determine करता है इसको फूर एक्जांपल अगर question में आपको दे रखा है कि low light इंटेंस्टी लो लाइट इंटेंस्टी दी रखा है अगर आपके पास कोश्ण में दी रखा है लो लाइट इंटेंस्टी बाकी के सारे फेक्टर सफिशेंट है तो rate of photo senses वही डेटर्माइन करेगा मैं आपको समझा चार फेक्टर अगर किसी प्रॉसस को कंट्रोल करते हैं उनमें जो सबसे कम होता है अपनी वैल्यू के वही डेटर्माइन करता है डाउट है कोई नहीं अब आज और बात करते हैं लाइट को लेकर सुनना ध्यान से लाइट में तीन चीजे होते हैं पहला होता है डूरेशन द इंटैंस्टी के साथ बनाओ तो रेट धीरे धीरे बड़ता है उसके बाद मैंने यहां उल्टा लिख लेक्त दिया इंटैंटी ऊपर लिखना है रेट पहलिट रेट देखो आप constant होगे एक time के बाद तो आपको यह समझना पढ़ेगा कि एक limit के बाद यह constant हो जाता है यहां से लेकर 0 से यह जो होता है उसको क्या लिखते है low light intensity आपकी ncati लिखती है कि 10% light काफी होती है क्या करने के लिए saturation लाने के लिए what is saturation saturation क्या होता है जब rate constant हो जाईए देखो light intensity बढ़ाने के बाद भी rate नहीं बढ़ रहा है उसे हम saturation कहते है 10% light काफी होती है तो कौन सा factor होता है जो rate को affect करता है intensity जैसे जैसे light बढ़ाते है rate बढ़ जकता है लेकिन एक time के बाद नहीं बढ़ेगा इसका मतलब दूसरा factor limiting हो गया 10% light काफी होती है saturation लाने के लिए इसका मतलब light बहुत कम limiting होती है अब आ जाते है बिटा हम बात करते हैं co2 concentration लेके बहुत ध्यान से सुनना बच्चे co2 concentration जो होती है environment में कितनी है 380 ppm है parts per million यह environment में है c3 की saturation है 450 और c4 की है 360 आपको यह समझना पड़ेगा कि जितनी environment में है उससे कम ppm पे ppm को ncrt लिखते है mu liter per liter ऐसे लिखती है ncrt कहती है कि environment में जो co2 concentration है उससे कम पर c4 plant saturate हो जाते है global warming से अगर co2 बढ़ेगी तो किसको जादा फाइदा होगा फाइदा होगा c3 plant को इसलिए c3 plant को greenhouse plant कहते हैं तो ncrt ऐसे बोलती है कि low light intensity में दोनों को फाइदा नहीं होगा दोनों को फाइदा नहीं होगा c3 c4 को क्यों ऐसा बोलती है क्योंकि low light intensity का मतलब light पे effect कर रहा है rate light पे depend कर रहा है लेकिन high light intensity में c3 c4 दोनों में बढ़ सकता है पर जादा फाइदा c3 को होगा क्योंकि उसका saturation environment की value से high है सही है इसलिए c3 plant को green house plant कहते हैं सही है green house plant कहते हैं cover करके जहां co2 जादा होती हमागरो करते temperature याद रखो हमेशा किसको affect करेगा enzyme को ncati ने कहा है कि light और dark reaction दोनों में enzyme होते हैं dark reaction में जादा enzyme होते है as compare to light याद रहेगा c3 और c4 plant का temperature optimum अलग अलग है यह बात बोल रहा है दूसरा last factor है पानी याद रखो पानी का direct effect नहीं होता अगर leaf मुर्जा जाएगी तो surface area कम हो जाएगा light कम पड़ेगी और अगर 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 दोपहर का time afternoon होगा स्टोमेटा बंद होंगे तो उसे कम co2 एंटर करेगी तो light पानी कभी direct effect नहीं करता ठीक है बहुत जोर नीद आ रही है तो सोजा भाई जोर सो आगया आजा कोश्चन करेंगे मुश्किल कोश्चन करो जड़ा पहला मुश्किल कोश्चन सर इसके conceptual आएंगे पहले बता रहो पोटो सिंस इसका कोश्चन conceptual आएगा इसलिए मैंने लगबग सर आप बुलेट ट्रेन की तरह चल रहे हो तो कैसे कराऊं फिर जल्दी बतावाई करें जल्दी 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 फास्ट आजो जल्दी आजाओ अरे आजाओ क्लोरोफिल बीक एससरी पिंग्मेंट सब्सक्राइब कहा होती है रहाँ क्रेंज अनॉटमी क्या होती है मेरे पास यह वास्कुलर बंडल उसके आसपास ऐसे बंडल शीट सेल फिर उसके पास मीजोफिल से लगेंगे मेज और शुगर के नC4 प्लांट में होती है एटे-एस हैलब इन जैने इंग प्रोटोन ग्रेडेंटिटिन साइकलिक नॉन साइकलिक सही है ओन श्ट्रोमल थाइलाकोइड लेस दन 680 नैनोमेटर बोथ साइकलिक और नॉन साइकलिक बिटा लेस दन शीक्सित यह ना तो उसमें नॉन साइकलिक ज्याधा होगा अच्छा स्टोमल लिखा है स्टोमल लिख खा ऊसमें नॉन सानिक को ऐए सकता मैं इस क्र फूमल का मतलब को यह खीनल वाला यहां पीज़्टूउ और पीएस वन दोनों है और स्टूमल वाले में इसफ पिएसेinquOR में नॉन साइकलिक होगा फॉर्थ आंसर है बाई अरे 59 का फॉर्थ है पॉर्थ है फॉर्थ यस और साबस कुस्षन कहां गया आओ क्यों हो हम सोब कल विन साइकल में कितनी अटी पी चाहिए ऑन合ुको्स लिख देते हैं आएक गिलुकोस्स बनाने के लिए कितनी एटी पी Sie 말 drive कार देते हाँ ठीक है हाँ एक ग्लूकोज बनाने के लिए सीथरी प्लांट में कितनी चाहिए एक सीओ टू के लिए तीन एटीपी है तो सिक्सी ओटू मतलब एक ग्लूकोज मैंने कोशन क्यों चेंज कर दिया क्योंकि इसका पंदर आ जाता पांस से मटिप्लाई करके ठीक है पर तुम्हार को कभी और कुछ नहीं पूछेगा ग्लूकोज का ही पूछेगा एक ग्लूकोज के लिए सिक्स्टीन का हाइटीन चाह वह बनती है उसमें माईटो कोंड्रिया में ऑक्सिडेटी फॉस्फोर एलेशन और एक बनती है हमारे पास फोटो फॉस्फोर एलेशन यह बनती है इसल्पी का प्रोटोन ग्रेडियंट से कुछ लेना ने देना नहीं है एसल्पी मतलब डैरेक्ट अटीपी तो 61 जो है इसक सुन लो द्यान से क्या होता है यह तुमारा पीएस टू है पीएस टू अपने एलेक्ट्रोन देता फियो फाइटिन को वह देता प्लास्टो किनॉन को यहां पर अंदर की तरफ होता है साइटो कुरूम बीशिक से प्लास्टो किनॉन इलेक्ट्रोन लेके अंदर मूव करता है क्योंकि प्लास्टो किनों हाइड्रोजन कैरियर एंसी आटी ने लिखा हुआ है तो उसके हिसाब से मेरे पास क्या आ जाएगा प्लास्टो किनों आएगा क्योंकि वह अंदर मूफ करता है यह मुश्किलों अच्छन है भाई विचह फॉलिंग नॉट है मैगनीशम वैसे तुम्हें कर पाओ कि पता नहीं कि ना नहीं करो यह क्योंकि निव इनके बारे में नहीं पता होना चाई कि मेंगेनीक मे बारे में जान च sprouts में लोटामें होता है तो नहीं करो कोश्टन के मेरे क्या पूछ रहा है कि कौन सी दर देन से यह Ans ability और यह एभ पन तो यह स्ट्रोमल वाल साइड है के नहीं boxer happiness कि दर है यह लिए स्ट्रोमल साइड है ठीक है फियोफइटिन भी इदर होता है कि ठीक है और जो तो पानी को तोड़ेगा वह एंजाइम इधर होता है कि नहीं डी आएगा पानी तोड़ने वाला इधर आएगा बढ़िया है और देख विटा विच ओड़ फॉलिंग जनेरेशन प्रोटोन जनेरेशन कौन करता है पानी का तोड़ने से यह प्रोटोन बनते एन डी पीएच बनाने से प्रोटोन बनते और ईटीयस के थू प्रोटोन को बार से अंदर लाते तो आल आएगा फॉर्थ 65 का डी कट्र करका तो नहीं करने जब बना करना तो मत करो विक इस इनकरेक्ट यह कौन सा कुश्चिन तै यह कौंटम का कुश्चिन ताय किस में टॉपिक पढ कड़ा हो चोड़ देना का है इंद क्या है प्रोड़क्ष ओ इस इस C4 Acid साहिए यह तो PP PLUS CO2 को कमबाइन करके ओए बनाते हैं ना present in mesophyll cell PP and CO2 is substrate PP साहिए present in mesophyll cell साहिए कार्बॉक्सिलेज ऑक्सिजनेज नहीं यह काम सिर्फ रुबिस्को करता है यह काम क्या है रुबिस्को करता है हाँ सर्फ आगे आजाओ पर सीफोर प्लांट क्या सही है बायो सिंथेटिक फेस मतलब शुगर शुगर कौन से सल में बनती है बंडल शीट में बनती है सही है CO2 fixation अकर निन यह भी ठीक है लाइट रियक्शन अकर इन मीजोफिल मैं तिरसे यह कह रहा हूं कि एक ग्रेणल थायला कोईडे या पीस टू है यह मीजोफिल सेल है मैं तिरसे जानना चाहता हूं क्या बंडल शीट सेल में ऑक्सिजन बन सकती है नहीं बन सकती अगर यहां ऑक्सिजन बनेगी तो रुबिस्को को मिलेगी फायदा क्या हुआ अनियों ऑस्मोटिक हाइपोथिस मिचल ने दीटी साहिए लॉव लिमिटिंग फेक्टर साहिए एन ऑक्सिजनिक फोटो सिंसेज एक्षन स्पेक्टरम टी ड़लू एंगल में न वह यह वाला एन ऑक्सिजनिक फोटो सिंसेज वान सैक्ट नीदी वैन नील ने दिया था कुछ आरा समझ हां वैन नील ने दिया था सुलफर बैक्टीरिया ग्रीन सुलफर आगे चलो आगे देको बिटा प्लांट रिक्वायर लाइट इंटेंस्टी बिट्विन कंपन्सेशन ये निकरना जो कोशन नी करने मना करूं मा छोड़ देना इसटो मालप प्विंच आख़ करदा है तो अहीं बियर रहता गैघ कितना अप्लेजंट इन स्थों, आख व् दूराफ भॉर क्लों प्लास्टड इस शेख और की смотрите राट है चार और stromal में दे रखिये 5 इस वाले में यह granul है इसमें pH दे रखिये 5 हाँ बई ATP दोनों में बनेगा यह कैसा कोशन है मेरी बात सुन दिया हम से proton concentration हाई है दोनों में यहाँ और यहाँ दोनों में ATP बनेगा संय और एक इसमें ज्यादा होगा एसमें किसमें ज्यादा भीए आपको बता है ना फित इफ्रेंश ही तो चाहिए एच प्लस concentration तो ज्यादा एकिपई किसमें बनेगी इसमें इस वाले में ज्यादा बनेगी तो यह गल्त ओगया सेम अमाउंट गलत है मेरी बात समझ में आ रही है क्या कह रहा है यह कह रहा है कि स्ट्रोमल ले मिली में पांच है पीएच ग्रेनल वाले में चार है और बाहर दे रखिए छे प्रोटोन डिफ्रेंस किसमें ज्यादा इसमें ज्यादा तो इसमें ज्यादा एटीपी बनेगा न अरे अच्छा कोशन है 12 भी अभी होगा हां कहां जाओगे विच और फॉलिंग इन्वाल्विन फोटो लिसे साँ भई फोटो लिसे में बताओ यह तो कर लोगे 72 हां 72 एक कहरा सर्फ बायो 12 करते करते तो सुबह हो जाएगी नहीं दोफैर हो जाएगी जल्दी कर भई जल्दी करेगा तभी तो करेंगे जल्दी एल्दी करना है मन्स एल ठीक है सर आगे चले नेक्स्ट विच और फॉलिंग एव हाइस नंबर ओफ पिगमेंट लसी रियक्शन सेंटर किसमें सबसे ज्यादा पिगमेंट इता इधर दिख जान सो रियक्शन सेंटर में तो सिर्फ क्लॉर प्रफिल होता है एंटीना एलसी में दो चीजे हैं एक रियक्शन सेंटर है और एक एंटीना दोनूं मिला के है और फोटो सिस्टम में फोटो सिस्टम में ये तो होता ही है साथ में और भी होते हैं फियो फाइटिन वगरे भी होते हैं तो सबसे ज्यादा पिगमेंट तो फ आरेच च्रना आए गाई नहीं में स्विच फॉल्ग फॉन्ट्र कट्रोल रेट पोक्टो शिंसिजन हाई लाइट इंटेंट सी बाईच बहुंद फॉल्ग फैक्टर्र कैन कांट्रोल हाव ही लाइट दिवेशन तो करता ही नहीं है इंटेंट सी पिटा रेट कभी भी डिपेंड नहीं करेगा अगर कोई फेक्टर हाई दे रखा है अगर लोग दे रखाओ उस पर करेगा तो यह तो यह होगा फिर आंसर 74 का सेकिंड चले आगे कुछ पीवाई क्यू देख लेते तुम्हारे लिए यह कर्षबाग पाओगे अबिटा माइटो कॉंड्रिया में ऑक्सिडेटीव होती है यह कहां होती यह यह साइटोप्लास में होती है ग्लाइक अलिश्ट फॉटो फॉस्फोलेशन कर लोगे चलो आगे चलो एक पर पीवाई क्यूस करते हैं को क्योंकि यह वाले कुश्टन्स ज्यादा नहीं कर पाएंगे पीवाई क्यूस करेंगे देख लें यहां पर आजो एक यह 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 देखो आपको समझ में आएगा देखो ऑक्सिजनेज एक्टिविटी ओग रूबिस को क्या करता भाई आर यू बीपी प्लस ऑक्सिजन क्या बनाया पीजी प्लस दो माली कुल अफ तीन कार्बन यह होई नहीं सकता सी ओ टू के साथ तो फिर आंसर यह सही तो है क्योंकि यह इसकी बात नहीं कर रहा पर इसकी तो कर रहा है ना इसलिए अंसर क्या है गएटी नाइन का फस्ट ठीक है अरे बोगल भाई और देख प्लास्टो क्यून और क्य सफ और फिर प्लास्टो साइनीन फिर पी सवन है क्या लेंव ऐस डो किनोर फैसलिय दा ट्रांसफर ऑफ उलेक्ट्रोन फ्राइन का से पesianuse से कहा पर डेखो साइटो क्रोंब इसक्स अफ से पि-सवन नहीं रुख कि अगलेंट चेक कर लेते हैं पी एस वपन टू से साइटो साीटो पर यहां से यहां के बीच में बोल सकते हैं तो आंसर क्या गया नाइनटीका डी क्लियर है कहां लिखा है साइक्लिक भाई कि अच्छा को जागा है अचानक से हाँ बही इनकरेक्ट पूच रहा है सीफोर फार्स रुबिसको क्या है मीजोफिल सेल यही गलत है यार पाप लगेगा मीजोफिल नहीं बंदल भीत है पांच कार्बन का पाउड रुबिसको रुबिप की बात कर रहा सही है एक्शन रिक्वाइर अटीप रही है रुबिसको इस अब आई फंक्शन बाइफ फंक्शन मतब और सी ओ टू सभी कमबाइन करता ऑक्सिजन यह गलत है न सीधा सिधा गलत है पिटा और देको 92 हां अटीक्त नबीज नहीं है अनीध कर लोग्ए कोस्च्ण ऐसे आएंगे तो सटनके इनको प्रित आणेगी बिल्कुल पी-पी कि ठाइमल इसंक्टर किसमें है सी 2 में नहीं सी 3 में सी 4 दोनों मेंनी सी 4 में होना चीया है क्लियर है और देखो विचाओधा फॉलेंगी इस प्रोटीनेशियस और वाटर सॉलबल याद रखना एंथोसाइनीन जो है यह वह पिगमेंट है जो पानी में गुलता है ठीक है यह कोशन तुम्हें आना नहीं चाहिए क्योंकि NCRD में नहीं है ऐसा कोशन नहीं आएगा और देख लो लास्ट एक तो ऑक्सीजन के साथ मिलके PGA प्लस पीजी बना रहा है ना देरिज नो सिंसीज ऑफ एटीप और यह तो नो सिंसीज ठीक है आई यह सियो टू के लिए ज्यादा एफिनिटी होती यह भी सही है फोटो रेस्परेशन अकरिंसी फ्लांट यह भी ठीक है यही गलता है यहां व बात करें जल्दी बताओ अरे थक गए एक बड़ जोज दिखाओ जल्दी से बस बस हां जल्दी जल्दी फास्ट थक गए हां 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 आजओ जो जो लिखा हुआ है इधर देखो पिटा यह देखो जो जो लिखा हुआ आप पढ़ते चलो और आपको डिवाइस कर रहें साथ के साथ रेस्परेशन केटाबोलिक होता है हम लोग सेलूलर रेस्परेशन की बात करेंगे और रेस्परेटरी सब्सेट क्या क्या होता है सुन लो रेस्परेटरी सब्सेट कार्बन की चेन का बना होता है कार्बन की चेन का बना होता है और वो क्या क्या हो सकता है प्रोटीन हो सकता है अब आपको RQ याद करना पड़ेगा RQ होता है volume of CO2 volume of CO2 evolve oxygen absorb इसे RQ कहते हैं इसे क्या बोलते है RQ बोलते हैं इधर द्यान देना बिटा मेरे पास 0.7 किसका होता है fat का 0.9 किसका होता है protein का 1 किसका होता है glucose का यहाँ पर oxygen 0 होती है अब आप देख लो RQ infinity आना चाहिए try palmetine fatty acid है मैं RQ क्यों बता रहा हूँ यहाँ पर सुनो ध्यान से respiratory substrate कुछ भी हो जगता इन में से पर हम carbohydrate क्यों use करते हैं क्योंकि उसमें कम oxygen की जुरुत होती है क्या यह यह समझ में आरी है कि यह समझ में आरी है ठीक है त्राइप आलमिटिन क्या है एक fatty acid है इसका RQ क्या आएगा सर 0.7 आएगा RQ सभी है अब मैं आप से पूछ रहा हूं इनसे अटी ने लिखा है क्या plant respire करता है क्या plant में respiratory organ होते हैं नहीं होते हैं नहीं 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 तो प्लांट में क्या होता है जो deeper tissues होते हैं deeper tissues dead होते हैं उनमें gases exchange stomata और lenticels से होता है plant में diffusion जादा deep तक होता नहीं है और उसके plant के cells को कम energy चाहिए तो NCIT ने पूछा है क्या plant breathe करता है नहीं ब्रीद तो नहीं करता ब्रीद नहीं करता respiratory organ नहीं होते हैं हाँ gases की जुरुत है उसे तो अंदर के tissue dead होते हैं stomata lenticels से हो जाता है जादा दूर तक diffusion होता नहीं है सबसे जादा gases exchange leaf में होता है ठीक है और वो अपना काम इस तरीके से चला लेती है यह points है जो आपको ध्यान रखने है plant को लेके अब हम बात करते हैं बिटा इस वाले पूरे चार्ट की एक एक चीज़ समझेंगे देखो चार्ट कितना सुन्दर सबसे पहले मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा बताना यह वाला प्रोसेस क्या है सर यह glycolysis की location प्रो क्रेयोटिक सेल होती है यू क्रेयोटिक सेल होती है सर दोनों होगी glycolysis कैसा oxidation है इनकम्प्लीट या partial इनकम्प्लीट या partial इनकम्प्लीट या पार्शियल इनकम्प्लीट या पार्शियल इनकम्प्लीट या पार्शियल इनकम्प्लीट है या पार्शियल सर पार्शियल है क्या glycolysis में CO2 बनती है नहीं बनती glycolysis को कौन सा pathway बोलते हैं EMP pathway बोलते हैं Embedded Mayor of Parnas glycolysis में total कितने reaction है? 10 reaction है glucose और fructose दोनो glycolysis में enter कर सकता है plant में सुक्रोज होता है? सुक्रोज होता है कि नहीं? कौन सा enzyme में जो सुक्रोज को तोड़ता है? ये बताओ जल्दी बताओ बटा सुक्रोज को तोड़ने वाले enzyme का नाम invertase है glucose और fructose दोनों किस में enter कर सकता है? जल्दी जल्दी बोलो glucose और fructose दोनों glycolysis में enter कर सकता? येस और नो glucose और fructose दोनों glycolysis में enter कर सकता? येस fructose जब enter करेगा एक enzyme कम लगेगा isomerase ठीक है सर अब हम क्या करते हैं बिटा ग्लाइकोलिसिस के स्टेप्स को देखते हैं सबसे पहले मुझे क्या देखना है कि ग्लूकोज है ग्लूकोज से बनेगा ग्लूकोज 6 फॉसफिट हमने 1 ATP खर्चा फिर उसका आईसोमर बनाया फ्रक्टोस 6 फॉसफिट फिर दुबारा एक ATP खर्च किया फिर बना फ्रक्टोस 1-6 फॉसफिट जो 6 कार्बन का है फिर हमने क्या किया 4 स्टेप में स्प्लिटिंग कर दी 6 कार्बन की शुगर को 3-3 कार्बन के डाई हैप और PGL में तोड़ दिया मतलब क्या हुआ 4 स्टेप में हमने तोड़ दिया उसको किसको फ्रक्टोस 1-6 बिस फॉसफिट को तोड़ दिया 3 कार्बन की किटोस शुगर बनाई और 3 कार्बन की अलडोस शुगर बनाई ये क्या होती है डाई हैप इसमें कनवाट हो जाता है ये 5th स्टेप है कौन सा स्टेप है जिसमें पहला ऑक्सिडेशन हुआ 6th स्टेप जिसमें PGL से बना 1-3 BPG पहला ऑक्सिडेशन हुआ क्योंकि यहाँ पर रिडेक्शन से NADH बन गया तो अगर आपसे पूछें कौन से स्टेप में फॉस्फोराइलेशन होता है पहले और तीसरे स्टेप में ठीक है सर second स्टेप में Isomer बना रहे है fourth step में हमने 6 carbon की शुगर को 3-3 carbon की शुगर में तोड़ दिया फिर fifth में इनको reverse कर दिया 6th step में हमने NADH बना लिया अब हमने क्या किया है 7th step में फिर से ATP बनाया सही है सर 7 step में हमने फिर से क्या बनाया ATP बनाया अब हमने क्या किया 3 PG को 2 PG में convert कर दिया 2 PG को PEP में convert कर दिया इधर दे को बिटाई इधर दे को धान से यहाँ पर हमने पानी release किया है ठीक है सर PEP को हमने convert किया है यहाँ पे pyruvate में यह 10 वा स्टेप है यह 9th है यह क्या 8 तो अगर आप से कोई पूछे कि कौन-कौन से step में ATP बनेगा हमारे पास बनेगा 7th step में और 10th step में ठीक है कौन-कौन से enzyme glycolysis के आपको याद करने है पहला एक तो आप याद कर लेना invertase उसके अलावा hexokainase याद कर लेना और पाइरुवेट काइनेज यह दो जरूर कर लेना ठीक है क्लियर है अब मैं questions पूछना स्टार्ट कर रहा हूँ glycolysis से मुझे बताना glycolysis में कितनी CO2 रिलीज होती है तर जीरो glycolysis में पहले enzyme का नाम क्या है hexokainase hexokainase glucose पे भी add कर सकता phosphate और fructose में भी दूसरी चीज glycolysis के last enzyme का नाम क्या है pyruvate kinase glycolysis में कितनी ATP बनती है दो उपर खर्चुई है चार बनी है टोटल कितनी हो गई दो सही है सर सही है दूसरी चीज क्या है कौन से step में NADH बनता है 6 step में NADH जो बन रहा है इतना याद कर सकते इतना याद हो गया अब देखो क्या होगा aerobic respiration में ये pyruvate अंदर आ जाएगा pyruvate के इस वाले reaction को जहां पर ये तीन कार्बन का pyruvate है ये दो कार्बन का acetyl coenzyme है बनाता है और एक CO2 रिलीज हो जाता है इसे link reaction कहते है pyruvate ये वाली जगा कौन सी है बेटा mitochondria की matrix है तो matrix के अंदर pyruvate का क्या होगा oxidative decarboxylation ये oxidation और ये decarboxylation है oxidative decarboxylation होगा और pyruvate convert होगा acetyl coenzyme में इसे link reaction कहते हैं तो आपको क्या-क्या याद करना है pyruvate mitochondria के अंदर चला जाएगा अंदर जाकर वो करेगा oxidative decarboxylation oxidative decarboxylation के लिए मुझे enzyme चाहिए pyruvate dehydrogenase pyruvate dehydrogenase को क्या magnesium चाहिए mg plus 2 चाहिए yes और नो बताओ pyruvate को क्या dehydrogenase को mg plus 2 चाहिए yes और नो हाच अज़र चाहिए उसको और भी coenzyme चाहिए nad plus चाहिए coenzyme A चाहिए इसलिए उससे बनता है acetyl coenzyme A acetyl coenzyme A 2 carbon का है वो जिस cycle के अंदर जाता है उसे crab या citric acid cycle कहते है haslac pathway C4 cycle का नाम था चीक है सर्थ अब क्या होगा यह यहां गया यह 4 carbon वाले के साथ combine हुआ 2 carbon का मेरे पास क्या आगया को एक 2 carbon को 4 carbon से combine करने के लिए मुझे एक चीज की और ज़रूरत होती है चैट में बताओ चैट में बताओ भाई एक CO2 लॉस हो गया यहां पर पाईरुवेट में से चैट में बताओ मुझे एक चीज और चाहिए यहां पर एक चीज और चाहिए चैट में बताओ क्या है वो जो जग रहे हैं बहुत पिटाई करूँए ज़र जान दो जल्दी बताओ अरे एक चीज और चाहिए पानी साबास प्रबात तिवारी बहुत ही बढ़िया सांधार नहीं नहीं एंजाइम तो चाहिए सिट्रेट सिंतेज पानी चाहिए कंडनसेशन हो रही है पानी नहीं लिखा ज़र आपने हाँ प्यास लग जाती नहीं तो कितर देख बई सिट्रिक एसिड बनाए छे कारबन का आईसो सिट्रेट आईसो सिट्रेट से मैंने यहां ऑक्सिडेशन करी है और यहां डी कारबोकसिलेशन करी है देख बई सिट्रेट से ऑक्सिडेशन करके औक्जलो सक्सिनेट और औक्जलो सक्सिनेट से पाँच कारबन का अलफा कीटो ग्लूट्रेट तो यहां ऑक्सिडेशन हुई है यहां डी कारबोकसिलेशन इसे oxidative decarboxylation कहते हैं तो isositrate की oxidative decarboxylation से oxidation और decarboxylation से alpha keto glutrate बन गया फिर दुबारा से मैंने oxidative decarboxylation करी मतलब NADH बना oxidation हुई है CO2 बना decarboxylation हुई है और मैंने coenzyme जोड दिया बनने वाला था succinate मेरा बना succinyl coay 4 carbon का इसका मतलब यह हुआ कि acetyl coay की जो 2 carbon थी एक यहां loss हो गई और दूसरी यहां loss हो गई अभी तक एक NADH यहां बना है दूसरा यहां बना है succinyl coay से succinate के बीच में GTP बनता है जो ATP बना देता है यह direct ATP है इसे SLP कहते है succinate से fumarate के बीच में FADH2 बनता है इस enzyme का नाम जरूर याद करना है succinate dehydrogenase इसके इनिबिटर का नाम मुझे चैट में बताओ जल्दी से चैट में succinate dehydrogenase के इनिबिटर का नाम बताएंगे बिटा जल्दी बताएंगे succinate dehydrogenase के इनिबिटर का नाम है मेरे पास malonate तो अगर आपसे कोई पूछे कि क्रैब साइकिल के कितने enzyme याद करने आपने सर दो याद जरूर कर लो एक याद कर लो citrate synthase पहला enzyme दूसरा enzyme जो है वो याद कर लो succinate dehydrogenase जिसका इनिबिटर malonate होता है succinate से fumarate बन गया fumarate को पानी दिया बन गया malate malate से जब OA बनाएंगे फिर oxidation हो रहा है NADH तो आपने देखा तो तीन तो बन गए NADH एक बन गया FADH2 और एक बन गया GTP आपको पता है कि तीन NADH कितने ATP बनाएगा सर 9 ये बनाएगा 2 और ये 1 है टोटल 12 ATP बनेंगे क्लियर है याद करने का तरीका कैन इंटेलिजेंट ओम करन सॉल्व सम्व फॉरन माफिया operation किस किस स्टैप में तीन दो NADH एक यहां बनाए देखो भई एक NADH ये बना दूसरा ये रहा और तीसरा ये रहा कितने NADH बने 39 ATP एक FADH2 से 2 ATP एक GTP डिरेक्ट जिसे SLP कह रहे हैं अरे सही है बढ़िया है तो अगर आप से सवाल आएगा तो क्या क्या आएगा सिट्रेट सिंथेज एंजाइम की application metrics है कोई doubt नहीं तर आगे आजाओ कि आगे आओ खीशेज इम्पॉर्टन एंजाइम कौन कौन से इंपॉर्टन एंजाइम बता वही मिंपॉर्टन एंजाइम कौन में लिंक रेक्शन का सिट्रेट सिंतेज सक्सिनेट डियाइडोजेश एटलिस इतने नाम ज़रूर याद करने हैं हो जाएंगे खीक है नेक्स्ट ग्लैकोलिसिस में कितने पाइरुवेट बने दो सीयोटू बनेगी नहीं बनती पार्शल अक्सिडेशन ए यस इंप पाथवेई ग्लाइकोलिसिस यस सभी तरह के सेल में होता है प्रोक्रियोटिक और यूक्रियोटिक एटीप कितनी बनती है दो एने डीयज कहते हैं SLP SLP की फुल फार में सब्स्रेट लेवल फॉस्फोर आइलेशन बहुत बढ़िया अब क्रैप साइकल में कितने स्टेप ते सर आठ थे ऑक्सिडेटिव डी कार्बॉक्सिलेशन दो हुए क्योंकि दो सीयोटू बनी है एने डीएज कितने बने तीन एक यह और एक यह टोटल मेरे पास बारह एटीप आजाते हैं किसमें उसमें से ग्यारा डायरेक्ट है ओपी बलो ऑक्सिडेटिव वाले एक SLP डायरेक्ट है यह जाके बनेगा किसमें ETS में बनेगा लिंक रियक्शन ऑक्सिडेटिव डी कार्बॉक्सिलेशन होता है उसमें क्या बनता एक एने डीएज बनता एक पायरुवेट से एक एने डीएज तो वह कितने के बराबर होगा तीन एटीप आप खुछ से देखो बिटा ग्लाइकोलिस अठ्सिज में मेरे पास दो एटीपी डारेक्ट है और दो एने डिए अछे तो ये छे एटीपी हो गये यह दो हो गये लिंक रियक्शन में ने ड menu है वैसे तो एक दिखा रहे एक एने डे लिए गह तो छोटे टीपी हो गय 2 ने डीएज के और क्राब सॉष। क्या है एक क्रैप साइकल गुमती है तो बारह एटीप बनते हैं 12 इंटू 24 हो गए तो 24 ये 6 ये और 8 ये 38 हो गए 38 एटीप हमारे पास किसमें बनते हैं हार्ट लिवर किड्नी में 36 बनते हैं मसल और नियूरॉन्स में सर नीज आ रही है मुझे भी आजब वाई एटीएस आजब एटीएस का क्या काम है बिटा वटीज रोल ओफ एटीएस एन्ने डीएच और एफए डीएस टू से हाइड्रोजन अटाना हाइड्रोजन अटाने को कहते हैं ने ऑक्सिडाइज करना कॉंप्लेक्स वन जो होता है से एलेक्ट्रोन लेता है से नामें साइट्रोग्रोम BC 1 यहां है साइट्रोग्रोम यहां है साइट्रोग्रो म सी यह यहां से चला साइटोक्रूम सी पर और यहां से चला गया किस पे complex 4 पर देख लो कुछ से तो आपको क्या-क्या याद करना सुनो complex 1 में दो electron carrier है FMN, FES बीच में यूबी क्यून है, यूबी क्यून के बाद साइटोक्रूम 20-31 complex 3 है, फिर साइटोक्रोम C है और साइटोक्रोम A और A3, कौन से कॉम्पलेक्स में कॉपर होता है, जल्दी बताओ, कौन से कॉम्पलेक्स में कॉपर होता है, जल्दी बताओ, कौन से कॉम्पलेक्स में कॉपर होता है, जल्दी बताओ, कौन से कॉम्पलेक्स में कॉपर होता है, साइटोक एक्षिजन और चुक्रोम एठी में कॉक्पर ओता है और सैटोकरंब किसको को देता है ऑक्सिजन तों फाइनल एक्षाप््रिट्रक्रोम ओक्सिजन है मोबाइल एलेक्ष्ट्रोnsinn क्यर्ट सइट्डोक्रोम Nosy को लिगता है सैटोक्रोन बीचाइब से फें complex 2 किस से electron लेता है FADS2 से FADS2 से कौन electron लेता है complex 2 complex 4 का एक और नाम है cytokrome C oxidase cyanide इसे ही block करता है non competitive inhibition होता है अरे आ रहा समझ नहीं आ रहा हाँ cytokrome A3 तो हम sequence कैसे याद करेंगे complex 1 NADS से लेगा फिर ubiquinon complex 3 cytokrome C complex 4 complex 2 लेगा FADS2 से फिर complex किस पर जाएगा ubiquinon पर जाएगा ऐसे घर के तो ubiquinon दोनों से electron लेता है 1 से भी लेता है और 2 से भी लेता है और फिर वो देता है किसको cytochrome सरी वो देता है किसको complex 3 को क्या मेरी बात समझ में आ रही है यहां तक सही है सर आगे चलो आगे की कानी भी बता दो अभी तर देता एक बिटा anaerobic respiration में हम लोग क्या करते है lactic acid बनाते है lactic acid दो जगा बना सकते हैं एक muscle में बना सकते हैं बैक्टीरिया में बना सकते है normally क्या होता है glucose से pyruvate में na d plus convert होता है na dh में उसके साथ मेरे पास यहां दो एटीपी बनते है अब pyruvate से हम क्या कराते है aerobic कराते है aerobic के लिए mitochondria में जाते है और उसके लिए मुझे ETS की ज़रुद पढ़ती है ETS में क्या होता है na dh वापसी convert होता है na d plus में फिर repeat कर रहा हूं जो मेरे पास na dh यहां बनता है वो ETS में convert होता na d plus में ETS depend करता oxygen में अगर oxygen कम होगा तो na dh इसमें नहीं बनेगा और मेरे पास क्या होगा na d plus कम हो जाएगा na d plus कम होने से na dh नहीं बने मतलब ATP नहीं बनेगा मतलब क्या हुआ अगर oxygen कम है तो NAD+, नहीं बनेगा NAD+, नहीं बनने से मेरे पास क्या नहीं बनेगा ATP नहीं बनेगा हम क्या करते हैं, मसल में क्या करते हैं पाइरुवेट को लेक्टिक एसिड में कनवर्ट कर देते हैं लेक्टिक एसिड में क्यों कनवर्ट करते हैं क्योंकि हम NADH को कि क्या यह समझ में आ रहा है अरे बोलो कि काहे रोने हो भाई पेपर है साथ आठ दिन बाद पढ़ लो ध्यान से नो मक्कारी कि हां आख दो आओ कि शुन द्यान से लैक्टिक एसिड क्यों बनता है क्योंकि मुझे एंप फिर से चाहिए और वो कहा रिजनरेट होता है एंप प्लस रिजनरेट होता इस वाले स्टेप में एंजाइम का नाम है लेक्टेट दी हाईड्रोजिनेज आध रखना है हाँ, लेक्टिड डी हाइड्रोजिनेज, बिलकुल, अच्छा, कितने परसांट द्यान सुनेंगे, लेक्टिक एसिड कहां बन रहा है, इतना, कितने परसेंट एनरजी बनी है, लेस देन 7%, कितने परसेंट, लेस देन 7%, इथनॉल कैसे बनता है, ग्लूकोस से पाइरुवेट वाले में 2 ATP यहां बना, उसके बाद यहां NAD+, से क्या बना, NADH बना, पाइरुवेट कितने कार्बन है, थीन कार्बन, इससे CO2 निकलती है, LDH आ जाता है, दो कार्बन का, फिर मैं जो यह NADH है, उसको यहां कर्च कर देता हूं, NADH को यहां कर्च करूँगा, तो क्या बने इस्ट कर लेता है, अपने आपको, जब 13% के एराउंड क्या आती है, इथेनौल आती है, इथेनौल बनाने वाले एंजाइम का नाम, इसके लिए कौन से एक्टिवेटर चाहिए, जिंक, तो अगर आपसे पूछा जाए कि पाइरुवेट पे कितने एंजाइम काम कर सकते, एक पाइरुवेट डी कार्बोक्सलेज, दो लेक्टेड डी हाइडरोजिनेज, तीसरा पाइरुवेट डी हाइडरोजिनेज, जो माइटो कॉन्डिया में होता है, क्लियर है, ठीक है, चलिए आगे चलेंगे, कोस्टन करते हैं, सर कोस्टन बता दो, आजा भई, इस पर कालिक एसिड से ओय बनाने के लिए यहां पर नएडी एच बन रहा होता है, तो इसका मतलब यहां इसकी ऑक्सिडेशन हो रही है, यह गलत है, यहीं रहूंगे, दस एंजाइम चाहिए, हेक्सो काइनेज, ग्लुकोज और फ्रक्टूस दोनों पर यह भी दोनों से यह, तो 96 का सेकेंड आएगा, आजाओ जल्दी, अचा फेट ऑफ अगर हमें कराना है, तो देख लें बिटा क्या करते हैं, ग्लुकोज है, ग्लुकोज से पाइरुएट, पाइरुएट से असे टाइल कोई, असे टाइल कोई से हम लोग क्या करते हैं, क्रैब साइकिर, कार्बोएड olor yeter करते हैं यहां पर टिक है और फैस्ट में से गलिसरोल zer करता है यहां तीन कार्बन पर और फैटी एसेड एंटर करता हैशिटाईल कोई ठीक है और प्रोटीन कहां एंटर करती है पता होना चाहिए तुम्हें प्रोटीन पीर्युएट पे सिटाइल कोई में क्राइब सीखिल जा सकता है आगे चलो कोई दिक्कत नहीं है ऐसे कर लो ग्लाइकोलिस में क्या नहीं चाहिए नदी अच्छी यह पाइरुएट काइनेज एटीपी अच्छा एनन डी अच्छ नहीं चाहिए रिकोर नॉट रिक्वायर न यह तो प्रेडियूज अधा रिक्वायर तो एनन डी प्लस है न नाइन्टी सेवन का थाड़ आएगा आगे चलो जल्दी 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 बिटा common in both complex 1 and complex 3 complex 1 और complex 3 में क्या common है ubiquinon नहीं FMN नहीं FES है देखो complex 1 में क्या था sir FMN और FES था और complex 3 में क्या था sir cytochrome B last में cytochrome C1 ubiquinon और FES sorry FES और ubiquinon तो क्या common है यह common है आ रहे हैं यह नहीं question हाँ हाँ जल्दी बताओ 99 complex 1 is also known as NADS dehydrogenase complex 3 also have ubiquinon complex 4 is only electron transporter ठीक है copper है complex 2 में wrong पूछा होगा बिटा सिर्फ electron carrier होते हैं यह तो बाट ठीक है गलत क्या है नहीं हाँ आगे आजाओ 100 which is necessary to continue the production of energy in cells energy बनाने के लिए क्या जरूरी है oxidation through glycolysis जो compulsory है यह कोशन नहीं करोगे कि यह कन्फिज होगे यह कर सकते हैं यह यह याद रखना बिटा NADH aerobic में fast होता है हमेशा याद रखना यह गलत करोगे नहीं तो कोशन आएगा alpha keto glutate 5 carbon का यह ultra लिखा हुआ है aerobic में fast होता है as compare to तो मेरे पास only B correct है ध्यान रखना है इसको यह NCRT की line है ठीक है number of ATP SLP SLP सुन ध्यान से बिटा glucose से pyruvate में कितने ATP बनते हैं SLP से 2 pyruvate से link reaction फिर crab cycle crab cycle में 1 ATP SLP का लेकिन वो कितनी बार घुमती है 2 बार तो 2 यह हो गए और 2 यह हो गए total SLP से glucose से कितने ATP बन गए चार यह वाला थर्ड आंसर आएगा 4 ATP बनेंगे ठीक है next को रो जल्दी से glucose 6 phosphate, aldolase, acetyl, coenzyme pyruvate dehydrogenase, acetyl, dehyde, exokinase, glucose, 1,6, bisphosphate यह ज़्यादा ठीक लग रहा है acetyl, coen, combine होता है बागी तो कोई match करी नहीं रहा यह भी नहीं match कर रहा यह भी नहीं match कर रहा है यहाँ पर 1,6, bisphosphate चाहिए देख लो match जो कर रहा है यहीं कर रहा है acetyl, coenzyme A+, होए हाना second arbiter pyruvate dehydrogenase, decarboxylase चाहिए नहीं match कर रहा हो हाँ नहीं होता है यह गलत है, photosynthesis में नहीं होता chemiosmosis दोनों में हो सकती है chemiosmosis दोनों में हो सकती है ठीक है? not directly involved in कौन directly involved नहीं होता complex 1 में क्या है? FMN है उससे proton move करते है complex 3 में क्या है? ubiquinon है ubiquinon खुद से proton move करता है complex 2 में कोई proton move करने की पावर नहीं है complex 2 में नहीं है Acetyl कोई किससे बनता है? pyruvate की oxidation भी बनता है fatty acid की वज़े से बनता है दोनों से बनता है और glutamate से नहीं बनता तो 106 का मेरे पास थर्ड आएगा pyruvate और fatty acid दोनों से ठीक है? डर गए? ठक गए? यह वाला बताओ ज़रा कौन सा cytoplasm में नहीं है succinate dehydrogenase crap cycle में होता है यह सारे glycolisis के हैं तीनों तो इसका मतलब यह कहां होंगे? यह mitochondria में है 4th नहीं चलो आगे देखो चलो इसके पीवाई क्यों बताते हैं आपको? क्योंकि आप क्या करोगे? आजाओ देखो यह question मैंने आपको अभी बभी कर रहा है centric acid cycle में SLP से कितनी ATP बनती है? एक ना एक बनेगी? पाइरुएट डिहाइडरोजिनेज पाइरुएट डिहाइडरोजिनेज को क्या चाहिए? अभी के हमने 112 का magnesium चाहिए बताओ भाई conversion of glucose to glucose कौन सा enzyme चाहिए? hexokinase glucose से glucose 6-phosphate बनाने के लिए मैंने कहा ना आपको कि याद कौन सा enzyme करने देखो na d plus क्या करता है? it function as enzyme नहीं electron carrier final electron acceptor for anaerobic respiration anaerobic respiration में यह acceptor है नहीं it is a nucleotide source बता na d जो है na na d plus उसके साथ h plus और electron जोडोगे ना तो एक तरीके से electron carrier हो सकता है यह यह nucleotide source हो सकता है ATP senses यह जाधा ठीक है मतलब electron carrier ना बोलके यह वाला जाधा ठीक है यह जाधा ठीक है बिटा 124 का सी जाधा ठीक है मेरे साथ सी जाधा ठीक है ठीक है और आ जो यह करोगे हठारा वाला कोशन enzyme in TCA are present in my TCA matrix में है हाँ सर है glycolysis cytosol में होगी incorrect पूछा है supplemented with NAD plus जब तक मिलता रहेगा glycolysis चलती रहेगी oxidative phosphorylation का मतलब होता है ETS वो कहां होगा outer में होगा inner में होगा सर inner में होगा 125 का D देख लो खुछ से which are the following is statement is wrong for crap cycle जैती बता हुई three points दे रखे cycle के वेर NAD plus reduce तो तीन point पे है तीन है के नहीं है ठीक है one point जहाँ पर FADS इसमें convert होता सही है सक्सिनायल आप molecule of GTP बनता सही है acetyl group with pyruvig acid नहीं O A चाहिए देख लो सही है 124 में क्या घड़ बढ़ होगी बिटा मेरे हिजाब से देख समझ ज्यान से यह दोनों ठीक है मतलब function as a electron carrier मतलब ठीक है carrier पर carrier जो होता है हमारे पास हम ETS के अंदर देखते है ETS का part नहीं है इसलिए यह ज्यादा ठीक है न्यूक्लोटाइड सोर्स का मतलब होता है NAD जो है ना वो न्यूक्लोटाइड तो है आगे आजा यह वहला देख ले which of the following will be depict correct RQ use as a respiratory subject हाँ बई किसके लिए बोलना ट्राइपालमेटिन के लिए बता बई ट्राइपालमेटिन के लिए सी आएगा जली बताओ सी आएगा ठीक है हाँ सही है सर आजाओ PGR की बात कर लेते PGR में हम ज्यादत थियोरी की बात नहीं करेंगे मैं जो जो पॉइंट्स बोल रहा हूं आप एक बार रिपीट करो मुझे बताना है कि आपको यह सारे बात याद है कि नहीं मैं कुछ लिख नहीं रहा पीजी आर में सिर्फ आपको रिवाइस कर रहा हूं ग्रोथ के बारे में सुन लो द्यान से जो जो पॉइंट्स बोलूंगा आप बताना कि आपको याद है कि नहीं ठीक है PGR कर रहे हैं बिटा हम क्या कर रहे हैं PGR कर रहे हैं के जो points बोलूंगा ध्यान से सुनना कि आप बताना आपको याद है कि नहीं सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं PGR पर ध्यान धोबटा हम लोग जो बात कर रहें पीजी एर पर सुनो ध्यान से सबसे पहले हम बात करने ग्रोथ की ग्रोथ जो होती है हमारे पास उसमें एनाबोलिजम जादा होता है सही है इर्रिवर्सिवल होती है यहां सर उसके बाद सुनो ज्यान से उसके बाद हम बात करते हैं plant growth की, plant growth localized होती है, plant growth open है की close है, यह बताओ, चैट में बताते चलना, plant growth open है की close है, sir, open है, ठीक है, plant growth, determinate और indeterminate दोनों दे रखी है, ठीक है, उसके अलावा plant differentiation भी open दे रखी है, उसके बाद हम बात करते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से phases होते हैं growth को लेके, जैसे हम measure कैसे करते हैं actual में क्या होता है, cell का size बढ़ता है वो measure करना मुश्किल होता है, तो हम क्या measure करते हैं fresh weight, dry weight, surface area, volume, weight, ये सारी चीज़े measure करते हैं अगर हम क्या करते हैं, किसी cell को देखते हैं, तो वो अलग-लग phase में होते हैं सबसे पहला phase मेरे पास कौन सा है, जल्दी बताओ सबसे पहला phase मेरे पास है, meristematic phase जिसमें cell का क्या होता है, cell divide करता है cell मुझे बताना जरा, meristematic elongation और हम लिखते हैं maturation phase किस phase में वेक्योल नहीं होते हैं, जल्दी बताओ किस phase में वेक्योल नहीं होते हैं, जल्दी बताना सर, meristematic में नहीं होते हैं, अच्छा हमारे पास multiple plasmo desmetal connection होगे, nucleus large होगा सही है, dense cytoplasm होगा, meristematic phase के cell का elongation में cell का size बढ़ता है, क्या उसमें वेक्योल बनने लगता है, yes, क्या deposition स्टार्ट होती है, yes, maturation में deposition पूरी हो जाती है, सही है, उसके बाद हमने आपको पढ़ाया था arithmetic growth rate और geometric growth नहीं, मुझे यह पूछना है, आपसे किसी को याद है कि arithmetic growth rate में क्या example दे रखा है, root की growth, वहाँ पर एक सल divide करेगा दो में फिर दो से तीन, तीन से चार ऐसे बनेंगे, उसकी equation क्या थी, lt बराबर में l0 plus rt, lt बराबर में l0 plus rt, आरा समझ, lt बराबर में l0 plus rt, r क्या है, r क्या है, हमारे पास arithmetic growth rate है, ठीक है, geometric growth rate में हमारे पास lag phase होता है, exponential phase होता है, फिर stationary phase होता है, ठीक है, उसकी जो equation है, wt is equal to w0 e की power rt, e की, e क्या है बेटा, base of natural logarithm है, और r क्या दे रखा, r दे रखा, efficiency index, maximum जगा पर हमें exponential growth rate दिखती है, उसके बाद आप याद करो, आपको ncrt देती है, आप कोंसा compare करती है, absolute growth और relative growth, absolute growth क्या होती है, अगर 5 से 10 बने और 55 से 50 से 55 cm square area बढ़े, तो absolute क्या होती है, याद करो, absolute क्या होती है, actual increase, relative क्या होती है, जिसे 5 से 10 होना double है, लेकिन 50 से 55 होना double नहीं है, ठीक है, उसके बाद हम बात करते है, differentiation, de-differentiation, re-differentiation की, differentiation कि किसमें होती है, primary meristem और secondary meristem में होती है, अच्छा secondary meristem बनती कैसी है, de-differentiation से, कुछी secondary meristem का example बता सकते हैं, core cambium और vascular cambium, secondary meristem क्या बनाती है, secondary meristem बनाती है, सेकंडरी जैलं सेकंडरी प्लांट में ग्रोथ कंट्रोल करते हैं external और internal चीजी आ जाएंगी ठीक है अगर हम बात करते हैं डिवलप्मेंट जो है प्लांट के अंदर जो पूरा प्रॉसेस है वो क्या होता उसके उसमें क्या होता एंवार्मेंट का इंपेक्ट भी पड़ता हो कुछ इंटर्नल इंपेक्ट भी पड़ता है तो अगर प्लांट डिफरेंट पाथवे सिलेक्ट करें अगर प्लांट एंवार्मेंट को लेके डिफरेंट पाथवे सिलेक्ट करें उसके लिए क्या टर्म है जल्दी बो सर प्लास्टिसिटी क्या बोलेंगे उसे प्लास्टिसिटी क्या प्लास्टिसिटी का एक्जामपल क्या हेट्रोफिली हेट्रोफिली दो तरह की होती है एक होती है एन्वायरमेंट वाली दूसरी हमारे पास कौन सी होती है सर पहली होती है एन्वायरमेंट दूसरी कौन सी होत तो जो डेवलोपमेंटल हेट्रोफील है उसके तीन एक्जामपल दे रखें जल्दी बताओ हाई सेप्टर की सिर्फ NCRT करनी है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और्मोन्स के रोल तीन एक्जामपल कॉर्टन कोरियंडर लरक्स पर और और एंवार्मेंटल हेट्रोफीली के एक्जामपल दे रखा है बटर कप क्या दे रखा है बटर कप है कि नहीं बटर कप दे रखा है सही है अब आ जाते हैं हम लोग बात करते हैं ग्रोथ को जो कंडिशन फॉर ग्रोथ के लिए एक्स्टरनल में दे रखा है पानी पानी क्या करता है एंजाइम activity को control करता है उसके लावए elongation कराता है temperature से क्या बनता है एंजाइम active होते हैं temperature से हाई temperature पर नॉर्मल temperature पर जाधा काम करते हैं oxygen से aerobic respiration ATP बनती है और जो ATP बद्धी है हमारे पास जो ATP बनती है मारे पास वो जो ATP बनेगी ना वो growth के लिए ठीक है अब आ जाते हैं बात करते हैं internal factors के intrinsic or internal factors दो तरह के होते हैं जीन्स कोन से इंट्रा सेल्यूलर इंट्रसअल और यह बताओ जीन्स कोन से हैं इंट्रा सलूलर इंट्रस अलूलर जल्दी बताओ इंट्रासलूलर, इंट्रसलूलर, जल्दी बताओ, जीन्स कौन से हैं, इंट्रा, इंट्र, जल्दी जल्दी फास्ट, जल्दी बिटा, इंट्रसलूलर है, इंट्रसलूलर को हम हॉर्मून्स कहते हैं, आपको क्या करना है बिटा, हॉर्मून्स के लिए क्या क्या चीज याद करने देखो मेरे पास यह ऑग्जिन है यह जीए है यह साइटो काइन है यह इतलीन है यह अगल यह फटा फट से इनके हम वह देख लेते हैं इनके फटा फट से हम साइंटिस्ट के नाम भी देख लेते और discovery और यह सारी चीज़ बात कर लेते हैं मैं आपको बताऊंगा आप मुझे बताते चलना बस जल्दी इलदी से सबसे पहले जो मैं points बोलूंगा उसको discuss करते वें चलेंगे जराद जल्दी जल्दी से बात करेंगे बटा ध्यांदो सबसे पहले हम बात करते हैं कवरी की इसमें मेरे पास दो स्यांटिस्ति से डार्विन चार्ल्स डार्विन और फेंसिक डार्विन उसके लावा फ्डलू वेंट ने एफ्ड़ू वेंट ने कौन से प्लांट पर काम किया था जल्दी बताओ FW वेंट ने किस पर cannery grass में यहां पर है क्यूरो सवा यह क्यूरो सवा ने bacon डिजीज़ देखी थी साइटोग अनीन में पहले बार हमारे पास है स्कूग पिर हमारे पास है मिलर है छीए क्लिर है इतलीन हमारे पास है कजिन्स इसके लिए scientist नहीं रखे, सिर्फ नाम दे रखे है, dormean वगरे, छीक है, अच्छा, यहाँ पर human urine से जो isolate हुआ तो indolicetic acid था, human urine से, इसका bio S से याद है किसी को, cannery grass आएगा बेटा, नहीं, oat आएगा, यह oat आएगा, यह cannery आएगा, इसका bio S से क्या था, avena colioptyle, इसका कौन सा है, genetic dwarfism वाला है, और कौन सा है, barley endospermine, याद आ रहा है, इसका कौन सा है, delay leaves innocence है, इसका कौन सा ट्रिपल response है, यह bio S से थे, यह किस से बनता है, ट्रिप्टोफान से, यह इसका precursor है, precursor, इसका precursor tarpinoid, इसका aminopurine, इसका methionine, साथ के साथ देखते चलो, इसका carotinoid, ठीक है, location, shoot tip, inter node, और seed, पंजाई में मिला था यह, और plant में मिलता है, higher plant में, cytokinin cell जहां divide करते हैं, और जो part बुड़ा हो रहा होता है, खराब हो रहा होता, leaf, flower, fruit में, यह guard cell में मिल सकता है, और का मिलेगा leaf में, location है यह, ठीक है, यह location है बिटा, ठीक है, सही एक नहीं बताओ, हाँ सर, अच्छा, इसके बाद अगर रोल की बात करे, आज़ जल दियल दिसे, apical dominance, सही है सर, pineapple में flowering, हाँ सर, pineapple में flowering, rooting in stem cutting, और कुछ याद आ रहा है, यह क्या करेगा, promote, abscission, किसमे, in old leaf and fruit, उसके बाद VD side, की तरह काम करेगा, 24D आया था, किसके अगेंस, डाइकोट के अगेंस्ट, उसके बाद Xylem differentiation, और क्या करेगा, बताओ, पार्थिनों कारपी, यह रोल दे रखे, इसके रोल बताओ, इसमें मेरे पास क्या क्या रोल आएगा, जल्दी बताओ, जीए में, जीए में एक आएगा, ग्रेप्स वाला, ग्रेप्स की एक्सिस इंक्रीज करेगा, एक एपल और पियर, उसकी शेप इंप्रूव करेगा, दूसरा यह करेगा, बिटर, इंटर नोड, और क्या करेगा, बोल्टांग करता है, साइटो का इनन, ओर कम, एपिकल ढॉमिनन, establish branch बनाता है उसके बाद shoot बनाताओ adventitious leaf और chloroplast को divide करता है nutrient mobilization कौन करता है यह करता है nutrient mobilization nutrient mobilization करता है delay in Leafs &htezen지 इसमें बैटा मिरे पास fruit ripening इसकी fruit ripening को नाम देते हैं Climatric क्या नाम देते क्लाइमेक्ट्रिक किसी को याद है क्लाइमेक्ट्रिक क्यों नाम देते हैं क्लाइमेक्ट्रिक क्यों नाम देते हैं क्यों क्लाइमेक्ट्रिक नाम देते हैं क्योंकि सीयो टू रिलीज होता है उसके बाद बेटा रूट हेयर रूट हेयर इंक्रीज करता है ट्रिपल करता सि डॉर्मेंसिद और बड विसरी दॉर्मेंसिद और मेंसिद नौरों टोड़ता है कि सब्सक्राइब नियुटिक यह में नियुक्षित नियुक्षित ङ्रीक गए तल में फ्लारिंग sniff कि फर्नेपल में फ्लारिंग और टेली याद करता और कोई काम नहीं को है ब fish खोड और कोई काम नहीं है यहीं essential tag मैं कुरा भी ला रहा है जलुदी एक्जान तक आपको बहुत कराएंगे हम इस यह अखिल आए भी थे इसमें फ्रूट रोगरे लाता है, ABA, Seed Dormancy, किसके अगेंस्ट है, ABA, GA क्या अगेंस्ट है, अगेंस्ट जीए है, नहीं, उसके अलावा, Closing of Stomata, सही है सर, और क्या करता है, General Inhibitor है, 1960s में तीन कैमिकल मिले थे, Dormin Epsition to Inhibitor B, हाँ सर, बढ़िया, ठीक है, क्लिर, अब मैं आपसे सिंपल सा पूस्तव, मुझे बताना है कि फोटो प्रियोडिजम के लिए, Root, Stem, Leaf, या किसमें हमारे पास, द्यांस दूनों, बटा, द्यांस दूनो, Root, Stem, Leaf, किसमें हमारे पा पास, द्यांस दूनों, किसमें हमारे पास, Root, Stem, Leaf, किसमें हमारे पास इफेक्ट होता है, फोटो प्रियोडिजम का, सर, मैच्योर लीफ में, ठीक है, वर्लाइजेशन का, डिवाइडिंग सेल में, वर्लाइजेशन के लिए, मुझे, विंटर क्रॉप चाहिए, ग्यों की होता है, यहां पर चेंज दोनों हो सकती है, वैसे तो, डेटर्मीनेट होता है, सिर्प पूंपों स्क्राइद के लिए, असे स्थावेड बजूप अग्श्फियन्ग है, और ताह उत्विए सब्सक्छाउं ऑपर होता है, इस एक व्म की डिलए होता है, पार्ट के लिए यह ज्यादा गलत है डिटर्मिनेट लीफ के लिए होता है पूरा प्लान्ट इंडे टर्मिनेट होता है मैरिसमेटिक के लिए क्या गलत है बाई increase वेक्यूलेशन बाकी सारे ठीक है किए वेक्योल बेटा इलोंगेशन वाले में बनता है इंटर नोड कौन इलोगेट कराता है बही इंटर नोड कौन इलोगेट कराता है सर जीए अचा दो लीव दे रखी है एक का 10 cm स्क्वेर है एक का 20 cm स्क्वेर है same absolute growth 5 बढ़ गया इसका 5 बढ़ गया Leaf A have more relative growth A और B इसकी relative growth ज्यादा हुई है Leaf B have 25% कैसे निकाल होगे 5 upon 20 into 100 25% ये भी ठीक है Relative growth of A is double to the यह 25 हुई है यहां कितनी होगी 5 upon 10 into 100 यह 50 हुई है सही है सारी ठीक है बिटा देख लो सारी ठीक है है अना सारी ठीक है Apical hook formation Seed है Apical hook Horizontal growth और broadening of axis इसको कहते है triple response कौन करेगा सरिथलिन Hormone involving inhibition of root growth at higher concentration Root growth at higher concentration Inhibition of root growth बिटा वैसे यह auxin होगा इसमें यह question करना नहीं है तुमारे anxiety में नहीं है Identical critical dayland दे रखिए LDP की 14 hour LDP दे रखा है 14 hour Critical dayland इसका मतलब क्या हो गया Night उसको क्या चाहिए Less than Night कितनी चाहिए बिटा Less than 8 Less than 8 चाहिए night यह गलत हो गया यह भी गलत है यह सुनो द्यान से बिटा 10 गंटे का दिन है फिर 2 गंटे की डार्कने से फिर यह ठीक हो चकता है ग्या दे रखा है कितनी 10 11 गंटे की night सुनो द्यान से जिसकी critical dayland 14 hour दे रखिए और वो long day plant है तो उसको night चाहिए यह less than 8 गंटे तो यह वाला फिर भी ठीक बन सकता है थार्ड और नहीं बनेगा विट्टे कोशन में कुछ गरबर है इसमें छोड़ दो इसको चलो जाओ आगे नौट सिंथेटिक और जिनाभी सिंथेटिक कौन कौन से टूफोर डी एने टूफोर फाइब टी यह नैचुरल है बेटा वो कोशन में क्या था सुन मेरी बात ध्यान से सुनिए उसकोशन में कुछ गरबर थी कुछ गरबर थी मैंने इसलिए चोड़ा है आपको ऐसा नहीं ठीक है आघट चले रिपोलो ड्र गए रुकई प्लांट ग्रोथ हॉर्मोन और एक्स्रेश एक इंट्र सलूलर को हैं गया इंट्र सलूलर टेम सिक है। सेल के बीच में इंटर है इंटरा है अच्छा इंटरा दे रखा इंटरा मतलब यह नहीं यह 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 सेकें ठीक है ठीक है चलो इसका पीवाई क्यों देख लिएते हैं देखो कर लोगे नॉटी इनिबिस्टरी सबस्टेंस सीड द बैंसी को एप सी cast ya tino क्या करते इनिबिटिड करते हैं επ करते इनिबिट करते हैं फॉर्ली इनिबिट सीड जर्मीनेशन जिवार लिक एस ट्युग एस टोर मेंen सी करे मैक्सिमम ग्रोथ किसमें होगी लॉग फेज में एक्सपनेंशल में प्रूट राइपनिंग देख लो जान से प्रूट स्ट्रेस हर्मोन कौन सा ए बी ए फरस्ट वोल्टिंग जी ए सेकिंड हर भी साइड थर्ड फ्रूट राइपनर इतर फोन फोर्थ फर्स्ट का फोर्थ आएगा यह देखो नहीं और देखो खुद से देखो बिटा काइनेट किसने दिया था तर्म कूक और मिलर दे काइनेटीन किसका नाम है साइटो का इनिन का क्या यह प्लांट से मिलने वाला नहीं है अनिमल सोर्स से प्लांट वाले का नाम बता होगा कौन सरी बताएगा कौन जी आटीन प्लांट से मिलता है जी आटीन सही है क्लियर है बीटा अर यह देख लो, 2019 में आय था, perception of photo period मैंने कहा ना ये question आएगा कि किस में light किस में लगती है, photo periodism के लिए leaf, it takes very long type pineapple to produce flower, which of the combination हाँ भई, pineapple में बहुत time में कौन से hormone चाहिए, दो दे, oxyn और ethylene, इन से मिलता है pineapple में flowering, देख लो, हाँ, fruit drop, early stage, dance नोंगे बटा, कौन सा hormone है, NCRT ने लिखा, leap और fruit drop को prevent करता, early stage में, और promote करता, late stage में, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा बटा, जल्दी बताओ, 152 wrong, कैसे, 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 fruit ripener, इत्थे फोन है तो सही बटा, अच्छा, अच्छा मैंने पूरा पढ़ा देखाने, answer गरत मात करते, वो second का third लगाया है क्या, हाँ, ठीक है, सही करते, मैंने वैसे तो सही किया, आगया आगयो, fruit और leaf drop, oxyn, और करो, growth hormone, oxyn was isolated, fw went, किस से निकाला था बेटा, oat, मैंने कहा था न, याद करना, तुम्हें क्या याद करना, oat और cannery grass मैं, वो points बता रहा हूँ, जो तुम्हें याद करने, तो हमारे पास बेटा, अगला topic है, diversity पे आगये हम लोग, और बात करेंगे, तीन chapters की, ठीक है, biological classification, plant kingdom, और living world, ठीक है, हमने लगबग, हाँ, लगबग तीन गंटे के असपस पढ़ लिया, ठीक है, हमने 5 chapter कर लिया, अब हम लोग जो करेंने वाले हैं, बिटा, living world की बात करेंगे, ठीक है, सोड़ी, biological classification की बात करेंगे, करें start, करें, करें start, जल्दी बताओ, डर गए, बोलो, डर गए भाई, चले, आ जो, डरे तो नहीं हो, देखें, biological classification को हम कितनी जल्दी खतम कर सकते हैं, theory करते हैं वेले, theory करें, theory, थोड़ी सी theory करते हैं, देखें, आपको कितना याद है, थोड़ा सा chat में active हो जाओ भाई, हाँ, chat में थोड़ा सा active हो जाओ, theory करते हैं, इसके बाद break करते हैं, हाँ, इसके बाद break करते हैं, क्योंकि ज्यादा break है नहीं हमारे पास, जीवन में इतने break हैं नहीं, हाँ, ठीक है, पानी पिले मस, ने रेस नहीं है, बिटा आज़ी, यह slide बना रखें, तुमारे लिए, आज़ो, जल्दी आज़ो, चलो, एक बर करते हैं, आज़ो, क्रोक्रियोट को यू क्रियोट के साथ रखा था, autotroph को heterotroph के साथ unicellular को multicellular के साथ और हम बोल सकते हैं less differentiated को more differentiated के साथ ऐसे कुछ drawback थे आप याद करो fungi किसमें रखा था सर फंजाई को planta ही में रखा था बैक्टीरिया को किसमें सब्सक्राइब न्यूट्रीशन है mode of reproduction है ठीक है फाइलो जेनेटिक है थैलस और्गनाइजेशन है ठीक है सेल स्ट्रक्चर लिख देते हैं ठीक है मेरे पास पांच किकडव है मॉनेरा प्रोटिस्टा फंजाई प्लांटे अनिमीलिया यहां पर सबसे पहले मुझे बताव किस मुनास किसमें आएगा क्लमाइडो मुनास और क्लोरेला किसमें आएगा सबसे पहला कोशन तो यह आएगा जल्दी बताव भई क्लमाइडो मुनास और क्लोरेला किसमें आएगा अरे जल्दी बोलो क्लमाइडो मुनास और क्लोरेला किसमें आएगा प्लीज वाले इधर फोक सब्सक्राइब मोनेटरास में तोड़े दिया था हमारे पास यूक एक यूद्टीरिया और आरकी बैक्टिरिय में तोड़ दिया इस तरीकेसे इस तरीके से क्लासिफिकेशन स्टा Вы सका रख तु emo मोनरा पढ़ रहे हैं तुम्हारे लिए एक सांदर चित्र लाया हूं मैं बोर्ड की तरफ देखो 16 srna चले जल्दी करें पिटा चले जल्दी करें हाँ जल्दी करो जल्दी यल्दी फास्ट आ जो इधर आ जो देखो स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले गळाइको कैलिक्स सबसे बार वाली लेए रहे हैं बार कायपसुल अ काफसुल कैसा होता है फिर सेल वाल किसकी बनी होते है टाह Daun Lee को कैलिक्स जलसिके और सलम्प्रेवर तीनों को मिला के cell envelope कहते हैं क्या बोलते है cell envelope कहते है जान सदे एक फिर से glycogalics cell wall यही glycogalics यही cell wall यह cell membrane question यह आ सकता है नीट में कि कौन सा ऐसा structure है जो pro kriot और you kriot में pro kriot और you kriot में हमारे पास दोनों में same होता है cell membrane similar है किसमे प्रो kriot और you kriot में similar है cell membrane repeat कर रहा हूं तो सबसे पहले हमने किसके बार में बात किया इन तीनों के बारे में glycogalics cell wall cell membrane तीनों को मिला के हम cell envelope कहते हैं glycogalics slime layer lose होती है capsule हमारे पास टफ होता है अब आ जाते हैं हम लोग प्लेजि infra turkey sirse structure के सबसे पहले हमारे पास है फ्लेजिला फ्लेजिला किसमे नहीं मिलता फ्लेजिला possess body है हुख है है और filament है इसको मिला के हम क्या झा भोलते फ्लेजिला बोलते हैं फिर हमारे पास एक deve bathroom इस होता है पिलाइ फिम्ब्रियाई ब्रिशल से पोता है attachment on substratum इसाही हैch da और जा ओगाइगा है इसपेशलल प्रोटीन का बना हुआ है फ्लेजिलला किसंब का किसमें नहीं होता साइनोब्र में नहीं होता और किसमें नहीं होता कोकस में नहीं होता सही है क्लियर आ गया जाओ उसके बाद हमारे पास एक इन फोल्डिंग है इसे मीजोजोम कहते हैं मीजोजोम हमारे पास वेसिकल होता है टुबूल होता है लेमिली होती है तीन शेप होती है मीजोजोम का क्या काम होता है रेस्पिरेशन सेल वॉ memory की वो respiration का काम करती है किसका काम करती है respiration का ठीक है हम बात करते हैं बैक्टीरिया के DNA की बैक्टीरिया के DNA को nucleoid कहते है वो DNA circular होता है double standard होता है उसमें main gene present होती है और उसमें कोई histone नहीं होती हिस्टोन नहीं होती बिटा ध्यान से सुनोगे ना ध्यान से सुनोगे तो तुमें समझ आएगा कि मैं जो पढ़ा रहा हूं काम का है ठीक है अब देखो उसके बाद हमारे पास आ गया plasmid plasmid कैसा होता है देखो क्या nucleoid double standard है हाँ plasmid भी क्या double standard है यह circular है हाँ यह भी circular है पर यह extra chromosomal है इसको chromosome मानते तो इससे अलग है यह extra chromosomal यह self replicating है मतलब अपनी copy बनाता है plasmid आपको याद करना है ti plasmid ti plasmid कौन सा बैक्टीरिया बनाता है agrobacterium कहां लिखा बायो टेक में उ उसके लावा हमारे पास R plasmid होता है resistant plasmid होता है जो E coli में antibiotic resistance देता है अब एक structure होता है जिसे हम कहते है क्रोमेटो फोर क्रोमेटो फोर भी membrane से बनता है और वह किसमें मिलते है साइनो बैक्टीरिया में क्रोमेटो फोर पे कौन सा pigment होता है क्लोरोफिल है चीक है सर राइबो राइबोजोम बैक्टीरिया में 70S टाइप के होते है बहुत सारे राइबोजोम पे mRNA लगता है पॉली राइबोजोम कहते है कुछ राइबोजोम यहां membrane से अटैच मिलते है ठीक है सर राइबोजोम का size जो है बिटा वो याद कर लें 10 से 20 नैनो मेटर दे रखते हैं इंक्ल इंक्लूजन बॉड़ी स्टोरेज के लिए होती है ग्लैकोजन गट्रमिए से लफ़र ग्रेणिए फॉस्पोरर ग्रैणिए सींओं उसके अलावा गैस वेक्क्योल भी इंक्लूजन बॉड़ी है आप मुझे चैट में बताओ गैस वेक्क्योल कहां मिलता है फंक्षन सेम है माइटो कॉंड्रिया का एना लोगस बोल सकते हैं नदीम ठीक है इनक्स्टेंशन वाला कोश्चन नहीं आएगा नुबाओ परिशान मतों इंक्लूजन बॉड़ी कहां कहां मिलती है गैस वेक्क्योल कहां मिलेगा साइनो बैक्टीरिया ग्रीन सलफर परपल ब इसमें ऐसी कोई चीज जो आपको ना याद हो एसी कोई चीज जो याद ना हो जल्दी बताओ कोन सी ऐसी चीज है जो आपको याद नहीं है जल्दी बताओ कौन सी ऐसी चीज है जो याद नहीं है सब याद है आजाओ आजो, बैक्टीरिया के न्यूट्रिशन में सबसे पहले हमारे पास है ओटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन ओटोट्रॉफिक में एक होता है कीमो सिंतेटिक, याद करो ध्यान से कीमो सिंतेटिक क्या होता है कीमो सिंथेटिक क्या होता है सेल के बाहर ऑक्सिडेशन होती है ऑक्सिडेशन से जो एनरजी बनती है उससे यह ग्लुक अपना खाना बनाता है कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया का एक्जामपल है नाइट्रिफिकेशन वाले बैक्टीरिया कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया रीसाइक्लिंग करते हैं चार चीजों की चैट में बताओ कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया चार चीजों की रीसाइक्लिंग करते हैं किन चार चीजों की, iron, sulfur, phosphorus, nitrogen, iron, sulfur, phosphorus, nitrogen, सही है सब, उसके बाद photo-autotrophic मतलब light से खाना बनाएगा, उसमें oxygen बनाने वाले bacteria blue-green algae होती है वस, एन-oxygenic वो bacteria होते हैं, जो oxygen नहीं बनाते हैं, उसमें आते हैं green sulfur bacteria, purple sulfur bacteria, green non-sulphur, यह NS का मतलब है non-sulphur, purple non-sulphur bacteria आते हैं, यह एन-oxygenic होते हैं, clear है, heterotrophic bacteria में आएंगे saprophytic, symbiotic, parasitic, saprophytic का example, NCIT ने lactobacillus दिया है, parasitic में citrus canker, typhoid वाला bacteria यह सब दिया है, है कि नहीं, बहुत बढ़िया, आगे आ जाते हैं, reproduction के अगर हम बात करें, तो most common reproduction binary vision है, जो favorable में होता है, unfavorable में bacteria spore बनाता है, sexual reproduction के लिए NCIT लिखती है, some primitive method of DNA transfer, जिसमें हम लिख सकते हैं, transformation जो ग्रिफित ने खो जा था, फिर transduction virus के थुरू होता है, conjugation F plasmid के थुरू होता है, bacteria का normal size 2 से 5 meter, mu meter है, micrometer, अब हम बात करते हैं classification of bacteria की, bacteria को classify करते हैं, Archibacteria और U-Bacteria में, Archibacteria और U-Bacteria के किस चीज में difference होता है, जल्दी बताओ, Archibacteria और U-Bacteria के किस चीज में difference होता है, सर्थ cell wall, यही कोशन आएगा, cell wall में होता है, उसके लावा Archibacteria में introns भी होते हैं, और 16S, R, RNA अलग-लग होता है, Archibacteria तीन तरह के हैं, methanogen, methanogen gut of ruminant, मतलब जुगाली करने वालों के पेट में मिलते हैं, उसके अलावा, मार्शी एरिया में मिलेंगे, thermo acidophile high temperature कोई example है आपके पास, thermos aquaticus, जो इससे tag polymerase मिलता है, हेलो फाइल मिलता high salt पे, उसके बाद यू बैक्टिरिया में एक है blue green algae, blue green algae का habitat की बात करते हैं, fresh water, marine, और कहां मिलेगा moist soil में, blue green algae, unicellular, filamentous और colonial होती है, उसके बार mucilaginous sheet होती है, blue green algae, cyanobacteria, जिसमें हमारे पास chromatophore होते हैं, क्या होते हैं, chromatophore होते हैं, chromatophore के अलावा, उसमें chlorophyll A है, gas vacuole होते हैं, उसमें एक structure होता है, heterocyst, क्या heterocyst सारे, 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 क्या सारे, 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 NCRT ने, तो कुछ bacteria में, cyanobacteria में heterocyst होता है, heterocyst nitrogen fix करता है, उसमें nitrogenase enzyme होते हैं, चार cyanobacteria याद करने आपने, nostoc anabina, spirulina और oscillatoria, अब बात करते हैं, यू-bacteria की, यू-bacteria में हमारे पास है, mycoplasma, mycoplasma में cell wall absent होती है, सही जब, वो pathogenic होता है, plant और animal दोनों के लिए, और वो survive कर सकता है, without oxygen, ये 3 point याद करने है, mycoplasma में cell wall नहीं होती, उसका एक example है, PPLO, mycoplasma pathogenic है, plant और animal दोनों को, और वो survive कर सकता है, without oxygen, smallest organism है, 0.1 micrometer, every size ये होता है, bacteria का 2-5 micrometer, ठीक है, notes तुम्हें लिखे में मिले वे हैं, देख लो सांदर, पूरे, एक, दो slide में मोनेरा आ गया, सही है, सार, बढ़िया एकदम समझ, जानदार, अच्छा, बात कर लेते हैं, protista की, आजाओए, protista वो kingdom है, जो बेटा, link बनाती है, किसके बीच में, मोनेरा और बाकी के बीच में, link बनाती है, protista में well defined nucleus होता है, पहली बार, 9 plus 2 फ्लेजिला होगा, 9 plus 2 वाला, gametes हो सकते हैं, zygote हो सकता है, और membrane bound organal होगी, protista जो है बेटा, उसमें membrane bound organal होगी, हाँ सर, membrane bound organal होगी, nitrogen, sorry, membrane bound organal होगी, zygote होगा, वो क्या बना सकता है, zygote है, gametes होते हैं, उसमें well defined nucleus होता है, protista जो होता है, उसको हम classify करते हैं, photosynthetic वाले में, photosynthetic में सबसे पहले हैं, chrysofides, chrysofides में desmit आते हैं, जिसे golden algae कहते हैं, और आते हैं die atoms, अब मैं आप से पूछ रहा हूँ, इनकी जड़ा cell wall बताओ, cell wall में cellulose है, और साथ में सिलीका होता है, इनकी stiff cellulose की plate होती है, किसकी? dynoflagellate की, yugliloid में cell wall absent होती है, उसकी जगा पैलिकल होता है, क्या होता है, protein का बना हुआ पैलिकल, pigment इसमें बेटा chlorophyll A होगा, उसके साथ दूसरा C वगेर होता है, डाइटम में, इसमें chlorophyll A है, उसके अलावा red pigment होता है, फाइको एरिथरिल, फाइको एरिथरिल, इसमें chlorophyll A और chlorophyll B होता है, yugliloid में, NCIT ने बोला like higher plants, क्या बोला higher plants, डाइटम में फ्लेजिला नहीं होता, इसमें दो है, एक transverse है और एक longitudinal है, इसमें दो है, apical unequal है, है के नहीं, और storage जो है इसमें नहीं दे रखा, इसमें भी कुछ ऐसा नहीं दे रखा, इनमें storage नहीं दे रखा, पर आपको ध्यान रखना है, यूगलिनोइट जो होते हैं, वो light की presence में, photosynthetic होते हैं, ध्यान सुनेंगे, photosynthetic होते हैं, और बिना light के वो क्या हो जाते हैं, predator हो जाते हैं, die atoms जो है, die atomaceous earth, indestructible होता है, उसको filtration, syrup making, और हम लिख सकते हैं, chief producer है ocean में, सहीं है सब, dino flagellate है, वो एक तो toxin बनाते हैं, ठीक है, जो fish की killing करते हैं, उसके अलावा goniolex है, जो क्या करता है बिटा, जो एक तरीके से red appear होता ocean में, और वो कैसे multiply करता है, binary fusion से fast multiply करता है, यूगलिनॉइड के लिए याद रखेंगे, यूगलिनॉइड जो होता है बिटा, वो हमारे पास कैसे divide करता है, द्यान से दुनेंगे, यूगलिनॉइड जो है, हमारे पास binary fusion से divide करता है, उसमें pallicle होता है, वो photosynthetic होता है, light की presence में predator हो जाता है, अब आओ slime mound में, slime mound की main structure, plasmodium होता है, जिसमें cell wall नहीं होती, plasmodium जो होता है, वो grow करता है, किसी tweak वगरे पे, leaf वगरे पे, उस पे grow करता है, उसके बाद जब वो size में grow कर जाता है, खाना खतम हो जाता है, उसे unfavorable कहते हैं, फिर slime mound क्या बनाता है, fruiting body, fruiting body इस पे true spores ब ठीक है, आर, phycoerythrin, red pigment है, सही जब, अब आजाओ ज़रा, air current से disperse होते हैं, protozoa जो होते हैं, उसमें एक amoeboid होते हैं, एक ciliates आते हैं, एक flagellate आते हैं, sporozone, sporozone में plasmodium आएगा, flagellates में में मेरे पास trypnosoma, ठीक है, clear है, या लिश्मानिया, देख ले न, ciliates में में म amoeboid में याद है किसी को, कोई example याद है, amoeba और ant amoeba, हाना, ant amoeba और amoeba, याद है किसी को, ant amoeba क्या है, parasitic है, हाना, amoeba आपको पता है, और इसकी जो marine form होते हैं, amoeboid की, उसमें silika होता है, marine form में क्या होता है, silika होता है, सही है, हाँ, sleeping sickness, जल्दी बता भई, sleeping sickness, हाँ, इको प्लाजमा की टाइप है, PPLO, smallest क्या होगा, तो आपको पता हो, आजो भई, फंजाई आजाएं, फंजाई देखें, चितर के द्वारा, आजाओ सब, देखो भई, सबसे पहले याद रखो, फंजाई कॉस्मो पॉलिटन होती है, बहुत सारी जगा मिलती है, फंजाई क कैसी होती है, मेंली फिलामेंटस होती है, कौन सी फंजाई नौन फिलामेंटस होती है, इस्ट, नौन फिलामेंट होती है, इस्ट, ठीक है सब, अब हम बात करते हैं, नूट्रीशन की, फंजाई में तीन तरह का नूट्रीशन होता है, सैपरोफिटिक, पैरासिटिक, सिमब आप्र परपायोटेक में लाइकन आ जाते हैं और माय को और ईंहां पंजाई में तीन तरह का रिप्रॉडशन होता है एक वेंजी क्लति ओक्रुणी क्लूणीय। और budding, vegetative क्या होता है fragmentation, fission और budding सही है सर, उसके बाद हम बात करते है asexual की, asexual में हमारे पास spore बनते हैं जैसे की konidia, सही है सर और sexual में तीन step होते हैं पहला होता है plasmo gammy plasmo gammy में क्या होता है, same size के gamets या कुछ ऐसे fuse करते है उसके बाद हमारे पास di-carryon stage आती है, क्या आती है di-carryon stage, फिर होती है karyo gammy, कौन fuse करता है nucleus fuse करता है, फिर होती है meiosis, ठीक है, जिससे haploid spore बनते हैं तो plasmo gammy, karyo gammy meiosis, कौन सा group है जिसमें di-carryon नहीं दिखते कौन सा group है जिसमें di-carryon नहीं दिखते है, phycomyestries ठीक है, अब हमने क्या किया बेटा हमने फंजाई को classify किया ध्यान दो, हमने फंजाई को classify किया, हाइफे के अधार पे, spore के अधार पे और fruiting body के अधार पे, मतलब फंजाई की classification तीन basis पे है, पहला fruiting body दूसरा, दूसरा, सुन ले ध्यान से बिटा दूसरा, उसकी क्या हाइफे और तीसरा है उसके sexual sport, हम यहाँ पर यह देख रहे हैं, कि जो phycomyestries है, उसके example है, albugo mucor rhizopus, याद करो जल्दी से बिटा, जो जग रहे हैं, वो जग रहे हैं, वो लड़ रहे हैं, सही है, हाँ, तो पढ़ा ही करो ध्यान से, राइजोपस, में phycomyestries में क्या, albugo, mucor rhizopus, ascomyestries में क्या example है, east, non-filamentous है, penicillium, claviceps, lsd, बनाता है, aspergillus, morals, हाना, ठीक है, truffles, neurospora, neurospora, genetic study में, morals और truffles, edible है, खाया जाता है, ठीक है, बैसिडियों में, agericus, उस तिलागों को US याद करना है, क्यों US याद करना है, उस तिलागों smut करता है, पकसीनिया rust करता है, ठीक है, toadstool, ये example याद करने हैं, इसके, deuterio maestries में, alterneria, trichoderma, colito trichum, अब याद करो, ध्यान से, पाइको माइस्ट्री के हाइफे कैसे होते हैं, ए सैप्टेट, बाकी तीनों के सैप्टेट होते हैं, याद रहेगा, याद रहेगा, पाइको माइस्ट्री कैसे होते हैं, ए सैप्टेट, बाकियों के कैसे होते हैं, सेप्टेट होते हैं फाइको माइस्टीज में जाइगोड बनता उसे जाइगो स्पोर कहते हैं फाइको माइस्टीज में सेक्शॉल और एसक्शॉल स्पोर को कोनीडिया कहते हैं वो एक्सोजीनस होता है सेक्शॉल स्पोर एंडो होता है जो किसके अंदर बनता है जो हमारे पास बनता है किसके अंदर एसकस के अंदर और एसकस बनता है एसको कार्ब पर एसको कार्ब क्या है फ्रूटिंग बॉड़ी है तो एसकस क्या है कवर उसके अंदर स्पोर बनते है बैसिडियो माइस्टीज में सेक्स ओर्गन नहीं होते उसके अलावा बेस्टी ओमाइस्रिस में ए सेक्ष फोर नहीं होतें works ले ऐसको मैस्टीज का एक्सब्रबाव एक्सोजीध मतलब कॉनीडिया होता कॉनीडिया और किस में मिलता है डियू तेयो मी है उसमें sexual spore exogenous होते हैं क्या होते है एक्सोजीनस होते हैं ठीक है deuterium estries वो group है जिसमें sexual fruiting body नहीं दिखती इसलिए उनको temporary deuterium estries रख दिया गया क्योंकि classification के जो तीन basis है उसमें से दो basis sexual spore और sexual fruiting body है तो हमने क्या किया है temporary जो deuterium estries है उनको temporary एक group बना के रख दिया गया है जब उनकी sexual जो वो body discovered होगी तो उन्हें transfer किया जाएगा clear है बोलो बेटा जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी जल्दी फास्ट जल्दी जल्दी समझ में आया अच्छा मुझे बताओ कि deuterium estries को किसमें रखने के chances जादा है एसको माइस्टीज में क्यों क्योंकि को नीडिया होते हैं और हाई फेस एक्टेट होते हैं सबसे सबसे पहले वाइरस हाँ वाइरस सर्जी ओबलीगेट पैरसाइट है सेलूलर पैरसाइट है डियन्य और आरन्य हो सकता है एंड नहीं होगा, दोनों present नहीं होता है, कोई एक present होता है, मैं फिर बोल रहा हूँ, virus term किसने coin की है, अभी तक clear नहीं है, NCRT में, जब तक नहीं आता, तब तक pasture लेके चलो, एवन वॉसकी ने bacterial proof filter की बात करी थी, बेजर निक ने कहा है, contagion vivum fluidum, infectious fluid की बात करी है, स्टेलने ने virus को crystallize किया था, ये important data है NEET के लिए, structure की बात करें, तो virus का coat और capsid किसका बना हूँ है, protein का, और उसमें जो unit होती है, उसे capsomere कहते हैं, वो दो तरह की helical, और हमारे पास beta, एक हम बोल सकते हैं, spherical, दो तरह की कुछ symmetry ये दिखाता है, genetic material virus में चार हो सकता है, single strand RNA, double strand RNA, single strand DNA, double strand DNA, plant virus में single strand RNA होता है, bacteria of age में double stranded DNA जादा मिलता है, animal virus में single strand RNA, double strand RNA और double strand DNA मिलता है, जाद होगा, बोलो, अरे देखो तुमारे लायम लिख के यार, मेरे को time लगा, इसमें 8-9 गंटे से जादा लगे लिखने वे, तुबैसे ही लिख रहा था, byroid क्या है, single strand RNA, किसने discover किया, TO dynier 1971, सर, भुक से देखके लिख रहे हैं थे नहीं, बेटा मैं डारेक्ट लिख रखता हूँ, genetic material क्या है, single strand RNA, जिसका low molecular weight होता है, वाइरोड क्या होता है, प्रोटीन का cover नहीं होता, उसका size virus से भी छोटा होता है, virus से भी size छोटा होता है, low molecular weight है, यह क्या है बेटा, potato spindle tuber disease, यह disease है, अच्छा, prions क्या होते हैं, जिसमें सिर्फ protein होती है, गड़बड कहा है उनकी folding में, उनका size virus के size के बराबर होता है, disease का नम mad cow disease, crutesfeld jackup disease, समझो, prions में सिर्फ protein है, folding की गड़बड होती है, mycorrhiza क्या होता है, बेटा, fungi की association है, mycorrhiza में fungus का कौन सा जीनस होता है, glomus, कौन सा जीनस होता है, glomus, और mainly क्या absorb करता है, phosphorus, अगर वो orchid के साथ बनाएगा, mycorrhiza, जिम्नो, एंजियो के साथ, तो वो endo बनाएगा, pinus के साथ कौन से वाला बनाता है, acto, याद रहेगा, mycorrhiza कौन सा, कौन सा मिंदल जादा एब्जॉप करता है, phosphorus, कौन सा जीनस है, glomus, आजाओ, lichen, phycobion, mycobion, बताओ, lichen, phycobion, mycobion, किसका pollution indicator है, sulfur का, ठीक है, lichen slow grow करते हैं, fast grow करते हैं, slow grow करते हैं, pollution वाले area में मिलते हैं, without pollution मिलते हैं, ठीक है, जल्दी बता, बिटा, आ गया, चल सवाल जवाब ले लेते हैं, इसके, जल्दी यल्दी से, आ जो, देखें, तुम्हें कितने आते हैं, जल्दी यल्दी करो बिटा, इन में से कौन से बैक्टीरिया, photo-autotrophic है, photo-autotrophic, नहीं है, है, हमें यहां लिखना चाहिए, ऑक्सीजनिक, क्योंकि यह दोनों photo-autotrophic, नॉस्टो का जाएगा, बिटा, ऑक्सीजनिक लिखना चाहिए, थोड़ा सा ठीक करते हैं, जल्दी बताओ, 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 विच ग्रूप फंजाई, ल्याक, एसेक्शुल, spores and sex organ जल्दी बताओ which group जल्दी जल्दी fast कौन सा group है हमारे पास जिसमें asexual spore and sex organ नहीं होते sir sex organ और sexual besidiomyestries 159 का 3 अभी किया हमने जासे exogenously produced sexual sexual spore sexual है और exogenous है sir besidio चाहिए इसमें besidio का example बताओ albugo phico है cleviceps asco है neurospora asco है उस टिलागों क्या है besidio answer third आएगा देख लो कुछ से organism with unequal apical देख बटा apical flagella और छोटा बड़ा and photosynthetic pigment है yuglenoids आएगा diatom में तो flagella नहीं होते इसमें flagella नहीं होते इसमें दो होते हैं एक इधर हो एक इधर हाना तो 161 का third ठीक है और देखो two kingdom का drawback नहीं है प्रो क्रियोटिक के साथ यू क्रियोटिक ये तो है विच और फॉलिंग इस नौट प्रूफ और आर्की बेक्टिरिया मेथैनोजन ओब्लीगेट एने रोब है ये सही ये बात बीना ओक्सिजन की मिलता है सेल वाल इस डिफरेंट प्रॉम बेक्टिरिया ये प्रो क्रियोटिक सेल ने 163 का क्या है का वही फ्लेजिला ट्यूबलीन प्रोटिन किसमें मिलता है यू करियोट मिलता है पहनली बात तो फ्लेजिलाई नहीं होता होगा भी तो ट्यूबलीन का नहीं मिलेगा हाँ बताव जल्दी अरे कोशन करो जार डर यह वहां इतना ट्रूस एल वाल आभी किया हमने रिवाइज किया ट्रूस एल वाल इन स्पोर true cell wall in spore जल्दी बताओ true cell wall in spore जल्दी जल्दी फास्ट हाँ युगली ने ना amoeba, slime mold जल्दी बताओ which of the following example have true cell wall in spore क्या आएगा युगली ना amoeba, slime mold paramecium slime mold third mycoplasma lack completely cell wall सही है slow multiplication of some dynoplazeate can make appear युगली नाइड है, stagnant water में सही है plasmid carry non-essential यहाँ पर तुम्हें slow चाहिए, fast चाहिए सर यहाँ पास चाहिए तभी तो red tide होगा है कि नहीं हाँ सर class कब तक चलिए यह कैसे सवाल है वह तो 12 भी करेंगे न protein coat protect genetic material of virus हाँ परोटीन कोड जैनेट यह तो सही है प्रोटीन कोड इस एपसंट इन वाइरोइड वाइरेंड कर्ण यह भी वेक्रिल से प्रोटीन कोड़ा है प्रोटीन करता है वाइरोइड करता है सही है वाइरस विच इंफेक्ट प्लांट इस वाइरस जो प्लांट को इंफेक्ट करता है सिंगल स्रेंड आरने वाइरस डियरेक्ट साइंटिस्स कॉंटेजम वाइवं फ्लूडम अभी करा हमने बैजर निक कॉंटेजम वाइवं फ्लूडम अरे करो जल्दी से यार क्यों घबरा रहो हमें तुम्हारे साथ बैक्टीरिया इस आ सोल स्ट्रक्ट्चर कॉंप्लेक्स ब्याइवियर लाइन निया टिकी और अट्रोफिक सिंथेसाइज फूड फूड फ्रम और निया आएगा सारे थोड़ी बना सकते हैं गलत हैं दा वास मेचिर्टी ओव बैक्टीरियार यह चेक करो हेट्ट्रोट्रोफिक है पेज 19 की लास मे चाहिए लिखा हुगा यह भी गलत हो गया तो मेरे पास A और B आएगा A B करेक्ट पूछा वाई C हटा दो यार A B आएगा पिटा सार फस्ट ले लो ठीक कर देते हैं हाँ हेट्रोट्रोफिक बैक्टीरिया क्या है कनवर्ट नाइट्राइट इंटू नाइट्रेट यह तो नाइट्रोफिक हो गया यह सकता है निंटलोफिक डिन फ्यक्ताइट नाइट्रोट अब धीनाट्रोफिक लिए भी इसी और दी यह तीनो दे रखार्ट अध्रोघ्रोफिक बैक्टीरा के लिए पिर कर दे को नेक्स्ट अल आटो ट्रॉफ ये गलत है अल कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया और थोड़ी आ जाएगा अच्छा कीमो सिंथेटिक के लिए लिखा है ठीक है और देख लिए थे साइनो बैक्टीरिया फ्रेश वोर्टर टेर्स्टियल ये सही है करें पुछा है न यह अर्बिए इन और्गनिक कोई कनवर्त करहें मेको प्लाजम है तो गलत क्या बतनИ Earth कलव bucks अधनी की रützenादीँ लग रहे हैं मुझे तो 171 देखना ज़रा कुछ गढ़बर लगए है बैक्टीरिया इन चारों में से कौन सा जाधा कर बाइनरी फीजिन बच्चे मुझे इस कोश्चन में गढ़बर लग रहे है कुछ और अच्च क्योंकि और टॉट्रॉफ तो इन और्गेनिक और गेनिक में ही बनाएंगे बाकी तो कीमो सिंथेटिक भी ठीक है ऑक्सिडाइस करेगा इन औरगेनिक सबस्टैंस की ठीक है साइनो बक्टीरिया फ्रेश वाटर मेरी तर्स्टेल टेरिस्टियल में गर्वर हो जकत यहां पर तीनों पर डिपेंड करती है कि विच ओद फॉलएंग इस कॉमन फॉर फंजाई एंड साइनो बैक्टरी द्यांसे करना इसे न्यूक्लियस होता है नहीं दोनों में नहीं होता प्रेजन्स ओ पिगमेंट नहीं फिलामेंटस दोनों हो सकते तलुलोस की सेलवाल नहीं होगा है कॉमन यह हो सकता दोनों फिलामेंटस हो सकते साइनो बैक्टीर और पंजाई डाइटम सिलिका है अल्ब्यूगो परसिटी के ठीक है राइजोपस डाई केरियोन फेस विजिवल गलत है राइजोपस किसमे आ रहा है सर फाइको में तो डाई केरियोन कैसे होगा यह कि 175 का थर्ड आएगा और देखो जल्दी देखो बिटा जाइगोट नहीं होगा लाइफ साइकिल लैग जाइगोट इसका मतलब मुझे क्या चाहिए यहाँ पर ड्यूटीरियो माइस्टीज चाहिए तो ड्यूटीरियो माइस्टीज या बैक्टीरिया भी हो सकता है अल्ट कर लो इक पर अच्छा यह यह गलत था है और मैं वही में कर ओं नॉट लिखा है ना हाँ पोर था आएगा ही के बटा बहुत बढ़ी है बहुत सांदर जवर्जस आजाओ पीवाई क्यों लोई इसके करेक्ट अबाउट वायरोइड दे आव आर ने विदाव प्रोटीन को सही आए डियाव डियन ने विदाव नहीं देव फ्री डियन ने नहीं आरने विद प्रोटीन कोड गलत है साइनो बेक्टीरिया दे लैक हेट्रोसिस्ट इनकरेक्ट बोला लैक एपसेंट यह पहला ही गलत हो गया ब्लूम्स बनाएगा सही है क्लोरोफिल यह होता है दियार फोटो टोट्रॉप 178 का यह आ गया लेखलो विटा आपको सारे कोशण आते हैं हाँ नोट लिखा है ना देख लिहाए बितामिने वाइरोईड लैक प्रोटीन कोड मार्ट क्या पूछ इनकरेक्ट पूछ३ा ना वाइरोईड लैक से इतो वाइरस और सार ऑंचेट पेरसाइट प्रोटीन कोड़ इंफेक्षियस नहीं इंफेक्षियस उसका जेनेटिक मेटियरल होता है प्राइंस कंसिस्ट ओफ यह ठीक है 179 का सी देखो वाइरस से काफी कोशन आते हैं आपको ध्यान रखना वाइरस वाला पार्ट पढ़के जाना है मॉरल्स और टरफल्स अरेडिबल सही है कलेविस्समैनि अल्कॉलाईड अलेसदी अभी लिखा मैंने लेको कलेविससस में लख़ेनिया लिखा आप चेक करो कोणीडिया एक्सीन साइब हैक्स कोस परcom after karyo gammy followed by meiosis spore exogenously किसमें बनेंगे exogenously बिटा spore sexual की बात कर रहा है sexual spore exogenously बनते हैं बैसीडियो में इन में से बैसीडियो कौन दे रखा है सर सी है देख लो खुद से और कोई बैसीडियो है oxygen is not produced during oxygen किसमें बनता है साइनो बैक्टीरिया में और पूरे plant kingdom में पूरे plant kingdom और साइनो बैक्टीरिया में oxygen बनता है तो यह सब plant kingdom में है और यह साइनो बैक्टीरिया है answer इसलिए भी आ जाएगा खुद देख लो इन सब में chlorophyll यह होता है बिटा chief producer देखो chief producer अभी हमने पढ़ा die atom सर आपने जो लिखा उससे सारे कोश्चन है हां सारी होंगे वह लिखा जो आता है सिलिएटिट देखो मेरी बास सुमाँ सिलिएटिट डिफर फ्रॉम अदर तो यूजिंग फ्लैजिला फॉर लोको मोशन गलत है स्यां इसमें दो तरह के नूप्रेस होते है एक बड़ा एक छोटा अना यह वैजिटेटिव नूप्रेस होता है और एक छोटा नूकलेस होता यह डाटा इंस्याटी में नहीं यह आने के चांसिस कम है बितर क्योंकि 2000 आप मतलब इसका जो पेपर था ना अठारा का का हलका सा मुश्किल का कट-off कम थी तो हमें लग रहा है कि यह हो गया है आपका प्लांट किंग्नम डिसकस कर लेते क्या किसी प्रकार का ब्रेक चीए किसी को छे चैप्टर्स कर लिए हमने थक गए नहीं तक ना नहीं है जल्दी बताओ जल्दी फास्ट ब्रेक चीए किसी प्रकार का जल्दी बोलो नहीं 11 कराई देता हूना पूरा एक साथ क्या करेंगे ब्रेक का एक गंडे में करा देता हूं लावन पूरी प्लांड किना मैं अपतो मॉर्फोन नुट मी बस सेल वेल कर लेते है ना जल्दी से यवें करी लेते है न सी जय फिर 12 करेंगे से देवर हा है सेल्दी बोलो चलो पांच मिनेट है इसे आधानी दूरा जो गया तो गया जाना निवे दो दस पे इस स्यादानी टाइब है कि दो दस पे स्टार्ट कर रहे है इस वाले में करा देंगे पूरा ठीक है हाँ पूरा इलेवन खतम करें पिटा भी फटा पट से अब नई स्ट्रीम बनानी पड़ेंगे आज ट्वेल्स पी कराएंगे लगाएंगे ट्वेल्स में क्या करेंगे च्णोरी का कुछ कुछ पार्ट रिवाइज करेंगे और कोशन काफी कराते तो आपको दोनों हो जाएगा कि अधिशू भी करा रहा हूं वाय मॉल्टिंटी करां कोई देंगे दस मिनेट दस पर स्टार्ट करेंगे नीद नहीं आनी चीए भाई कि अगर कि अगर कि अगर कि कि अगर कि अगर कि अगर कि कराता है झाल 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 करें स्टार्ट भई स्टार्ट कर ले स्टार्ट करते हैं और पूरी एनर्जी के साथ लगे हुए फुल एनर्जी के साथ यही इंडिकेटर रहे यार बास्ता में स्रेक्शन के लिए जीत तोड़ घनत कर रहे हो आप लो बहुत बढ़ी है सूपर लिए जल्दी बताओ अवा जारी जल्दी बताओ अवा साइंट आ जाहरे तुम जाहरे तो सर नहीं जाएंगे मिटा फूल फटावट से प्लांट किंगनम पर आ जाते है ठीक है थियोरी करते हैं फिर इसको क्यों करेंगे लिए आप याद करो क्या क्या याद रखना अपने लिए सब्से पहले आपनी याद रखना आईटी वीशल सिस्टम ठीक है अना करें कि स्टार्ट करें जल्दी बता दो कि ताउन ठीक तो है हाँ चलो देखो भई फटा बटचे देखो आपको क्या याद करना है पिटा अर्टिविशल सिस्टम जो हमारे पास है ना उसमें एक एक्जामपल एंड्रोशियम का स्ट्रक्चर और लीनियस ने दिया था इसका में पॉइंट क्या है वेजिटेटिव और री पॉड़क्टिव को सेम वेटेज दी थी सही है दूसरा नैच्रल जो है वह बैंथम उकर ने से जिसे साइ्टो टैक्सोनोमी करते हैं जिसमें क्रोमोजोम का नंबर बिहेवियर यह चीजें ली जाती है ठीक है एक होता है निमेरिकल टैक्सोनोम्य हर्मेरिकल na लाइफ साइकल है में प्लांट बॉडी गेमेटोफाइट है वास्कुलर बंडल नहीं होते सीड नहीं होते ब्राउन एलगी में एक्टोकार्पस केल्प फ्यूकस सार्गेसम डिक्टियोटा केल्प रेड एलगी में पॉर्फायरा पॉली साइफोन या जिलीडियम ग्रैसिले लाइफ साइकल इसकी बेटा मेरे पास क्या होगी इन सबकी है ठीक है इन सबकी है प्लांट बॉडी गेमेटोफाइट है वास्कुलर बंडल सीड नहीं होते ठीक है ब्रायोफाइट में मार्केंचिया लिवरवर्ट है फ्यूनेरिया स्पेगनम पॉली ट्राइकम यह मौस ह होते है ठीक है यहां लाइफ साइकल हैपलो डिपलो है हैपलो और डिपलो है ठीक है में प्लांट बॉडी गेमेटोफाइट होती है टेरिडोफाइट में टैरीस ड्रायोफ टैरीस इक्वी सिटम सलेजिनेला सालवीनिया लाइको पोडियम ठीक है इसमें भी में इसमें भी पास क्या डिपलॉंटिक है कि उसमें में प्लांट बोडी स्पोरोफाइट है वास्कुलर बंडले सीड है ठीक है सेम चीज एंजियो में आ जाएगी जिमनों के एक्जामपल गिंको सिकोईया पाइनस सेड्रस साइकस जल्दी से रिवाइज करो जल्दी से रिवाइज करो जल भी मैरीन एह और येप मैरीन अगर हम सेल्वाल कि बात करें तो सेलूलोजय और हमारे पास इसमें क्या है हमारे पस इसमें लो हिल को जैन और एक लोड़िवी और हमारे पास क्या है बिटा, ग्रीन अल्गी है ना, क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल B, इसमें क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल V, फ्यूकोजन्तिन है, इसमें क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल D, फाइकोहित्रिन है, रेड अल्गी में, स्टोरेज की अगर हम बात करें तो ग्रीन अल्गी मे स्टोरेज बॉड़ी क्या होती है पाइरिनोइड उसमें क्या होता स्टोर स्टार्च बिसाइड प्रोटीन अब इसमें हमारे पास क्या है इसमें हमारे पास स्टोरेज जो होगा मैनिटॉल और लेमिनेरियन स्टार्च है इसमें हमारे पास फ्लोरीडियन स्टार्च होता है ग लेनौ स्पोर होते हैं नॉन मोटाइल स्पोर होते हैं सैक्ष्ण याथ रखोगे इसे उड 않아요 नाई शेट ऊफोरा यह मोटाइल का एक्जांपल है रखोगे इनाईसोगे मग smokes kenipと सिर्फ उगेमस का एक्जमपल दे रखा है फ्यूकस रेडलगी पूरी उगेमस होती है ठीक है लाइफ साइकिल हमारे पास हैपलो डिपलॉंटिक है हैपलो डिपलॉंटिक की एक्सेप्शन है कैल्प एक्टो कार्पस पॉली साइफोनिया और डिपलॉंटिक की फ्यूकस है बोर्ड पे लिखी वी सारी बाते कहीं से भी कोश्चन आ जाता है सही है कहीं से भी कोश्चन आ जाएगा आईसो गेमस नॉन मुटाइल का स्पाइरो गैरा ठीक है फ्लोरी डी इस चार्ड से एक कोश्चन जरूर आएगा इस पेस से प्लान्ट बोडी थैलोड है ग्रीन है और गेमेटोफाइट पे पहले आर्की गोनियम बन सकता है एन्थरीटियम बन को फिर हमारे पास जाइगोड बनता है उससे मल्टी सेलूलर स्पोरोफाइट आता है जिसमें कैपसूल होता है हना और सीटा होता है और फुट होता है क्लियर है कि नहीं फिर यह जो स्पोरोफाइट है वो डिपेंडेंट है अब जरा इधर आते हैं हमारे पास हम क्या करते है हम क्या करते हैं लिवर्वर्ट और मॉस को कंपेर करते हैं लिवर्वर्ट में राइज्वाइट्स युनी सेलूलर होते हैं मॉस में मल्टी सेलूलर लिवर्वर्वर्ट लीफी होते हैं दो रों में यहां पर लीफ स्पाइरल होती है मॉस में लिवर्वर्वर्वर्वर्वर् से gamet बनते हैं वो zygote बनाता है वो sporophyte से spor बनते है spor directly gametophyte बनाता है liverwort में moss में spore से proton नीमा बनता है उस proton नीमा पए lateral bud बनती है जिससे gametophyte बनता है अगर हम बात करते है फ्यूल की तरह से यूज करते हैं moss कहां use होता है विटा हमारे पास स्पीट मॉस होता है जो फ्यूल की तरह यूज होता है ट्रांश शिप्मेंट ओफ लिविंग मेटीरियल के लिए यूज होता है हर्बेशियस एनिमल का यह खाना होते हैं यह स्वाइल इरोजन बचाते हैं क्लिर है कि नहीं बताओ सही है सही है अब देखो जो इसमें लिखा हुआ क्या यहां से कोशन आएगा 100% अब आजाओ टेरीडोफाइट टेरीडोफाइट हमारे पास हॉर्स टेल और फर्न दो में प्लांट है यह और्नमेंटल होते हैं इन्हें स्वाइल बाइंडर भी कहते हैं सही है ठीक है स्वाइल बाइंडर भी कहते हैं इनमें रूट स्टैम लीफ ट्रू वाली होते है पिछले वाले में रूट लाइक स्ट्चर था इनमें पहली बार वास्कुलर बंदल बने थे इनमें क्या होता है उसका एक्जांप़ल मेरे पास क्या है माईलो फॉर्न है और अगर कोन होता है तो उसमें equisitum और slaginela आएगा तो आपको याद करना है microfil slaginela macrofil fun और अगर sporengia कौन बनाएगा तो equisitum और slaginela नाम आएगा ठीक है जब अब आपको ध्यान रखना है कि teridophyte में main plant body sporophyte होती है उसका gametophyte भी free living होता है जिसे prothelis कहते हैं तो prothelis भी free living है और sporophyte भी free living है पर ये main plant body है इसमें sporangia में spor बनते हैं most teridophyte homosporus होते हैं homosporus का मतलब है same size के spor बनते हैं spor से बनता है prothelis जो haploid है उस पे archegonium, entridium उस पे zygote से वापसी sporophyte ठीक है एक point जो आप teridophyte में भूलोगे वो क्या होगा कि lycopcida में selaginilla और lycopodium दोनों आता है ध्यान रखना sphenopsida में equisitum आता है ये वो point है जो आप भूल सकते हो clear है कि नहीं उसके बाद आपने क्या याद रखना main plant sporophyte है इसके बाद sporophyte और gametophyte दोनों free living होते हैं precursor of seed habit कौन है heterosporus selaginilla और salvenia selaginilla और salvenia precursor of seed habit होते हैं मतलब उनने seed बनाने की त्यारी की आपने ध्यान रखना है कि selaginilla और salvenia में दो अलगलग type के size के spore बनते हैं बड़ा spore dependent female gametophyte बनाता है आप ये वाला point भूल सकते हो exam में कि जो lycopcida है उसमें lycopodium और selaginilla दोनों आता है ठीक है clear है क्या आगे आजाते हैं फिर हमारे पास आजाते हैं gymnosperm gymnosperm को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं एक हमने साइकस लिखा एक हमने pinus लिखा साइकस की जो stem होती है वो वास वो क्या होती है अन ब्रांच होती है याद है अन ब्रांच होती है pinus की stem pinus और cedras उसमें ब्रांच stem होती है इसकी leaf pinate होती है साइकस की इसकी क्या होती है needle shape होती है आप याद है pinus बेटा zero phytic adaptation देता है thick cuticle needle shape leaf ठीक है उसके बाद साइकस pinus unisexual होता है उसमें male cone और megasporophyll होते है pinus bisexual होता है अब जड़त ध्यान से सुने tree के ऊपर हमारे पास cone बनता है जो male cone है male cone पे microsporengia बनता है उसमें microspore बनते है जो haploid है ज्यान देंगे बटा उसमें microspore बनते है जो haploid है वो बनाते है pollen grain फिर हमारे पास cone बना है cone ने बनाया है female जो जो है female cone है उसमें megasporangia बनेंगे megasporangia के अंदर इसे ovule कहते है मेgasporangia के अंदर nucleus होता है nucleus के एक cell को megaspor mother cell कहते है इसमें meiosis होके 4 megaspor बनते है उसमें से सिर्फ एक functional होता है functional वाला female gametophyte बनाता है उसमें दो या दो से ज़्यादा archigonia बनते है फिर क्या बनता है इसमें zygote बनता है तो zygote बना देता है embryo और जो female gametophyte है वो बिना fertilization के endosperm बनाता है जो haploid होता है तो zygote diploid होता है ये haploid होता है और आपको याद रखना है कि gymnosperm के जो seed होता है उसमें तीन जनरेशन होती है पहला seed coat पुराना sporophyte है embryo नया sporophyte है और endosperm haploid होता है इनमें double fertilization नहीं होती क्या यह point रयाद रहेगा तो आपको याद रखना है कि tree पर female कौन है उसमें mega sporengia होता है nucellus होता है उसमें mega spore mother cell होते है उसमें meiosis से 4 mega spore बनते है एक mega spore जो है जान सुनेंगे बिटा एक mega spore जो है उसमें से functional होता है वो female gametophyte बनाएगा वो direct endosperm बना सकता है उसमें दो और दो से जादा archegonium उससे zygote zygote से embryo clear है ये life cycle diplontic कहलाती है gymnosperm में double fertilization नहीं होती उसमें ovary नहीं होती इसलिए seed naked होते है gymnosperm में herb नहीं होते shrub होते है medium size tree और large size tree largest tree का नाम सिकोईया है valpia angiosperm में smallest plant है और eucalyptus tallest plant है किसमें angiosperm ठीक है clear है सही है yes आ जाते है सवालों के जवाब दो आव भई sporophyte is photosynthetic sporophyte photosynthetic independent gymnosperm incorrect पूछा है gametophyte or bryophyte is more advanced देन ये भी ठीक है heterosporous condition present in salvenia ये भी ठीक है मौसर dependent नहीं होगा बिटा free living होगा ये खिलाता है तो 185 का मेरे पास 4 ता जाएगा तो आगे आजो question बताओ जल्दी से consider the following photosynthetic gametophyte है और dominant sporophyte है ठीक है मतलब sporophyte gametophyte मे sporophyte dominant है ये भी photosynthetic ऐसा तो teridophyte में होता है और sporangia भी present देखो ये दोनों free living है तभी तो photosynthetic होगे दोनों तो ऐसा teridophyte में होता है आगे आओ distribution of gymnosperm is more as compared to teridophyte क्यों है distribution ये नहीं करना कोशन क्योंकि gymnosperm का distribution से क्यातर होगे नहीं इच्छा लग रहा है नंबर ओफ हाँ बैई नंबर ओफ लेजिला इन ब्राउन एल्गी और रेड अल्गी बताओ जल्दी प्लेजिला ब्राउन एल्गी रेड अल्गी पिटा देखो gymnosperm का distribution जादा क्यों होता है क्योंकि इसमें pollen gain होते हैं जो हवास उड़ते हैं हाँ ब्राउन एल्गी में दो और इसमें 0 इस पोरोफाइट और गेमेटोफाइट दोनों free living दोनों तो मुझे यह टेरीडोफाइट चाहिए टेरीडोफाइट कौन है इसमें लाइक आपसिडा यह टेरीडोफाइट है यह क्या है NGO यह क्या है ब्राईओ यह क्या है जिम बढ़िया कोश्ण है यह 190 क्यां प्लिसाइफोनी एक्टो करकस इसमें से हैं 1नट ड लूंति पूच्छा है مरू असों सॉडड़ी डटॉट होना इसमें से इसमें टिप लॉंटिक बता तो व्यट डिपलॉंटिक पूचा वेटा डिपलॉंटिक क्या यह ब्सक्आ dáक सारे है größy Chisak कि बाक्की सारे हप्लोडिपलॉंटिक है आप खुद देख लो कुछ exception है कुछ ब्रायोड और टेरीडोफाइट है अना आजाओ नेक्स देखो कि अलगी के बारे में क्या इनकरेक्ट पॉर्फायरा और उसमें जूस्पोर नहीं होते सही है यह क्योंकिस फ्रेग्मेंटेशन इस में टाइप फ्लॉरीडियन स्टार्च और मैनिटॉल प्रेजेंट इन जिलीडियम यह गलत है ना मैनिटॉल किसमें होता है ब्राउन एलगी में देखो आप ध्यान रखना है यह कोशन जरूर आएगा यह वाला करो कि पॉली सल्फे टेस्टर किसमें प्रेजेंट है सब नींद आ रही है मुझे नहीं आ रही है जल्दी करो जल्दी विल्दी चैट पे मत ध्यान दो कोश्चन करो तथीह हुआ क्यों पिटा गओनियोलाःक्स वाल व्ट्व Peng इस हुल ट्रीग विल्लोत्रिक पॉली अलफे टेस्टर किसमें प्रेजेंट है पॉली सल्फे टेस्टर प्रेजेंट इनसेल वल औफ पॉली सल्फे टेस्टर किसमें प्रेजेंट है जल्दी बताओ रेड एल्गी चाहिए ग्रेसिल एरिया आगे लेंगे काइश को अगरा बाईसेक्श्वल है हाँ ग्रीन यंगिए कले क्या पॉइंट याद करोगे अपर उगोणियम होता है इंजियू ठीक है यह तीख है यह भी ठीक है यह गलत है क्यों क्योंकि जूस्पोर ब्रायोफाइट में कभी नहीं होते हैं याद रखे होगे जूस्पोर से ब्राउन एल्गी और ग्रीन एल्गी में होते हैं विच और फॉलिंग है पाइरिनॉइड पाइरिनॉइड हमेशा ग्रीन एल्गी में होते हैं बताओ जरा अंसर हाँ पाइरी नोड हमेंसा ग्रीन एल्गी में होते हैं बताओ आंसर सर युलो ट्रिक्स आ जाया गाई इस लिए बढ़िया कोशन है नॉन डिपेंडेंट फ्री लिविंग एमेटो बदलब फ्री लिविंग एमेटोफाइट चाहिए इसमें प्रेज़ें टिसम रियंक एंशा आई पाइनस लिए से हैं इस ओसी हो गया जाय तो कि आनटोर एक उंसर्ट पिटा जिम्नो और और एंडियो जो होता है उसमें ठीडेंडेंट होता इसलें ही ठीडेंडेश्य घुकूब लेज़े , सब्सक्राइब होता है नहीं पारीनॉट दोनों में थोड़ी होगा लेटरल फ्लेजिला नहीं क्लोरोफिल ए सब्सक्राइब होगा व्राइओ टेर्डी में होगा वेटा पॉर ताएगा क्योंकि सारे अक्सिजन बनाते हैं सब्सक्राइब होगा chlorophyllate which of the following is homosporus china rose NGO है तेरी साइकस क्या जिम्नो है यह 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 होगा यह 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 होगा होगा 197 का थर्ड आएगा 198 युनी सेक्शल नहीं है मतलब बाई सेक्षवल इन में से कोन सबाई सेक्षवल है डेट पम्याद है यूनी सैक्शल है मारकेंज यूनी सेक्षवा होता है थिख त older विठ निक्सटवा प्रम इंडियन फॉरेस्ट है वो फॉलिंग फीचर प्लांट ग्रों लैंड और डिप्लोईड लीव लीव विट स्मॉल साइस पॉरेंज यह देन पॉसिबली फिनेरिया पॉर्फायरा स्लेजी नेला टैरिश बताव जल्दी अरे जल्दी बोलो एक प्लांट है जुसमें यह फीचर है प्लांट है फरेंध घ्रों लैंड पर ग्रोख करता है और दिप्लोईड लीफ हो नहीं सकता पॉर्फायरा नहीं हो सकता इन दोनों में से यह नहीं हो सकता क्योंकि सेम साइज के तो फॉर्थ आ जाएगा आपको समझ में आ रहा है होमोस्पोरस की बात कर रहा है हाँ सलैजिलेला नहीं हो सकता सेम साइज की बात कर रहा है सेम साइज के स्पोरेंजिया है है स्ट्रो पोरस कैसे होगा अलग अलग साइज क्यों होते हैं उसमें विच ऑद फॉलिंग इंडिक्टियोटर ब्राउन एलगी दिनों का जाइगोटिक मिवसी जोगी एन इक्वल साइज हप्लो डिपलॉंटीक क्योंकि यह हप्लॉंटीग होगी हफ्लो डिपलॉंटीक के रिडो जिम्नो एंजियो उनमें क्या होता है क्या फोरोफाइट फोर्टो सिंथेटिक होता हाँ दोनों ठीक है देखो खुछ से कुछ पीवाई क्यों देख लें इसके एक दोर कर लितने हैं डिपलोइड बताओ कौन है इसमें से प्रोटोनीमा है प्रोवाइड है प्रो देल इस एले सप्लोऊट है एक ओन् एंडोसपरम और पाइनस पाइनस का हापलोयड है कौन क्या होगा साइकस का डिकलोइड है एंडोसपरम कैसे एप लुट्फाइड के मिट्व statute से बनता है कि विच विच उड़ा फॉलिंग कि यूनी सलूलर यल्गी आप भई बढ़्या यूनी एल्गी लम्हीनिरिया हो नहीं सकता यह मल्टी यह है भीटा यह कोलोनियल है यह इसले नहीं हो सकता यह मल्टी सेलूलर है अब यहां पर एक बच्चा इस बात में फज़ जाएगा सर स्पीरूलो ने तो ब्लू ग्रीनल की होता है पर तेरे पास आप्शन नहीं है इसके अलावा कुछ और माक करने का खुद से जो वॉल्वक्स लेनी ज़कता कोलोनियल है तो क्लोरेला और स्पीरू अब तो ना प्रिटव फरीलिविंग मतलबदेंदेंट डिपेंडेंट मेल और फीमेल गेमेटोफ़ाइट किसमें मिलते है जिम न आ अघिन आ यह तरी दोना आ तरी दो नी होगा अट लगोनίας यह िआंजीन यह फिरम हाग सिपडिक हूं और the following is correct about gymnosperm. Male or female gametophyte are free living ये यह हाई जलत है, most of them have narrow leaves with thick tuticle. ये ठीक है, their seeds are not covered, ये भी ठीक है atrosperm. बैट, dependent होते है, ये आएगा, from the evolution point of retention सबसे पहले यह किसमें ऑब्जर्व किया गया टेरीडोफाइट जो हेट्रोस पुरस था जिसमें फिर्स टाइम फीमेल गेमेटोफाइट रिटेन हुआ स्पूरोफाइट पे ठीक है सी आ गया पाइनस सीड कैन नौट जर्मिनेट विदाउट फंगल एसोशन ये ट्रांसपो सब्सक्राइटी में ये ट्रांसपोर्ट का कुछछन है वैसे करेक्ट और व्यूल सार नोट किसके लिए क्या रहा है और व्यूल सार नौट एंड क्लोज यह तो सही लग रहा है सलेजिनेलाइज सालवीनिया होमो ये गलत है होस्टेलार जिमनो नहीं टेरीडो है स्टैम अ पाइनस में होते हैं यह याद करने की चीज़ है यह कोशन नहीं बनता तुम से 2018 में काफी कोशन अजीब से भी थे डबल फटलाइशन कौन दिखाएगा एंजियों जिमनों में डबल होती नहीं है ठीक है अ 有 living world की बात कर लेते हैं आजो living world में याद क्या क Angebना सुनव बीटाइड इधा लिविंग विर्ड में तुझे क्या याद रखना है जीन्सीम अभी जूरह ₂इज अड़ ग्रोथ इदर ड vap patients albums तो देख देखップ ग्रोथ reproduction, metabolism जो in vivo में होगी cell के अंदर consciousness, defining feature इसमें consciousness है याद रखना है consciousness defining feature होता है कितनी million species हैं भाई? 1.7 से 1.8 million taxonomy क्या होता है? process of classification है, grouping है जिसमें आता है characterization classification identification, nomenclature यह taxonomy में आता है systematics क्या होता है? taxonomy plus phylogenetic study ठीक है? phylogenetic दोनों phylogenetic को और taxonomy को book का नाम क्या है? systema, naturali और species, plantarium, linear taxonomy में characterization है classification है, identification है nomenclature है, अब बात करते है taxonomic aids की, ज्यान सथूरेंगे herbarium जो होता है, वो quick referral के लिए यूज करते है right hand side में क्या लिखा रहता है? date of collection, place of collection, author name family, species, genus, ठीक है उसके बाद common name, scientific name, English name ये चीज़े लिखी रहते है right hand side में botnical garden में plant होता है living जहाँ पे living plant और animal हो वो in vitro sorry, ex situ conservation है क्या है? ex situ conservation है botnical garden और zoo museum में क्या plant और animal दोनों रखते हैं हाँ या ना? जल्दी बताओ museum में क्या plant और animal दोनों रखते हैं? अरे हाँ या ना बोलो तो सही हाँ सर दोनों रखते हैं कौन से plant रखते हैं? जैसे cactus जैसे plant रखते हैं animal कौन से रखते हैं? छोटे size के insect box में insect रखते हैं छोटे size के रखते हैं preservative solution में insect में क्या करते हैं? killing करते हैं hanan killing करेंगे फिर पिनींग करेंगे फिर प्र रख을 करेंगे skeleton रखते हैं यह सारा रखते हैं उसके बाद की क्या होता है bang की analytical होती है दो option में से एक को select करते है When two option को कहते है couple of single option को कहते लीड हाना और उस में से एक को reject करते हैं थीक है इनको reject करते है फ्लोरा क्या होता है बिटा प्लांट specimen के लिए होता है plant की photograph होती है area wise होता है Manual भी area wise होता है manual के लिखा है कि इसकी मदद से आप identification कर सकते हो species के नाम का monograph detection specific होता है ठीक है अब हम बात कर लेते हैं क्लासिफिकेशन की स्पीशीज क्या होता है ग्रुप आफ सिमलर मॉर्फोलोजिकल और्गेनिजम होता है हना जिनके फीचर काफी ज्यादा मैच करते स्पीशीज में एक डेफिनेशन ती जो अर्नेस्ट मेर नहीं दी थी अर्नेस्ट मेर ने कहा था जिसे जिसे डार्विन ओफ 20th century बोलते हैं अर्नेस्ट मेर ने कहा था कि दो स्पीशीज वो होती है ज्यांस दूनेंगे अर्नेस्ट मेर ने यह कहा था कि जिनके बीच में रीपोड़क्शन ना हो सके हना ठीक है रीपोड़क्शन ना हो सके वह मतलब रीपोड़क्टिव आइसोल सब्सक्राइब होता है किसमें फैमिली में प्लांट्स के किसमें ठीक है ओर्डर में एक चीज़ लिखी हुई है ओर्डर में एग्रीगेशन ओफ करेक्टर्स होते हैं एक सेकिंद दो बिटा बिटा क्याटालोग इंडेक्स होता है अब ठीक है वाज आ रही है कैटलोग क्या होता है इंसेक्ट होता है ठीक है ओर्डर्स में मेरे पास पॉली मोनियल्स हो गया पॉली मोनियल्स किसका है मैंगो का याद रखना सपीन डेल्स किसका है उल्टा हो गया यह उल्टा हो गया बई सपीनिडेल्स किसका है सैपीनिडेल्स डिसका है पॉलि मॉनिक्स के सॉलनेजिय और कॉन वुल वुला कि यहीं का सापीनिडेल्स मैंगो का ऐ ठीक है। ओडर होता है भॉता है एग्रिया लेते हैं देखो पैंथेरा और फैम्ली फैलेड़ है कैनीय। गनी प्राइनेंटा क्या है? मसीड यह प्रार्ट्र मोनोकॉटलीड नहीं क्या है इसकी क्लास और इसकी जो डिवीजन है वो एन्जिवो์ स्परमेह ही है तीक है क्लिर अब ऐसे बीट है यह वाला डाटा बहुत इंपोर्टन के लिए यह वाला डाट काफी जादा important question के लिए अब नॉमन फ्लेचर में आई सी बीन आई सी जेडन की फुल फॉर्म याद रखना टेक्सा नहीं है इसमें से बतावत जीनस एक क्यांठिक्टेग्र बाग्ची सारे डीक्स देख लो बाग्ची सारे टेक्सा ता काच कैने इस जीनस है है लीपढ़्ड का जीनस वीलिस है धतूरा जिए Dalio अधूर है क्रेकली मैं लेपर्ड का आएगा पैंठेरा यह सही है वस बताओ है कि नहीं और देखो जल्दी करो जल्दी जल्दी हम इसमें से क्या किया रहा है एक्सीटू कंजर्वेशन किसम करते हैं एक्सीटू का मतलब होता है जिन्दा चीजों को बचाते हैं निकाल के वहां से उसमें दो ही रहते हैं एक्सीटू कंजर्वेशन का मतलब समझ लो वहां से निकाल के उसको अलग रखते हैं वर्ट डाइक ओड्रीड ने और देखो डाइक और लेडिने और अनकार्डिया से यह फैमिली मेंगो की फैमिली और यह क्या है बिटा है डाइक लेडिने यह फैमिली से पिन देल्स अना आगया आओ विचिस जनरली नोर्ट मेंचन वान हर्बिरियम्शीट बताओ जरॉट बताओ दोसो ऑलाव था जल्दी से विटा दोसो ऑलाव था जल्दी फास्ट 216 बताओ लेफ्ट एंड साइड में कुछ नहीं लिखते राइट एंड साइड पर होता है इन में से कौन किसको किसको म्यूजियम में रख सकते हैं एक्वेटिक प्लांट को ग्लास जार में रखना पड़ेगा टेस्टियल प्लांट नहीं सब्सक्राइब एक दो तीन चार पांच शेट पस्ता एंग इनको म्यूजेम में रख सकते हैं इन चार नेशनल पार्क और वह क्या नाम है नेशनल पार्क वाइलाइब सेंच्री इसारे अर्नेस्ट मेयर स्पीच्जीज का कॉंसेप्ट दिया था है सिस्टम है नैचुर ही मैनुवल टैक्सोनोमिक एड है की नॉन अनलेटिकल यह गलत है रॉंग पूछा है देख लो अना और आओ अच्छे कोशन है टेक्सोनी साइन्टिफिक टर्म पर केटेगरी सही है इन विट्रो मेटाबोलिक रेक्शन और फीचर ओफ लिविंग इन विट्रो नहीं विट्रो गलत है यह वीवो चाहिए वीवो का मतलब होता है नैच्छल तो ओनली यह आएगा consider the following and mark the correctly match homo specific epithet name of author printed in italics ICZN code for botnical name Tiger Kennedy family चल दियल दी बताओ homo specific epithet है हाँ या ना name of author printed correctly match पुछा ना homo specific गलत है यह प्रिंट इन यह भी गलत है यह भी गलत है tiger की family पोरता आएगा नहीं tiger की family बताओ ना क्लिर है आजो और आओ और आओ इधर आओ यह वाला कि सिस्टेमेटिक इंवाल्व टेक्सोनोमी एह cat dog पाइनस आटेक्साइए यह टेक्सोनोमी और सिस्टेमेटिक्स में दोनों ठीक है बोत एन भी आप देख लो में यह दोनों आता है यह दोनों आता है है अग्यां इस उनका अगर और कॉमन है तो नीचे वाली फैमिली भी तो कॉमन होगी तभी तो आगे जीनस कॉमन होगा एसा दोढ़ी हो सकता है कि फैमली अलग लोगों order common हो, उपर वाली category अगर common है इन दोनों की तो ये वाली भी common होगी, panthera belong to class mammalia, तीन हो ठीक है, देख लो ध्यान से, ये अच्छा कोशन है, ये statement ध्यान से समझो ये वाली, गलती करोगे नहीं तो एक्जाम में, herbarium sheet are quick referral सही है, flora have detail of plant and animal, animal नहीं होता भीटा, flora में, live specimen are found in botnical garden and zoological park सही है, दो ठीक हैं में, ठीक है, कुछ previous year कर लेते हैं, ये वाला तो देखो, आपको पता इसमें ज्यादा डीटेल दे रखिये, mangifera, indica, lynn, ये ज्यादा डीटेल दे रखिये, इसलिए ठीक तही है, उसके बाद आजाओ, keys are useful for identification क्या पूचा है, wrong पूचा है, herbarium is used to live specimen, ये गलत हो गया न, ये यांसर है, preserve a specimen for animal, ठीक है, ये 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 लाइव थोड़ी रख सकते हैं, definition of biological, अन्ने स्मेर ने दीती सही है, photo period does not affect reproduction गलत है, binomial normal creature given by रह्वी टेकर गलत है, इन unicellular organism सही है, ग्रोथ और reproduction एक ही बात है, तो A और D आएगा, A और D है, कोई है होना चाहिए, ये होना चाहिए बटा, बाइनोमियन नॉमन क्लेचर आरच वी टेकर ने थोड़ी दिया था, हाना हर्बेरियम शीट में क्या नहीं होता, date of height of plant नहीं होती, आप देख लो विटा सारे questions कर रहे हैं, ठीक है, आजाएगा, की इजा टैक्सोनमी केट फॉर आइडेंट हर्बेनियम से प्रिजर प्लांट स्पैसिमन सही लग रहा है, बाटिंकल गार्डन में लिविंग प्लांट रख सकते हैं, सही है, म्यूजियम आफ फोटोग्राफ नहीं रखते बेटा, एनिमल से रखते है पूरा पूरा, 239 का डी, फोटोग्राफ रख सकते हैं, इसमें से पूछा है, प्रिजर प्लांट स्पैसिमन की इजा, ठीक है, बाटनिकल गार्डन सही है, जैसे फोटोग्राफ से ज़्यादा अच्छा तो उनको रखते हैं, ठीक है बटा, अब बात करते हैं, सेल ओफ लाइफ पे ध्यान सो नहीं बटा, हाँ, सुनो ध्यान से, हम बात कर रहे हैं, सेल यूनिट ओफ लाइफ की, ठीक है, क्या-क्या पॉइंट्स हैं, ध्यान से देखो, सेल थियोरी, स्किल्डन सिवान, इयर्स याद रखो, 1838-39, रुडॉल्फ वर्चो ने मोडिफाई क यह ओमनी सेलूला, इसलूली, बिटा मेरे को स्लाइड बनाने में बहुत टाइम लगा आपके लिए, सेल में में परसंटेज याद है, आपको 42 परसंट, 50 परसंट, प्रोटीन, आर बीसी के अंदर, बल्क ट्रांसपोर्ट में पिन्नो साइटोसिस, फैगो साइटोसिस, एं में बता, आपको 43 रखेंट, और बनाने में जावक हसें。 रखेंट करें ले अचाइ. अट्रांघ में सेलूला में हमारे पास क्या होगा सुनना ध्राइद से沒 में हमारे पास क्या होगा, सेलूलोस होता है, उसके बाद प्रोटीन फ्यास यह सारी चीज़ें को होते हैं अब हम बात करते हैं एलगी की एलगी की सेल वाल में क्या चप्राgel 23 बताओ जल्धी बताओ नंग की सेल वाल में जो होते हैं वो हमारे पास होते हैं गेलेक्टन मैनन याद आ रहा है गेलेक्टन मैनन याद करो हां सर ठीक है अच्छा प्राइमरी सेल वॉल क्या ग्रो करती है हां सर ग्रो करती है इसके यह प्लाजमा मेम्री ने इसके बीच में सेकेंडरी सेल वॉल होती है सेकेंडरी सेल वॉल म सब्सक्राइब को इस डाइग्राम में एंडो मेंब्रेन सिस्टम के बारे में कुछ चीजे दे रखी है मैंने प्रोक्रियोटिक सेल आपको अल्रेडी बता दिया है सलूलोस गेलेक्टन मैनन और केल्चम कार्बुनेट चार चीजे थी सही है मेरे पास आप से सबसे पहला सवा होता है 1855 होगा मैंने 19 लिखाएगे मैं चेक कर लेता हूँ हाँ 18 कर लेते हैं 18 होगा ठीक है आजो मैं आपसे बोल रहा हूँ इसका कौन सा पार्ट जुड़ता है राइबोजोम का सर राइबोजोम का जुड़ता है मेरे पास 60S ठीक है दर देखो यहां से प्रोटीन निकल करती है ER से और यह वैसिकल के तुरू कोन से फेस पे जाती है गौलजी बोडी के सिस किस से बाहर निकलती है ट्रांस ट्रांस फेस से वैसिकल बाहर भी जा सकता है और अंदर भी आ सकता है तो गौलजी बोडी क्या करती है पहला पैकेजिंग करती है दूसरा सॉल्टिंग कर दे-सि-्वसी है वेसिकल की तीसरा लाइसीोzôm बनाती है यह इसना रख़ा है लाइसोजोजोम कोंसे से बनता है ट्रांस सिसिस से क्याशन इंटर करता है मेरे पास पॉस्ण से ल capsule में मेरे से फूप क्षम आधकी कोंसे अयदोansas six लाता है S.E.R. क्या करता है लिपिड सिंतिसिस करता है डी टॉक्सिफिकेशन करता है मसल के अंदर कैल्शियम प्लस टू स्टोर करता है राइबोजोम में 40S और 68 सब यूनिट होती है RRNA प्लस प्रोटीन का बना होता है S क्या है बेटा स्वेट बर कॉंस्टेंट है जो इंडिरेक्टली डेंस्टी और साइड्स मेजर करता है क्या ये चीज़ समझ में आ रही है अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछता हूँ क्या परोक्सिजोम एंडो मेंबरेन सिस्टम का पार्ट है यस और नो नहीं माइटो कॉंड्रिया है नहीं एंडो मेंबरेन सिस्टम क्या होता है? जो साथ में मिलके कुछ कॉमन काम करते है मैं आपसे जाना चा रहा हूँ क्या सिस्टरने का नंबर गॉलजी बॉड़ी में फिक्स होता है या वेरियबल होता है जल्दी बता बटा उसके बाद हमने बात करी थी लईसरोम कॉन बनाता है। गॉल जी बॉडी बनाती है। है लाइसोजोम जो होता है उसमें कुछ अंजाय्म होते हैं समें एसीड हॉद्रो लेंग fountain फ्रेज़नने हॉते हैं कोई डाउट है इस जल्दी बताओ, कोई डाउट है इस बात में, नहीं सर, कोई डाउट नहीं, ठीक है, अब इसके बाद के हम बात कर रहे हैं, ध्यान से दूनेंगे, इसके बाद के हम बात कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग जो डिसकस करेंगे, हम बात करते हैं, सिस और ट्रांसफेस पता चल ग टोंटरेक्टडाइल विक्योह उता है फ्रेश वर्टर औरगनिजम पूढ़ीवा में कॉन्ट्रेक्डाइल विक्यो भी होता है स्फठोटा वांगंत एट मारे पास किसम थे क सबस होगा प्लांट में अब जरा यह देखो बिटा, प्लास्टिड में हमारे पास leukoplast, chloroplast, kromoplast, तीन तरह के प्लास्टिड होते हैं, ठीक है ध्यान से देखो, तीन तरह के प्लास्टिड होते हैं, मैं आप से यह जानना चाहरा हूँ, जो सबसे important questions बन सकते हैं, कि chloroplast जो है, उसके stroma में क्या क्या सा होता है राइबोजोम सा होगा 70S डिने कौनसा होगा सरकूलर होगा डबल स्टैंड दोगा ठीक है और हमारे पास 77 international भाले को होता है धाला कोईड जो होगा मेरे पास स smell होगा उसमें मेरे पास क्रोमोप्लास्ट कहां होते है धिंद में होते हैं और प्रूट्म होते हैं लूकोप्लास्ट क्या होता है background करेगा एलिरोनो प्लास प्रोटीन स्टोर करेगा ठीक है, क्लिर है और इलाइलो प्लास जो ओइल स्टोर करेगा सही है सर, माइटोकॉंड्रिया को semi-autonomous कहते हैं क्योंकि इसकी कुछ प्रोटीन बाहर से आती है आउटर मेंब्रेन में प्रोटीन होगे, इनर मेंब्रेन पे जादा प्रोटीन होती है यहाँ पर मेरे पास जो होते है क्या क्या चीज होती है, क्रैब साइकिल होगी मेंट्रिक्स में, ETS होती है ETS इनर मेंब्रेन पे होती है लिंक रेक्शन मेंट्रिक्स में होगा beta oxidation का मतलब होता है fat का digestion, उसके अलावा mitochondria में भी 70S होता है, circular DNA होता है, double standard होता है, mitochondria binary fusion से divide करता है, mitochondria का number उन cells में ज़ादा होता है, जिनको ज़ादा activity होती है, ठीक है, अब ज़रा cytoskeletal element की बात करते हैं, cytoskeletal element तीन तरह के हैं, एक है micro filament, जो actin filament होता है, जो amoeboid movement में काम करता है, याद रखना, micro tubules होते हैं और intermediate filament होते हैं, intermediate filament जो होते हैं, nuclear membrane को support करते हैं, ठीक है सर, micro tubule में alpha, beta tubulin होती है, 13 photo filament मिलाके एक micro tubule बनता है, अगर micro tubule में 9 plus 2 arrangement हैं, उसमें 9 doublet हैं, 2 singlet हैं, वो cilia और flagella दोनों में होता है, cilia क्या करता है, पानी medium को move करता है, साथ में cell को भी move करता है, ठीक है, और flagella क्या करता है, सिर्फ cell को move करता है, 9 plus 2 याद रखना cilia और flagella में होती है, 9 plus 0 में 9 triplet है, cartwheel जैसा structure बनता है, बेसल बॉडी में मिलेगा और centriol में मिलेगा, जब दो centriol ऐसे लगे रहते हैं, centrosome कहते हैं, उसके आसपास एक amorphous material होता है, जिसे pericentrolar material कहते हैं, तो centriol और बेसल बॉडी में 9 plus 0 होता है, नूकलेस याद रखो, नूकलेस Robert Brown और Flaming, दो scientist का नाम relate है, Robert Brown ने नूकलेस देखा था, Flaming ने chromatin की बात करी थी, नूकलेस वो जगा होती है, जहां RRNA बनता है, ठीक है, नूकलियर पोर से, बाहर से अंदर कुछ प्रोटीन जाती है, अंदर से बाहर RRNA मेरा बाहर आता है, chromatin किसका बनाए? DNA, RRNA प्रोटीन का, ठीक है सर, बमेरे पास यह जो chromosome दीखते हैं, कुछ chromosome के यहाँ पर मेरे पास satellite DNA present होता है, क्या present होता है? satellite DNA, आपको याद है micro bodies किसे कहते है? exclude इस बाता है माइकरो बॉडिस हैं произ factors आज गरेंगे से जलूरों को somone tav हुले दाक्न फॉलिंग इज़शन आज जल्दई करेंगे प्रोटीन लिगनिन नहीं नहीं हमें सलूव स्काइटिन नहीं होगा लिगनिन नहीं होगा रहे हो सकता था वैसे ये जाबा ठीक है न थेख लो तुमारी ऐसे आटी का कोश्चन है अच्छे कोश्चन है इस के जल दिख रो राइबोजोम की 60 सब्यूनिट राइबोजोम की बाइंड होती है ER लेखना चाहिए हाँ पर राइबोजोम एसम्मली रिक्वाइर मैगनीशम सही है माइकरो टूबिल के लिए केल्शम चाहिए डारेक्ट मैजर है रॉंग पूछा ना इनकरेक्ट पूछा है पूर्थ इनकरेक्ट है डारेक्ट नहीं है इन्डारेक्ट मैजर है अना देखो यू क्रियोट में क्या एपसेंट है सेवेंटी वस राइबोजोम गैस वेक्टियोल दोनों एपसेंट है गैस वेक्टियोल भी बैक्टीरिया में होता है तो थर्ड आ जाएगा और देखो यह तो पुटा यह ठीक है प्लांट स्किल्डन शिवान ने क्या किया था एनिमल की बात की थी सिल्डन बोटनिस्ट शिवान जो लोजिस्ट अना बोट करेक्ट है आगे देखो पिलाई ट्यूबलर होती है रेस्परेशन और सिक्रीशन गैस वेक्ट्योल साइनो बैक्टीरिया हो मैंनी यार करेक्ट सारे ठीक है पिलाई ट्यूबरल होती है फिंब्राई क्या होती है ब्रिशल शेफ अना इयार गॉल्जी बोडी लाइसोजों पर आक्सीजो नहीं होता इसलिए अंसर क्या आगया सेकेंड आगया 236 इंपोर्टेंट फॉर लिपिड और प्रोटीन गॉल्जी अपरेटस लिपिड और प्रोटीन बनाता है नहीं यार बनाता है लाइसोजों जाई विज डाइजेस्ट कार्भॉइड न्यूक्लिक ऐसे लिपिड अन्य कार्भोवाइड़ न्यूक्लिक ऐसे लिपिड और सनुलोस कौन डाइजस्ट करता है लाइसोजों करता है हां सही है सबस्क्राइब होते हैं नहीं होना चाहिए सब्सक्राइब मुझ्खिम मुझ्वाइब टो यह तो ठीक है तो रही गलत लग रहे हैं मुझे एक बर चकरन तू थर्टीफोर एक बर देखो तर बच्चे क्या गढ़बड है पिलाई ट्यूबलर होती है सही है मेसोजोम रेस्पिरेशन और सिक्रेशन करते हैं सही है गैस वेक्टियों साइनो बेक्टिरिया में होता है सही तो है तीनो ठीक है बिटा तुझे सिक्रेशन नहीं देखता में एक बर देखियो जड़ा है आएगा है कि न्यूक्लियर पॉर कॉंप्लेक्स जो है देखिए द्यान से मुव्मेंट ओफ किसकी देख मेरी बास सुन टी आरने मूफ करेगा बाहर जाएगा राइबोजोम की सब यूनिट बाहर जाएगी प्रोटीन अंदर आएगी 18SRRN अकेला बाहर नहीं जाता 18SRRN के साथ हमारे साथ क्या जूड़ती है प्रोटीन जूड़ती है और वो सब यूनिट बनके बाहर जाता है आंसर इसका फर्स्ट आएगा ठीक है नेक्स करेंगे विचिस इंकरेक्ट अबाओट फ्लेजिला एक्जोनम शो्ण 9olds2 प्लस टू अर्रेंजमेंट ओव मााइक्रो ट्ूब्यूल सही है फ्लेजिला कैन मूव सेल सही है बेसलबॉडी9 प्लस 0 प्लेजिला मुल्टी Mulscellular organization यह मmäल सेलूलर में मिलेगा यह क्या होता है सिंगल कर एक होता है मुलसल में मिल सकता है लेकिन उसके गैमेट से होता है सिर्फ में हो सकता उस Terry इस फॉड़र इस इन बेक्टीरिया ऑट एप्सें लेड ठ ईомина right overlean नहीं होता है यह जो बैक्टीरिया में हो सकते हैं नहीं होगी का प्वर हुश поговор Tá All O ऐसीर डी टॉक्सिफिकेसhan सही है ऑउटर मेंब्रेन में पोरिंस होते हैं सारे ठीक है इनर मेंब्रेन में ETS होती है ऑउटर में पौरिंस होते हैं ठीक हैं और देखो क् HawkPellt令 प्ली हमढ़ी प्रेजेंट इन मल्टी सलूलर मज tenants गलट और यार ये नहीं करनutet बेटा माय्कुरूतूबल ठाई नी तुम्हाओ तो कर लो कर लो पर मतलब करनी नी होथ राइब लीकरनी नहीं व्हें तुम्हारे लिवस में इस टिस ट्रा ौट्स एयर्ड जो सिस फेसे वाला एर की तरफ है सही है मैं जोर लाइशोजों सबस्टरांस से निकलता दोनों से इदेखो इधर सवी निखलता है यह ट्रांस है तो नहीं तो बूस्क प्राइट ठीक है? परी नुकलेर स्पेस यह देखो बई डाटा याद करना है परी नुकलेर स्पेस आउटर और इनर के बीच में डाटा सही है चक्क्रों NCRT लार्ज नुकलेलाईज सेल इन्वल्विन प्रोटीन सिंसिज जो प्रोटीन बनाएगा उसमें उतना बड़ा न्यूकलियस होता है टर्मिनल सेंट्रो मियर प्रेजेंट इन टीलो सेंट्रिक सेकेंडरी कॉंस्टिक्षन और स्टेंड विद बेसिक डाई मैं यह जानना चाहरा हूँ क्या यह फोर्ट स्टेटमेंट ठीक है अपनी एंसी आटी चेक करो जल्दी जल्दी चेक करो बिटा अपनी एंसी आटी चेक करके बताओ कि क्या यह ठीक है कि यह गलत है उसको स्टेन ही नहीं कर सकते गलत है चीक है घलत है बिटाई आज ओ माइटो कोंड्रिया है लीनियर डिन ने सिमलेर टू माइको प्लासमा बताओ लीनियर नहीं होता है गलत है लिए ल्यूको प्लास्ट वरियेशन यह सही है चेक करो यह लाइन एंस एटी कि यह चेक करो मेम्ष्येस ल्यूक प्लास विरेशन यह वालवा चैक रोलाइन सैंट ठीक, जोड़िये मुझे और प्रिवेंड प्रिवेंड नहीं प्रमोर्यक्क रेगा यह इसलिए गलत है सेकिर लाइन चेकर रोंज याटी और स्ट्रीम मैं कर दूंगा और मेर परिशान ओ यार तुम क्यों परिशान हो रहे मुझे पढ़ा नहीं दो विच आफ दौ पॉलिंग रिक्वार कैरियर सोडियम के लिए करियर चाहिए इसके लिए कैरियर चाहिए बनन टू होना चाहिए पूरता हैगा, steroid lipid होता है, direct pass हो जाएगा membrane के आर पार, side, inside chloroplast, space limited by inner membrane of chloroplast is, हाभाई, chloroplast की inner membrane में जो space है, उसको क्या बोलेंगे, stroma बोलेंगे, यह लाइन एंजिया ठीकी, these are involved in ingestion, statement about inclusion body, lie free in cytos, reserve food material, they are bound by any membrane, incorrect पूछा होगा, यह food vacuole के लिए कह रहा है बिटा, यह बाकी ठीक है, देख रहो membrane से bound नहीं होती, free होती है, यह बाकी ठीक है, आगे आजाओ, glycoprotein, glycolipid कौन बनाएगा, गॉल जी, हाँ, आगे, size देख लो, PPL लो, छोटा size यह करो, है ना, PPL लो यह है, inclusion body कहा होती है, और blue green bacteria are, gas vacuole, gas vacuole हैंना, inclusion body, S arm, P arm, यह question तुमारे slaves में ही नहीं है, पर मैं बता देता हूँ, short arm और long arm करके होता है, है ना, P जो होती है, वो short होती है, और Q जो होती है, वो long होती है, यह कहां कराते थे, genetics में कभी पढ़ाते थे, यह out of syllabus question है, ऐसा आएगा नहीं कभी, does not contain DNA, किसमें DNA नहीं है, mitochondria में है, DNA, chloroplast में है, nuclear memory इसमें होता है, lysosome और vacuole में कोई DNA नहीं है, थाड़ आएगा, बिटा मैं फिर बोल रहा हूँ कि कुछ है question 2017-18 में एकाज बार बाहर से आ जाता था, अभी नहीं आएगे, lysosome have numerous hydrolytic enzymes है, the hydrolytic are under acidic pH सही है, membrane bound, packaging of ER नहीं आएगा, गॉल जी आएगा यहाँ, यहाँ गॉल जी आएगा भाई, यह answer है, omni cellular, cellule, rudolf virtue, all cell, arise from pre-existing cell, not prokaryote, यह east है, यह east है बेटा, saccharomyces, बाक्की सारे prokaryotes है, many ribosome associate with single mRNA, देख लो, single mRNA से जब बहुत तारे ribosome लगे रहते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, polysomes या polyribosome, plastidome उसको बोलते हैं, बेटा, chloroplast को, responsible for extracting energy from carbohydrate to form ATP, carbohydrate से कौन ATP निकाल सकता है, यही निकाल सकता है, और देखो, ठीक है, तो हम लोग इनों यह खतम कर लिए, बेटा हमने, तो हम क्या करेंगे, next stream में इस स्टार्ट कर रहे हैं, बाय मोलिक्यूल से, इस stream को end कर रहे हैं, आपको दूसरी stream में आना है, ठीक है, क्या time हो रहा है, मैं time बता देता हूँ, 3-10 हो रहे हैं, हम लोग 3-20 पे start कर रहे हैं, next stream, 3-20 भे, ठीक है, 3-20 पे नई stream start कर रहे हैं, और link share कर रहा हूँ मैं, नई stream start कर रहे हैं, link share कर रहा हूँ मैं, हाँ, बाय मोलिक्यूल करेंगे, उसके बाद cell division और उसके बाद morphology, ये लिंक शेर कर रहा हूं मैं टेलीग्राम पे ठीक है लिंक जो है मैं शेर कर रहा हूं किसमें ज्ञान दो Link में share कर रहा हूँ एक तो chat में share कर रहा हूँ आपके पास दूसरा मैं share कर रहा हूँ Telegram group में फटाफट से जाकर वहां से ले लो हम लोग start कर रहे हैं 3 बचके 20 मिनट पे और फिर 11 खतम कर देंगे एक घंटे के अंदर उसमें हमें जो chapters करने हैं बदा देता हूँ एक biomolecule करेंगे cell cycle करेंगे morpho anatomy ये चार chapter करने एक सवा गंटे में हम लोग कर लेंगे ठीक है उसके बाद हम लोग 12 start करेंगे सही है आज ही करेंगे 12 को भी बिटा क्योंकि आप इतना time नहीं दे सकते exam पास आगया आपके ठीक है नींद आती है हमें भी आती है कोई बात ने ठीक है चलो है आती है आती है आती है